हलो बच्छो के सिरो आप साथ वन्सेगन वेलकम बाक आपके अमेजिंग सुपर प्राट्पार्म यानि पीड़ू पे और भाई स्वागत आप सब का दमोस्ट आपके हिस्ट्री मारतन के अंदर आप करने वाले और सारे चाप्टर्स अपने फेरेट सर के साथ तो भाई सर वे साथ यह सर क्या करने वाले इक्तम सर वेरी गुड़ मॉर्णिंग आज हम लोग सर हिस्ट्री का कंप्लीट पूरा रिविजन करने वाले हैं और यह ध्यान में रखते हुए कि स्टूरेंट्स का कल आईटी का एक्जैम दी है तो हम लोग जैसा कि हम और सुनाल सर ने प्लाइ सब्सक्राइब कर देंगे और कोशिक देगा पांट चाप्टर जो है ना हम कहीं ने आपके पांट शे घंटे गंदन निप्टाएं सर यही रहने वाला है स्ट्राइजी आट का वेरी गुड़ मॉर्णिंग डोल फ्यू हां जी तो बच्टों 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 यहीं कि आप लोग को कल आईटी के एक्जाम है और हमने यही डिसाइड का है कि भाई आपके सेशन को शॉट क्रिस्प रखेंगे प्रिसाइज रखेंगे यहना पांट से गंटे के अंदर ट्राइए करेंगे इस पूरे जितने भी आपके पांट चाप्टर सो खतम किया जाए तो आ यह नहीं लगना चाहिए कि सुबह सुबह का टाइम है तो ऐसे बॉडी में एक दा मालस है तिक दम फड़ा वट्चिक पार फायरोपी हो जाया चार्ट के अंदर देख लेतें कितना जोच है हमारी सारे बच्चों में तो थोड़ा सा बूस्ट भी टाइम फर्दर स्टाट करतें तो तरीका ही होने वाला है कि हम और कुनाल सर आपको पांच चाप्टर पढ़ाएंगे और हम लोग अल्टेनिटिवली या फिर मैं पहले के दो चाप्टर फिस ले लेंगे इस तरह हम लोग यहां पर प्लाइन कर लेंगे ठीक है चुरू करते हैं सर ओके मिलते हैं कुनाल सर से चलो यार स्टाट चरते हैं और सब लोगों की एकदम नजरें तब लोगों का ध्यान एकदम आपकी फोन की स्क्रीन पर होना चाहिए सब लोगों का ध्यान आपकी लाप्टॉप स्क्रीन होना चाहिए क्योंकि अभी हम शुरू करने जा रहे हैं दर राइज ऑफ नाशनलिजम एन योरोप और हम लोग कई बार इसको पढ़ चुके हैं दाचिस के अंदर मैंने पढ़ाया है को एकर यूट्यूब पे सुरेंट है जो foundation channel से पढ़ढ़ा था तो मैंने वार्यर क्लास में चाप्टर को चाड़े-चार घंटे में पढ़ाया है लेकिन अब हम लोग एक्जाम के इफ पे हैं हम लोग रिवीजन कर रहे हैं हम लोग को यह चाहिए कि हम लोग कम से कम टाइम में maximum revision कर ले जाए समय बरबास ना क ओपी चौधरी बीमर वाइस लोग वाइस क्या हो गया वाइस को देख लो भाई वाइस प्रॉपर है कि नहीं अभी प्रॉपर आ रही आवाज अभी सब लोगों का वाज एकदम पश्ट रूप से साफ है फिर हम लोग सेशन को शुरू करें आज के अवाज एकदम प्रॉपर आ रही है अभी एकदम अवाज साफ है अभी एकदम अवाज साफ है सब लोग जनली से एक बाद पता दो यार अब ठीक है ना अब ठीक है ना अब ठीक है ना ठीक है शुरू करें तो देखो यार मैं समझ सकता हूं कि तुम लोगों के एक्जाम है कल एक्जाम है और इसी ल लो चलिए लिए लिए पार जानिव इस टार्ट अवाज इगह प्रॉपर एगडम खीक आवाज आवाज इगडम पॉपर आ रहिए जो कुछ नहीं पढ़ा वो क्या करें देsk bisher पुछ भी नहीं पढ़ा को उसको यह करना है कि आप अपने आप ये कुछ करिए इस वक्त और अगर आपने की लिट्री में उनकी बात कर रहा हूं जिन्हों ने किताब भी नहीं खोली जिनको पता ही नहीं कितने चाप्टर हैं तो वो लोग इस वक्त करिए से पीवाई क्यों खोलिए प्रिएस और पिछले साथ आठ साल के पेपर को लगा लीजिए पास आप हो जाएंगे यह बात पफ्ली है चलिए स्टार्ट की अधाय शुरू करते हैं अपने आज के सेशन को और बढ़ते हैं अपने पहले टॉपिक की तरफ डाट इस राइज ऑफ नाशनलिजम इन यूरॉप दोस्तों इस चाप से वहाँ पर पहले constitutional मुनार्की थी वह खतम पहले मुनार्की थी फिर constitution मुनार्की थी फिर कैसे फ्रांस एक रिपब्लिक बन गया था यह हमने कहानी क्लास 9 में पढ़ी थी क्लास 10 की ncrt में सबसे पहले चाप्टर जब शुरू होता है तो पहले यहीं बताया जाता है इस च nationalism in Europe जब फ्रांस में चीजेंच हो गई तो किस तरह से जो चेंज इस फ्रांस में हुए थे अब वो यूरोपियन कंट्रीज में फैल रहे थे अधर यूरोपियन कंट्रीज में स्प्रेड हो रहे थे और उन उन पर्टिक्लर चीजों की वज़े से जैसे की लिबर्टी हो गय एक्वालिटी हो गया वोटिंग राइट्स हो गए इन चीजों की वज़े से क्या इंपक्ट बाकी कंट्री से पढ़ रहा था यूरोप के तो पहले हम लोग प्रेंच रिवॉलूशन की कहानी के वज़ेस फ्रेंच रिवॉलूशन की वज़े से जो जो चेंजेंज हुए फ अब क्यों बोल रहे हैं लोग वाइस इक बाल चेक करो अमकित अवाज मेरी फ्रॉपर है कि रही है वाइस बहुत लो है इंक्रीज वाइस पोड़ी फटर ही वाज वाइस बहुत लो है इंक्रीज वाइस थीक है ठीक है ठीक है चलिए ठीक है फिर उसके बाद एक बार जब हम लोग रहा देख लेंगे किस प्रकार से नाशनलिजम यूरोप के दूसरे देशों में फैलना शुरू हुआ तो एक टसल स्टार्ट हो गई थी एक स्टेट आ गया था जहां पर एक तरफ कंजर्वेटिव थे यानि एक तरफ राजा माराजा की के लोग होते थे और दुसरे तरफ वो लोग थे जो चेंज चाते थे यूरोपियन सुसाइटीज के अंदर जो चाह रहे थे कि वहां पर अब एक वहां पर रिपब्लिक आ तो इनके बीच में यहां पर टसल स्टार्ट हो गया इस फेस को हम लोग कहते हैं एज और रिवॉलूशन हर जगह होता है हर फामली में होता है जैसे कि अगर आप हैं और आपके दादा जी है तो डेफिरेटली दोनों के आप दोनों के टाइम पीरिट में बहुत परक रहा और जेखें टाइम पीडेट में अलग चीज़ें थी आपके ते डाइम पीडेट में आज आप कितने सारी चीज़ें ऑपनль देखते हो सोशल मीडिया और चीज है डादा जी करो तरफ करें नहीं तो बेसिंग ट्रून को बदलने कोशिश करोगे जब तुम जी कहने की कोशिश करोगे चिल चुल या आज का टाइम है ऐसा होना चाहिए तो से बात है दादा जी भी एक पर कहेंगे चुप खामोश हो जा तो मतलब एक तरह का टसल यहां पर रहता है टसल इस चीज को जहां पर एक तरफ से और एक तरफ आपके नाशनलिस से उनके बीच में जब रिवॉलूशन का फेज मिलेगा इस रिवॉलूशन का आउटकम यह हुआ कि नाशनलिस्ट जगह जगह अपनी होल्ड बनाने लगे और कई सारे ऐसे नेशन स्टेट निकल के आते हैं जैसे कि यहां पर जर्मनी बन ज जाता है और स्वेंज के सब ब्रिटेन भी हम डिसकस करेंगे फिर जब नेशन मन गए तो नेशन को कैसे विजुलाइस किया गया वह में यहां डिसकस करेंगे और फाइनली वी विल एंडिस लेक्ट्टर इस चाप्टर बाइज टॉपिक ऑफ इंपेरियलिजम और नाशनलि बाइज में बहुत सारे ऐसे पॉलिटिकल और कॉंस्टिटीूशनल चेंजिस होते हैं बेटा जिसकी वज़ेसे फ्रांस एक रिपब्लिक बन जाता है तो जो स्टूरी है फ्रांस की स्रॉम मुनार्की से लेकर रिपबलिक तक की उसको हम लोग फ्रेंच रेवॉलूशन के नाम से यहां पर जानते हैं एक सवाल आता है आपके अग्जाम के अंदर जो आपको याद रखना है यह कुश्चन में पूछा दा चुका है और यह आगे भी आप से हो सकता हो पूछा जाए सवाल क्या है वोट वर बिलॉंगिंग मनाई जा सके यानि कि लोग जो रह रहे हैं यूरोप में वह एक दूसरे से बिलॉंग करते हैं उनका कल्चर एक है कलेक्टिव बिलॉंगिंग है विरादरी के लोग है ऐसी चीजें ऐसा स्टेप कैस कौन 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 सी स्टेप यहां पर लिए गए ठीक है ना चलिए पहला पॉइंट देखें यहां पर दोस्तों यह आठ पॉइंट बैने लिखे हुए हैं यह आठ के आठ पॉइंट आपको ऐसे लिखने हैं कुछ बच्चे पूछते हैं कि सर लंबे-लंबे आंसर स्टी में कैसे याद करें उसक को सिंपली यह करना है अब उन्हीं पॉइंट को सेंटेंस फॉर्माट में करेंट कर देना है ठीक है तो चलिए पहला स्टेप क्या लिया गया था नंबर वन यॉनाइटिड कम्यूनिटी एंड एक्वल राइट्स इसको फादर लांड कहते हैं और एक्वल राइट ले सिट इन सेटिजन्स तो यहां पर फ्रांस को फादर लांड बोला गया है ठीक है ना लोग इंडिया मदर लैंड कहते हैं तो फ्रांस बेसिकली एर फादर नाट तो सुसाइटी जो है यॉनाइटी सम्मूनिटी जो है वो यॉनाइटेड हो गई थी फ्रेंच रेवलूशन के बा चल रहा होगा ठीक है एक लोगो को की आइडेंटिटी है कि लोग किस कंट्री को बिलॉंग कर रहे हैं समझ रहा हूं यहां पर पाकिस्तान निंदा ले खड़ा है यहां पर एक इंडिया और पाकिस्तान के बगल पेंडिया तो वह तो सेंड़िश विश्य हो जाएगा समझ रहो तो भाई प्लाइग की वैल्यू अलग होती है आपके अई इंडिटी होती है वह ठीक है ना तो भाई जब फ्रांस व्राइंस में रेवलुशन हुआ तो फ्रेंच रेवलुशन के बाद एक निया ट्राइकलर का फ्लाइग आ गया यानि फ्रांस के लोगों के अलग identity होगी फ्लैक की नाम से फ्लैक से यह फ्लैक देख लिया इसका मतलब इस इद आदे पीपल उप फ्रांस बात समझ में आगया बात समझ में आगया कि नहीं समझ में आ गया तो फाइब पॉइंट नहीं चलेगा आठो लिखके आजाना आठो लिखके आजाना क्लियर है फिर उसके बाद नंबर थ्री देखिए जब फ्रेंच रेवलूशन खतम हुआ तो फ्रांस में अभी तक मैंने आपको बताया था बह लेकिन अब क्या हुआ कि वहां बहुत सारी रीजनल लांगविज को खतम कर दिया गया और एक लांगविज को फिर यह फ्रेंच अब फट्रेंच ठीए था चाहिए सब चीज़े क्लेक्टिव ब्लॉंग अरे आप किससे बात करने जाओगे इंडिया के पास जाओगे ना जो इंडिया का त्रंगा लिए होगा तो देखो त्रंगा या फ्लाग हम बोल सकते हैं कैसे सूसाइटी के इंदर यहां आपन विरादरी के लोगे बाइजान बाइजान बोले लग जाएंगे अरे तुम्हारे देश के हो तुम तरंगा लिए हो ठीक है ऐसे ही लैंग्विज का हुआ अभ अभी आप यूपी में है ठीक है फॉर एक्जाम्पिल इफ यूपी और अगर आप किरला चले जाएं आप उसको तुर्ण देख दम उसके अधाथ मिला लेंगे अरे यह रास्ता कहां जाता है भाई यह खाना कहां मिलेगा यह जगह कहां पर है आप सारी चीज़ें पता उसी से कर लेंगे है कि नहीं लेकिन मान लोग कोई ऐसा इंसान जो हिंदी नहीं बोल रहा है आप क्यूं आप वृद कर दो रहें है घृत बरेंदेट हो जाएगा लोग दूसरे बात नहीं आप जाओ गया और अफ्रफर कोई बहुरी तो बहुता हुँ तो आप भाई साब पागल हो जाओ अमेरिका वहाँ में और तुम इधर आवा इधार की इधर बनी हां बनी अमेरिका वें आ प्रोट दोर देली लग जाओं तो लग या क्या हो लांग्विच्ट आपको United के आ रही है क्या है तक कौन-कौन से मैसरे सीद्वाइब क्वेश्टन क्या है वो कौन-कौन से मैजर्स है कौन-कौन सी प्राक्टिस जह इंट्रिड्यूस करी गई थी फ्रेंट रिवार्ण कुछ नरीज के द्वारा पहला स्टेप क्या है सुसाइटी में कुम्यूनिटी को युनाइट कर दिया नमबर टू एक कोल राइट दे दिये फिर उसके बाद ट्राइक लिया है रीजनल लांगविज इसको खितम कर दिया गया एक सिंगल लांगविज है डाट इस फ्रेंच औ पर आप सुन तो कभी देखोगे आपने सुन लिया राष्ट गान बज रहा है जन गण माना धी नायक जाया है आप तुरंद खड़ जाओगे कहीं भी आपको लग गया आप कुसाम जाएगा दूसरे कंट्री में हो और दूसरे कंट्री में आपने देखा कि यहार यहां पर कि एस्टेट जन्रेल में पहले अपॉइंटमेंट होते थे अब महां पर चेंज कर दिया गया और बेस्टेज Engineering के अंदर एक्जिकूट भी कर रहा है सेंट्र अड्मिस्ट्रेटिव सिस्टम यहां पर आ गया और सेंट्र लेवल से चीज़ें को यहां पर गवर्न करने लगे उसके बाद यहां पर पॉइंट नमबर जी देखिए एक यूनिफॉर्म सिस्टम लेके आ गए वेट सेन मेजर्स का यानी हर चीज एक यूनिफॉर्म तरीके से मेजर की जाएगी यूनिफॉर्म उन्होंने वो बना दिया कि वह एक लीटर का मतलब इतना होगा यूनिफॉर्मिटी ले आए हर चीज में इससे क्या हुआ ट्रेड में असानी हो गई हमने बोला एक किलो प्यास देंदाना पतहला को पावर भेज दिया तो ट्रेडिंग असान हो सके इसलिए यहां पर क्या हुआ कि वेट सेन मेंजर को यूनिफॉर्म सिस्टम लेकर और उसके बाद जो फ्रेंच की आर्मी थी जो फ्रेंच रेवलुशन के समय लड़ रही थी वह फ्रेंच के आईडियास को दूसरे दूस इटली इटली को रेड़ किया एंड देन उसके बाद 1799 एंटर्स फ्रांस और वो फ्रांस में एंटर किया वहां वो डेमप्रेसी को डिस्ट्रॉय करके डिक्टेटर्शिप ले आता है और 1804 में वह अपने आपको क्राउन कर देता है एस दी रूलर आप दी फ्रांस और 1804 म या फिर इसी को हम लोग नेपोलेनिक कोड़ ओफ 1804 के नाम से दी जाना जाता है बास समझ में आ गया कि नहीं आ गया क्लियर हो गया सब्सक्राइब करता है और राजा बनने के बाद फिर वो फ्रांस के अंदर लागू करता है से विल कोड़ ओफ 1804 या फिर नेपोलेनिक कोड़ ओफ 1804 अब इस सिविल कोड़ ओफ 1804 या नेपोलेनिक कोड़ ओफ 1804 की उपर सवाल आता है इसका आंसर जाजिए नहीं आपर हम लोग देख लेते हैं आगे आज़ेगे देखिए राइट एशॉर्ट नोट नोट अं से सिविल कोड़ ओफ 1804 इस तरह कोश्चन आ गया या फिर किसी और तरीके से अगर सिविल कोड़ पूछ लिया गया तो इसके कुछ गुड़ पॉइंट भी है इसके बैट पॉइंट नेपोलेन ने नहीं बताया कि यह गुड़ पॉइंट बैट पॉइंट है यह हम लोग पॉइंट पॉइंट फ्यूड़ सिस्टम बढ़िंद अब यहां जमीन के मालक तो जमीन कुछ लोगों के पास थी टूड़ लॉट स्टम कर दिया गया जब फ्रूडल सिस्टम हो गया या निकि आप बड़े बड़े लोग का जमीन नहीं नहीं होगी तो उस पीज़ेंट उन जमीनों पर काम करते थे वह भी आसाथ हो गए क्योंकि आप जब वो फ्यूडल लॉट भी नहीं बचे तो उन जमीनों पर काम करने वाले लोग भी नहीं बचे पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट फ्रीट पीजेंट फॉम सवडम्स ठीक है इसको बंदुवा मजदूरी क करते थे यानिकी वो लैंडलोड इनको बंदूवा बांग लेता था जमीन से क्या आपको वसी नहीं पर कांवरे लेकिन तो पहला पॉइंट प्यांपर क्या हुआ हूआ सब्सक्राइब कर दिया गया दूसरा जब स्टम हो गया तो उसी का आउटकम है प्रीड़ पीजेंट को फ्री कर दिया गया फिर उसके बाद बहुत ही इंपोर्टेंट से था नेपोलियन का और यह कि उसने अब ट्रांस्पोर्टेशन अच्छा होता है अभी आप देखो जम्मु कश्मीर की बात करते हैं हम लोग तो जम्मु कश्मीर जाने के लिए पहले रास्ते बहुत कम थे पहले सड़की इतनी अच्छी नहीं थी जम्मु से शिनेगर पहुंच रास्ता जो है 300 किलमेटर का है ल ट्रांस्पोर्टेशन इतना अच्छा नहीं है इसलिए लोग कश्मीर जाते ही नहीं थे इतना है ना इसी लिए जमात आर्टिकल 370 घटाया गया तो बहुत सारी चीज़े हैं जो 370 कि वैसे नहीं हो पाने अब हो पाएंगी लोग ज्यादा मूव करेंगे हैं पहले ऐसे को चीज़ें हो जाती है समझ जैसे मैं तुमको मेशें इसामपल देता हूँ मान लो तुमारा यह घर है यह तुम्हारा घर है अब देखना तुम लोग क्या करोगे अब मान लो एक तुम्हारी मैडम का घर ये एक मैडम में घर है निए दो मेंटम इसक्राइब तो तुम्हारी दो पैडम तुम्हारे तुम लखी ओ अब यह जो रास्ता है यहां से यहां तक का मैंटम भड़ा रास्ता बहुत खराब बेटार एकदम घटिया पैजल चिंगे राइक नहीं कीचा रेक्डम लेकिन जी रास्ता मेलाई रास्ता बहुत बढ़ी आपाएंगे इन से बिलें पहुच जाओ लिए तो हैं समझ रहो रहो ट्रांस्पोर्टेशन कितनी चीज़ें बदल देता है अब किसी को ऐसे समझ में नहीं आया कोई दिक्कत नहीं अब देखो तुम्हारा घर यह बहुत बढ़िया कल तुम को जाना एक्जाम देने के लिए ठीक है अब तुम मानलो तुम्हारा घर से एक पेट्रलपम यहा चलती है तो ट्रांस्पोर्टेशन उसने बहुत कर दिया कम्यूनिकेशन अच्छा कर दिया पहले शनकर जाते थे तो वहां पर इंसान को अपनी पहुंच के डिफरेंट सिम लेनी पढ़ती थी सिम तो अच्छा नहीं है वहां इंसान जा रहा है दूसरी लेगा तो अपने अब सोचो आज की टाइम पर आभी आप लोगों से कम्यूनिकेशन कैसे हो रहा है वी यही मान लो इंटरनेट सर्विसे खराब होती इंडिया के अंदर क्या यह कम्यूनिकेशन पॉसिबल था नहीं था ठीक है तो नेपूलियन ने ट्रांस्पोर्टेशन और कम्यूनिकेशन सर्वेसेस को बहुत घजब कर दिया अबॉलिज भी प्रिविलिजिस बेस्वन बर्थ बर्थ से अगर किसी को प्रिलिज मिलता है यह उसने ख़िए बनेगा ठीक है यह बॉलिज प्रिविलिजिस जो बड़ से लोगों को मिलती थी एक वालिटी ले आया वि को इंक्रिद्ध किया उनिट्स को introduced किया system of measure अगया यहां प्रॉपर मेजिण को इंट्रूस कर दिया यह बहुत बढ़ी हो रही थी नेपोलियं की बहुत बढ़ी आंसान है भाई-साहब एक्दम ये तो साक्षात भगवानू लोतर आया है इतने इतने अच्छे काम कर रहा ह हमारे लिए हमारे उस फ्रेंच राजाओं से लुए 16 बहुत बढ़ी आंसान यह बहुत वावाई हो रही थी नेपोलियन की हर चालियां बज़री नेपोलियन के लिए लेकिन नेपोलियन में कुछ ऐसे काम करना स्टार्ट कर दिये जिसकी वाई से गालिया पड़ने लग गई पहला दोस्ते गंदा स्ट्रेफ लिया वो था इंटर्डूस सेंसर्शिप सेंसर्शिप का मतलब यह था कि कुछ भी चीज़े अकबारों में छपेंगी क्या चपना है क्या नहीं छपना है अकबारों में कैसी न्यूस जाई कैसी नहीं जाएगी यह नेपोलियन रहेगा यह सबसे गंदा स्टैप यहां फर कहा था ठीक है नंबर बन नंबर टू उसने वोमेंगो भूटником ही दिए नंबर को नंबर चार ऊत्रों को फोर्सь किया कि आप आर्मी को जॉइंग करिए जबर जस्ती और नमबर फाइव उसने टैक्सेशन बहुत टैक्स को बहुत जदा बढ़ा दिया था यह था नेपोलियन का सिविल कोड ठीक है ना यह था नेपोलियन का सिविल कोड आई होब यह बात यहां पर आपको समझ में आ गई होगी सेगेंड पार्ट जब यह चेंजेस फ्रांस में हो गए तो वह चिंगारियां और यूरोपियन कंट्री में कैसे पहुची चलिए स्टार्ट करते हैं मिड 18 सेंचुरी की बात करेंगे हम यूरोप की तो उस वक्त यूरोप में कोई भी नेशन स्टेट एक्जिस्स नहीं करता था ठीक है ना को पॉपलिक हो गया हर चीज हो गई दी लिकिन इस तरह की चेंजेस अभी बाकी यूरोप इंट्री में नहीं थे फ्रांस भी यूरोपं कंट्री है है बाकी और भी उरोपिंग कंट्री है लेकिन वहाँ पर इस तरह के चेंज़े अभी तक नहीं हुए थे तो मिड एटीन सेंचुरी के हम बात कर रहे हैं जब यूरोप में कोई और नेशन स्टेट एक्जिस्ट नहीं करता था और लोगों के अंदर किसी प्रकार की प्रेख करें जिया टियुक्त सिव डूसेलपट व्हों हुआ हुआ था कैंट्वन में इस तरह से पार्टीशे बहुत सारे ठीक है जैसे कि इसवे जेशामपल देखिए जो उस वक्त की यूरोप की बात करेंगे तो спас dal कर रहीी थी सिनारियों अ उस्वत क्या महफ innerि और Central Europe इस तरह इट मुनार्की थी ख्लियर हो गया ठीक है बात सब्सक्राइब और अगर आप इस तरह आईए तो हैब्सबर्ग अंपायर था कहां पर आस्ट्रिय और हंग्रे में यह भी यूरोपन कंट्री से ठीक है तो आस्ट्रिया हंग्रे में कर रहा था कहां पर था अल्पाइन दीसंट्र में था और इटालियन फ्रोविस्ट लंबाड़ी इन सब यहां पर आपका आस्ट्रियन हंग्रे था इसट्री में रहां आसक्ता है नंबर त्री इस्टर्ण यूरोप और सेंट्रल यूरोप यह दोनों यहां पर मुनार्की थी नंबर फोर ऑस्ट्रियन हंग्रिया में हैप्जों अंपायर था एलपाइन बोमिया लंबार्डी इन सब जगह पर समझना रहा है तो इस तरह का सेनारियो जो है पूरे यूरोप म क्या हो गया देखो रूलर्स थे चम्स टो होते हैं युनाइटेड है साथ में यह जो लोग है उनका जो लोग है उनका कॉमन पास्ट और घुमन कल्चर होना चाहिए तब वोच क्ल्चर होता है थे तब वह उनेशं स्टेट होगा वर्प असे अचिछी फॉल लेसप पैसे लेकिननेशन अबतलब क्या है कि लोगों का कॉमन कल्चर लोगों का कॉमन पास्ट लोग इससे बाउंट नहीं थे एक दूसरे जे और बाद में यहीं चीज काफी स्ट्रॉंग हो जाएगी और लोग इसी वजए से माउंड हो जाएगे एक दूसरे ना क्लियर है आगे आजाएगे नेक्स्ट अब देखो एक कोश्चन आता है अब बात ही आती कि यह नेशन स्टेट का आइडिया कैसे इमर्ज हुआ यह कैसे लोग जो है कॉमन कल्चर की वजए से कॉमन पास्ट की वजए से बाउन दोने लग गए एक दूसरे से गुलने मिलने लग गए कैसे यह चीज़ समझने के लिए पहले हमको यूरोप की सुसाइ century Clax क्या सकते हैं ठीक हे यह दोनों धोनों बड़िए लेकिन सेवनिम्टी के टाइम पर इंडस्ट्रल रिवावलिशन होता है और ये अष्ट्र रिव एन्डस्ट्र सब पहले और में हुआ है ब्रक्रूर्यल बृड्ट हो ब्रृक्ड कि यहाः जब काम करना तो इंडस्ट पैसे क्लास है वो इंडस्ट्री में काम करेगा इस वए से 1750 में इंडस्ट्री स्ट्रीन k वह तो एक अर्फ होता है और एक नई क्लास सुसाइटी यहां समझ निकल के आती है इंडस्ट्र रिवलुशन के बर्थ हुआ किसका मिडल क्लास का एजुकेति ट्लास का कौन कौन है इस एजुकेति ट्लास में जैसे कि बुद्नस्में डॉक्त ट्लास यहां पर है कि national unity idea of nation feeling of nationalism यह सब फीलिंग इनके अंदर आई बासां नारी कि नहीं आ रही है बासां नारी कि नहीं यहां तक is it clear or not feeling of nationalism यह idea of nation national unity यह सारे concept किसके अंदर आये लगे इनके अंदर कैसे आने लगे अब यह यह लोग बैठे थे पूर पीजन को देख रहे हैं पीजेंट्री क्लास को इनको मारा जा रहा है पैंट उतारी गई खुब मार दिया इन लोगों ने करो काम करो यह लोग बोल रह है यह लोग तो है यह लोग बरबात कर देंगे परशान कर रहे हैं इसी लिए इस क्लास के अंदर वो feeling आई क्या वो feeling of nationalism क्योंकि इनके पास थोड़े बहुत दिमाग भी था थोड़ा रिसोर्स बीड़े मिल्ड़ क्लास है ठीक है तो इन्हों ने वो revolution करने की बात करना शु एक आलों से किया तुमाय ओपर तुमारा शोष्ड हो रहा है वह नि है कि यह नहीं होता है है कि वोदाएर टुइसम बैठो मैं बताए होता है प्री मतलब फ्रिडं और कैसी फीर्डं कि फ्रिडं डॉत प्रिडेगल फ्रिडम और इक्नॉप फ्रिडम तो भी लेक लिखे लिए वालों से तुम्हारा हो रहा है शौषण तुम्हारा जा है तो मारी पैंट उतार के चाराय करके चुह बेटी बेत लगाई जा रही है कि समझ रो इस तरह की बातें जो है करने लगे लो तो उन्हेंने खाए इसके लिए आप क्यों आप मार खारो पता है तुम्हारे पास फ्लीडम नहीं है उन्हें कैसी फ्लीडम यह कि स्टुडिया का नाम है उन्हें अप्सक्राइब ने का पॉलिटिकल प्रीडम और एक्रॉम equality of all before law हर व्यक्तिक कानून के नजरों बराबर होना चाहिए यह नहीं कि अरिस्टोक्राटिक क्लास है तो उनको लेवल उपर कर दिया पीस एंट्री क्लास है कीचर अडाल दिया यह नहीं होना चाहिए कानून के नजरों में हर आजमी बराबर होना चाहिए के यहरी मैं शुट्बी इक्वल एप्फोर लॉप और नो मैं शुट्ब अब दी लॉप इक्वालिटी पिफोर नॉट्व उप्वाल की बात हावर करने लागे और नंबर थरी गवर्मेंट बाय तंसें जो भी सरकार बने वो लोगों के बननी चाहिए यह नहीं होना चाहिए होना इक नहीं होना चाहिए बास संधरी कि नहीं चाहिए क्लियर है ठीक है यह थी पौलिटीकलिट फ्रिलन अचा यह लोगों को यह 弟्यों गयों थो यह उनका iiया था हैना सवाल क्या किया रहा है सवाल यह कह रहा है ना देखो प्लाओ सब्सक्रlt आइडिया कैसे ये आइडिया और नाशनलेल टेमर्ज हुआ तो आन से संबने आगे आपको एक्जुकेटर मिडल क्लास के दूर। लेकिन एकुछ दूपल्स थे इनके भी थॉट्ट प्रोसेस में क्या जैसे ही राइट टू वोट या राइट टू गट इलेक्टेड यह सिर्फ उनके पास था यानि वोटेंग का अधिकार सिर्फ उन लोगों के पास था या राइट टू गेट इलेक्टेड सिर्फ उन लोगों के पास था जो प्रॉपर्टी ओन कर रहे थे यानि प्रॉपर्टी ओइं मेन वही खाली राइट था वोट करने का उनके पास और राइट था उनके पास इलेक्ट होने का बास तो मेन विदाउट प्रॉपर्टी जिनके पास प्रॉपर्टी नहीं है वो मेन जिनके प्रॉपर्टी नहीं है या वुमेन इनको एक्सलूट कर दिया गया इनको कोई भी प ठीक है आगे देखिए आप आज़ेंगोंने ने खाए फुपल पीपल ने कहा फिसे bang मार्केट में क्या चीज़ कितनी बननी है यह मार्केट करेगा उसका मतलब क्या हुआ कैसे रिकार मार्केट बोलता थोडही है वह जितना है कि करें थोड़ी कोले हैं मानलो पांगे जी की डिमांड है मांळै लो पारले जी बिस्कीट जी की है और तुम बताओ जो चाहर रखें हैं तो क्या अभी भी अगली दिन सो प्र बनेंगे नहीं अब दखें आना कि चाहरेश फर बने हैं तो मार्किट कहेगा कि भाया इतने की पाले जी दिमांद हमको ही नहीं तो इंडस्तिलिस्ट अपने आप कम पैकेट बनाए आगे इसकी बनाएं गया तो इस तो बेसिकली एकनामिक फ्रीटम का मतलब क्या हुआ एकनामिक फ्रीटम का मतलब हो गया फ्रीडम आफ मार्केट की फ्रीड़ा यहां पर फोगी दूसरा एबॉलुशन ओफ स्टेट इंपोज रिस्ट्रिक्शन और मुवमेंट अभी तक यहोता था यूरोप में जब गूट् अनना होते थे स्टेट इंत्यू पर रिस्रिक्शन इंपोज करता था ठीक ना रिस्ट्रिक्शन इंपोज करता था लेकिन अब 1834 में ऑन इनिशेटिव वा प्रश्या क्या क्या गया एक कस्तंस दूवियंड मनाया गया जिसको हम लोग जौल करीन कहते हैं और यह अलग कंट्री दिखा रहा हो अब मान लो कोई यहां से लेकर यहां जाना है तो अभी तक जब वो गुड्स यहां से यहां मूब करता था तो क्या हो रहा था यहां से यहां मूब करेगा तो जैसे यहां कंट्री के बॉर्डर क्रॉस करता था कुछ ना कुछ उस पर टाक्स लगाते तो एक तरह का रिस्ट्रिक्शन ती रिस्ट्रक्शन तो हो गया ना ले जाने के लिए ऐसे हालात पैता कर दिये कि वह आलड़ी एक तरह का स्टेट इंपोस्ट रिस्ट्रिक्शन की रूप में काम कर रहा है तो जब 1834 में ऑन दी इंस्टेंस अफ प्रशिया जब वो कंट्री की वैसे अब उन 30 करेंसी को खतम करके दो कर दिया गया इससे क्या हुआ जब करेंसी से हो गई तो ट्रेडिंग जो है लें दें ट्रेड करना व्यापार करना बिजनस करना असान हो गया ठीके ना यह चीज़ है यहां पर आपको याद रखिए क्लियर हो गया आगया रही है तो यहां पर बेसिकली क्या है लिबरलिजम की शुरवार जो है मिडिल क्लास करता है वह बताता है लिबरली बाता है लमें तरा Depois ने निपोलियन ने नापोलियन जो था वो लिम्यटेट तफरिच की बात कर लिम्यटेट शपर चीज़ें लिया मतलब यह है कि सब कुआ राइस नहीं देंगे सबकुआ ये मिलेगा उसने वोमें डिट आट राय्ट बोट रगेंड वोमें को वोट करने का दिकार नहीं लिया और का स्टेट्स वही किया जो एक माइनर का होता है माइनर को वोमेन का स्टेटस है जहां पर मिड़ेकल कुर। अधिकार यहां पर नहीं होगा ठेक है 1815 में फिर बाटल वाटलू होती है सब को पता है एक तरह प्राप कंट्री इस अब नेपोलीयन गार्ट को दौर सुरू हो रहा है खतम होने वाला एक तरह होते हैं प्राप कंट्री जैनी की प्रशिया रश्या और ऑस्ट्रिया और एक तरफ होता है यह दोता है 1815 में इंदी वॉटर्लू जगह का नाम है और इसी के नाम पर पड़ा है बैटल आप बाटल बाटलू जब यहां खताम होती है अब देखेगा यह जो कंट्री है प्राब कंट्री यह प्राब कंट्री स्कंजर्वेटिव कंट्रीज है मतलब वह सोच जो मुनार्क ले आए यानि जब यह बैटल बाटलू भी चंजर्वेटिव जीट गए चंजर्वेटिव आ गया सब्सक्राइब बुनार्की आ गई ट्रडीशनल इंस्ट्यूशन का बल्बोला हो गया जैसे की चर्च हो गया इन सब का बल्बोला हो गया तो बेसेगली प्राब कंट्री वन दी वर वन दी बैटल और नपूल भुनापाट का डाउनफॉल स्टार्ट हो जाता है सो आफ्टर भी नेपोलीन गया तो यॉरोपमागे गवह ग्वर्मेंट कंजर्वेटिव की शरकार थी वह गवर्मेंट क्या कर रही है वह गवर्मेंट मुनार्कित को सपोट करती है लेकिन अब यह चलाक थे उन्होंने कहा कि भया इनको हम स्ट्रॉंग क्यों ना कर ले इनको मुनार्की का पहले उखार फिक चुके थे फ्रेंज रिवॉलुशन में 1789 में उनार्की तो वैसे उखार फिक चुके थे कहीं दुबारा ना उखार फिक दे इस लिए अब इन कंजर एकदम ओल्ड स्कूल फिचले गए तो हम फिर्जयों खाल फिक दिया जाएंगे इसलिए ठीक है हम चाहते है कि ट्रडिशनल स्कूल हो इंस्ट्विशन दो लेकिन चेंज होना चाहिए आघरेग लोग चर्च को बनाए रहेंगे स्ट्रॉंग मुनार्खी को स्ट्रॉंग करे रहेंगे तो एक टाइम आएगा जैसे फ्रेंच रेवलुशन में मुनार्खी को खाड़ फिकाता लोगों ने फिर तो खाड़ लोग जो है इनके यहां पर तरह से सोच रहे थे क्लियर है बाव सब्सक्राइब आगे आजी एटीग रुटीग में यसे बताए मैंने बैटल अवाटरलू की बाद प्राप कंट्री जीद गए थे नेपूलिन मुनापार्थ हा गया वाटर बैटल वाटरलू की बाद ट्रीटी और वियना साइन होती है ठीक है वे एक जगए क बोना पार्थ हार गया तो ट्रीटी और वियना साइन कराएगी ट्रीटी ओ व्यना किया क्या प्रविजन से नंबर वन द्धान रखना है तो साइन भाइद प्राप कंट्री पहला पॉइंट दूसरा ट्रीटी और वियना के प्रोविजन था कि जो भी चेंज नेपूलियन बुना पार्ट में किये उसको हम अंडू कर देंगे यानि जो भी चीजें जो भी गलत काम नेपूलियन में किये थे सब्सक्राइब कर देंगे जो मुनार्खी की टाइम पर था तो अंडू दो चेंज़ेस्ट वर दन मैं नेपूलियन नमबर थ्री सेटलमेंट ऑफ यूरॉप यह सबसे बड़ा इंपॉटेंट पॉइंट था सेटलमेंट अफ यूरॉप क्योंकि अब नेपूलियन था तो जो कंट्री इसको वो जीता था या जो टेरिट्री वो जीत चुका था फ्रांस के अलावा उनको सेटलमेंट उसका सेटलमेंट होना था कि किसको क्या मिलना चाहिए किस कंट्री में कौन सी लैंड जाएगी इस चीज़ का सेटलमेंट यहाँ पर जो है वो स्टार्ट हो एक खोड़की सत्राइब करेंगे तो यहां पर क्या हुआ फ्रांस में वुर्बाद ड्निएंस्टी था पहले स्कोर कर दिया गया या व्रांसके वुर्बहनी पॉर वापस आ गई vis टेरिटरीज एनेक्स बाइन नेपोलियन जो भी टेरिटरीज नेपोलियन ने एनेक्स करी थी जीटी दी अब उनको वापस दिया जा रहा था जैसे फॉर एक्जांपल किंग्डम आफ निदर्लैंड एंड बेल्जियम अब देखो ये नॉर्थ में थी ठीक है तो किंग्डम दे दिया गया था वह चला गया था बेल्जियम में क्लियर है आगे देखे रश्या पोलाइंड कोछ इसा रश्या में तला गया ठीक है दे दिया गया जो जीत लिया था नैपोलियन दे जैनुवा पीडमॉन साथ और फ्रॉंस लाई करते थे यह आपर चले गाए थे मतलब इस तरह अब हुआ और रशीया थी जो नई टर्ट्री इस थी न्यू टरी त्सों इटेटरा वह रश्या में चली गई थी ठीक है और अस्ट्रिया नॉर्थन इटली ऑस्ट्रिया में गया इस तरह से यहां पर चीजें जो है वह इंपोर्टेंट है ठीक है तर्टीन तोडल लडवी नाई थे उसमें जर्टा प्रशिया यहीं स्टेट्स बात में आखि क्या होते हैं जुर जाते हैं यह आगे आएंगे तर उसका डिसक्ति यहां पर करेंगे बाद समझना गया तो सेटलमेंट अफ यहां पर यहां पर यह बहुत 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 इंपॉर्टन है जहां रखती का चलिए आगे आजाए यह मुविंग ऑन टुदिने तो कंजर्वेटिस वन लिबरल्स जो है यानि कि जो आपके दूसरे नेस्ट थे लिबरल्स थे वह हार गए तो कंजर्वेटिस जीतने का मतलब मुनार्की की जीत हो गई और जो लिबरल्स थे जो रिवॉलूशन करेंगे व्यात करो थर्ट पार्ट जो आ रहा है रिवॉलूशन अब यह लोग रिवॉलूशन यह लोग थे वह यहां पर हार गए बासनद आके कि नहीं आ गई अब ऐसे में यहां जब नोग हार इन जोई जब मुनार्की जीतन गई यानि कि कर Christmas स्टाट की गई कि हम इस एजेंटे के साथ कि हम मुनार्की को ओवर्त्रो करें फिर से भई आ गया तो फिरसे प्रांस में मोनार्की आ गई अब ये कोशिच फिर से हुने लगी कैसे हम लोग इनको उखाड़ नहें कैसे हम लोग मुनार्की को खतम करें तो इसके लिए सीक्रिट स्टाइटीस बनाएं लगे अंडर्ग्राउंड बनने लगी ठीक है और प्रोपगेंडा क्या था मुनार्की खतम करना है और डेमोक्रसी को लागू करना है ऐसे में एक व्यक्ति का नाम सामने आता है जिसका नाम है ग्वैसपी मैजनी जो की जैनुवा में पैदा हुए थे 1807 में उन्होंन इसी लेके आएंगे और मुनार्की को खतब करनेंगे है क्लियर हो गई बात इस पॉइंट क्लियर है ठीक है तो यहां पर जब इस तरह की चीज़े होने लगी अंडर्ग्राउंड सुसाइटी बनने लग गई तो थोड़ा डर पैदा हो गया ऑस्ट्रियां चांसलर ड्यूक मैटर बिजन कर रहा है कि अंडर रहा है मोनार्की को खळखना इसलिए उसने बोला डुक मैटरनेस ने किसके लिए कुछ नी के लिए he he is the most dangerous enemy of our social order हमारे social order के लिए यानी हमारी मुनार्की के लिए he is the most dangerous enemy सबसेखतरनाग इंसान है क्योंकि वह अंडर्रांड बनाय हुए है और प्रोपेगंडा कर रहा है अंदर यंदर कि मुनार्की को खाड़फे को और डेमोक्रसी लिए बात सब्सक्राइब आ गया है बात सब्सक्राइब क्लियर हो गया तो यहां पर इस तरह की चीज़ें यहां पर चल रही थी अब आता है एज ऑफ रिवॉलुशन मैंने बताया इसी को में बोलते हैं एज ऑफ रिवॉलुशन और अठारा सो तीस से लेकर अठारा सो अठालेस तक फ्रम 1830-1848 एंटायर युरोप में आप देखोगे तो रिवॉलुशन जी रिवॉलुशन नहां पर हो रहे हैं पूरे युरॉप में रिवॉलुशन हो रहा है और सीपोट्टी एक तक क्लियर कि यहां तक कानी ख्लियर के लिए है घुआ सपी मन गरिवाल्डी गरिवाल्डी अलग है वह इतली में आएगा यहां तक क्लियर हो गया कर आबरिवन डिश्कलीर कि इसक्षिर वह लोग थे जो मोनार्की के फेवर में थे जो ओल्ड श्कूल मतलब करते ते वह लोग यह प्रपिगांडा मतलब एक तरी का एक तरह का विजन हमझाते हैं कि मुनार्की खताम हो जाए और अंदर यांदर चाहरा है कि तो यहां पर लिबरल्स यानि यह देमोक्रसी थे और मुनार्की थे इन दोनों के बीच में दो रिवालुशन वह वह आपका एज शुरू करते हैं यहां पर आप कंजर्वेटर्स दो एक आपको पताया राइट तु तु इंट रपावर वो चाहते पहले पहले पावर हुआ करती तुछ और मजबूत कर ले ट्राइट नंबर वन पॉइंट नंबर टू बेवर अगेंस बचेंज और वह चाह रहे थे कि सड्न चेंज ना हो ग्रैजूवल चेंज होना चाहिए एक पॉइंट नंबर टू फेवर आफ मुनार्की में थे बता दि ठीज तो यह जो conservative थे जो अपने church के favor में थे जो old traditional thought के favor में थे जो मुनार्खी फिरवरों थे अब इन conservative की लडाई चिर्फ और सिर्फ liberal से नहीं लाए गई अब इनकी लडाई nationalism से भी यहां पर हो रहे लगी क्योंकि अभी तक तो करते रहेंगे हमको अब अलग देश की डिवांड करने ही पड़ेगी हमको आप नाशनलिजम की लड़ाई थी वो लिबरल्सम और अब नाशनलिजम इन दोनों के साथ हो गई लिबरलिजम एज़ूकिति ट्लास और यहां नाशनलिजम की बात करेंगे तो कैसे होगी कल्चर की यह दोनों लोग एक साथ आ गयैं चैसे मैं हमेशां को इंडिया गजामपल देता हूं हमेशा हो गया मैसूर सपी जब मैसूर को मारा काश्मीर नागाव पिक अलग आप everyone रहें तो सब लोगों को पीटा फिर सब लोगों को पीटा फिर सबस्कार फिर सब्सक्राइब इंडीर नुस prim अब कैसे क्योंकि 1853 में पहली ट्रें चली इंडिया में मुंबई सित्धाने और जब पहली ट्रेंच ली तो इस नोट ओनली पीपल वर मुविंग फ्रों ट्रेंग इड़ आइडियाज थाट्स देर बिलीफ यह सब चीज भी उनकी साथ मूव कर रहा था और जब मूव किया तो लोगों ने पूछा तुम तुम क्यों गाल पर हाथ लगे खड़े हुए तब यह अंगरेजन ने बहुत बु इन को लगा कि जो लोग है यह तो हमारे निब्र इसन और नाशलिजम इन दोनों खिलाफ शुरू हो गई और जब यह लोग रेवलूशन करते हैं अब इन दोनों की लड़ाई जो है इनकी अगेंस्ट है जब रिवोलूशन हुआ तो रिवोलूशन कहां कहां हुआ यह प्रकार से फी आप गया पृलैन में देखने को मिला जर्मपनी हो गया वह तर्स इमपाइर हो गया इटली हो गया इन सारे कंट्रीज में अपको major apples लेकिने को मिलेंगे सब्सक्रान यह लिकर्ण हुआ चलिए आगे देखिए अब फस्ट अफीवल कब हुआ पहली बार अफीवल कब देखिए फस्ट अपीवल हो था जुलाई रेवलुशन हुआ जुलाइं में रेवलुशन हुआ तरह इसका नाम जुलाइं रेवलुशन है औह एटीन-धी अथाराइसों पंद्रा में Battle of Waterloo खताम हुई Battle of Waterloo ही नैपॉलियन हार गया नैपॉलियन के हारने के बाद conservative तो आपस आगए और मैंने क्या बताया था फ्रांस की बुर्भवाण स्टिटी बीस्टोर कर दी फ्रांस की पूर्भवाण लुट्र सुख्टी ती फिर से आ गई तो 1856 एंटीन दीट एटीन अन्यों सुख्टीन से लेकर एंटीन थी तर्षी तक बुर्भवाण मुना पार्ट के बाद बुर्वन डैनेस्टी आ गई थी कंसर्वेटेस की अब जब पहला आप ही वेल हुआ वो था जुलाई स्क्राइब को रहा है फरांस में बात आई किसकी आ जाहरी बात है उसकी चंगारी वह आग और और वहां पहले कुँण होगे हमको भी अधिकार चाहिए हमको भी राइट्स अई करना है हम क्या ना यहां पर पहली बार रिवालुशन शुरू हुआ इन कंट्रीज में अब रिवालुशन हो रहा है कंजर्मेटर्स को पटका जाएगा दो भी पचाड़ा जाएगा और दुछी तरस क्या होगा यह लोग डेमोक्रिश करें तो अब लड़ाई क्या है कंजर्म सब्सक्राइब कर रही थी वह बूर्वांड यहां पर खतम हो गई 1830 में आके यहीं था हमारा जुलाय रेवोलुशन बासमद में आ गया क्लियर है आगे आ जाएगी नेक्स्ट दूसरा अप्राइजिंग ब्रूसल्स ब्रूसल मतलब बेल्जियम की बात हो रही है बेल्जि से खिलाव तो बेल्जियम तूड़ गया वहां से ब्रोक अवे फॉंग्डम ऑफ डिदल है निदर था और बेल्जियम तूटके अलग निकल गया कि बासमद्वारी कि नहीं आ रही है कि क्लियर हो रहा है कि क्लियर है थार्ड ग्रीक वर अफ इंडिपेंडेंस बिटां ग्र लडाइब बहुत पहले स्टाट हो गई थी विगॉट दी इंडिपेंडेंस इंडेव ग्रीक वर पीडेंटेंस 1821 में स्टाट हो गई थी और ग्रीक को हम लोग पूरे यूरोप का क्राडल के ने स्विलाइड़ेशन का यानि पूरे यूरोप में जो सिविलाइजेशन है ग्रीक का तो कहां से पूरे यॉरोप का कल्चर पैदा हुआ क्रेडल क्या होता है क्रेडल मतल Михa primitive वह पालन जिसमें बच्चे को ठाला जाता है सुल आता है यात बच्चा सो रहा होता है तो भाई यह रूल कर रहे हैं जैसे ऐसे ऑटमन अंपायर डिसिंटीग्रेट होने लगा जैसे ऐसे खतम हो रहा था तो क्या हुआ इसका उटकम देखने को बुला ट्रीटी ऑफ कॉंस्टांटिनोपल 1821 में ग्रीक वर आप इंडेपेंडेंस शुरू होती है 1830 में खतम बजाती है जब बलाइब ग्रीक वर इंडेपेंडेंस खतम होती है तो आउटकम होता है इसका ट्रीटी औफ कॉंस्टांटिनोपल 1832 क्या-क्या प्रविजन होते हैं इसके चली देख लिए ट्रीटी आफ कॉंस्टांटिनोपल 1832 पहला प्रविजन यह होता है ग्रोथ ऑफ नाशनलिजम अ अब यह यह एग उर्वोप यह जो ग्रीक में जो चिंगारी लगी मजब फ्रांस से लगारी थी भी पहुंच गई और ग्रीज भी अचिंगारी लगी तो ग्रीज की चिंगारी शी क्या पता चल रहा है वो स्पार्क, नैशनलेजम लोग कहने लगे राजा को अटाओ अटाओ वुनार्की अटाओ हमको डेमोक्रसी लेकर आनी नमबर टू सपोर्ड वेस्टन नेशन वेस्टन कंट्री इस ग्रीस को सपोर्ट करने लगे कि हां तरी रूल पोईट्स ग्रीस में पोईट्स का रोल था और उस वक्त ऐसी पोईम लिखी गई ऐसे गाने लिखे गए जो लोगों के अंदर नाशनलिस्म की फीलिंग लिख्या है रोल पूइट्स बहुत इंपॉटेंट था एक्जाम्पल जैसे कि लॉट बाइरॉन की वह सब चीजों से लोगों को बांध रहा था इस तरह की बहुत सारे एक्जाम्पल यहां पर जो है वो सामने आते हैं अब यहां पर जनम होता है एक कॉंसेप्ट का जिसके द्रूब लोगों को बांध आया था जाए डैस्ट रोमांटिक क्या है रोमांटिक वो नहीं है जो आपका आपकी से बारिश हो जाय अगर एंशा हो रहा होता तो भाया फिर यहां भगवान नाम की सीवर्वती नहीं होती है आपकीád oppressory की साथ होता है तो रॉमेंटिजिख नहीं है चुक आपका आपकी मेलेम के साथ होता है रोमेंट शीज्म मतलब यहां पर वो प्यार वो इसक वह मुहबब जो आपका आपके देश के साथ होता है क्यों कल्चर की वजए से आप अपने कल्चर की वज़से को पसंद करते हैं हमारा कल्चर है ऐसा करना पैर छूना हमारा कल्चर हम पसंद करते हैं उसको समझ रहो तो क्या है कलचरल मुवमेंट है टुबाइन अंपते पीपल घुल नेशन लोग कोई कलचर है हमारे है कलचर है अब दोटी पहने धिक कपड़े तो रुमांटिसाम क्या है जहां पर आपको आपके देश से प्यार करना वह उता है अपनी मेडम समझा चले हो कल सोब है की बाद सब्सक्राइब करना यह किसके साथ नेशन के साथ बहुत ही इंपॉर्टन है अब रोमांटिस्ट को आगे बनाने के लिए बहुत सारे ऐसे रुमांटिक आर्टेस्ट थे जो बहुत सारी ऐसी कल्टिरल चीजें लेके आये थे जिससे लोग भी लुक्त हूं ठीके अा जैसी इंडिया गी बात करेंगे घुक्तिस शिवांजी फैस्टिम्ल मनाय गया था लोगों को बाइंड करते हैं फेस्टेवल्स अना बाइंड करते हैं अगर देश में र mina परलिक दे पूरा इंडिया मनाता है डो फैसे on a अध्य पर तो हमारा कल्चर है नमस्ते इंडिया आप बाहर जाओ कि पीपल ग्रीट युव नमस्ते है अगर आप नमस्ते किसी से यूज फील बॉंडेड यारी तो हमारे देश की बात हो रही है तो बहुत सारे सत्bor इस स्वांब की जज़िए कि जहाँ नाम आता है जॉन जब्ड लॉक तक नगने जर्मन कल्चर जो है जर्मन कल्चर ना स्वोक है यूजह पार्चुन पर नहीं मिलेगा पतने जलेकर अचना जी दो दो जर्मन कल्चर कुपता जी मार के भागा देंगे डंडा उठाया और दोड़ाइंग चवराहे तक पैंड बेल्ड बैल्ड बैंड के भागना तो भाईया जर्मन कल्चर जो है दास्वोक मतलब जॉन गॉट्फिर कहना यह कि वो लोगों के अंदर ही है वाट इस दी कल्चर ऑफ जर्मनी जर् पाणियन नहीं इंडियन कल्चर आपको लोगों के अंदर मिलेगा और हर जगये मिलेगा पूरे ओल ओवर इंडिया और वोल्ड कहीं भी कोई इंडियन अमेरिका में होगा वहां पर रुआ पर रौमस्ते कर देगा तो वह कहने का मतलब है का कि कल्चर जो है वो आपके नेशन का नेशन के लिए टूश पिरिट वोग जीस्ट होता है यह दो चीज़ इनहां पर बहुत ज़्यादा है इंपोर्टेंट हो जाती है अब हम कल्चर की बात करेंगे तो अब इस बात है कल्चर में क्या क्या आता है फोक लोड फोक लूर मतलब लोकल स्टोरीज फोक पो तो भात काच ना देखे ला जब पक्का प्रेमी होई ला उजात पाच ना देखे ला और लड़की का बाप होई ला उजूत अलाग मा देखे ला तो जब यह तरह करें ला तो आपको फोक लैंग्विज का वेटे समाझ में आएगा आप तो रहन बाइंड हो जाओगे अब समझ रहो तो आपको तुरन फोक लैंग्विज की वेए से आप अटाश्मेंट करोगी कल्चर लोगों को बाउंड कर देता है माउंड कर देगा फोक डांस हो रहा है अब यह कर रहा है माइकल जैक्सन आइमा डिसको डैंजर और एक कर देगा एकडम यू डांस एक कर देग यहां पर रहा हो जाएंगे लोगो को बाइंड करेंगे अब तुम बरात में नाशते हो अब बरात जब बैंड करते हैं यह जॉप थरह डांस कर रहे होंगे फोक डांस वो फिर मज़े करेंगे बढ़िया से नाचेंगे फोक पुएट्स यह कल्चर का इंपोर्टेंस कल्चर लोगों को बांद देता है बास अंदा रहा है ऐसी लांग तो कल्चर का एक्जांपल देखने को आता है पोलाइंड के अंदर पोलाइंड में लांगविज जो है बहुत पोलाइंड ले सबस्क्राइबते हैं ठीक है ना इंपshot कलचर क्लच अलॉज वन आपकी लोगए अपना अप्लोर ने लग फोलेश्य को पादश कल दिया गया तोल यह तोी स्बस्कुल अने प्लिक करने आ गया है पोलोर लोगलाई कि करने लग तो नहीं हम नहीं कोने देंगे issue of polish language united the people और लोग जो है वो इसलिए उनाइट हो गए क्योंकि language लोगों के टूट रही थी लोग लोगों कल्चर बोलिश लांगविश तहीं और रॉस्य का रहा है पोलेंट से कि आप नहीं बोलेंगे क्या आप नहीं बोलेंगे पॉलिश लेंगे और लांग्वेज बिकेम दी टूल फॉर दी पॉलिश पीपल ठीक है कल्चर से लेको पोलर यहां पर वह हो गया बाउंड हो गया अब 1830 में बहुत जादा हाडशिप्स यूरोप में बढ़ने लगई बहुत प्रॉलम बढ़ने लगई एकनॉमिक सेनारिय बहुत खराब हो ग लेकिन जो बिचारे वहां काम कर रहे थे खितों में उनकी दिक्कति और बढ़ने लगी पीजेंट्स कहें आप स्ट्रॉगलिंग और रदा इंक्रीज हो गया 1840 आते आते फूट शॉटेज बहुत गदा हो चुका था फूट प्राइसे बहुत हाई हो गए थे और फूट की क्राइस होने लगी थी इसकी वएया से लोग अब प्रदर्शन करने सब्कों बतर आए फूट पीपल केम डाउन दी रोड्स और ऐसे में जो उस वत का राजा था लूइस फिलिप हैना जिसकी आज तुम शॉट पहनते हो यहां से भाग निकल निकल भाग गया ठीक है और ज वोट करने का मुका दिया गया राइट वर्क मिला यहनी गरंटी किया राइट वर्क और नाशनल वर्क्षोप प्रोवाइट करें ताकि लोगों को इंप्लॉइमेंट अपॉस्टिटी मिल तके तो जो नाशनल असम्बली बनी जब लुइस फिलिप भाग गया तो उसके वा अपॉस्टिटी यहां पर बढ़ चकें इस तरह की बात यहां पर करी अब यहां पर आता है इसको हम लोग 5 सवालों पढ़ते हैं एक मिनट का टॉपिक है दिखो पहला टॉपिक है वाट है क्या यह फिर वें कब हुआ था फिर इंसिडेंट क्या था डिमांड क्या थी और चली समझते हैं फिलेसिया अपिसोड के अधाधा ध्यान सोजीगा को सेゃ absorbed इक रिवोल्ट था वी वर्सका कॉनटरयक्टर सके अगेंचे विवार कहुं की बात है इंसिनन क्या नई दो बज़े थे और दो बज़े क्या हुआ वीवर जो है अपने घरों से निकलते हैं और मार्च करते हैं कॉंट्रैक्टर्स घर की तरफ वह उनके मेशन की तरफ पहुंचते हैं और उनके घरों पर तोड़ा फोड़ी करने लगते हैं विंडो पेंस तोड़ दिया तोड़ दि यहां तक बास समझ आ रही है कि नहीं आ रही है दिना कुमारी क्लियर हो रहा है ठीक है अब पंप के बैवर के पास उल्य इस यहां पर हमाही बढ़ाइई एगा तरmia ने क्लाइस्का मीशन हवान पर प्रिवोल्ड ने क्लाइच होता है गांवाळों में और ऐत्ते बीच में जिसमें ग्यारा लोगों की मौत हो जाती है ठीक है कॉंट्रक्टर सब्सक्राइब नियर्वाइब विलेज में वो पना ले रहते हैं पीपल डिट नोट गिफ शेल्टर उन्हें शेल्टर नहीं दिया उन कॉंट्रक्टर्स को यहां पर क्लैश हुआ और 11 यहां पर मर जात स्ट्रूटम और वहीं लोग तो मिडल क्लास है आप क्या हुआ कि जब 1848 में रेवोलूशन की बाद होती है तो creation of nation जिए क्या कहा गया अब यह जो लिबरल से मिडल क्लास है यह क्या कह रहा है यह कह रहा है कि बहुत पहले creation of nation-state होगा nation-state मिना जाएंगे यहाँ जो nation-state हों गे इसे पर्लिमेंटरी principles को enforce किया जाएगा ठीक है ना और इनको freedom दी जाएगी freedom कैसी freedom of press freedom of association ठीक है प्रकार करें यहां पर हम लोग कंट्री को यहां करेंगे अब जर्मनी की बात करेंगे तो जर्मनी में यहां पर किस तरह से नेशन स्टेट बनना शुरू हुआ कैसे हुआ यहां यहां फुर्मनी फिल्प नाशनल इसम्मली बनी ऐसी जर्मनी के अंदर भी नाशनल एसमली को फॉर्म किया गया उनका रिवोलुशन यहीं था कि अब जर्मनी आसा नेशन स्टेट बनने जा रहा है देखो जर्मन इसमली फॉर्म हुआ 18 में को एक कॉंस्ट्यूट्ट क गया ठीक है और फ्रांकफर्ट में फ्रांकफर्ट में पर्लाकु में गए को फ्रांकफर्ट किया गया और यी कहा गया कि छो मौनार्की होगी हमारे देश में वह सब्जक्ट होगी तू धी कॉंसली स्वरी सब्जेक्ट कुणु से लोग मार्श करें गए एक कॉंस्टिटूशन ड्राफ्ट किया हुआ था उसके इसाफ से जो मुनार्की है वह कॉंस्टिटूशन के अंदर होगी अब मुनार्की को यह बात अच्छी लगी रास नहीं आई यह कौन सी बात है हमको लॉलीपॉप पकड़ा रहे हो तो जर्मन उनको लॉलीपॉप दे रहे हो ख्षाह विद उनको लॉलीपॉप पकड़ा वैप क्यों डॉलीपॉप योग जो मुनार्क है वह वहां अन्यागी माना जाएगा हमरे पास एक्स्टर पावश्ट गुछ है नहीं तो फेड्रिधरिक फिलम won ने मना कर दिया कि भाइया आप रख लो मानों मुनार्की की पावर कि चलिए पारलेमेंट के अंदर जर्मनी का पारलेमेंट मन रहा था फ्रैंकफर्ट में उसमें आप पावर में थे वही लोग बना के बैठा हुए थे तीक है वीवर्स की डिमांड यहां पर बढ़ने लग गई और इन लोगों ने वी वीवर्स की डिमांड को ओवर्लुक करना शुरू कर दिया ऐसा में उसने नैशल कर दिया क्यूंकि वीवर्स की डिमांड को अब ये लोग मिलिटरी इसमंड कर दिया नाशनल असंबली को मिलिट्री और अरेस्ट जो है मिलकर उन्होंने नाशनल असंबली को डिस्बैंड कर दिया वुमें ने बहुत सारे पॉलिटिकल एस्सेशिशन बनाया विवन ने पॉलिटिकल मीटिंग करी लेकिन फिर भी वुमें को ठेंगा मिला आफ्टर ऑल इस हार्ड वॉर्क वुमें वुमें गॉट ठेंगा उनको कुछ नहीं मिला पार्लेमेंट में देवर मियरली क्या थी वह फिर ओंद वो सिर्फ ओफ सिर्फ ओफ सॉफ ओफ ऑट्रवर् ॥े बास समझ में आ रही है वह सिर्फ आपजर्वस थे पार्लेमेंट के मतलब इतना कुछ मेंद करें इतनी कुछ मेंद करी इसने ळी वह राइटस नहीं जा रहे थे इवें यहां पर यहां पर फिjesилась नहीं दे रहा था मिलज कर समाझ में यहां पर अब एक बास सबह संग्सरभ्रम कि अर्डीक वे सब्सक्राइब करने को साइकल को रोगना पड़ेगा है तो यह जो सब्सक्राइब करने लिपरल्स वह इस परसिंग आ हम लोग कब तक करेंगे कब तक ठीक है तो यह कोशिश तो बहुत टाइम से हो रही है हमको खाला फिक नहीं वह तो यह कहो कि हम लोग इनको बार बार सप्रेस कर देते हैं तुछ कंट्रीस थे प्रशिया रश्य और अब इनको ड़न लग लगा नाव इन फियर उनको क्या लग खुदी अभी लोग सोचने रख गए ना कि यार देर सब्सक्राइब तुम्हारा तक्ता पलट होई जाएगा तो वाइनोट हम इनकी बातों को मानले यह निशन स्टेट लाना चाहते हैं लिए अपनी गद्दी बचा के रखेंगे यह चीज यहां पर यह लोग सोचने लग लिएगा मैं हड जा रहा हूं एक बर आप स्क्रीन शॉट ले लिजिए जर्मन यूनिफिकेशन का आंसर ऐसी रिख याएगा फिर मैं समझाता हूं स्क्रीन शॉट ले लो बादर रसका बना तो कहा गया कि हम इक नाएंगे फ्रैंकफर्ट पारलेमंट उसमें मिलिट्री ओमनार्की ने मिलक करना कर दिया तो वही पहला पॉइंट है कि जो इनिस्टिटिव लिए था 1848 में रिवल्ट ऑफ एटिंग 48 में उसको क्रश कर दिया गया था बाइडी मिलिटरी अंदी अरिस्टिक्रसी नमबर टू दो यह चीप अरिश्या का थे लिषुम अर्पार्श का यहीं इन टू इन इंट सेवन इर्स पर निन प्रेस्टिया वह अं फ्रांस तो थू आफिश्या था था किन विलियम वां वां कुम वग्वाशन कुछ कि व्लियम व वां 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 व बिलहमबन जो है वो यहाँ पर राजा बन जाता है 1871 में जैनवरी 1871 में यह कहां पर होती है यह पूरी चीज सेरेमेनी कहां होती है और 18 राजपोशी जो है जर्मन एंपरल की करी जाती जो कमेंव लिख्रसान को क्लिकिय गंवलेयर कहां थे वो मुनार्की तो एक्जिस्स करी रही थी ना ठीक है इसका पीडियाफ मिल जाएगा अब इटली की बात करते हैं देखो यह इटली का आपको इस तरह कंट्री का नक्षा देख रहा है रफ नक्षा है जो इटली जो है तीन पार्ट्स में डिवाइड था इतली की रहां और यहां पर रूल कर रहा रहा और जो सजन पार्ट था जहां पर स्पैन की बुरबॉर्मण विल जो तो यह िए रहiyim अपर पॉलिटicल है इटली की अब किस प्रकास से एटली के यह पर यूनिफिकेशन होता है यह यह नें आपको आंसर लिखके लाया हूं इसका स्क्रीन्शॉट ले लिजे एस एक्जाम में लिखके आईगा पूरे पूरे नंबर मिलें से ले लो ले लिया आजो अब देखो यह लेखो यहां पर में अब इतली वस डिवाइए इंटो सेवन स्टेट बैसा बता दिया इतली साथ पार्स में दिवाइट थी और जिसमें से साडिनिया पीडमॉंट जो इनका सबसे यदा स्ट्रोंगेस्ट रिए उनका रूव था इतली वस डिवाइए इंटो अब देखो नौध इतली कैसे ग्वाइए सबी मैंजरी ने स्टार्ट किया प्रोसेस अफिकेशन अना ग्वाइए पीमाजरी और उसने क्या किया था उसने अंडर ग्राउंड साइटी बनाना श्यू करी अना यंग इंटली और यंग यूरोप यंटली इन मर्साहिल और यं सब्सक्राइब विटली वो किस पर आ गई वो आगई सार्डीनिया पीर्मांट की राजा किस पर विक्टर एंवान्वाल टू पे ठीक है विक्तर एम्मानुवल टू ने क्या किया कमांड्स चीफ प्रिस्टर काउंट कैब और क्या कहा कुण टाट्फूली डिफीट्स आस् क्योंकि ऑस्ट्रिया के अंडर में था नौर्थ रिटली विद्धी हेल्प फ्रांस और फ्रांस की मजद ली गई देख रहा हो फ्रांस अल्रीड क्योंकि रिपाब्लिक हो गया था तो इम्मानुवल टू कमांड्स चीफ मिनिस्टर काइवर कैवर टैक्ट फुली डिफीट ऑस्ट्रिया विद्धी हेल्प फ्रांस और फ्रीट नौर्थ इतली फ्रॉम ऑस्ट्रिया आगया आगे देखें यहां पर इंपोर्टेंट गैरी बाल्टी अब हम यह तो हो गया किंग ऑस्पेन थे उनको और आदिया गैरी बाल्टी टेकिंग दी हेल्प आव लोकल वह सक्सेस्फुल इंडिफीटिंग देबूर्वन किंग ऑस्पेन एक तो यह हो गया अब देखो क्या हुआ जब यह फ्री हो गया ऑस्ट्रियन हास्बग अंपायर से खतम हो गया यहां हो गए तो पोप को लागा कि हम तो बीच से बैठे हुए कहीं ऐसा ना हो कि उपर वाले और मीचे वाले मिलके हमको मार दें तो इसलिए पूप ने क्या किया पूप ने अपना अब सेंटर कर दिया सेंट्रल पूप पार्ट और अल्सों केम अंडर इटली एस पोप गेव पोप ने खुद गया कर दिया फाइनली इन 1861 देखो रेप्तेर इम्मानुल 2 वास प्रोक्लेम भी इटालियम के ठीक सब्सक्राइब अब यहां पर कोई भी नेशन स्टेट नहीं था लोग कल्चरली बाउंड नहीं थे डिफरेंट डिफरेंट कल्चर के लोग महां रह रहते जैसे बताया मैंने आपको इंग्लेश आइरिश वेल्स कॉट्टिश ठीक है अब एटीन पार्लिमेंट ने क्या कि लिए यानि की मुनार्की खतम कर दी गई यू की ब्रिटेन से मुनार्की को सीज कर लिया गया और फिर एक आक्ट ऑफ यूनियन मनाया गया 1707 में ठीक है अब इस आक्ट ऑफ यूनियन की तहत क्या हुआ यह एक्ट जिसके बीचे साइन हुआ एक्ट इंग्लैंड और स्कॉ इंग्लैंड नहीं थे हना कोई नेशन स्टेट नहीं था पार्लेमंट ने 1688 में मुनार्की को सीज कर लिया मुनार्की को सीज करने वाद 1707 में अक्ट ऑफ यूनिन मनाया गया उस आक्ट ऑफ यूनियन के तहत स्कॉट्लैंड जो है वो इंग्लैंड ने मिल गया और इस से फॉर्मिशन हुआ उसका इंग्लैंड ने अपना इंफ्लूइंस इंपोस्ट कर दिया किसकी उपर स्कॉट्लैंड की उपर राइट तो स् से लिए राइट भी टूर तो लोग स्कॉट्ट इस सब्सक्राइश जो लोग थे वो फॉर्मिट लोग गया उनको फॉर्मिट किया था तुश्पी गेलिक लांग्विज्विज नहीं बोलेंगी जुन की लांग्विज थीन कि ति यून की लांगविज आवस प्लमिश्मि इस तरह से बिटिश ने अपना कल्चर इंपोस किया किसकी उपर स्कॉट्लैंड की उपर और स्कॉट्लैंड जो है इंग्लैंड का हिस्टा बन गया बाइडी आक्ट ऑफ उनियन 1707 अब स्टोरी ऑफ आयलेंड क्या थी देखे आयलेंड की सुसाइटी कैसे पहले समझ लेते है आयलेंड की सुसाइटी में दो प्रकार के लोग थे एक तरफ से क्या हो रहा था यह हमारे साथ यह नान साथी क्यों कर रहे हो तो भाई तो ने है इनकी ओपी हो रहा है इंकि Catholic का डाउनफॉर्ट को सपोर्ड नहीं मिल ला है तो यह लोग रिवॉर्ट कर रहा है किसके खिलाफ इनके खिलाफ ठीके न यहां पर क्या वा कि जब यह रिवॉल्ट हुआ तो इस रिवॉल्ट में प्रोटेस्टेंस को चुकी इंग्लेश का के जो वोल्फ तोन थे बहुत कोशिश करी वह का इस प्रोट को भी प्रोटेस्टन्स ने या पर फिटिश की सपोर्ट से इंग्लेश निस सब्सक्राइब और इस तरह से पूरा पूरा आयलेंड जो है वो युनाइटी प्रिंटम का पाट बन गया आई वोप यहां तक बात आ इस प्रकार से कुछ कुछ चेंज से नहां पर आ गए जब यह पूरा ब्रिटिश को बन गया नहीं युजिन जैक बोलते हैं नया नाच्टम बना जिसको बोलता है गॉट्ट सेव नोबल किंग ठीक है और एक इंग्लिश लांगोज यहां फॉप हो गई तो इस प्रकार से क उसको changes यहाँ पर आ गए जब यह पूरा ब्रिटेल फॉर्म हो गया विजुलाइजिंग भी नेशन अब देखिए नेशन जब फॉर्म होने लगा जर्मनी बन गया था इटली वन गया ग्रीक देखा आपने पोलाइन देखा किस प्रकार से इस में यहाँ पर इस बने और कैसे यहाँ पर मुनार्खी खतम करने की कोशिश कर दी गई तो जब यह नेशन बन गया तो कैसे नेशन को विजुलाइज किया गया उसको करते हैं अलिगॉरी की थुरू वाट इस एलिगॉरी एक एब्स्राक्ट आइडिया है एक वोमेन कभी एक एक्जिस्ट नहीं करती है वह करते हैं इसआण को झैड़ बंघ चरते मिल जायगी तो अब जेल बंड़ चोने में करते हैं नेशन को वाट करते जैसे और इसास की बढ़ा फूल लिबर्टी को एक इसाहिए इदर कुर्फ करने इधिटेकि अब देखो ये जो आप देख रहे हैं जो को पता है कि सब्सक्राइज किए me और यह देख रहां कुल या त्ट ही जरमेनिया है जर्मनी की अब इतर कर रही है कर देख रहे हैं यह देख रहे हैं यह दिखुत लुआ लिए हैं हाँ लिया हुए तलवार क्युआ पर उफूर कि और झाल बनी हुए है ठीक है और देखो इस यहां पर पढूआ लगी वोई है है यह पीछे तो जिन्दा देख रहा है उन्हों और उ फाला थिक और ऑला उस्ट के ब्लीट्ब में पटी लंगी हुए है उन्हें है थे Özell लिए यहाप पर रेप्रेजेंट कर रहे हैं ठीक है ना कुछ न यहाँ पर यहाँ रेप्रेजेंट कर रहे हैं क्लियर ओगे आनजबाग अब देखें यह आपके ncrd में दी रहें एक बार सब्सक्राइब देख लिए ब्रोकें जिन्स कमतलब क्या हो गया लिबर्टी आजादी मिलना ब्रेस्पलेट इगल को मतलब क्या होगा इस्टेंथ हाना बहुत ठाकत हैं में लुट सब्सक्राउन का सिम्पल्ड ग्रूल 70 की रॉंड्ड वर्ण लगी है तलवार की उपर वो यह कर रही है कि हम शांती समझाता करने के लिए भी तया है ब्लाक रेड़ेंग गोल्डन ट्राइकलर आप देख लेओ यह वह फ्लाग था जो लिए इस फ्लाग का स्टमाल किया था और राइज आप यहां पर शुरुबात हो रही है ठीक है ना यह क्लियर है कि अब आते हैे लास्ट आट आट इंस पीरिम डेश्म नाट वाला इपने अपने देश वालों से प्यार करना यह दो आपने अप Genau से प्यार करना ही करना है अपनी मैटम से प्यार कर रहे हैं आओ भाई तुम से प्यार कर रहे हैं और अपनी मैटम से प्यार करते घरते दूसरे की मैटम को भी तुम भी आओ तुम भी आओ सबसे प्यार करने लग जाए उनकी मैटम कुछ ने लग जाए आपके पास टैलेंट ह जुआ करता है यानि की टारित्रीटैक्श को एक्स्पंड करना कैसे वहां पर अपनी पैलिसिए प्लाइप करके वहां पर एक्सपैंशन करके वहां पर ब्रक없 लड़कर धीक तो लगवां इस तरह से लगतर वांशन और एंप प्लस अपने देश से प्यार करते करते हैं अब क्या हुआ यहां पर सिंपल रिख्या था कि वहां पर आप देखो कि बहुत अदे सोर्सें और वहां पर पहले और रूल कर रहा था ठीक है बहुत बढ़िया तो अब दोनों के बीच में क्या हो गया ब्रेकप हो गया जब यह दिल तूट गए और बालकन का ब्रेकप हो गया तो बालकन सिंगल हो गई अब यहां चार मुष्टंडे खड़े हुए बागण बिल ले जर्मनी इटली ब्रिटेन रशिया इन सब बागण बिल्लों की नदर पड़ी बालकन की उपर सिंगल है हम पटाएंगे हम जाएंगे इन समने अटेक कर दिया बालकन की उपर कप्जा करेंगे हम उस पर क्यों क बालकन पर रिसोर्स बहुत थे यहां बहुत रिसोर्स थे जो भी बालकन की चाप्चर कर लेगा उसके हाथ में चाबी होगी पूरे वर्ल्ड की और इसी वजए से बालकन को क्याट्टर करने के लिए इन चारों कंट्रीज ने क्या कर दिया इस पर अटाइक किया और इसकी अटाइक क्या गया इस बालकन के लिए लड़न लग गए इतनी खूब सुरफ थी बालकन ठीक है बालकन से लड़ने लग गए और इस बिकेम दरीजन पर आपका बालकन का एरिया देखो कौन-कौन से कंट्री है बालकन में क्रोशिया हर्जोगुमैनिया बस्निया मॉंटेन जोगो को सोगो अलबानिया मेसटोनिया से लिए रोमेंटिया यह सारव बालकन का रीजन है और बालकन का रिजन नहीं बहुत जाता रिच रीजन था रिच रिसोर्स ने वह जाये गाद ख़ाय बाहिया आदनी की बल्लेफल्ऩ हो जाएगी तो यह चार जो है वांगड बिल बात समझ में आ गई बात क्लियर होगे के लिए क्लियर हो गई ठीक है लोग है ठीक है अब यहां पर अपने ब्रेक ले लेते हैं और इसके बाद अब लोग अपने नाशनलिजम इंडिया को स्टार्ट करेंगे और पांच मिनिट का इब्रेक होगा मात्र तिर्फ फाइव मिनि जो ऑटमन अमपायर कर रहा था वह खताम होने लग जया उसकी पावर महां से कमजोर होने लगई और वह गरने लग लग आप है ठीक है अटार्टमान इंपायर किया अग्या दूसरी नेक्स्ट हो कह रहा है अटार्टमान नपायर कुछ नहीं कर आएगा नेक्स्ट वाइव ठीक है बाई दस मिनट का ब्रेक लेता चलो दस में लेता है उसके बाद लोग नाशनलिज में इंडिया से मिलते हैं कि नाशनलिजम इंडिया से पॉलाकात करें कि ठीक है कि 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 से लिए ठेक है ठेक है बहुत लंब्म हो गया मेरा टार्गेट तो और चुटी टाइम में करने का और कम टाइम में करने का लेकिन हो नीपाया लेकिन हाँ फूली नाशनलिजम इन इंडिया में थोड़ा खेख लें तियर वाई लोग 10 मिनट के ब्रेक में मिलते हैं और 11 55 बेबं स्टार्ट कर करते हैं ठीक है ठीक है करते हैं ए लोग गला झाल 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 का आई जाएं सब्सक्राइज आरी है आवाज आ रही है है मैं आवड़िवल आवाज आ रही है मेरी सब लोगों को आवाज आ रही है प्रॉपर मैं यह पढ़ाऊंगा इसके बाद फिर आपको कुनाल सर दो चाप्टर्स पढ़ाने वाले हैं एज ओफ इंडस्टलाइजेशन और मेकिंग अफ ग्लोबल वर्ल्ड वो दोनों चाप्टर्स पढ़ाएंगे वाफ को ठीक है कि आई होप मेरी अवाज आप लोगों तक बहुत अच्छे से आ रही है ठीक है अब नो वाइस ओपी करके ना स्पैमिंग साहीं मत किया वह चलो बहुत बढ़िया लेड़े स्टार्ट लेड़े स्टार्ट शुरू करते हैं तो चलो अभी हमने पढ़ी रहे थे उसी के आग सब्सक् tteokbokki होती है इंका कुछ सपैसिप्सिंबस होता है इस है बृते नका नाशनल फ्लाग बिचंग का लैंधम लाइंग्विज कर कि फ्रांस का देखने को मिला में इनकी कुछ नाशनल सिंबल होते हैं हना कुछ के अलग-अलग इन स्पैसिफिक क्वाइन होते हैं तो बात यह आती है कि यह जो नाशनल यह जो आइडेंटिटी है हना यह जो सेंस ओफ कलेक्टिव बिलॉंगिंग है लोगों के अंदर जो ग् ध्यान से सुनिएगा देखिए देखिए दोस्तों अगरth करें बिटेन की चब इंडिया में आया आउधिया सब between élखक्र क्या लिया और प्लेटे reaction करना चाहता ऐसे यानी वह उदूइन टेरेटोरियल में करना शुरू किया इंडिया घुपर इंडिया शुरू कर दिया तो गाट वाशीं इंपिरियलिजम करने लग या तो इंपरिंपोरism पॉलसी इंडिया की ऊपर घ्रपने और ब्रिटेन जब इंडिया आया तो उसने इंडिया को अपने कॉलिटी बनाया और कॉलिटी बनाया तो जो रूल होगा ब्रिटेन का इंडिया में उसको हम लोग कोलोनियलिजम बोलते हैं ठीक है क्या बोलें यह कोलोनियलिजम तो भारत जब इस इंपिरियलिस्टिक पॉलि हमको उप्रेस किया जा रहा है तो हम किस प्रकार से इन बिटिश वालों के खिलाफ लड़े तो इंडिया ने जब अपनी लड़ाई स्टार्ट करी इस इंपिरियलिस्टिक पॉलिसी के अगेंस्ट इस को लोग एंटी इंपिरियलिजम या एंटी कोलियलिजम कहते हैं अब यह एंटी इंप्रेरियरिजम और यहीं आटी औरने कोणि surfing अपिर इंडिया यहीं बारत की इंडियऄ इंडीन्मेेट की कहानी होगी बीक सब्रदोने ने इंडिया पर कबञ़ा किया em кली आप अप दिया जिस फोडिया कोलीन आशानि मेंगे बाहरत जब इस कॉनिया पोलिसी खिलाफ लड़ेगा उसको को अंटी कोनलिजम लड़क कहेंगे एंटी को लिए को लिए लिजम या फिर आंटी इंपरियलिजम इस नथिंग बट दी इंडियन इंडिया को उनको सप्रेस किया रहा है तो पॉइंट ही आया कि यहां पर किस तरह से इस एक्सप्रेसिव पॉलिसी से बचा जाए ऐसे में एक व्यक्ति का नाम सामने आता है और यह वाज मोहंदास करम चंद गांधी और मोहंदास करम चंद गांधी यानि की पादर अब दिवेशन जब वो इंडिया में इस लिड़ाई की खिलाफ शुरू करते हैं अपनी मोहिं तो वो दो बड़े मूव्मेंट लॉंच करते हैं एक है नॉन कोपरेशन नॉन कोपरेशन मूव्मेंट आस अधोलन और दूसरा सवल डिसोबीटिस में इन दो मूवमेंट के साथ यहां पर इंडिया का फिल्ड़ मूवमेंट स्टार्ट होता है कि ए त्यरे है कि आगे आजाई है पहला कोश्चन जो आपकी एक्जाम में पूछा जाता है या जो सारे पॉलिटिकल और एकनोमिक चेंज़ेंजेंज हो गय थे ते क्या पॉलिटिकल लिए जीविशं पहला देखिए डिफेंस एक्समेंटेचर बहुत गया था क्योंकि वर्ड वॉर चल रही थी उससे च्टेटिश को फाइनेंस करने के लिए लोन्स लिए गए थे ठीक है अब जब लोन्स लिए घए तो चाहिए बात साथ में क्या किया गया डिफेंश डिफेंश अब इसफेंश को अगर हमें पूरा करना है तो एक तुमने वा लोगों को फोस्तुर्ट्रक्रूट्राइच्वार में यहThose को जबरस्ति वर्ड वर्ण करते गले कृंचिट करने कसे बोला गया तो भाई थे पॉलिटिकल चेंचिस क्या फूट प्राइस बढ़ गए थे विकॉस अब दी वर्ड वर वन लोगों का फोर्स रिक्रूट्मेंट कराया गया वर्ड वार में बास वन में आ गया ग्लियर हो गया आगे देखिए साथ में क्या हुआ कि जब वर्ड वर वन चली रही थी तो उसके बाद फैमीन पड़ गया यानि भुक्मरी यानि की फूट की कमी हो गई लाक फूट हो गया अट दस्टेम टाइमिक आ गया एक बिमारी फैल गई ती इसको बोलते इंफ्लूए गांधी बाइक डिजन ही वहाँ हिंदू बाइक कास्ट वह ट्रेडर ठीक है और महत्मा गांधी साओध आफ्रिका में लड़ाई थे रेसिस्ट की लड़ाई ब्लाक्स और वाइट्स की लड़ाई ओं लड़ाई थे थी तो वहां पर उनका इक नोबल मेठ़ड था एक नया वालिंस सब्सक्राइब यहां पर ट्विन प्रिंसपल जाब अब गांधी जी किताब जिसको बोलते हैं हिंदू स्वराज आपकी एक्जाम में कई बार पूछी जाती है ठीक है ना हाँ अपार्थिड इसको बोलते हैं अपार्थिड तो भाई यहां पर क्या हुआ मात्मा जब आए तो वह मात्मा गांधी पहले कहा पांथे तुट आफरिका में उनकी यहां पर एक लड़ाई चल रही थी रेसिस्ट की लड़ाई चल रही थी मतलब ब्लैक्स और वाइट की लड़ाई थी उस लड़ाई को लड़ने का तरीका क्या था उनका सत्यागरे का तरीका सब्सक्राइब डिये प्रिंसेपर अंड अहिम्सा मतलब होता है नॉन वालेंज टेकर अब गान्धी जी जब इंडिया आए तो उन्होंने पहले अपने तीन रिजनल सब्सक्राइब कि रीजनल क्यों कि मतलब जगह जगह रीजन दीजन पे हुए थे ठीक है तो उन्हें पहले एक्सपरिमेंट्स किये तीन लेबरेटरी इस थी उनकी गांजी जी की पहला सत्य अगरे चंपारण में हुआ दूतरा खेडा में हुआ और तीसरा एहमदाबाद में आपकी इसी पैटर्ण पर चलती है इसलिए मैं आपको आपकी इंजी आटी के साफ से बताऊंगा देखो चंपारण में क्या इशू था चंपारण में चंपारण कहां पर है बिहार में है यहां पर इंडिगो प्लांटेशन का इशू था ठीक है यह 1917 में हुआ था नील की खेती को ले किसां जो थे वो पीजन जो थे वो रेविन्यु पे नहीं कर पा रहे थे तो इन्होंने कहा यहां पर खेड़ा आए और गांदी डी आहां कि आपको रेवन्यु पे करने की जरूफ से करोंगे और जबकि अंग्रेश्च का रही है पागल वागल हो क्या अग्दम आरे जब रेविन्यू नहीं है जब खेती नहीं हो पाई उस ताल की रविन्यू कहां से आएगा अंग्रेश के रहा है मतलब नहीं हम जो पैसा चाहिए बासामधारी नहीं आ रही है ठीक है तो गुजरात में यह हुआ लगा खेड़ा से सब्सक्राइब क्रॉप्स फेल्यूर हो गया था पीजन्स ने रेविन्यू करने को मना कर दिया गांधी जी निकाट डोन पर रेविन्यू आपको रेविन्यू पर जरूरत नहीं है इसके बाद जो आता है वह आता है हैंदाबाद मिल स्क्राइक हैं अब क्या था कि वहाँ पर प्लेग फैल गए था प्लेग फैल घ्र भागया लग गये शार मचाने के लिए उस्टी की वजह से तो मिल ऑनर के माले ने इन वर्कर रोकने के लिए कुछ इंसेंटेंस देना स्टार्ट किये कि वह आपकी वेजिस आप रुके रहोगे तो आपकी वेजिस हम बढ़ा देंगे 75 परसंट बढ़ा देंगे तो किसी की वेज अगर 100 रुपीज थी तो उसकी वेज वरकर की वेज 175 हो गई बहुत सारे वरकर रुक गए जब सिचुएशन नॉर्मल हो गई और वरकर सारे वापस आने लग गए तो इन मिल उनर ने क्या किया इन्होंने कहा कि आपकी सैलरी हम 155 रुपीज कर देंगे आपकी वेज को 120 कर देंगे जो कि बहुत गलत था मिल वरकर्स कह रहे थे कि नहीं हमको 150 चाहिए ब्लों को देंगे हम तो गांदी जी को ऐसे बुलाया गया गांदी जी ने दोनों को समझाता कराया और दोनों मिडल पॉइंट पे मान गए ना तुम्हारी ना हमारी ना 120 ना 150 155 रुपए मान दिया गया एक्जांपल दे रहा हूं 35% हाइक पे यहां पर मान लिया गया बास समय आ गया ठीक है अब यह तो गांदी जी के थे तीन सकते है अब गांदी जी के यहां पर हम लोग बात करेंगे कि अल्लों इंडिया सकते ने कौन सा था इसको भोलता है रौला इंडिया मूव्मेंट था यानि की सबसे बड़ा मुव्मेंट पहला जो ऑल इंडिया में चला था वो था रोलेट सब्सक्राइब अब देखो क्या हुआ कि 1990 में क्या हुआ बताया मैं आपको रिवालुशनरी अक्टिविटी बढ़ गई इंक्रीट हो गई तो इस एक्साब से कहा गया कि जो भी व्यक्ति रिवालुशनरी अक्टिविटी करते पाया गया तो इसको हम लोग जेल में डाल देंगे दो साल के लिए और वो भी सब्सक्राइब करने का तरीका क्या होता है नो अपील नो वकील नो दलील प्रवेट मैं से इसको इसको इस तरह से बोला आता है नो अपील आपकी कोई अब कोई बात नहीं सुरिक जाएगी नो निखागे न कि कोई भी अगर करते पाया गया तो इसलिए नो नो वकील आपका केस लणने के लिए कोई वकील भी नहीं होगा और नो दलील कुछ भी आर्गुमेंट आपके नहीं सुने जाएंगे यह आप इस तरह से रोलाट आट यहां पर प्लाद कर सकते हो सिक्ष्ट एपर च्रवल हाँ इस है के बाद यहां पर क्या देखनें को मिला रहल वह निका लिए पlist को बंकर दी गए dieser और बहुत दा प्रोटेस्ट जो है वो हो रहा था अम्रिच सर में लगा दिया गया का मतलब यह था कि मिलिटरी के हाथ में सब चीज़े थी यहां मार्शल लगा हुआ था रूल ऑफ मिलिटरी आ चुका था लोगों को पता नहीं था कि मार्शल लगा हुआ है थर्टीन एप्रिल नाइटीन नाइटीन में लोग जो है वो जलिया वाला बाग में यहां पर क्या थे कठा हुए थे उनको नहीं पता था कि मार्शल लगा हुआ है अब वहां पर दो रीजन की वैसे कठा थे पहला रीजन था कि रॉलर्ट एट के अगेंस प्रोटेस्ट करना और दूसर रीजन था कुछ लोग बैसाखी के मेले को फियर को मनाने घूमने आए थे उनको पता नहीं था यहां पर क्या लगा है मार्शल लगा है ऐसे में जनरल डायर जो उस वक्त रूलर था जो मिल्टरी रूलर था उसके हांद में सारी कमांड थी जनरल डायर वहां पर इन्नोचेंट लोगों की यहां पर जान जले जाती है इस वाज दी ब्लाकेस दे इन दी हिस्ट्री आप इंडिया और यहां तक बास सबज में आ गई क्लियर अब इसके बाद क्या हुआ है जब उसनों और कर दिया तो अब यह हुआ स्ट्राइक्स हो गया लोग और फ्रस्ट्रेट हो गया लोग और कुस्टियम की बीच में यांपर युइनिती मिस हो रही थी बस यही बड़ी बात थी ठीक है लेकिन पॉइंट क्या था यह सब चीजें हुई उसके बाद भी यहां फेलियोर हो गया इतनी सारी चीजें हुई लोग फ्रस्टेट हुए लोग उत्रे लोगों ने प्रोटेस्ट किया लेकिन फिर भी जलियां वाला बाग यहां फिर दोलाट सब्सक्राइब रहे उतना सक्स लाइर था ऐसी रूमर फैल गई कि इंग्लिश ने जो लडाई हुई है अभी तरकी से उसमें बहुत हुमिलिटिंट्रीटी साइं करवाई है तर्की वालों से बहुत हुमिलिटिंग मसलमानों को हिंदुस्तान के मसलमानों खराब लगा यह तो हमारे गरेबान में आठ डा होता है खलीफा क्याले जिसको बोलते हैं he is the head of the Muslim empire Islamic cooler Islamic empire वह और तरकी में पूरा कभजा कख लिया गया और वहाँ के जो क्यालिफ को है उसको पूरा नगभा कर दिया गया treaty से पांदी आ गया कि रूमर फैल गया था कि बहुत हार्श ट्विटी इंपोस करी टर्की के उपर तो इंडिया का मुसल्मान बड़ा नाखुष हो गया उससे में आ गया क्या तरीका यह का तरीक की तरह कि मुसल्मान तो उससा हो गया है हिंदू पहले से घुष्टा है एसमयां का सेम हो जएइंघर तो मेरा पांन ही है तोंक दोनों का तो हम दोनों सुन मिल जाएंगे लाइए तुमको किसी तो बदा लेना है उसको भी किसी तो तुम दोनों मिल जाओ गया वाई एकडम साट गड़ कर ले हम लोग लोग होता है कि लिए रहे हैं तो दियां क्या हुआ कि रूमर फ़र गई थी ट्रीटी बहुत हार्स ट्रीटी इ बाइर हो गया तो इंडियन मुस्लिम को लगा कि यह तो उनके प्रस्टीज कर दिया गया है इसलिए यहां पर एक खिलाफत कमेटी बनाई गई 1919 मौंबे में बाई अली ब्रदर्स जिसको मुलों बोलते हैं मौंमद दली एंड शौका तली इन लोग ने खिलाफत कमेटी बनाया खिलाफत कमेटी की चावी बांगडोर गानी जी को दे दिया कि अब आप इसको जहां से आगे प्रूसिट करिए गानी जी को यह एक तरह से अपॉर्चुनिटी देखी कि यहां पर हिंदू-मुसलिम की यूनिटी हो सकती है और यहां पर उन्हें देखा कि मुसल्मान भी नाराज है इस वक्त अंग्रेजों से और हिंदू वैसे भी नराज है दोनों अगर युनाइट हो जाएंगे तो अंग्रेजों को दोड़ा द नाम कोपरेशन है अंग्रेज्ण हों करो तो नाम करो गांदी देख केना यह था कि अंग्रेज हमारे हिंदुस्तान में इसलिए बैठे हुए हैं क्यूंकि हम उनकी साथ कॉप्रेट कर रहे हैं अगर आप उनकी साथ नौन कोपरेट करेंगे तो अंग्रेज यहां पर रुक सवराज यानि सेल्फ रूल इन तीन ग्रांट में गांधी जी ने सोचा कि हम नौन कॉपरेशन मुवमेंट को लॉंच करेंगे नौन कॉपरेशन मुवमेंट की बात चीते क्यलकटा सेशन में शुरू हो जाती है सप्टमबर 1922 गांधी जी ने बाकी लीडर सो कन्वेंस करने क कि बहुत कोशिश करी और आप देखोगे नौन कॉपरेशन मुवमेंट को अडॉप कर लिया गया था डिसमबर 1922 नाखपूर सेशन में कभी आप से कुश्चन पूछता है कि ncm को अडॉप कप किया गया नाखपूर सेशन में किया गया डिसमबर 1920 क्लियर हो गया अना तक ब को बाइकॉट कर दिया गया पुलिस कोट स्कूल इन सब को बाइकॉट किया लगिस्लेटर पेसंबली को बाइकॉट कर दिया इस तरह से नौन कॉपरेशन मुवमेंट अनफोल्ड हुआ स्टेजज में पहले इस टाइटल सेरेंडर किये गए फिस सब्सक्राइब किया गया क स्कूल पुलिस को बाइकॉट कर दिया लगिस्लेटर इसमली पार्लेमेंट को बाइकॉट कर दिया इस तरह से अनफोल्ड हुआ है नौन कॉपरेशन मुवमेंट स्टेज में बास समझ में आ गया तो बिटिश जैसे मैंने बताया कि इंडिया में थे गांधी जी कहना यह थ स्टान की अलग यह तरीके चला जब गांडी जी निकार 9 कोपरेशन मुवमेंट तो उसका मतलब शहरों में अलग लगाया गया है गाओं या गामी डिलाकों में अलग लगाया गया कंट्रिसाइट में और plantations इसका मतलब अलग निकाला गया हमको यह पढ़ना है किस country किस में क्या मतलब निकाला गया स्वराज का ठीक है ना आ गया देगे अब बात करते हैं मुवमेंट इन टाउंस जब टाउंस में शुरू हुआ नौन कोपरेशन मुवमेंट तो किस प्रकार से हुआ चलिए देखें पॉइंट नॉम्बर बन मिडल क्लास का पाइटिसेपिशिट बहुत जाधा आक्टिव था यानि बहुत आक्टिवली मिडल क्लास पाटिसपेट कर रहे थे नमबर टू स्कूल को बाइकॉट कर दिया चि यहीं ने बहुंत एक सब्सक्राइब मतलब जो एलेक्टस्ट्र प्रोवेंसिं से में होने थे थे लेक्ट्शन को बाइकॉट कर दिया गया सारी पाटीस के द्वारा हर पाटी में प्रोवेंशनज को बाइकॉट किया नोन-कोपश्यर और लेकिन except the justice party इस तरह से टाउंस मुव्मेंट यहां पर स्टार्ट होता है एकनॉमिक इंपैट क्या था नॉन कोप्रेशन मुव्मेंट का पहला देखिए फॉरेंग गुट को वाइक और किया गया एकनॉमिक इंपैक्ट एकनॉमिक पैसे में क्या फरक पड़ा जब गांधी जीने का नॉन कोपरेशन मुवमेंट तो अंग्रेजों की पैसे और पहला प्रेशन गूट कर दिया दूसरा लिकर शॉप्स को पिकेट किया गया तीसरा फ फॉरेंब और फॉरेंट एक इसवाथ पांचमा ट्रेड़ एंड मर्चंट देरेफ्जी टू ट्रेड इंडी फॉरेंट गॉष प्ईला त्रेइड नहीं करेंगे शॉचो इस से कितने साथा ख़ाब प्लश्र के रेवनियू पे इंडू पैसा आएगा काहां से पैसा गया फॉरेंट रहाफ कर दिया गया और ट्रेडर मर्चंज ने फॉरेंग गूड्स में ट्रेड करने से मना कर दिया बास समझ में आगया आगया अगया देखिए अब नॉन कोपरेशन मुवमेंट शहरों में इस चल रहा था लेकिन इसकी कुछ लिमिटेशन भी पहला मिडल क्लास पार्टिशन अक्टिव था बट लेस दूसरा नैशनल एडूकेशन इंस्ट्रीशन कंट्री में कम थे तो लोग जो जो बच्चों ने जो स्कूल को बाइकॉट किया उनके पास को आप्शन नहीं था कहां जाए अंग्रेजों को स्कूल कर दिए ठीक बास है तो सब्सक्राइब होते ओन्लाइन पेपर हो रहा होता है ना अंसरी क्लास से अंसर देख लेते काम हो जाता है कि नहीं कि बहुत सारे ऐसे होंगे है ना तो भाई नैशनल एडूकेशन इंस्टूशन इंडिया में थे ही नहीं अगर तुमने स्कूल बाइकॉट करवाया तो भाई सब्सक्राइब कर दो पढ़े कहां मजबूरी हो गई बापस जाना पड़ गया ठीक है ना चिल्डरन वे फोस्टू गोवाग टूवर्में था फॉरें ट्लॉथ को बर्ण करवा दिया जो लोग पहनते अभीताग अब उसकी जगह खादी ले आये लोग खादी पहनो लेकिन खादी की प्रॉल्लम क्या थी खादी वस्वेरी वेरी एक्सपेंसिव तो क्या करते भईया नंगे थोड़ी घूमेंगे कपड़े पहनना हो तो दूनो दर्जी कपड़ें पहनदो धून लोदर जी नंगुपंगु घूमना गुमना व तो आपकी मर जी यहिक बोनाते इंडियंस के लोग घुध कपड़ें पहनना वह दून लो धर्जी कपड़ें पहनना हो तो धून लो धर जी chokeella वावभादी लंगू पंगू घूमना है तो आपकी मर्जी पर भाई खादी इतनी एक्सपेंसिव थी क्या करें कि खादी इतनी एक्सपेंसिव हैं कि लोग खरीजी नहीं पा रहे हैं इसलिए लोग वापस फॉरन क्लॉट खजमें चले गए तो यह कपड़े तो पनाओ पाता जला आसी च का मतलब यह निकाला शहर के अंदर अब गाओं में कंट्री साइड में रूरन लिया में ग्रामी द्राकों में क्या मतलब निकाला गया नॉन को चलिए वो देख लेते हैं आपर ठीके ना बासाज ना गया देखो पहला एग्रियरियन राइट्स है बहुत सारा चलिए तो यहां पर पूरपीलाइन सिलना था फुष्पा राज वाइलेंस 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 आएं डह Noel इंज anti- zug silk ट्री साइड में वैलेंस वैलेंस हैं दों लाइग वालेंस नहीं हुगो शेर भोष यंब कहिंगों अविंगा चाहिए पनल में की मतलब होता है हमता ही एक्रव मैंने सर्फ इसके अंटि गांधी जिस के अगएंसरे गएंस के वालेंस नहीं होना चाहिए पास सब्सक्राइब आई तो एक रिट्स नाइध भीविवद मुंव्मेंट अवद किसान बाद ट्राइबल इंटर्परशन यहां पर सब दूछ करते हैं पहले इंग्रीरं राइड्स पे यहां पर क्या हुआ देखो तब अब एग्रीरं राइड्स वहें यह राइड्स ट्र कुई नो काम करते थे ठीक है अब यह तालुक्दार हो जो लांडलॉट से यह हाई रंड मांग रहे थे पैसा चाहिए हमको हाइट चाहिए यह हाइरें ओर दूसरी बात एक तो पहले हाई रिंड वांगते यह लोग तालुक्दार हाइड दो पैसे जाएदा दो पहला चीज वर्क विएछ काम करना बैगर नहीं धर तो ऑग्रीय लाइड ट्रटल्प राइट से ए drills से जो पिजेंड में करते थे किंकी सबीलों पर इन तालुकदार और लेंद लोडवे के लोट कांब दे रहे है बदले में यह पीजब मॉने के लिए इस की presidents के बाज कर फूल सेशन भी बोने के लिए इसकी जम्मेदारी नहीं थी कोई यह जॉब नहीं है कोई राइट नहीं है पीजेंट को ठीक है ना ऊपर भी फोस्टू बेकार वो लोग बचारे काम कर रहे थे इन तालोगदार और लैंडलोड की समीन पे लेकिन उनको वेज़स नहीं मिलता था वह यह कहते थे जो भी चीज़ा पैदावार करो उसको मार्के रामसंद्र यह सन्यासी थे इंडेंचर लेवर फिजी इंडेंचर लेवर का मतलब आपको भी कुराल साथी बताएंगे आगे वाले चाप्टर में जब पढ़ोगे में कि अप ग्लोबल वर्ड का इंडेंचर लेवर मतलब यहां से इंडियंस को प्रॉमिस करके बिटिश ल गए थे यह सन्यासी थे और बाबा रामसंद्र जो है इसको लीड करते हैं और यह था पूरा जो ट्राइबल सब्सक्राइब किया था इन तालुकदार और लैंडलोट के अगे नाई दोबी बन में नाई क्या है बारबर दोबी क्या है वाशर मैं इन दोनों ने अपनी नहीं दे रहे थे नान कोपरेशन नम्मर्मिन दॉन यह मतलब करना है और दोबी वालर यह हमेर और घ्यन दू dow को आंधरपदेश में पहाड़ी है जिसको बोलते हैं ठीक है आप गुडे मिल्स में ट्राइबल यहां पर रहते हैं और यह ट्राइबल जो है वो फॉरस्ट पर डिपेंडेंट होते हैं अंग्रेजों ने क्या किया फॉरेस्ट एक्ट पास कर दिया बिटिशन ने और जिसके हिसके हिसाब से इन ट्राइबल को फॉरस्ट राइट्स दिनाय कर दिये गए कि आप जंगल में नहीं जाएंगे यह सब चीज़ें आप काम नहीं करेंगे जो भी आप लीव से कठा कर रहे थे क्याटल ग्रेजिंग करते थे आप यह फ्रूट करेक्शन करते थे यह सब आप नहीं कर सकते ठीक है तो यह जो राइट्स थे वो डिनाय कर दिये गए अब जाहिर थी बात है ट्राइबल को जब राइट्स दिनाय कर दोगे तो ट्राइबल सो गुस्सा तो आए गई यह जिंदगी जंगलों पर रिपेंड है और अंग्रेजों ने फॉरस्ट वाइट्स आग्ट बना दिया जिसके हिसाब से इन ट्राइबल सको जो राइट्स थे फॉरस्ट के अंदर वो खतम हो गए अब क्या करेंगे तो बात है हिल पीपल आंग्री हो गए ट्राइबल आंग्री हो गए यह क्या हो रहा है नॉट ओनली दे लाइवलीवड उस एफेक्टेड न इंपॉर्टेंट है बहुत इंपॉर्टेंट है अभी इनकी मूर्ती भी प्राइमनिस्तों सामने कुछ टाइम पहले आंदरपदेश में इनॉग्रेट भी करी थी अब अलूरी सितनान राजु जिए हैं वह कहते थी कि हमारे पास स्पेशल पावर है किसी को अगर गोली मैं नोहीं को ठीक कर सकता हूँ इस तरह की बातें अलूरी शितनान राजु करी थी सुच वाना एकसाह बगवान हमारे लिए है लोग है लुग इनॉअनपोरियघ्ए को प्रमोट师 कन उन्होंने B क्यों नेन्हें गता करो किया जो ट्राइबल वाइट खतं हुए गए तो ने ट्राइबल के न enormous को वापस दिलाने के लिए гру love after start कर दिया to start क्या है wherever क्या हुआ है खुरमाइट तक 크www अला चुपके वह जाएंगे ओर जो अग्रेज के लोग मिलेंगे उन्हें को मारके ऐएंगे गुर्ला वारफे के तो एक तरह से वाले उन्हों राज राज अन्हों ने का किया उन्होंफ वाइन्स थ्टेसे थोड़ा सा बटग गए गोड़िला वाटी था वाट उन्हों इ iht्रेयल स्टाठ भॉए प्लिस स्कूरल हुए रहे बिटिश ऑफिशल को मार दिया गया और फाइनली जविस्तरक चीज़ें हुई तो सितान राजुव को पकड़ दिया गया और ही वस एक्जीगूटेट इन 1924 और उनको 1924 में एक्जीकूट कर दिया गया और है तिलियर है अंस्वाहत है अब आते हैं स्वाहतन प्लांडेशन नौन divide मिलके की बात कर रहा है तो सवाराजिन प्लांडेशन क्या मतलब तो वह हुआ बधे-बखान खेत फ्लांडेशन जहां एक प्रकार की खेती होती है एक चालांडेशन होते हैं चाहेकट। प्लाटेशन कॉफी प्लांटेशान तो जब लोगों ने क्या मतलब निकाला गडंवाटेशन है यहां पर बरकस काम करते हैं एक पस्का आप स्वागरे सी चंद है अग्रेंकर व किया फोरिक जैनें ग्लोग जो है इन प्लांटेशन को छोड़ के जाना लग गए जब लोग निकल दे मुट आट अट वी प्लांटेशन स्टार्ट इस अपने घर उत्र जाने लग गये प्लांटेशन छोड़ के क्यों उन्हें ने खांग गांदी जी निकाहे सवराज नहीं लग तो भागाइए गांदी जी ने का स्वाराज तो यह लोग क्या होन लगे यह अपने अपने घर से बाहर निकल लग गए और यह अपने घरों की तरफ जाने लग गए पुलिस को रास्ते में पकड़ लिया और बुरी तरह इंको भूटली मारा यह था स्वाराजन प्लांटेशन बास समझ में क्लियर हो गया अब गांदी जी को लगा कि मासेंस को पता ही नहीं का मतलब क्या है शहरों में अलग मतलब निकाला गया कंट्री साइड में अलग मतलब निकाला गया स्वाराजन प्लांटेशन ट्राइबल इंटरप्रेटिशन अलग था स्वाराजन प्लांटेशन अलग मतल लोगों को पता ही नहीं कि मतलब क्या नौन को इसलिए गांदी जीनी को सोचा कि हम इसको विड्रो कर लेंगे मुवमेंट को नौन को इससे पहले वह बहुत बड़ा इंसिनेंट हो गया और दिस चौरी-चौरा इंसिनेंट चौरी-चौरा बेसिकली गोरकपुर में है वहां पर लोगों ने चौप रहे थे वह गुस्य में जाके वह गोरकपुर के चौरी-चौरा में इस थाने को पुलिस थाने को आग लगा देते हैं जिसमें पुलिस करिमियों की मौत हो जाती है पुलिसमें मर जाते हैं और इस इंसिनेंट के बाद गांदी जी ने इमेजेटली को खतम कर दिया दिस वाज दी एंड ओफ नौन कोपरेशन मुवमेंट की यहां से शुरुबात होती है अब बात क्या हुई नौन कोपरेशन मुवापस ले लिया गांदी जी विड्रॉ कर लिया अब लोग पूश रहें गांदी जी से आप क्या करना वह या शूचर प्लैन तो जो लोग गांदी जी के साथ थे ठीकाइब्स नीकरेंगे और जो लोग गांदी जी के प्रोटेश पख गये थे बहुत हो गया अब एक काम करते हैं प्रविंशल लेक्ट्टिट करेंगे पृर्लेमेंट में एंटर करेंगे और पिर करने के बाद हम लोग फिर उसके बात करेंगे और अंग्रेजों को अपोस करेंगे कि यह थे हीं बास्टाइट गया एक सव्राज करेंगे इसे में यहाँ पर हम बात करेंगे तो बहुंसकि वोब सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो एलेक्शन में कोई अकेले इंसान तो पार्टी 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 करेगी तो स्वराज पार्टी बनाई गई गई फर्स जैनवरी सब्सक्राइब करने की कोशिश करेंगे तो मतलब 10 साल के बाद यह हुआ कि 1990 के बाद 1929 में एक कमिशन आना चाहिए था रिवीव करने के लिए लेकिनी कमिशन दो साल पहले ही आगया ठीक है ना तो रिवीव दा फंक्शन करना है तो 1927 में क्या हुआ कि क्या हुआ इंडियन स््टाटेजिरी कमिशन मनाई गई और इंडियन स्टाटेजिरी कमिशन को यहां पर हेड किया था जॉन साइमन ने इसनलें इसको हमलोग साइमन कमिशन भी कहते हैं 1927 ने यह lake आई 1927 में इंडिया लास्ट दिसम्बर में और इसकी फंक्षिंग निए ट्रीट में यह तो इसको हम लोग सामन कमिशन कह रहे हैं उसमें साथ में बर से और कोई भी इंडियन नहीं था इसी लिए इस कमिशन को आपोस किया गया कि भाया तुम आ रहे हैं तो इंडिया हमारे constitution को review करने हमारे constitution को बनाने की लिए कि क्या possibility है इंडिया का फुल-flesh constitution बन जाए आप यहां करने काम करने आ रहे हैं और उसमें कोई इंडियन ही नहीं है seven members है no Indians ठीक है और that is why इसको यहां पर इंडियन पोस्ट किया और नाना लगाया ऑख साइमन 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 गो बैक साइमन गो बैक साइमन गो भावाकि हो गया से इस 디자 conditions तरस देते हैं दिद्द्रक्स जैसे बोला। इन्डियं की जो लीडर्स थे सीनियन लीडर्स नाराज होगा है इंडियन लॉलिपब एग जूंब झेकर यह다 जो इन्डियन लिडर्व को है बइस सक्त हे अंगे बएस स्क्त तो यग किया रही क्योंट कर सकता इस टरेटरी को आप लेकिन और अब जा रहा हो और लगाँ चाहिए हमको हमको पूर्ण सुराज जाए तूम यहां निकल लो पहली फुर्सत में निकल यह चाहिए उंको फूर्सट चाहिए और इसके लिए एक क्मप्ली ब्रूण से सब्सक्राइब और इसके तरह निम्बर से लेवन मेंबर से लेवन है इल्ए से वेन है आई टी कप पढ़ें तीन चार बजे पढ़ें आई टी भाई तरह पर किया लाहर शेशन में कंप्लीट इंडेपेंडेंस या पूर्ण सुराज करें यहां पर लाहर शेशन में नहीं वह पार रेजुशन पास करा दिया गया ट्वेटी सिंगरी निटीन थिर्टी को इंडिपेंडेंज डिकलर किया गया कि अच्वेश्ट जनवरी उन्नेट्स ती समारा इंडिपेंडेंज दे होगा लेकिन यह दिन इतना लादा अट्रैक्शन नहीं ला पाया पट्जस्ट जे कि अपनेड़ी सब्सक्राइब चतो प्रसक कि अशुक्षण और यहां पर समझ में यह का व्याया कि एक यहां पर सॉल्ट को एक ऐसा टूल समझा गया कि जो अमीर हो चाहे वो राजा हो यह रंग हो वो खायेगा स्वाध अनुसार ऐसा नहीं है कि अमीर आदमी तो एक किलो नमक डालेगा अंदर गरीब आदमी तो चुट्की बढ़ आलेगा ऐसा तो नहीं है नमक तो इसलिए नमक एक ऐसी चीज लगा आई गई कि चाहें अमीर हो चाहें गरीब हो हर आदमी बराबर चाहता है तो टूल जो बनाया गया वह स्वाल्ट बनाया गया फाइनली 31 डिसंबर 1930 को मतलब 31 संबर गांदी जी ने लॉर्ड इर्विन को एक लेटर लिखा और उन्होंने यहां पर अपनी 11 डिमांड्स रख विगनिंग ऑफ दी सिवल डिस ओवेडियंस मेंट 12 मार्श 1930 को जब सिवल डिस ओवेडियंस मेंट शुरू हुआ तो भाया 78 वॉलेंटियर के साथ गांदी जी निकलते हैं 12 मार्श को और वह 6 अपरेल को पहुंचते हैं सावरमती के आश्रम 24 में पूरी होती है और वह साव तो अब यहां पर दांडी पहुंचे तो समुद्र से उन्होंने खुद नवक बनाया और दिस वर्जी बिगिनिंग ऑफ दिस सविल डिस ओवेडियंस मुमेंट की शुरूबात यहां से होती है यहां से क्लियर हो गया एक लड़का लगा हुआ है अपने में कह रहा है जिमी है एक एक कोमेंटरी कर रहा है टूरंस लेफ्ट वर्ज कोली सेंजुरी कोली भी आके इसको अवार्ट देगा दो रण के बाल ले बेटा तू चॉकलेट खा तूने मेरी सेंजुरी करवाई है कि एक अलग क्या रहा है शिवानी को बुलाओ एक अलग प्रपोस्ट कर रहा है अब बैंड बज्जाएगी तरी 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 तरह को कल अब पंद्रा को महा बैंड बजेगी महा मैरत्वन की तरह कि एक बच्चा अब आया है यूरोप हो गया यूरोप हो गया इंडिया भी ओने वाला है कि तिरकार भारत आउड हो गया लगी चल रहा है चलो हाँ टू अटिट कॉश्चन जरूर देखना जो कुनाल सर ने कर आया हुआ है ना सेशन तुम लोगों को टूटिट कॉश्चन वाला उसको जरूर देख लेना बहुत इंपॉर्टिंट सेशन है वो ठीक है गांदी जी की स्पीड बताओ टू फॉर्टी माइस गांदी जी चले डिस्टेंस दे रखा है 24 दे तक चले तो टाइम दे रखा है डिस्टेंस दे रखा है इस पीडिकाल तो स्पीज इकोस टू हाला शेप्र में लुगा ठीके भाई लोग अब आजाओ और सिवल डिस्टेंस मोमेंट पर है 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 मैं मैं बस यह दूछ बढ़ा रहा हूं इसकी बास फिर मैं लास्ट चाप्टर पढ़ाओंगा प्रिंट कल्चर एंदी मॉडर्ण वोल्ड ठीक है और सरी है और बाकि बीट में दो चाप्टर जो हो कुनाल सर लेने वाले है ठीक है और जल्दी जाद होगा तो कुनाल सर्म भी लेंगे लास्ट वाला चाप्टर है क्लियर है बड़े आगे है बड़ा जांगे और भाई धग्या में तो यह चलिए कि सब्सक्राइब नोन कॉपरेशन मुविम्मेंट यानि की चैनल रहा है नौन कॉपरेट करना है प्लस कानौन को भी तोड़ा जाता है नौन को तो नहीं करना है एंसी आम प्लस लॉप करना है वह आपका होता है तो बॉन कर दिया और फोर इस लॉट को ब्रेक तरफ कर दिया गया यह सारी चीज है जो है शुरू हुए वर्ड इन उडिया चली ठीक है अब यहां पाल गांधी जी के बहुत ही भक्त बड़े भक्त थे खान अब्दुलगफार कान जिनको हम लोग फ्रंटियर गांधी के नावस ठीक है पिशावर में और वहां उन्होंने रेट शॉर्ट मुव्मेंट शुरू किया जिसको लोग खुदाई खितमतगार भी कहते हैं अब यहां पर आता है शोलापूर एपिसोट जो सीडियम को दिखाता है अब देखो शोलापूर एपिसोट में क्या हो रहा था देखो लोगों ने और प्रोटेस करना शुरू कर दिया गांदी जी अरेस्ट हो गई तब बड़ी दिक्क्त आ गई और जब लोग जो है उसलों को बता रहे हैं पीपल ऑन दी स्ट्रीट्स के भाईया गांदी जो है बिल्डिंग्स पर टाक कर रहे थे इस पर्टिकलर इवेंट प प्रोटेस्ट करने लगे एक लाग लोगों को जेल में डाल दिया गया था दिस इस दी इंसिडेंट ऑफ शोलापूर एपसोड वन लाग पीपल अरेस्टेट एंड पुट बिहाइंड दी बार्स और दिस इस पूरे शोलापूर एपसोड को बहुत बुली तरा सप्रेस कर सब्सक्राइब करने की बात करी एक लाग लोग इतना बॉलेंस हो रहा है सीडियम नहीं होगा ऐसे में अब यहां पर कहानी आती है गांधी इर्विन पैक्ट की बहुत माहूल बगड़ रहा था तो गांधी और उस पक्य वाइसरा लॉड इर्विन के बीच में पैक्ट हु इसमें क्या हुआ गांधी जी पहले अग्री कर गए कि वह सब्सक्राइब कर लेंगे और इसके बदले में लॉड इर्विन ने कहा कि ठीक है जो भी इन्नोसेंट पीपल को हमने अरेस्ट किया हुआ है उस शोलापुर एपिसोड के उसमें उसमें लोगों रिलीस कर देंगे बाकी और भी जो लोग इन्नोसेंटली अरेस्टेट है उनको रिलीस कर देंगे साथ में गांधी जी ने सकेंड राउंटेबल कॉन्फरेंस में पार्ट स्पेट करने के लिए अग्री कर लिया था कि ठीक हम सेकेंड आटीसी में यहां पर पार्ट स्पेट करेंगे ठीक है न एक स्पेट करने को तैयार हो गए गांधी जी सेकेंड राउंटेबल कॉन्फरेंस पार्ट करने के लिए लंडन ठीक है लंडन पहुंचते हैं लेकिन वहां पर नेकूश्यों से फेल हो जाते हैं कोई बातचीत नहीं बन पाती है और गांधी जी अग्री महीं करते हैं सब्सक्राइब कर लिए और दूसरी बात कॉन्फरेंस को इल्लीकल और और गांधी जीने का अब मैं और नहीं सुनूंगा और ऐसे में उन्होंने सेकेंड फेस जो है सिविल डिसोपीडियंस का वो फिर से लॉंच कर दिया लेकिन इस सेकेंड फेस ऑफ सिविल डिसूपीड कि यह महीने बाद लागु कर दिया फिर उसकी बाद नहीं अटा दिया तो लोग जो है जो सपोर्ट कर रहे थे कभी उनको शांज जाता क्या करें सब्सक्राइब कर रहे कि ना करें तो यहां पर हाव पार्टियूट्स ओधा मूव्मेंट जो लोगों ने सिविल डिसूबि थे यह चीज यहां पर समिलने वाली तो हाओव पार्टिसिमेंट स्फॉर इसन फ्रीजि मोगाषव आपसे प्रगार से प्रकी से फिरियंटे सुमर्ट मोयत जैसे हम थे और ग्रेज। मुवमेंट हम ने देखा आवत किसान सभा हम देखा ट्राइवल इंटेप्पेटेशन उसी दरही से इस प्रकार से पार्टिसेमेंस में सिविल डिस्विन्स मुवमेंट को देखा यहां पर हम रिचो पीजंट पूर पीजेंट बिसम्समान इनडिसल्रीट इनके रोल को यहां पर पढ़ना है that is it clear है है क्लियर है ठीक है भाई लोग तो यहां पर हाव पार्टिस्मेंट सौदा मुवमेंट हमको यह देखना है देखो रिट्स पीजेंट्स की बात करेंगे वह पीजेंट्स यह लोग कैसे मुवमेंट देख रहे थे यह लोग सिविल डिसुपिटेंस मु का कैसे पाटिसिपेशन था उनका इंडस्ट्रिल वरकर में कितना पाटिस्पेट किया वो में ने क्या रोल प्ले किया सिविल डिसुपिटेंस में यह हम लोग देखेंगे चलिए शुरात करते हैं अब तो गुजरात के पटिदार की बात करें या फर यूपी के जाट की ब पास बड़े त्रेडर राट करते थे जब अया तो इंगा इंकम कम होगी अब यह लोग रैविन्यू पे नहीं कर पार तो इन्होंने भी ते रहां किया आज इसी मिनात खुशामाद इल्टिजा आप से कर रहे हैं कि हमारा रेविन्यू कम कर दीजिए अपनी डिमांड कम कर करेंगे अब लोगों ने सुराज करना शुरू किया तो यह बड़े वाले ट्रेडर्स कुछ नहीं उखाड़ पाए तो छोटे वाले ट्रेडर्स के खेट की मूली रहे वह भी कुछ नहीं कर पाएंगे चोटे वाले पूर पीजन्स है ना अब क्या हुआ पूर पीजन्स और इक यहां पर कैम्पेंच चालू किया इसको बोलते हैं क्यों क्यों नहीं मिला क्यों रिलेशन बित्म पूर रेमेंड अंसर्ट यों क्यों क्यों अगर यह सपोर्ट कर दिते कॉंगर वाले इंको तो उनको यह लग रहा था कि बड़े लीडर्स थे जो बड़े ट्रेडर्स से वह में तो सबोट किया नहीं और छोटे वालों कर दिया कॉल सकाइब को सब्सक्राइब कर दिया कॉंड गॉर्टर कर दिया गाइब इसनी वहापन उन्होंने सबोट में बिसनिस क्लास क्या देख रहा था आप एको world-war वर्वर में क्या हुआ कि इंडियन बिजनस्मैन को बड़ा प्रॉफिट हुआ क्योंकि बाहिर सी बात है वर्ड वर वन के समय सारी जो जरुवते थी बिटिशर्स की वह बिटिशर्स की इंडस्ट्री फुल्फिल नहीं कर पा रही थी इंडियन इंडस्री से भी काफी मदद गई थी ऐसे में जब इन बिशनस्मैन ने उस बख बिशनस्मैन ने अपने आपको और आज करना स्टार्ट किया इसके लिए गई फिकी फैटरेशन ऑफ इंडियन चेंबर्स अप को मरें इंडस्ट्री और एक बनाई गई इंडस्री और एक बनाई पाइंड। और ये दो वालेबल और नाइजिशन ते जिनको सपोर्ट मिलता था पुरुषोत्ताम दास ठाकुर जीटी बिलना यह से बड़े बड़े लोगों का ठीक गॉट इस तरह से नहीं बिजनस क्लास काम कर रहा था इंडस्टियल वरकर्स की बात करेंगे अब बिजनस क्लास क्या है बिजनस क को हो रहा है तो इंडस्टियल वरकर गुस्सा थे कि अधिया हम नहीं पार्ट करेंगे सीडियम में ठीक है तो इंडस्टियल वरकर करेंगे अगर हमने इनको सपोर्ट कर दिया इवी सपोर्टेट इंडस्टियल वरकर्स तो बिजनस्में नुक्सा जाएगा यूंकि बिजन गुसा गए तो पैसा कहा से मिलेगा सरकार को समझ रहे हो तो दिक्रत यहाँ पर यह थी बासमझ में आ रहा है therefore they were not active in CDF और चुकि इनको support नहीं किया गया इसलिए यह लोग इतना यहाँ पर active नहीं थे बासमझ में आ रही है नहीं आ गया यह था अब रोलो वोमें के लिए मैंने यहाँ पर जितने पॉइंट लिख रहे हैं आपको examination के अंदर पूछा जाएगा कि वाट वोस्ट वोमें इंदी सिवल डिसोबीडियों मेंट पीटा यह सारे पॉइंट लिखके आ जाना ऐसी कैसी आपको सारे नंबर में पहला लाज स्केल पार्टिसिपाइशन था ममें का वोबन पार्टिसपेशन दांडी माच यह आउट नंबर्स लिसेंट तू यह निए बड़ी घर लेडीस थी और रूरल अर्वन एरिया थी थी हाई-caste लोग ने पांट्सपेट किया इवेन आफ्टर सो मच एक्टिव रोल कॉंग्रेस बहुतन तो इतना कुछ वोमें ने किया सब्सक्राइब में फिर भी वोमें को वो पोदीचन या वो स्टेटस कॉंग्रेस में नहीं दिया क्लियर है कि जिरॉक्स कह रहा है सब जोग्रफी और स्विक्स की वन शॉट आएंगे क्या भाई सिविक्स का बज़ोट कर हो गया जोग्रफी और एकनॉमिक आएगा है कि क्लियर है कि ठीक है कि चलिए देटा अब जैसे हमने नन कॉपरेशन मुव्मेंट के ले की पढ़ा था वहां पर भी लिमिटेशन वराय थे मैंने आप को वैसे भी सिविल डिसोबिटेंस मुव्मेंट के भी लिमिटेशन से चलिए उसको यहां पर एक बाद डिसकस कर लेते हैं अच्छा डिस्क्रीन शॉट हां लेलो स्क्रीन शॉट लेलो है ठीक है हuring ज़ fan आगी आदो लिटीश्ट ऑभ दो है इक तो क्या है सुन आखिन नही झाले मटशन टी जो आपके जालित लोकित अगर आपने पार्लिमेंट में हमको रिजर्व सीट दे दिया तो हम लोग सब्सक्राइब कर लेंगे पास अंगाई डीटेल में देखते हैं अंटचिबिलिटी अब जो अंटचिबिल्स थे दिए नॉट मूट बाइधी कॉंसेट और स्वराज वो लोग स्वराज सी कॉंसेट से बहुत आधा खुश नहीं थे स्वराज मतलब क्या है सेल्फ रूल अं तो तुम लोग कर रहे हो हमारी पत्याचार काएगा स्वराज काएगा स्वराज हमां हमाई पत्याचार कर रहे हो एक्स्प्राइट कर रहे हो हमको सप्रेस ऑप्रेस कर रहे हो हमको कॉंग्रेस को सपोर्ट नहीं कर रहा था क्यों क्यों कॉंग्रेस को लग रहा था कि अगर कोटे जले दन हाई का सिंधू नराज हो जाएंगे यह चीज सोचा जा जा तो अंटचिबल जो थे वह पार्ट स्पेट नहीं कर रहे थे ऐसे में क्या हुआ गांधी जी ने कहा गांधी जीने का बाई सहाब स्वाराज बनाट कम फॉर एंड्रेट यहर्स अंटिल यह उन्टील इंट इस अधिश्य विल्टी टोटली तो आप स्वाराज नहीं लापाओ गे जब तक आप अंटचिबलिटी खतम नहीं करते हो अगर आप यह आज में अचूथ है इसको चूओ तो ऐसा हो जाएगा अगर आपकी तो भाई बहुत बेकार हो पिकायका स्वाराज सेल्फ रूल कायका ऐसा हो जाता है कई बार कवे कि गलती हो जाती है मेरे साथ भी हो गया था एक बार मेरे मुझसे ऐसा कुछ निकल गया था इससलिप ओफ टांग लेकिन दो को लोग भई समझते हैं उसको सीथे वह ले गए सब्सक्राइब तो यह तो बात ही निये गई सब्सक्राइब होना चाहिए यह लोग इस तरह से देखते हैं उनको है बहुत गलत वादर एनीवे तो गांदी जी ने कहा कि स्वाराज विल नॉट कम फर हंड्रेट यर्स इफ यह अन्टच बिलिटी इस नॉट एलिमनेटेट क्लियर है क्या स्टेप्स लिए गांदी जी ने आंटचल खतं करने के लिए पहला गांधी जी ने अन्टच बिल को हरीजन का मतलब चिल्ड्रन औगॉड पहला स्टेपर्ण ने लिया ताकि लोग को लग यह इतनी confidence है इसका मतलब हमें ध्रक्र नीए दूसरा गांधी जी ने सट्ट्याmeye सट्या गरे क्या क्या किया उने कर दो तो सैंटेख और यह और हो यौना पोलिक यौन आपर दिला रिखन बार दिया की सब्सक्राइब तर सबस्क्राइब इसप्सक्राइब करने अपने इपने तकी छुपका जहन में इसको चेंडेॉग ठीक है एक गांदी जीने कहा अब यहां पर दững का बहुत खूस किया तरह गारत की आथो फटाने के लिए यहां पर एक निता एक व्यक्ति का नाम सामने आता है और यह क्या करती है उसकी दो डिमांड ती इस डिप्रेस्ट क्लास असुजिशन की दो रिमांड थी पहले डिमांड रिजर्व सीट्स होनी चाहिए एजुकेशन इस्टूशन में यानि की कोई अगर एजुकेशन इंस्टूशन है कोई स्कूल है उसमें सौब अच्छे पढ़ेंगे तो उसमें से कुछ सीटे रिजर्व कर दो सिर्फ और सिर्फ देलिट के लिए अंटच देलिट क्लास के लिए यह दिमांड थी दूसरा डिमांड था कि भाया सेपरेट एलेक्टू कौन खड़ा होगा विए दलित कर लक्ती होना चाहिए और उसको वोट कौन देगा वह भी दिर थोने चाहिए तो वोटर भी दलित हों और सीजटल करदो जुक्ति जशनाओ तो जो वोड़ वी धर ड हो यह डिमांड थिवाओ भी सकता है रिजर्व सीट्स क्या होंगी नहीं अभी सेपरेट लेक्र समझ लो सब्रेट लेक्रेट की बात ओर थे कि भाई सेपरेट लेक्रेट बतला वोटर भी थे थो और क्यांड़ेट भी यह यहां पर डिप्रेस्ट क्लास की बात थी अम मेटकर साब की इस दिवांड को यह चीज मांग रहे हैं तो कास को डिवाइट कर रहा है बिटिशन इस बिटिशन को डिवाइट कर दिया है गांदी जी ने जब देखा कि बिटिशन में सुन लिए उनकी बाते गांडी जी ने कहा जाब गांडी समझ गए नानदी जी अंडर्स्टोड कि यह तो प्लांड स्का वो तो चाहते ही है कि यहाँ पर पूरी तरह सन गोड़ कर देख आते हैं गांडी जी शिट्स आंड जोफस बैड़ याटेट यह卟 याटन यहीं पर आता है बोन फनेंशन डिस बहुत्वास दो मेंगोन फ कंटेंशन बिट्विन गंदी एद अमबेट कर अमबीटकर स अलग मांगेंगे फिर हिंदू के अलग कास्ट हो जाएंगी अलग मांगे अलग जाएंगी कि असी व्याइश से गांधी ची और अम्बेटकर साब के इस बून अप कंटेंशन को इस जो इनकी बीच का डिस्प्यूट था उसको शॉप करने के लिए पूना कंट्रा मांप के रिख्म टूंधितू सीगर किधा रिशॉट सीट्ट डियाइंगी लेकिन इ्टूकेशन में थे के रिट लेकुञाट अगर बहुत टोएलेक्टर नहीं होगा रिजर्फ सीट इस्ट का मतलभ सूट शाप हो गई यहाँ से दलित का प्यक्ति चुनाओ लड़ेगा लेकिन उसके वोटर्स भी दलित होंगे यह नहीं होंगा अगर ऐसा हो जाएगा तो सब्सक्राइब करेंगे वोटिंग ओल करेंगे लेकिन कंड़ेट दस सब्सक्राइब करें लेकिन वोटिंग सबी लोग कर सकते हैं यह था अब मुस्लिम पॉलिटिकल और वह भी यह कह रहा था हमको भी सेप्रेट एलेक्टरीट जाहिए और ने कहा कि अगर हमको आप यह आश्वासन दे अगर हमको आप यह कह दें कि भाया आव इफ यह रएशॉ और रिजर्व सीट सेंटर अजयर आप हमको सेंटर अश्वासन देने कि इतनी सीटे तो मुसलमानों के लिए हो गई तो हम सेपरेट इलेक्टरीट की दिमांद खतम करनेंगे या तो आप हमारा पाल उस पार्लेमेंट की बात हो अभी कि नहीं उस पार्लेमेंट में यह कहा अगर आप हमको रिजर्व सीट दे सकते हैं तो हम सेपरेट एलेक्रेट के निमान छोड़ देंगे ठीक है अगर आपने हमारी पॉपलेशन के हिसाब से हमको रिजर्व सीट दे दिया अगर आपने हमको यह अश्यूर कर पा रहे हैं इस यह शूर्ड तो हम रिजर्व सेपरेट की दिमांड को यह आपर छोड़ देंगे यह चीज़ वह बोल रहे ठीक है अब यहां से आता है दिखाइब की क्लेक्टिक ब्लागें कैसे आए क्ल्चर के थुग आई लोकल सॉण्ग लोकल लागविज लोकल फूड यह हम लोकल लोकल चिह थी तो अजो लोकल के लोग थे वो दूसरे से क्राटेट फोल हुए हना इसा मान लो लोकल सॉंग्स गाते हैं लोग है ना घोषपूरी गाना कि रिंग की आके पापा तो लोकल सॉंग लोकल लैंग्विज ब्यारी लोकल क्लॉथ अब लोकल क्लॉथ में गमशामचा बांध एकदम ऐसे मांध दिया एकदम इसे गो टू यूपी इस्ट बलिया बैलतरा रोड आते हैं लाइन्स दास फॉर्ट्व चॉर्ट्ट इसका अगयों कलती दन नंधं नंदन नंदन तो वहां के लोग आपस में आपस में अच्छा फील करते हैं हमारे बराद इका है फूड है महां घटी है का नवा इंट्रेंशिया का वाली का जब गया था बाली गुमने आप सब्सक्राइब करें तो इस अब वोगन को जब लोगों को यह तो हमारे कल्चर का है हाँ आज घंशा मांद रहा है कपड़ा पहन रहा है खाना खा रहा है बाते कर रहा है लोग उनाइट फिल करते है है पूरे चाप्टर में कि यूनिटी कैसे आती कल्चर की रहे से पास्ट एक्सपीरियंस मैं आपको एक्जामपल दिया 1857 का सब्सक्राइब था था थपड़ नारा वाता रिजोने सब लोग आप रखे गाल पर खड़े थे क्या हुआ पास्ट एक्सपीरिंस की हम दो पहले युनाइट थे हम लोगों मारा है सबस्क्राइब तेके ना फिर फिगर से इमेज़ जैसे कि जर्मनी का अलगौरी था जर्मेनिया फ्रांस का था मरियाने बिटें का था बिटेनिया ऐसे इंडिया गाया क्या भारत माता अभी दिखाता ह जैंक नोवल थी आंद मठ और आनन मत जो है नोवल में इन्होंने वन्दे मात्रम यहां पर लिखा हुआ थीकिस्ट्न टाइम जब भारत मातर की पेंटिंग को बनाया गया तो अब तक बात ठीक है तो यह नाम राद रखने अब सवदेशी मुवमेंट कैसे हुआ उस वक्त देखो यह आपर हम इसकी बात करने जा रहे हैं यह इंडियन फोकलोर सवदेशी मुवमेंट ठीक है और फिरम री इंटर्पेटिशन अब क्या हुआ 1905 जब सवदेशी मुवमेंट चल आता उस पास इंडिया का फ्लैक क्या था रेट कलर था उसमें ग्रीन कलर था था ठीक है ना यह फ्लैक से इंटिफिकेशन होता था बाद अब लोगों ने प्लट कर देखा आपनी हां को लोग लोग को खड़े थे थे आज तो बोह आगेए ख़ड़कीना कैसा में पीछ.... पीछे देंगो कि अघरो पीछे पीछे देगो। पड़्स्साफ थे। लोगों घंघा कि हमारा भाध बड़ी आ ग्लॉरियस भाँ थे... है हमारे पास मेहल मेहल है है हमारे पास बड़े बड़े मंदिर उसमें चोना बरा बढ़ा घाए तेंपन असे अमारे पास बड़े अलगा रिलिजन थे भूट डाइबरस दी लेकिन जो अंग्रेश बाए तो उन्हें बरबात कर दिया ड्रेन वेल्थ हुआ तब ले गए हमारा उठा उठागे तो लोगों को यह feeling आया people got angry एक तो गुस्ता गए कि हमारे साथ हुआ क्या है United हुए फिर लोग अच्छा हमारा आर्ट कर दिया हमारा कल्चर बरबाद कर दिया तुमने फिर लोग यहां पर United हो गए और जब लोग हुए तो यहां पर लोगों को sense of collective belonging आती है ठीक है यहां पर लोगों को sense of collective belonging देखने को मिलती है यह बात क्लियर होगी इस this point clear for everyone यहां पर दोस्तों हमारा यह खतम होता है चाक्टर रेंटेप्रेशन ऑफिस्ट्री दोस्तों इसके बाद मैंने आपको बहुत सारे questions यहां पर दिये हैं ठीक है यह आप लोग के आपको यहां पर क्या करेंगे आपको कुनाल सर जो है वह आपको यहां पर क्या करेंगे आपको कुनाल को को टेक अप करने वाले हैं यहां पर पर स्टार्ट कर जाएगा भाई लोग यहां पर इसके लगा देना ठीक है यह लगा देना इसको लटा देना है चलो हुआ है चलो पर चलिए स्टार्ट करते हैं अब लोग 10 मिट की बाद खाना नो खाके जल्ली साज़ो झालो कर दो खाना जाएगा बाद। झाल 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 है हलो हलो है हलो बच्छों आरी आवाज मेरी तुम लोग को कैसे तुम सब बहुत चारे प्यारे प्यारे बच्चे में को दिख रहे हैं और कुस्तो भाया आंडू ट्रेट के फैन भी दिख रहे हैं तो वान्स अगेन वेलकम बाक आपके अबेजिंग से उपापाच जबदस फाले प्लाटफरम याने की पी डाबलू पे स्वागत है आप सब का दुबारा से ब्रेक के बाद आप बच्चा बाड़ी देखो ऐसा है कि भाई सर थोड़े से हमारे सर को बोला कि सर थोड़ा रेस्ट ले लीजे भाई सर इतने देर साब को मैं कंटीनू करूंगा अगली दो चाप्टर्स के लिए यानि की दा मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड और आपका दे इज ऑफ इंडसलाइजेशन ठीक है तो यह दो चाप्टर्स में मिलकर के पड़ेंगे मजे करेंगे मस्ती करेंगे धमाल करेंगे बहुत चारी कहानिया सुनेंगे उसके बाद से वापस बुलाएंगे बाई सर को आपको प्रिंट कल्चर अंद मोडन वर्ल्ड पढ़ाने के लिए ठीक है और ट्राई करेंगे बच्चे को सेशन को शॉट रखेंगे जैसा कि हमने स्टार्टिंग में प्लान किया था तो मैंने और आसम सान ने बि साथ फड़ावट से प्रिंट कल्चा करा करके आपकी क्लास को वाइंड़ किया जाए तक कि आप जाओ और आईटी के पेपर के लिए अच्छे से पर्ट सको ठीक है चलो तो हमारे प्यारे प्यारे बच्चा बाटी अच्छा एक चीज और बड़ी इंपॉर्डन भया कोली उने तीन शाल बाट सेंचुरी मार दी कितने बच्चों देख लिया है चीज मैं भी अभी इभी स्कोर देखर क्या रहा हूं कि भाई कोली ने तीन साल बात सेंचुरी मारा रहा है टेस्क्रेट के अंदर यानी वन कोली कांट डू आट आट आफ्टर 3 यह इसका मतलब बहु सब को पीछे चोड़ो और छोड़ो कल की बाते और कल की बात पुरानी 15 तारीक को लिखेंगे मिलकर नहीं कहानी है कि नहीं चले तो अभी आप नाशलिजम वाले मोड से बाहर आए हैं थोड़ा सा हैना हाला कि वापस जाएंगे भी उसमें लेकिन आव हम बात करेंगे भाई ह हमारे एक ऐसी दुनिया की जहां पर इतने सारे प्रोडाक्ट्स हम यूज करते हैं इतनी सारी चीज़े हम यूज करते हैं और यह इन सब रीजन्स इन सब चीज़ों के पीछे कहीं न कहीं एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है अगर आज तुम मेरे से पढ़ पा रहे हो यूट प्रोसरे अभी ग्लोबलाइजेशन क्या है क्या हुआ तहाई समय वर्ल्ड बारल् डू क्या थी वल्ड वर वट ςब इनका इंपक्ता भारत की बैंड कैसे बजी इप्रेशन नाम की बिमारी क्या थिक great depression नाम की बिमारी क्या है ठीक है ये ये सारी के सारी चिज़ शेजिस description के अंदर आप वहां जा करेंके notes डाउनलोड कर सकते हैं जब class आपकी खतम हो जाएगी इसके अलावा 200 questions करवा रखें history के अंदर मैंने मेरे already मैंने class लिया था तो सारे के सारे notes आपको मिलने वाले हैं PWA आपके उपर बिल्कुल free of course link दिया हुआ है description के अंदर आप वहां से जाके भी notes को download कर सकते हो ठीक है चली तो यह तो गई की भाई notes की बाद जिन बच्चों ने पूचा की सार नोट कहां से मिलेंगे किदर मिलेंगे तो उन सारे बच्चों के लिए हमारा एक मजदार वाला बढ़िया वाला session ठीक है अच्छे से कर लेते हैं तो डेफिनिट सी बात है आपके social के paper में आपको तावर तोड़ मचाने से भाई कोई नहीं रोक सकता ठीक है चली तो इसी के साथ साथ करते हैं हमारा topic data making of global world तो जब बात करते हैं शब्द के देखे सब कुछ इसी में चुपा हुआ है सब कुछ यहीं पर चिपा हुआ है जब आप बात करते हैं बच्चे ग्लोबल तो वर्ड का मतलब होता है दुनिया ठीक है वर्ड का मतलब क्या होता है बच्चे वर्ड का मतलब है दुनिया और global की बात करें तो मतलब कहने का बहुत simple है कि हम बात कर रहे हैं हम पूरे दुनिया की अब इस पूरे दुनिया का आपस में connection है ना लोगों का यहां से वहां जाना पैसे का किसी दूसरे देश से अपने देश में आना ये सारी चीज़े क्या है ये सारी चीज़े part है एक system की एक network की जहां पे इंसान काम करने के लिए education लेने के लिए बाहर जाता है या फिर बाहर business करता है बाहर से पैसे कमा के अपने देश में लेकर के आता है या इसके अलावा technology जिसको आप कहते हैं तकनीकी ये भी आपने दिखा होगा भी बच्चे कई सारे देशों से हमारे इको को हमने एक शब्द में यहां पे क्या किया है समराइज कर दिया है और उसको हम कहते हैं globalization क्या बोलते हैं बच्चे हम लोग globalization चले तो इसको समझने के लिए अपने को जाना पड़ेगा इतिहास में थोड़ा पीछे यानि कितना पीछे बहुत पीछे भाई चले तो अग इस ताइम पे कुछ भी exchange नहीं होगा इसका मतलब यह थोड़ी है कि उस टाइम पर लोग खाना नहीं खाएंगे अरे सब कुछ possible और कैसे possible है चलो देख देखते हैं अगर मैं बात करूँ बच्चे पुराने जमाने से ancient times बहुत पुराने जमाने से जो आपके ट्रावक्त गूमने जाते हो मान के चलो आप कहां गए देरधून गुमने चले गई मसूरी गूमने चले गए तो आप क्या बन गए भाई आप एक या तरी गणया तो नो यसे भूसत सारे यात लग-लग होते हैं Christianity की बात करो तो आप फादल लोग होते हैं इसलाम धरम की बात करेंगे तो वहाँ पे मौलाना होते हैं राइट ऐसे अगर आप सिख्धर्म में जाएंगे तो वहाँ पे उनके गुरू होते हैं तो ऐसे बहुत सारे जो धर्म गुरू थे जो प्रीस्ट थे रिलीजन क के दर्शन करने जाते हैं जैसे आप देखोगे तो भारत के अंदर अलग अलग तीर तीस्थल है जैसे माता वैश्णो देवी हो गया यह इसके बात करें जगनात पुरी हो गया है ऐसे हमने सुनाए कि वर्ड में मक्का और मदीना भी है तो यह क्या है बिटा अलग अलग ध खाने के लिए भी हम लोग क्या करते कई बार ऐसे तीर तीर ती याथ तरी और इंग्लिश में कहें तो पिल्ग्रिम्स ठीक है तो यह जितने भी टाइप के लोग थे यह बहुत दूर दरास के लाखों से आते थे अलग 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 देशों से भारत में आते थे अगर बात क एक सेवें तेर्स में पढ़ा है कि चाइनीज ट्रैवलर भारत आए और भाई चाइनीज ट्रैवलर क्यों आए भारत ऐसा तो है नहीं कि उन्होंने मंचूरियन का ओर्डर दिया होगा कि भाई एक सुनो एक मैं चार प्लेट मंचूरियन पैक करना भी हम चाइना से लेने आ पढ़ा हमारे राजाओं के बारे में पढ़ा और उनको अपने किताबों में लिखा उनको अपनी किताबों में नोट डाउन किया है ना तो इसी वजह से आप देखोगे तो अलग-लग दूर तरह इलाकों से जो आपके ट्राविलर्स हैं जितने भी पिल्ग्रिम्स हैं या व्यापारी हैं यह हमेशा भारत में आते रहे हैं साथी साथ भारत से बहुत सारे लोग है जो बहूत सारे बहुत सारे दये रहें जानकारी पाने के लिए धरम को सीखने के लिए वह कोई इंडिया में आया करते थे अलग अलग देश्व में जाय करते थे और कुछ लोग ऐसे भी थे जो पर्जीकूशन पर्जीकूशन का मतलब होता है हिंदी में कहें तो दमन है न मान के चलोगी फॉर एक्जामपल आप किसी ऐसे देश में रहते हो जहां की सरकार के अगर बहुत पिटाई कर रहे हैं ठीक है तो ऐसे किश्व में क्या होगा कि आप वहां से भागो कि आप क्या करो कि भिया वहां से निकलके सीखेर भागोगे और सो में लगा धागा चोर निकलके भागा तौ जब यह लूग अलग- interchange देशों में जाते थे जब यह लोग अलग अलग एरियास में जाते थे तो अपने साथ बहुत सारा नॉलेज लेके जाते थे क्या लेके जाते थे बहुत सारा नॉलेज शाथी साथ पैसे साथ स्किल्स खाने का तौर तरीका जीने जीवन जीने का तौर तरीका कि भाई ऑवेस आखी ओंची यह मंचूर यह ना हैगी निए तो सिंपल सी बात है वो क्या करेगा अपनी चाइनीज भाशा अपना चाइनीज खाना ड्रेस पहनने का तौर तरीका यह सारी चीजें लेकर के आएगा उस देश के अंदर जहां वो जा रहा है तो बच्छे सिंपल सी बात है जब तो यादी होगा आपको आप वहां वायरेस के लिजह कोविड वायरेस के लिजए अब चाइना वाले जब बाहर गए चाइना वाले ने का चीनी मीनी चीन चाया हो हमका बैट का बीड़ का सूप पिला ठीक है मैं एक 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 जांपल दे रहा हूं करे बहुत सिंपल तो यह प्रवाइब ने क्या किया चमगादर खतरनाक चीजे खा रहे हम लोग इदर पी रहें होट एंस और सूप यह पी रें चमगादर का सूप इनका जिंदगी अलगी चला है भाई ठीक है तो इन्होंने का चीनी मिनी चीन चाही है हमको चमगादर का सूप पिला अब चंदागद लोग बेवकू बना रहे हैंड हम को क्या बता था भया चीनी लोग चीनी चीनी करके मिठी मिठी बाते बोल के जो है हमको बेवकू बना रहे हैं अब इन्हों ने क्या किया अपने साथ वाइरस फलान लाब अब अगर आप को वीड में देखोगे तो को ड़े में लॉक है तो नॉर्मल सी बाते यार अगर में बात करें तो इसी वजे से अपने साथ साथ यह नॉलेज्ट तो ले किया लेकिन अपने साथ-साथ भीमारियां भी लेकर है हैना अपने साथ साथ बच्चो भीमारिया मिले क्या जले आगे में अब अगर साल 3000 की बात करेंगे 3000 BC यानि बहुत पुराना टाइम बिफोर कॉमन एरा तो 3000 BC में जो इंदस वैली था इंदस वैली समस्तों बचे जो अमारी सिंदू सब बता है ठीक है जो जनरली भारत के नौर्ट और नौर्थ वेस्ट रिलाकों में थी ठीक अगर हम बात करें यह जो इंदस वैली बच्छे सिंदु सबता भारत के नौर्थ और नौर्थ वेस्ट रिलाकों में थी अगर हम उसकी बात करें तो वो लोग व्यापार किया करते है fakie सथ कैसे बाट करते बचों वेस्ट इशा के साथ कोस्टल ट्रेड्ड यानि समूदर के रास्ते हैं ना अगर हम बात करें बच्चे हो तो यह बहुत चली यह पॉइंट अपने पाई लिए आगे बढ़ते हैं अगर हम देखेंगे कोड़ी कोड़ी क्या होती है सीशल होता है सीशल सीशल मिलते हैं ठीक है जैसे पत्थर पत्थर से लगते बट पत्थर नहीं होते तो उनको क्या था बच्चे आस करेंसी उसकिया जाता था मलदीव सवगेरा के अंदर करेंसी मतलब जैसे आज आप नोट लेते हो अभी मेरे पास है नहीं वहतना मैं तुमको दिखा था तो इसलान मिलता हैं आप को तो एसे लोग कहते है कि यह कहां से मॉफ कर रही थी यह माल्दी से डौफ करके कहां गई आपकी चाइना और इस्ट आफ्रिका तो यह तरीक्त का गलोबल ट्रेड यानी एक देश से सामान जा रहा है दूसरे देश क्या जा रहा है बच्चे एक दे पूछने के चांसे आप से बहुत ज्यादा है ठीक है आप से क्वेश्चन देते का कि सिल्क रूट्स लिंक दा वर्ड एक्स्प्लें दा स्टेटमेंट आप से दो नंबर तीन नंबर में दे दिया या ऐसा दे दिया तुम भी बोल के आना सी बेस्ट को यह इन्वर्टेट कॉमाला क्वेश्चन देख करके तुम क्या सब्सक्रावर है मैं अरे फ्लावर नी भाई फायर मैं है की नहीं बाई ऐसा बोल के आना इक दम सीबेस्टी आ लोगो दम पक्का कैसे पेपर में सौल्व करके बाई चलिए अगर हम बात करें सिल्क रूट्स की तो आपसे क्वेश्चन कहेगा कि सिल्क रूट्स आर गुड इग्जामपल ऑफ वाइब्रेंट प्री मॉडर्ण ट्रेग ठीक है वाइब्रेंट का मतला होता है कोई चीज जब बहुत अच्छी कॉन्डेटी में की जाए बहुत का लवाइस्ता पास्ता रूट का मतलब रास्ता ठीक है तो आप रूट्स की बात करेंगे और यहां पर क्या लिखा बों, पड़ेंटीमी अंतिर्चन का फो रास्ती की उप्रेंग दिवाएँ बहुत एपनी हो जाये असका नाम नहीं है इसका नाम है सिल्क रूट उसका रीजन है अगर आप देखोगे तो सिल्क रूट इस वज़े से पढ़ा क्योंकि इसमें जो सबसे ज़्यादा किसी सामान का व्यापार किया जाता था वो थी आपकी सिल्फ यानि के रेशन ठीक है तो क्योंकि बच्छे यहां पर सिल्क सबस भी जो है इस्टॉरियन थे ठीक है तो तुमारे एक्स की बात नहीं कर रहा हूं यहां पर गड़े मुर्दे उखाड़ना ठीक है तो भाई यह जो हमारे स्टॉरियन होते हैं पुराने चीजों के बारे बता लगाते हैं तो भाई उन्होंने बहुत सारे ऐसे सिल्क रूट किस पता लगा हैं लैन्ड और सी के उपर यानी जमीन चे उपर भी और साथ ही साथ आमारे सी के उपर भी ज्यादा तर जो के रांड रूट से बच्चे वह जमीन पर है अगर हम बात करें किसको चोड़ते हैं तो बची जो के चैनेक्ट करते हैं एशिया के बहुत सारे एशिया के अंदर बहुत सारे इलाखों को और दूसरा आप को याद अटना है कि एशिया को connect करते ही यूरोप के साथ और साथ आपके Northern Africa के साथ चलि अब इसी से जुड़ा एक और सवाल आता है ठीक है अब इसी जुड़ा एक और सवाल आता है इसको आपने लोग नेक्स से और चाइना से बहुत सारे ऐसा समान था जो हम लोग यूरोप भेजते थे किसके थूरू इनी सिल्क रूट्स के द्वारा ठीके सिल्क रूट क्या है वो रास्ते हैं जिनके थूरू व्यापार किया जा रहा है अब क्योंकि यहां पे सिल्क एक ऐसी कमोडिटी है जो सबसे जादा व्यापार होता है जिसका इस वज़े से नाम पढ़ गया सिल्क रूट लेकिन सिल्क के अलावा भी बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स थे जो हम लोग यहां से बाहर के देशों में बेचा करते थे तो खासकर करें बात करोगे बच्चे जो आपका भारत है साउथी जाता था चाइनीज पॉट्री पॉट्री समझते हो उती वह नहीं उसकी बात नहीं करों जो तुम सुबहसुबह चले जाते हो ठीक है यह चाइनीज पॉट्री की बात की जा रहे है इसका मतलब होता है किसी प्रकार का आप समझ लो जो घड़े हो गए या फ्लावर पॉ समझझल जो घड़ए हो गए या फ्लावर उट हो गया उसमें सुंदर सुंदर पेंटिंग बनाना दखा इलार करना आपके घर में भी फ्लावर TIimm बनाते ओ टाकि गेस्ट हूँ और आपकी तारीव करें वा शर्माजी वा क्या ड्राइंग रूम है है सबसकी Centralia तो यह आपने डिजाईन नहीं है इसके अलावा किरों सिल्क हो गया पपना हो गया मसाले हो गये तो यह सारी फारी चीजे जो है बच्चे हम लोग भारत से जो है एस्टेश्याच मेरा चाइना से यूरोप भेजते थे और यूरोप से यो गेर रभे और यूरोप से यूरोप से भारत के नदर क्या था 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 बच्चे गोल्ड और extracting यानि की घोल्ड मतलब सोनना और सिलवर मतलब चान दी सोना कितना थो सोना है सोने जैसा तरहामन है ना तू दो या तीन नमबर में यहां से दे दे यह दो या तीन नमबर में कुशन बताओ कि सिल्क रूट्स सर्वेस इंपोर्टेंट रूट्स ओफ ट्रेड एंड कल्चरल एक्षेंज यानि व्यापार के साथ संस्कृति यानि कल्चरल एक्षेंज भी आप खोटे थे ऐसा क्यों कहा गया है चुआ इसमन अप एक्जामपल देंगे बुद्धिजम और कृष्णय दर्म का खासकर आप कि सी धरों आते हैं मतलब उसको बताने आते हैं जैसे फॉर एक्जामपल मान के चलो मैं किसी को बताने गया कि आपको पता है सनातन धर्म में यह होता है वो होता है या कोई ऐसा परसा ने जो बता रहा है कि अच्छा क्रिश्चन धर्म में होता है या कोई सिख्षम के बारे में बता रहा है ठीक है इसके लवगर बात करोगे बहुत सारे ऐसे मुस्लिम प्रीचर्स थे मुस्लिम प्रीचर्स कौन हो है बच्चे जो इसलाम धरम के बारे में आपको समझाते हैं सिखाते हैं वो भी इनी रूट्स के द्वारा जो है एशिया के अलग-अलग हिस्तों में गए हैं फिर अगर हैं बात करें बिद्धिजम करता है इस्तन इंडया से जनलेवी बिहार वाले रीजन से और उसके बाद पूरे दुनिया में जो बुद्धिजम फैला है खास का शुकर आपिन कंट्रीस के अंदर वह सी इत्रू पुँर्व पर बढ़ते हैं तो जो आप बुद्धिस्ट प्रीचर थे यानि बहुत गुरू थे वह बहुत सारे इसे बहुत गुरू है जो अलग-अलग देशों में जा करके जिन्नों ने बुद्धिजम के बारे में बताया है डिस्क्राइब किया है चल्चा किये तो उन्होंने भी लॉंग डिस्टेंस कल्ट्रियल एक्चेंज ये प्राक्टिस पर बाट भर तीक है ये वॉश्चं आपका दो नमबर में प्राक्टिस पेपर में आया है सी बेसी ने तो प्राक्टिस पेपर रेलीस क्या थमने डिसकस्ट भी के आई तो उसमें क्वेशन आया थे फूड्र बड़ा सिंपल सा बड़ा आसान सा बड़ा विन-विन वाला क्वेश्चन है अगर हम बात करें खाने की तो आज आप कितने तरीके खाने खाते होएगी नहीं आप जाते हो रेस्टों के अंदर भाईया ओडर ले आते हैं अगर बात करेंगे भूजन की खाने की तो खाने का ऐसा बहुत सारा सामान है जिसके बारे में हम जानते ही नहीं थे जैसे वह जो तुम बाहर खाते हो ना नाले के बाहर जो भाईया मोमोस की चटनी लगा के के दिटें तुमको तो कि बात खा के बाद बोलते हैं मजा आ गया अब तुम क्या जानहों मासूम इंसान की वह स्वाद भावा की चटनी में जो कि पीछे का राज के पीछे नाला कर आए बहुत मजा रहा है है ना या फिर आपके आस-पास खड़े होने वाले कोई चैणीज इंडो चाइनीज जांआ के बोलते हो कि चिली पोटेटो बना दिना बहुत चिली गालिक नूडल निगा दे ना दो प्लेट बहुत मजेस खाएंगे आज हम है ना कई बार आ इन खानों के बारे हम नहीं जानते थे ठीक है हमें पता भी नहीं था जिए इस तरीकिये का कोई खाना एक्जिस्ट भी करता है तो यह जो अलग-अलग टाइप एक खाने बच्चे कहां से आए जब अलग-अलग देशों के लोग आए इंडिया में इंडिया से बहुत लोग बाहर गए तभी तो आपको जो है बच्चे खाना वेलबल हुआ आज अगर आप कहीं भी फॉरण कंट्री घूमने जाए तो आपको बहुत सारे इंडियन रेस्टोरंट मिलेंगे अगर आप कहीं भी चले रहे इवन आफ्रिका के बहुत सारे देश हैं जा इंडियन अब किया है ऐसी गरम बात करें जो ट्रेडर्स एंड्रावलर्स थे वह जहां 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 जाते थे कुछ नए प्रकार के क्रॉप्स अगरा वहां पर उगा दिया करते थे जिसे नूडल्स की बात करें तो जो नूडल से वह आच्छली कहां के भी आओ चाइना के लिगे ज पास्ता लिए तो पता है वो लोग क्या करते हैं भाई या वो लोग नूडल्स में ऐसा क्रीम और चीज लपेट के दम ताबर तोड़ और ही कहनो चिली फ्लेक्स डाल करके दे देते हैं सब्सक्राइब तो नूडल्स अभी तक चिली गालिक वालिक है पहली बार तुम सब्ता है तो नूडल य। चाइण से पहुंचे कहां पर यूरोक में तो क्या नाम पढ़ गया का इंका नाम पढ़ ग्यान पढ़े भगाए ब í色टि चली इसके यालाव अकि बात करें पास्था तह इस तब आप आस्ता था नलिव इस्था यां थिजी दो फिक आप सिसली जो है बच्चे एक छोटा सा आइलेंड इटली के अंदर आज हम पास्ता और पीजा को इटली के नाम से जानते हैं लेकिन अगर हम बात करेंगे पास्ता की तो बच्छे पास्ता को इंट्रड्यूस करने वाले कौन थे हमारे अरे अरेबियन ट्रेडर्स थे तेस तरीके सन्ञ्फस में हमारे दादा वादा को कुछ पता ही नहीं था घ। मिना जी पता था हमारे एंसे स्टहस मारे पूरवाच को पता यह नहीं था कि आलू चीज होती है आं no मेज भुट्टा क्या होता है सोया क्या होती ग्राउंड नट्स क्या होती मूफली वगरा क्या होता है बच्चे है ना चीली चीली जो मिर्ची लगती ना कई बार मिर्ची मिर्ची कहां लगती है बाई मिर्ची कहां लगती है कई बार मिर्ची लग जाते ना ऐसा इदम हमको ज करते हैं अपने गंदे वाले हाथ है ना एकदम जिसमें चट्रिनी धूल मिट्टी सब लगी होती भाईया यह हाथ लेते ऐसा पानी में डालते हैं यह मस्त यह नहीं मिक्स किया एक ना मिक्षर तैयार हुआ उसके बाद भाईया नहीं से डाला पानियों खिला पानी पुड़ के यह आपके आया है वना लुट और यहां चाया को जब क्रिस्टॉफर क्लम्बस इसकावर किया बात है इसामेरकी मेरिका झाया यहां पर тора नोख यहां पर उप सबस्क्राइब भाई बहां रहे बोगों को जब आलू का इन जब तक रहेगा समोसे में आलू तब तक यूरोपेन गरीब बनेगा तब तक हमारा यूरोपन घरीब नहीं बनेगा भालु नहीं बनेगा भालु नहीं बनेगा भालु चलेem एक सट्ध करें पाईलग होगा इतने पागल होoon THIS इतने पागल होगा इनको लगा यार आलू से बढल्र कोई नाम नाम लेट तुछे लेट प्लाइट चिए तो यह अनुको पॉदा था विल्कुल खराब हो गया बेकार हो गया तब यहां के लोगों के पाच कुछ खाने के लिए नहीं था ठीके हैं और ऐसब इतने सारह हजारों की संarthya में लोग यहां पर भूख से मर गए हजारों की संक्या में लोग यहां से भूक से मर गए यानि इनके पास खाने के लिए कुछ बचा ही नहीं यह इतने ज्यादा डिपेंडेंट हो गयता आलू के उपर इनको लगा नहीं जीनी मुझे ऐसे जिन्दकी जिसमें आलू नहीं आलू चाहिए आलू जैसे प कुलन मिला के बाद वाहिए ठीक है ठीक है आलू पे जो थे ओवर डिपेंडेंट हो गए चो आलू को जब यह डीसीज लगी जिसका नाम है लेट ब्लाइट में क्या होता है यह आलू की पतियों के ऊपर ऐसा राट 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 से लेयर जम जाता है तो उसकी पतियों ठीक है तो अगर हम बात करें बच्छों यहां पर आइरिश पटेटो फैमाइन की ठीक है फैमाइन का मतलब होता है सूखा पढ़ना भूकमरी का रहा सिचुएशन जब भूके मर रहो तो खाने के पास कोई समान नहीं होता तो करीब अगरा मान के चलोगे यह लास्ट क्या था 1845 से लेके 1849 तक ठीक है 1845 से लेके 1849 तक चला था आपका आईरिश पटेटो समाइन तो आप मान के चलो करीब एक लाग से ज्यादा लोग जो थे यहां पर मर गए थे विकॉस इनके पास कुछ खाने के लिए था नहीं और बाकी जो लोग थे वह आईलेंड छोड़के चले दूनिया níया पित ली दुनिया क्या हो रह hen दिर धिरे बढ़ रही है अब प्री मोडन वर्ट की बात करते हैं पहले कि प्री और और आथ मैं उल्ट का फींझे लगी यह दुनिया एक छोटा से गाव बन गई एक प्यारा से गाव जिसमें बरबादी बहुत ज्यादा है और यह बरबादी क्यों है इसका एक रीजन है देखे समझते हैं कैसे नमबर वन जो हमारे यूअरे यूरोपें देंसे दलायक जिन्दकी में आए जिन्दकी में फाक्त बता रहो वैसाब इनसे नलायक लोग कोई नहीं यूपें इनका सिंपल दूसरों घर में जाके धकेती मारो और खुद बोलो कि वहीं संथ हैं तो यूरोपें सेलर्स सेलर्स क की बैंड बजना शुरू यह जो यूरोपियन सेलर्स थे इनको एशिया और अमेरिका का जो सी रूठ था है ना समुद्र का रास्ता हो मिल गया है ना अगर हम बात करें डिसकवरी से पहले जब तक अमेरिका डिसकवर नहीं हुआ था जब तक अमेरिका की खोज नहीं की गई तो अमेरिका पूरी दुनिया से कट आफ था अमेरिका पूरी दुनिया से कट आफ था अमेरिका कोई लेना देना नहीं था अच्छी जिंदिगी चल रही थी अमेरिका के लेकिन जब अमेरिका को क्रिस्टोफर कॉलंबस ने खोज लिया तब उन्होंने बताया जाकि अमेर पैसे होंगे है कि नहीं अगर उस रिसोस को हम कबजा कर लें तो पैसे ही पैसे होंगे तो यह वाला जो आइडिया था कोलंबस भगया ने जाके बता दिया ठीक अब अगर आप देखोगे सोल भी सिक्स्टीन सेंचुरी से जो अमेरिका का लांड और मिनरल रिसोर्स है यह पढ़ा बैठा यूरोप अब क्या पता था बिचार है मेरिका के भूले-बाले मावसूम लोगों को कि बड़े भाई कि खाल में भेडिया आडवी यहाद मीद मेरिया दूर ह अग biscuit इससे बिल्कुल दूर है भी से या मेरिकली पता चल्थ के साथ थे लोगे चले अगर मैं बात करूए बच्छे टीन ही बात करेंगे है तो इंडियन ओस्टेंड में लेंदी बहुत है से वैपार चल रहा है और लेडी बहुत ताइम से जो है आपे वैपार चल लेकिन खास कर जो हमारा वो था ना वास्कोडिगामा 1498 पहुंच गया था भारत कैलिकट यह इनकी किस्मत देखो कितनी अच्छी उसको जाना कहीं और था जाना कहीं और था उसकी नाव भटकी वह प पश्ती नहीं है है ना कुछ खास कर कुछ ऐसे लोग होते हैं कि उनको कोई सीक्रेट बता दो तो भाईया उससारी यूरोपियन पावर्स इंडिया आने लगे और साधी साथ इन्हों ने क्या किया यहां से जितना भी सामान है जितना भी पैसा है वह सारा का सारा कहां भीज लगे तो इस तरीके से यूरोपियन को अभी दो नए जरीय मिल गए पैसा कमाने के लोगों को लूटने के चलिए आगे बात करते हैं ओके फिर अगर मैं बात करूंगा बच्चे तो जितने भी आपके वालूबल मेटल्स हैं जैसे सिल्वर हो गए ठीक है सिल्वर सिल्वर म और यूरोपियन कंट्री ओरोप यसके निकाल रहा है इससे इनको फाइदा ओरा था ठीक है इसको बेच रहे ए इसका और बिटेत रहे हैं गद्ब प्रफिट कमा रहे हैं ठीक है पिर है और साथी में क्या हो रहा है बच्छे लोग उससे पैसे कमा रहे है यानि किसी और देशका रिसोर्स यूस्थ करके जो नलायक घडिया क्वालिटी के यूरोपियन है यह क्या कर रहे हैं बच्चे इंदम ताबर तोड़ प्रॉफिट कमा रहे हैं ठीक है फिर अगर मैं बात करूं सत्रवी शताब्दी में अब क्या है कि जो हीरे सोने की चांदी की इतनी जाधा कहानिया फेमास हो गई कि इन्हों अलग अलग एक्सपेडीशन निकाल दिए ठीक है जो यूरोपियन देश थे उन्होंने अलग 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 सी जर्नीज अलग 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 एक्सपेडीशन बनाने शुरू कर दिये कि जाओ भाई ढूंड क्या हो कहां पे क्या मिनरल रिसोर्स है जाओ फड़ा वट से ढूंड क पता करो किसके पास कितना रिसोर्स है कि सके पास कितना मिनरल है हम सब जाकर लोट लेंगे हम लोग economists ऑल्मा सब शक्राइल क्या पता सकते हो कि बड़ी एडवांस लुटे रहे हैं भाधि मर्स टकिक कि मतलब हो तो वैसी बहुत को कहानियों में पड़े लिया कि एक ऐसा शहर एक्जिस्ट करता है जान सोना ही तो नहीं तो अमीर हो जाओगे और पागलों की तरह निकल गए इस अल्डूराडो को ढूड़ने हाला कि अल्डूराडो मिली नहीं थी चले आगे बात करते हैं बहुत है अब बहुत सिंपल सा लॉजिक है बहुत सिंपल सी बात है कि हमेशा एक मजबूत आदमी एक कंजोर आदमी को दबाता है जन नहीं इरो सास गवाई बहुत का कि हमेशा से मजबूत स्टरॉंग लोगों ने कम जोर व्यक्तियों को दबाया है और यही हालात होते हैं हमारे अमेरिका के अभी बच्चा नहीं है ठीक हब अभी वो भी नालाइक ही है अगर हम बात करें अमेरिका की तो अमेरिका एक मासूम सा बच्चा था बालक था नादान बच्चा जिसको पता नहीं कि दुनिया क्या है तुम्हारी तरह नहीं है तुमको पता है दुनिया क्या है ठीक है तुम माया हम पड़े हुए पेपर आरे क अपने कोई reply आना चाहिए घर बसना चाहिए बहुत जरूर है जो घर बसा रहे हैं को घर बसान देते हैं हम लोग पेपर बसाते हैं चलो अगर मैं बात करूं बच्छे पुर्टगाली और स्पानिश की पॉर्टगीज हिंदी में बोले तो पुर्टगाली और स्पानिश चलो उस पर कबजा करते हैं अब यह इतना नालायक लोग है इन्होंने निंजा टेक्नीव लगा दी भाईया मेंटॉस का पूरा प्रकेट खा गए पूरा इन्होंने का दिमाग की बत्ती नहीं दिमागी जला देंगे तो इन्होंने का एक काम करते हैं अगर गोली तो यह क्या थे श्मॉल पॉक्स जिद्धम डेडिली डिसीज है उसके जम्स अपने साथ ले गए अब हमारे अमेरिकन वालों को तो भईया इस डिसीज के बारे में पता ही नहीं है यूदि इतने सालों से इतने सालों से वो दुनिया से अलग थे दुनिया से कटे हुए थे ना अमेरिकन के अंदर वायरेस छोड़ दिया जाएगा इनके पास कोई लॉजिकी नहीं है बच्चे इनके पास कोई भी फैसिलेटी नहीं कि अपने आपको वायरेस से बचा पाए आज रिजल्ट क्या हुआ जब यह अमेरिका को गए उस पर कब्जा जमाने ने स्मॉल पॉक्स का वायरेस छोड़ दिया तो आज रिजल्ट बहुत सारे जो अमेरिकन थे मर गए और मरने के बाद उस एरिया पर कब्जा जमा लिया कि इसने पॉर्टुगीज और स्पैनिश न बिमारिया फैली हुई थी बनव इतनी लूट ढकैती मारने के बाद भी यहां पर गरीबी थी यहां पर भुक्मरी थी शहर और लोगों के अंदर बहुत सारी बिमारियां फैली हुए थी आप सोच रहों ड़कैत के घर में भी दिक्कत है ऐसा नहीं चोरों घर में दिक्कत है फिर अगर बात करें आगे बात करते हैं चलिए फिर आप देखो कि बच्चे रिलीजेस इस्प्यूट्स बहुत ही कॉमन थे यहां पर ठीके तो बहुत सारे ऐसे लोग तो यूरोप से भाग की कहा पहुँच गए मेरिका अगर आपको 1517 का मार्टीन लूथर याद हो है मार्टीन लूथर जिसने भाया हमारे कैथलिक समाज की इतम बैंड बढ़ा के रग दी वहां के प्रीस्ट वगरा की उनको क्रिडिसाइस कर दिया जा था ठीक है तो वह क्या है बच्चे वह भी सोल्वी शताब दिये तो रिलीजियस वीबेट्स रिलीजिट धरम के नाम पे जगडे धरम के नाम पे लड़ाईयां यह बड़ी कॉमन थी तो बहुत सारे से लोग थे जो यूरोप से भाग के कहां पहुंच गए अमेरिका पहुंच गए ठीक है पर्जिक्यूशन का मतलब होता है दमन जब आप किसी सरकार के गेंस किसी पर्टिकुलर अथॉरिटी अगर वह आपकी पिटाई करना शुरू करते वह बिल्कुल डिसाइड कर लेगे तुम्हाई पिटाई करनी तुम्हाई बैंड बजानी है तब उसकेस में आप देखोगे बच्चे कि उसकौन कहते हैं पर्जिक्यूशन तो ऐसे पर्जिक्यूशन से बचने के लिए क्या हो प्लांटेशन किया होता है बच्चे जहां पे एक एरिया में बड़ा सा अप्रप लगाते वह से लोग खरीते थे लोग समान करी तेना देना देना चावल देना यह लोग आदमी खरीते थे दस गुलाम देना दस आदमी देना भाई 20 आदमी देना राइट तो यह करते थे सिंपल सी बात है लोग खरीद के लाते थे आफ्रीका से उनकी मार पिटाई करते थे उनको पैसे भी नहीं दे दे और उनसे ताबर तोड़ काम करवाते थे यूरोपियंस का मानना था कि आफ्र इंडिया इतना इंडिया इतना अमीर था इंडिया पास ताकत थी यार इंडिया को ऐसा हलके में नहीं ले रहे थे इंडिया तो सुनके फ्लावर समझे क्या फायर है मैं तो वह लाट इंडिया का अपना चीनी मीनी चीन चाहूं यानि यह भी काफी अमीर था लेकिन चाहिना बहुत निंजा आदमी था चाहिना ने क्या किया उसके बाद बोला कि भाईया इसा है मैं जिंदगी कि मोमाया से थक चुका हू सब कुछ मैं बंद कर रहा हूं चाहिना ने कहा जिंदगी में बहुत मोमाया थी मैंने सबको बंद कर दिया ठीक है जिसे मान के चलो आपने किया कि नहीं चलो भाई पेपर के लिए सीरियस हो जाते हैं और इस वज़े से आपने इंस्टाग्राम फेस्बूक और वाट्सेप यह सारी चीज़े बंद करती इन वैक्ट आपके नियर इंडियर वाली का मैसेज आया तो भी आपने का उससे कि सुनो ऐसा है मैं एक्जाम के बात में बात करूंगा तो इसको कहते है आप इन सारी मौमाया से कड़ गए ठीक है तो वैसी बच्चे चाइना क्या था भई आप जब यउरोप में population जाधा थी उरोवीट की population जाधा से मतलब यह नहीं काम करेंगे युरोपियंस बहुत घवंड ही ठीक है यूरोपियन्स बहुत घवंडी डाइक के लोग है यूरोपियन वाले ऐसे हैं बच्चे कि इनको आदमी लोगो काम नहीं कर रहे हैं इनको चाहिए बावु साफ वाला जॉब तुम्हारा सवाल अच्छा है कि सर्फ पॉपुलेशन जाता ती तो स्लेव क्यों बज़े यूरोपियन का लागी स्वाट चलना तो उनको यह सब काम करना उनको लगता था यह बेकार का मैं भाई इसमें मजा नहीं आ रहा ठीक है तो सिंपल है यूरोपियन ने सब काम करने में इंट्रेस्ट नहीं थे इस वैसे जरूए था कि भईया लेबर शॉटेज को पूरा कर करने के लिए स्लेश को खरीद के लाए चलिए आगे बात करते हैं अगर हम देखेंगे जब हमारा चाइना चला गया इजूलेशन में इंडिया के ओपर यूरोपियन कंट्रीज ना के यहां पर कब्जा जमा लिया तो ऐसे टाइन पर मौका मिल गया अमेरिका को और बन गया आपका सेंटर ऑफ वर्ल्ल ट्रेड या फिर आप कह सकते हैं यूरोप बन गया आपका सेंटर लो वर्ल ट्रेड चलिए आगे बात करते हैं लेट्स फूंफ फॉदर ओके अब उनीसमीं शतादिक बात करते हैं बच्चे मारा अगला सब टॉपिक है तो 19 सेंचुरी में economist ने तीन तरीके के flow को बताया है ठीक है पहला आपका flow of trade दूसरा flow of labor और तीसरा flow of capital अब इसको ना बड़े प्यारे वाले example समझेंगे ठीक है बहुत basic example समझेंगे मेरी आवास को मेरी बात को ज्यान से सुनना पहमूश है ठीक है और खासकर लोगों के लिए बता रहा हूं जो अभी भी प्यार में डूबे हुए हो और बिटा कल डूबे डूबे हो जाएगा पीपर में ठीक है सुन लो इससे पहले जाना काम करने के लिए और तीसरा है फ्लोव क्यापिटल क्यापिटल का मतलब पैसा यानि की मनी ठीक है तो पैसे का एक कंट्री से दूसे कंट्री को ट्रावल करना तो यह आपके तीनों टाइप के ट्रेट आप इसको समझते हैं लोग इंग्लेंड के एक्जांपल स्थिक बच अगर आप इंग्लेंड की बात करोगे तो इंग्लेंड की जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही है वहां गोरे लोग जो है फैमली प्लैनिंग का सोची नहीं रहें उनका लगी चल ला है वहां बढ़ती पॉपलेशन के लिए बढ़ता खाना चाहिए ज्यादा खान लोगों तक पहुचाने के लिए ब्रिटेन था वह क्या करता था खाना बाहर से मंगाता था इंपॉर्ट करता था खासकर कॉंस की बात हो गया रहा उसका कामधंदा बंद हो गया यूंकि उसको कॉंपेटिशन वेस्ट करना पढ़ा है ठीक है तब ऐसे कि किसमने कोई बी इ के काम करना चाहेगा नहीं तो कि ऐसे किसानों ने क्या किया यह अलग-अलग देश जाने लगे तो जब यह अलग-अलग देश जा रहे हैं काम की तलाश में तो क्या हो रहा है बच्चे आप फ्लो अफ लेबर यानि लेबर कौन होता है जो काम करता है किस लिए काम करता है ता पहार की कंट्रीज को और दे रहा है अब इंग्लेंड की डिमांड को पूरा करने के लिए और अमेरिका सामने आते हैं वह कहते हैं कोई दिक्कत नहीं तुम पॉपलेशन बढ़ाओ खाना हम देंगे उनके लिए सिंपल है उन्हें कोई टेंशन नहीं तुम्हारे पास लोग पास नहीं है हम उगा के देंगे तुम बहाओ पॉपलेशन को लिंगर नहीं तुम बोलो लिस्या गुझा नाउट सनाइस वैदर तुम बोलो भाई लोज बो लोगोलुज़्या को इस नाइज वैदर हमारा क्या मारा कर्टकेंगे अना तो बही यहां पर क्या होता है कि व अब जितना भी खाना पीना उगाना है जितना भी फार्मर्स को पे करना है जितनी भी सालरी पे करनी है इसके लिए क्या चाई करें पैसा चाईंए तो पैसा कहां से आता था पैसा आता था लंडन जे जो पैसा था ौ 지금 दीया जाता था यहां पैसा इन दे ga कॉमन थे हमारे किसी भी एकॉनमी के अंदर हमारी किसी भी अर्दिवावस्था के अंदर इन नाइंटीन सेंचुरी यानि एक ऐसा फ्लो जब कई देश वैपार कर रहे हो फ्लो अफ ट्रेड जब एक जगे से दूसरे के आदमी काम करने जा रहा हो फ्लो अफ लेबर और पैसा जब एक जगे से दूसरे जगे इन्वेस्ट किया रहा हो किसी और देश के अंदर तो वह कहले का बच्चे आपका फ्लो अफ कैपिटल ठीक इंपॉर्टेंट है आप से क्वेश्चन आता है यह तीन नंबर में आप से लिए सकता है तो दो यह तीन नंबर में आपको पूच नाइज रखें यहां पर आई डूंट और एंजोई दनाइस वेदर नमबर वन ठीक है चलो आगे बात करते हैं लेट्स बूफ फॉदर अब बात करें बच्छे वोल्ड एक्स पेस्पेस्ट अब यह वोल्ड एकॉनमी के ऐसे मानेज हो रहा है कैसे चल रहा है ठीक है नमबर प्रिटेन में पोपलेशन बढ़ती जा रहे है अब इस बढ़ती पॉपलेशन को क्या चाहिए फऱ्सी जा चाहिए और फिर्टेमार का ज़य को नैघ वक्राद छेश्ट monitोंज के सेवह था हमें यहां चली होता है जैसे से शेहर बनने लगे आपके सिटीज बनने लगे इंडस्ट्रियल सेक्टर बढ़ने लगा इंडस्ट्रियल सेक्टर मतलब नहीं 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 इंडस्ट्री आने लगी ठीक है तो यह जो डिमांट अना फूट ग्रेंस का अनाज का बढ़ता गया और साथी साथ जो हमारा डाम फूट ग्रेंस का बच्चे वह भी बढ़ता गया तो जितना डिमांड बढ़ेगा और डिमांड के मुकाबले कर सप्लाई नहीं हुआ मालों की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है लेकिन हम सप्लाई नहीं कर पा रहे हो तो बच्चे डिफिनिट सी बाते सामान का बढ़ने लगेगा क्योंकि डिमांड आपकी ज्यादा है सप्लाई आपकी कम है तो डिफिनिट सी बात है लोगों को सामान चाहिए ना तो कुछ भी पैसे खरी देंगे तो आज रिजल्ट डिफिनिट सी बात है बच्चे क्या होने वाला है जो सामान का दाम है वो क्या बढ़ने लगेगा राइट अब इस बढ़ती हुए डिमांड को बढ़ते हुए दांग को क्या करना पड़ेगा बच्चे कहीं न कहीं आपर थोड़ा सा नॉर्मलाइस करना पड़ेगा तो नॉर्मलाइस करने के लिए जो ब्रिटिश सरकार थी हो क्या करती थी बच्चे य लाला लो रही ऐसे खाएंगे हम लोग बुटे में कटो रही लब को मिला कि बुटा उटा मिलता है स्कूल के पास तुम लोग मस्ती करते हो गेडिया मारते हो आते हो और गरम-गरम भुटे पैसा नीबुनमक मसाला लगा के खाते हो है ना तो बची जो कॉर्न नहीं इसका इं competition का सामना करना पड़ा है ठीक है अभी जो कॉर्ण है आपका यह जो भुट्टा है हमारा डेफिनेट सी बाते सस्ता मिला है अब जब सस्ता मिलेगा कोई समान तो जंता लगाई यह ना आप कॉर्ण इंपोर्ट करना रोकिये हमारा बहुत नुकसान हो रहा है और यह जो कानूर आया था जिसने कॉर्ण के इंपोर्ट को रोग दिया इसको कहते हैं कॉन लॉज बच्छे एक मार्क में काफी पूचा जाता है इंपोर्टेंट है ठीक है वन मार्कर स को बच्छो कि कॉन लॉज के बात कर रहे हैं आपके लॉस कहा है अब जो लोकल फार्मर लोकल किसान उसको फाइदा हो रहा है लेकिन जो आम आतमी है जो आम जनता है उसको नुकसान हो रहा है क्यूंकि अभी जो सस्ते-सते कॉर्ण भूट्टे वो खरीषण खरीद के खा रही थी अभी वह अवेलेबल नहीं तो उनको मजबूरी में महेंगा आनाच खरीदना पढ़ रहा है और ऐसा महेंगा आनाच जनता खरीद के खाना नहीं चाहती तो जनता अंदोलन पे उतर लाई भुट्टा लाओ भुट्टा लाओ वन्ना सरकार वपस जाओ टीक है तो इस इस बात बहुत यहां पे जनता क्या होई आंदोलन पे उतराई जनता ने इसा है सुनो भुट्टा खिलाओ गया हमको तबही तुमको वोट्ट आ नहीं तो यह जूता मारें गले सिंबले बात है वह यह जनताने का कि घयांको भुट्टा चाहिए भी वांड बुट्टा बैट चलिए बुट्टा ओपी हो गया भाई चलिए अगर हम बात करें जो इंडर्स निस थे जो शहर में रहने वाले लोग थे कौन लॉस्टे बहुत ज़्यादा दुखी थे रहे तो इन्होंने गवर्मेंट को फोर्स किया कि भाई आप ऐसा है कौन लॉस को बं लोकल लोग थे वहारे लोकल किसान थे उनको बड़ा तगड़ा गॉर्मपडिशन मिलने लगा उनका प्रोडक्ट महंगा और इंपोर्टेट समाने कंपारिटवली सस्ता है तो बदेफिनेट सी बात है बच्चे तो लोगों ने क्या क्या कि एसा है ऐसी खेती बाड़ी से क और कसी और देश में चलते हैं कहीं और चलते हैं वहां काम धण्दा गूडएंगे यहां तो बहुत बढ़ गया। है हमारे ढ़ंटरेक्व किसान वारे किसान और उसको बहूत बढ़ ना पढ़ आ है इसके बाग और सुप क्या नहीं चलता हूं भाई मेरा कोई काम नहीं है यहां पे मेरे को कोई प्रॉफिट इन नहीं तो मैं एक रूखे थि यह तो आज देफिनेट सी बात है कि जो खाने का रेट है कितना लोग करें कितना खाना खा रहे हैं वह रेट बढ़ गया है ना तो डेफिने रखी के अंदर तो अगर आप देखी के लोग काम करने लगए तो उनकी इंकम बढ़े जिए लोग की पास पैसा क्यों रहीज ज्यादा सामान मंगें रइट लोगों ने कहा दब खाना मैं ऋर ज्यादा खाना चाहिए और भराइटी का खाना चाहिए तो लेकिन ब्रिटेन के पास अभी ऑप्शन अवेलिबल था ब्रिटेन ने का सिंपल सी बात है मैं और खाना इंपोर्ट कर लूँगा है ना तो जब लोगों का पैसा बढ़ा जब लोगों की इंकम नोड़ी तो लोगों अब आप देखोगे इस्टन यूरोप रहिश्या अमेरिका औस तो यहां पर खेती बाड़ी की जा रही थी किसकी डिमांड को मीट करने के लिए यानि डिमांड कहां पर है डिमांड ब्रिटेन में लेकिन को फुल्फिल कहां किया जा रहा है बच्चे किया जा रहा है रहा है अमेरिका से यूरोप के और हिस्टों से और आपके और अस्ट्यलिया से तो इन देशों के अंदर यहां पर अना जुगा आया जा रहा है और उसको बेचा जा रहा है ब्रिटेन को बड़ा अच्छे एक्जांपल हो गया आपका फ्लॉफ ट्रेड का फिर अगर मैं बात करू अगर अगर अब देशों को ठीक है तो यह जोब के रेल्वेल नेटवर्स थे जो देश के बड़े बड़े अगरी कल्चर रीजन से ठीक है जहां पर मैक्समम लेवल में अना जुगाया जा रहा है वहां से कनेक्ट करते थे सीपोर्ट को राइट जिससे की बड़ी आसानी स से पानी के जहाज के तुरू ब्रिटेन के अंदर सप्लाई को पहुंचाया जा सके राइट फिर अगर आप देखोगे तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जो इन देशों में जाके बस गए क्यों बस गए बाइट यहां पे अनाज हुगाने का डिमांड है तो यह लोग क्या कि जिए की यहां से जाकरके रोफ से निकल करके ऐसे देशों में जाके बच्चे अलग अलग देशों में बच गए चले फिर आधोे ह arise लेगने लिए आगे जब लोग रहरने के लिए अंगे लोग रहने के लिए तो यहां पर तीनों टाइप के फ्लोस कनेक्ट और यानि बृते इन का डिमांड उसको पूरा कॉंड कर रहा है आपका अमेरिका और श्या यह लोग अना जुगा रहें ना जुगा के यूरोप में बेच रहें ठीक हैं इंग्लेंड के अंदर बेच रहें देशों के पास वो दीजे तो इस सारे के सारे ट्रेट्स बच्चे इस पूरे एक्जामपल में आप देखे समझा सकते हो अगर कोईशन पांच नमबर में आता है वैसे पांच में नहीं आएगा तीन में आएगा तो आपको परशान होने का जरूवत नहीं है चलिए लेट्स फॉदर आगे ब सब्सक्राइब कर सकते कुछ निट बाद एक गंटा रूपके चलो बच्छे कर आप देखो गए तो करीब पचास मिलियन लोग ऐसे थे जो यूरोप से अमेरिका और ऑस्टेलिया के तरफ माइग्रेट कर गए ती माइग्रेट मतलब अपने देश को छोड़के जाना किसी देश में काम करने के लिए चलिए ऐसा माना जाता है बचे करीफ देड़ सो मिलियन लोगों ने तूरे वर्ड के अंदर अपने घर छोड़े ते अलग अलग देश कहते ताकि इनको बेटर इंकम उपरचिनिटीज मिल सके और बैतर लाइस्टाइल मिल सके चलिए आगे बात क्या थे जो इसके इंपाट करें लेवर मुमेंट हो गया क्यापिटल फ्लो गया टेकनोलोजी हो गई तो इस तरीके से अलग लग लग फाक्टर से जिसने पूरे अग्री कल्चर को यानि खेती बाड़े वाले पूरे सेक्टर को बच्चे यहां पर बदल के रख दिया चें अबर आश्ट्रेलिया तो अमेरिका और ँस्ट्रेलिया में आना जुगाया जा रहा था बेचा जारा था आपका प्रटें के अंदर घृते बड़ा चाइए एक लेक कल्चर वर्कर्स होते बच्चे जमीन पर काम करने लगे ठीक है जितनी भी आपके अग्री कल चल्यरी चा अब ऐसे इलाके जहां पर खेती बाड़ी की जाती है अगरी कल्चर किया जाता है तो ऐसे सारे इलाकों को जोड़ने के लिए अभी बहुत ही तगड़ा इंफ्रास्ट्रक्टर अवेलिबल था रेलवेज अवेलिबल थे जिसमें ट्रेनों के अंदर सामान भर के जो है ले जा थी ठीक है तो जनरली इनको मैनुवल लेबर चलाता था लोग हैर के जाते थे इनको चलाने के लिए ठीक है तो अलग अलग देशों में आप देखो कि बच्चे तो इस तरीके से जो अनाज है फूड ग्रेंस है रेलवेस के थूरू शिपों के थूरू पहुचाया जा रहा है उस देश में जहां पर उसकी जरूरत है जहां पर उसकी डिमांड है भारत में वेस्ट पंजाब में भी आपको सेम चीज़ देखने को मिलती है लेस्पंजाब के बहुत सारा इलाका जो था सूखा था यानि अगरीकल्टर करने के लिए बेकार था तो ब्रिटिश ने क्य क्या ब्रिटिशर्स ने इस लाके में नहरे बनानी शुरू की इसका कहते हैं कनाल सिस्टम बनाये ठीक है बहुत सारे कनाल सारी नहरे बनाई की जसके पानी को यूज करके वहां पे खेती बारी की जा सके अगुरी कल्सर किया जा सके राइट तो ऐसी नहरों को भूसे से Kenale तोटन को यहीं का लुगा करके बाँर की मार्केट मेन यही था उगा कहा है वेसर पंजाब में रिजन में फेस्टन मे ही कै बनाई है के बनाए कानाแ stros हाई है तो मेजर अबजेक्टिव यह ब्रिटिशर्स का यहां पर कनाल कॉलिनीज बनाने का कि जिससे लोग समान हुगा करके के इंटरनाशनल मार्केट में बेच पाए अगरा बचे डेटा की बात करेंगे तो वर्ल ट्रेट अठाराव सो बीस से उनने सो चौदा की बीच में करीब 25 से चालिस टाइम बढ़ गए बढ़ गए ठीक है मलब जितनी पहली हुआ करती थी उसमें कई बार कई टाइम कई गु तो सिर्व सी प्राइम ट्रकशन है के तो जिसे गहूं हो गया अनाज होगया के आपके कौक्टन हो गया मिन्रोल्ज हो गये लिए ने तो जितने पहले ब्लूस्वेकल अपके प्राइमेरिट्ट्स हैं एक रिकाल्ज जिर्व इंक को बेचा जाता था शाट पॉसेंट सबसे पर आप से और एक्जांबल पूछेगा तो जब रेलरे इंवेन्शन सब्सक्राइब करेंगे तो जब रेल्वेथ का इंवेंशन वा स्टीम आप कहले सकते हैं बच्छे पूरे सिस्टम को पूरे एकॉनमी को पूरी अर्थवेश्टा को पूरे पार को एक दम ताबर तोड त यहारे सबकसर के साथ कितना बूरा है किसी किसी इंसान को मीट एंजोय करना की सब्सक्राइब ठीक है हाला कि बच्चे हरे का अपना टेस्ट किसी को वेच पसंद एक पसंद लेकिन यहां पर ना क्या होता था जो मन लाइश टॉक लाइश टॉक वह गया चाल यानि गाय भैसे अच्छा यूरोपियन कंट्री इसके अंदर बीफ खाया जाता है काफी जादा रहेट लगे आज मीमिट महंगा मिलता है सब्सक्राइब तो मीट काफी महंगा लेकिन तब मीट बहुत महंगा था यानि कौम अदमी यहां मीट खा ही नहीं सकता बिचारा जो हमारी गाय आंटी होती थी तो बहुत सिंबल सी बाते बच्ची महसूम जानवरों कुछ पता ही नहीं अब क्या किया जाता था इनको इक शिप में लाद देते थे तो अमेरिका से यूरोप विचारी शिप में जा रही है अब एक जानवर को तुम दो-तीन महीने की जर्मी पे भेश दोगे वह शिप के ऊपर पानी के जहाज मिलाद के उपर है अब दो-तीन महिने के लंबी ज़र्णी में क्या होताथा या तो वीमार हो जाती थी या तो फिर वो शादी दिया मीट का दाम भी उतना ही ज़्याद आए तोई मीट का सप्लाई हो इनी पा रहा है अब मालों कि चार सो भैंस चार सो बफलो मैंने चड़ाई शिप में डिगे माल लेते हैं अमेरिका से चार सो बफलोस चार सो भैंसो को शिप में चड़ाए गया और बाइदर टाइम वो यूरोप पहुंची बिचारी सो रहे गई कुछ लोग पानी में कूद के मर गई उन्होंने स्यूसाइट कर लिया उन्होंने का मैं जान देना चाहती हूं मैं कटना नहीं चाहती है ना मैं सर कटा सकती हो लेकिन पूँच जुका सकती नहीं है की नहीं वहीं इस बाइब बिचारी बिमार हो गए तो बाइदर टाइम यूरोप पहुंसते पहुंसते चार सो गाजो लॉट था वो बचा सिर्फ सो अब इतने सो में भी कुछ ठीक होंगी कुछ नहीं होंगी तो जो मीट भी अविलेबिल्टी बचोंब है और खाने वाले लोग जाइज क्या हो रहा है यहां पे उम्यकी का में वह बहुत ज़ाधा है अब यहां पे दिको मधयाद बाता यह यहां पी आता है तो यहां पे आता है रिफिरेटरटर शिप का कमाद ठीक किन बेगे अब क्या वहा की रिफिरेटर शिप्स आनी शुरूँ गई रेफिरेटरटर होती है बच्चे जहां पे एकदम बडियां रेफ्रिजेटर बनाया जाता है ठंड़ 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 अगमपार्टमेंट है जहां पर चीजें खराब नहीं हो रही फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे वहां पर चीजों को जमा के रखा जा रहा है आपके फ्रिज के अंदर आपने देखा होगा उपर एक आईस जमाने का अब जमाने वाला आपका बटा तो आपने देखा होगा कि वहां पर कोई समान रग तो खराब नहीं होता तो वैसे वहां पर पानी के जहाज बनाए गये जिसमें ऐसे रेफ्रिजरेटेट कंपार्टमेंट से तो अभी क्या होता था कि मीट को जो है आपके काट लिया जाता था यह तो सोड़ से मी जहां से मीज काटा जा रहा है अमेर का हो गया और तो यहां पर क्या हgem को हो रहा था कि मीट को पहले ही काट लेते थे आतने के बाद इसको जमार है क्या करें मधिशिको काटने बाद रूए तोई फБर यहां पर興ाबार्टमेंट डाल रहे और गरीब आदमी विवाना मीट खा सकता है वह भी विचारा बोर हो गया था आलू खाके अंडे खाके कब तक आलू खाएगा अंडा खाएगा तो अभी मीट खाना उसका पॉसिबिल्टी बन जाती है ठीक है चलो क्यों थांक्स तुद रफिजेटेट चलो फिर रहां बात नाइटीन सेंच्री कोलॉनिलिजम की तो कलॉनिलिजम क्या चीज़ है बटे कैसा प्रोसेस है जहां किसी दूसरे देश पर जा रहे हो कब्जा कर रहे हो ठीक है और वहां पर अपनी मनमानी चला रहे हो अम मालू को कंट्री था फॉर एक्जापल मेरे पडोस के घर में जाक ऐसाना कॉलवनाइब करना तो तो जो रियोपयन देश पर ने क्या किया एशया के आफ्रीका के बहुत सारे देशों में अपना कब्जा जमालिया अपना अधिकार जमा लिया और सादी साथ उनके रिसोर्सस को य्यूस करना शुरू कर दीब अफने फायदे के लिए अपना बेरिफिट करने वह उन्हों ने क्यात हुर कि अपने संसाधन हैं उसको यूज ने शुरू कर दिया चली वागे बात क्या को अब उन्म आ लाता है बच्छे आफ्रीका का डिविजन अठार तो पिच्छा सीनेटी इनिटी फाइब में जो बड़े-बड़े यूरोपियन पावर से इन्हों ने क्या किया कि बर्लिन के अंदर एक मीटिंग की और उस मीटिंग अंदर जो आफ्रीका था आफ्रीका कैसा कॉंटिनेंटे आचे भूठ बढ़त आइसकि बहुत दि तो इन्होंने खिया लेग पता तो इन्होंने अपने आप फरीका को जो ऑपने बीच में कर लिया अफ्रीक USA나 को पेहले जिन्ने आफ्रिकन के उपर पना उन्हों पहना स्टार्ट किया था फिर अगर हम बात करें बच्छे बेल्जियम जर्मनी जर्मनी जो थैं नय नय खिलाड़ी बन गए नय नय कोलोनियल पावर्स बन गए ठीक है ब्रिटेन इन फ्रांस ने अपनी जो है आप कह सकते हो अपनी जो वह सी से ट्रीज ती जो अलाग देश उसमें और देशाइट कर लिए बेल्जियम जर्मनी नय नय पावर बन गए ठीक है इसके अलावा करें बात करेंगे इन फैक्ट यूएस हमारा यूएस वह भी भाई एक नया कलोनियल पावर बन गया तो जो टेरिटरी जो राज्जे जो देश पहले स्पेन के पास थे वह पास आगे यूएस के पास आगे तो यूएस भी छोत रहा हमारा नया नया खिलाडी बन गया नया नया कलोनियल पावर बन गया ठीक है तो इन्हों ने क्या किया इन सब लोगोने मिल करके आपस महीं अफ्रिका को बाढ़ती बच्छे रेंडर पैस्क बहुत ही अच्छा आप शुए है रिटेंड़ पैस्का रिंडर प्रेस लिक बिमारी है जो हमारी गाय भैसों को हो जाती है खासकर बात करेंगे तो आफरीका में एच्छा देंड़ आटी नेटी इस अटीनियू की बात करें तो इसने पूरी टाटल पॉपुलेशन को जुटा खतम कर दिया थ अफ्रिका का जो major wealth था यानि वहां के लोगों को असली धन था उनके गाइब हैंसे उनके जानवर उनको एमारती चले चले तो इसके पहले की एफ़रिका में क्या हुआ रेंडर पैस क्या था ये जानना जरूरी है यार कि आफ्रिका में जॉपके colonial से आई क्यों थे ऐसा क्या था अफ्रीका के अंदर जो यूरोपेन लाल्चियों को इसने अट्राक्ट कर लिया जो लालची पावर्स यूरोपेन के थे उसको इसने अट्राट कर लिया है ना चले अगर हम आफ्रिका की बात करें आफ्रीका की पास एक लंबी जॉमीन थी लं पैसा बाइं यही पैसा कमाने के आफ्रीका न आये इतने सारे सपने लेकर कि आए कि हम आफ्रीका जाएंगे वहां पर माइनिंग करेंगे प्लांटेशन खोलेंगे लेकिन के बास दिक्कत थी जब आफ्रीका है तो इनके लिए काम करने के लिए को त्यार नहीं था क्योंकि पैसा किसी को चाहिए नहीं था तो यह ना राइक आफ्रीकांच हम तुमको बुलाता है कभी हमारी आवेली पे आफ्रीकांच ने का चीमा थी और नहीं आऊंगा है तो इन्हों ने ब्रेटिश बत्तमीज तो थे नलाइक थे वहायात थे बेकार आजमी थे इन्होंने क्या किया कि टैक्स बढ़ा दिये ऐसे टैक्स जो घर में आऄकर के तुम्हारी दाल तड़का कोंई खा के बोले कि नमक कम है तो तुम्हें कितना बुरा लगएगा दाल में न'mक कम है नमक के लिए में पैनाल्टी हो तो कितना पुरा लगेगा अब ब्रिटिशर यहीं आफ गूसके टैक्स लगा रहे है दूसरे की जमीन लोगः क्या करना पढ़ेगा काम पड़ेगा फिर इन हेटेंस राइट को चेंज करना तो नो इंस वह पांच नपалась कर दिया वक्त जजबात कानून उन्हों ने अगर एक परिवार के अंदर पांच लोग हैं तो उसमें से सिर्फ एक आदमी के पास जमीन रखने का दिकार होगा बाकी सारे के सारे लोगों को काम करना पड़ेगा ठीक है तो इन्होंने क्या का बहिए अगर फरिवार के अंदर फाइब पीपल है तो फाइब में से सिर्फ एक आदमी जमीन रख सकता है बाकी सबको काम करना पड़ेगा जमीन रखने का अधिकार नहीं है आज रिजल्ट बाकी जितने भी लोग थे परिवार को उनको क्या करना पड़ा मजबूरी में यहां पर लेवर परफॉर्म करना पड़ा ठीक है फिर अगर हम बात करें माइन व बचे आफ्रिका में जो रेंडर पैस्टाप की बिमारी है क्याटल प्ले गया था करीब लेट 1880 के अंदर ठीक है अब यह आया कहसे था देखिए इटालियन सोल्जर जो इटालियन आर्मी के जवान थे वो लोग इस्ट आफ्रिका में जगे पड़ती एरित्रिया करके ठीक आदे बेशना थे अंदर बीमारी थी और यह बिमारी भाग के बाकी के अच्छ गये अब एज़र इसल्ट दीरे एकरके पूरे आफ्रिका की जितने हमारी गाय से थी इनको बीमारी लगने लगी लगने लगी लगने लगी फिर अदेखो गए कि बहुत जल्दी वेस्ट- अफ्रिका और इस्ट आफ्रिका इस भीमारी पहुंच गई इत्लांटिक कोस्ट पे बाई 1892 तो दीन चार पांच सालों के अंदर बच्चे पूरी पूरी जो बिमारी थी उसने पूरी आफ्रिकन जितने भी क्याटल ती जितने भी भाई बैसे जो मलब जितने भी आपके गाय प्रेबाले आफ्रिकन लोग यह इसी बेडिपेंडेंट थे इनकी दिंचर्या इनका जीवन स्रिव इनकी ब्रान वरुष चलता था लेकिन अभी इनके पास कोई आप्शन बचा ही नहीं और इसी मौके का फाइदा उठाके ब्रिटिश ने बाकी यूरोपियंस ने मौके प अगे बढ़े लोग आगे बढ़े लोग रेंडर पैस का खूल देता हूं कि इसी बीमारी है जो क्या तल गो जाती गाय भैसों को जाती और एक गाय भैस से दुसरे गाय भैस तक फैलती है ठीक है युरोपियंस उते अफ्रिका क्यों आए थे क्योंकि उनको वहां प्लांट क्या हुआ यह लोग मजबूर होगा इनके काम करने के लिए फिर जब रेंडर पैस फैला जब क्याटल प्लेक फैला तो जितना नब्बे प्रतीशत जो गाय भैस से यहां पर मर गई तो आज रिजल्ट अफ्रिकल लोग पास को ऑप्शन बचा ही नहीं और उन्होंने क्या क ब्रिडिश के काम करने वाले प्रफोजल को मान लिया ठीक है तो यह कहानी है यहां पर रेंडर पैस की चलिए आगे बढ़ा जाए फड़ावट से ओके हाई इनोसन बॉय यहार मैं ओलिडिक स्माइल कर रहा हूं यार वो क्या यह आपको फड़ावट से बड़ावट से करा लोग कंड़ी तो जल यह चल रहें चाहिए एक चलिए ब्रेक और तो ब्रेक नहीं दे रहा हो लिका भी देया तो फिर आप बहुत टाईम हो जाएगा ठीक है ब्रेक मैं दुआए चाप्टर के बाद उसके बादव हम लों करेंगे सबस्क्राइब बिलाएंगे सबस्क्राइब और और रिग्षाव अधिक लिए और नाम है कुनाल खेहनी नाम का मज़ोर खतरनाक मज़ूर अब मैंने क्या क्या कि अपनी गरीभी से भागने लिए एक बढ़िया पांच साल का कॉंट्रेक्ट साहिन किया मेरे पास एक आदमिया उसने का सुनो विदेश जाके काम करोगे क्या मैंने का वह पानल के लिए दूसर देश चला गया अब वहाँ जाके मैंने काम किया अब जब मेरे पांच साल का कॉंट्राइट खतम हो जाएगा तो उसके बाद या तो मैं भारत वापस आ सकता हूं या फिर किसी और देश में चला जाओंगा काम करने ठीक है तो भीया कुनाल खेनी जो है भी पांच साल के लिए जा रहे हैं कहीं काम करने ठीक समझ गये न इंडियान इंटेंचल लेबर को कांट्राइट केंडर हाइट है जाता था ठीक साथ धालगे यहां नहीं फिरॉट यहां कांप के भीया की बहुत जाधा यानि जितनी भी आपकी स्मॉल स्केल इंडेस्ट्रीस थी जब वो बेकार होने लगी लोगों के पास गाम नहीं बचा लोग पास इंकम नहीं बची कर्दें के बढ़ते जा रहे हैं ऑप्षिन के बास बचा नहीं तो यह हो जाता है आपका पहला रीजन राइज इंवेंट ऑ जाते हैं और वहां जाके हम लोग काम करेंगे ठीक है चले फिर अगरम बात करें बच्चे कौन से हो इलाके हैं जहां पर इंडियन इंडेंचल लिबर मैक्समुम जाते थे नमबर वन केरीबियन आइलेंस जैसे त्री निराद हो गया गवाना हो गया सुरीनाम हो गया भी आपoral हो घ्राए हो गया या बात करें मारे माइगरेंच जाया करते थे थे कुछ लोग ऐसे भी है जो आसाम के टी प्लांटेशन थे चाहे के खेत हैं चाहे के भगाने वहां पे भी काम किया करते थे रहे चलो तो यह तो हो गया हमारी हिलाके अब कुशन उठता है बच्छे कि हम लोग इंडेंचर लिबर को न्यू सिस्टम और भी कहते हैं हो सकता है क् सब्सक्राइब करेंगे कि कुछ एजेंट होते थे लोगों को हायर करके बाहर ले जाना रिकूट्मेंट्स क्योंकि कमिशन बेसे पर काम करते थे ठीक है अब यह एजेंट ना कभी भी काम के असली वर्किंग कंडिशन का नॉलेज आपको देते ही नहीं थे यह क्या करते थ तुमको बहुत बढ़ी नौकरी मिलेगा एक्दम राजा जैसी जिंदेगी दियोगे और साथ में वह भी मिलेगा तुमको है ना जो तुम्हारा नाम है चले तो ऐसे सपने दिखा दिया मेरे को तुम राजा बन जाओगे बहुत पैसा कमाओगे पैसे पैसे होगे 25 दिन में तो कहीं ना बच्छे पहली बात तो हम ने क्यों किया क्या हम अपनी गरीवी को दूर कर सकते हैं बढ़िया जॉब करके लेकिन दिक्कत यह कि हमारे साथ हो गया धोका हम जहां पहुंचे हमने सोचा कि बढ़िया हम को सीटीट मिलेगी जब अरदस्ति उठा के पानिक जाहा और ऊप बैठा दिया और दो तीन दीन महिने की चरनी है पता ही नहीं चला है बैठे हुआ हूं मेरे को मिल गए तुम यहां क्या कर रहे हो ठीक है उसने का हम भी सपना दिखाया थे हम को भी कह बहुत मज़ा आएगा है नहीं सब्सक्राइब अब एक और हमारे साथ आदमी था उसका नाम था गजोधर तो गजोधर जो था वो काम करने के लिए जा नहीं रहा था उसको पता चल गया तो इसको इन्हों उठा किटनाप ही कर लिया अपड़ेट करने का मतलब होता है जबरदस्ति किसी को उठा लेना तो हम जब गजोधर क क्या कर रहे हो तो भया क्या करता हम घर जा रहे थे घर के बाहर समको उठा लिया इन्हों जबरदस्ति ठीक है तो इस तरीके से क्या हुआ एक तरीके से गुलामी तो ही भाई सिस्ट्रम स्लिवरी तो आप अपना प्रॉपर चीज़े बता रहे हो काम करने का कंडिशन अच् करने रही चलिए अब दिख्कत कहया कि वर्कर्स ने क्या किया जिन्दा रहने के लिए तेंग सम्क। यूँक्ष काम जरूरी है सब। नो को पकड़ा किया उढा decir g तो लोग ने भागने का ट्राई किया उनको ऐसा पकड़ करके इसा दोती उठा कि दम डंडे डंडे लगाए गए उसके बाद बिचारे ना वह बैट पा रहे थे ना खड़े हो पा रहे थे अब कुछ लोगों ने सोचा कि भईया कोई आप्शन तो बचा नहीं है जिंदेगी की जीने के आदत डाल लो है ना उन्होंने क्या किया नए नही क कुल्चर को डेवलब किया अब यहां पर क्या क्या था अलग अलग दूर दराज के देशों से लोग आखे काम कर रहे अब वो जब आएंगे जब काम करेंगे तो अपने साथ क्या करेंगे बच्चे-पने है कई बच्चे लोग याद करते हैं उसके बारें बुरा फील करते हैं मैं लब अंड़स्टांड किया जाता है कि इतना सफ्रिंग सुनोंने साहे हैं for the good of humanity है ना तो इन सारी चीज़ों को याद करके मोहरम एक अनुवल प्रोसेशन होता है उसमें जलूस निकलता है लंबा चौड़ा रही तो जो एक तरीके से कार्निवल में कनवर्ट हो गया जिसमें अलग अलग धरम हो जाती के लोग प्राटिसिपेट करने लगे फिर अगर मैं बात करूं बच करीबियन आइलेंड के अंदर वेस्ट इंडीज वाले लाके में यह सारी चीज़ें बड़ी फेमस थी फिर अगर बात करें त्रेंडाल और टुबागों की राइट टी अंडी अगर आफ ट्रेंडाट वागों की बात करोंगे घ्वाना की बात करोंगे यह भी पढ़ता है अमेरिका वाले साइट पे करीबियन आइलेंड्स में ठीके जहां वेस्ट इंडीज वगए रहा तो वहां पर चटनी म्यूजिक चटनी म्यूजिक वड़ा फेमस हो गया राइट तो यह भी बचे नए तरीके का आर्ट पॉर्म दाट नहीं तरीके का संगीत था म्यूजिक तो इस तरीके के बहुत सारे तरीके लिकाल दिये वहां पर रहने वाले लोगों ने ताकि इस मुश्किल के समय में उनके पास कुछ खुशी के पल आ जाएं जिसको जी करके अपने जिंदगी को चला पाएं है ना चले हमारे बहुत सारी इंडियन लीडर्स तो उन्होंने क कहा कि यह जो तुम्हारा सिस्टम इंडेंचर लेबर का बहुत गंदा है बहुत कुरूल है आज रिजल्ट आप देखोगे कि 1921 में इस इंडेंचर लेबर सिस्टम को यहां पर क्या किया गया था यहां पर बहुत नाम देखना तो आपको दिख जाएगा शिख नारायन चं आपको इंडियन साउंड करते हैं तो कहीं ना कहीं जो इनके फॉर्फादा से पूर्वाज है वह जमाने में इंडेंचर लेबर रहा करते थे भारत से वहां पर लेकिन वहां पर जाके बस गए ऐसी नोबल प्राइस विनर ओथर है विस नाइपॉल यह कॉश्चन आता है कि यह से कौन से नोबल प्राइस विनर ओथर है जो कि इंडेंचर लेबर डिसेंडेंट के तो वह आपके विस नाइपॉल तो वेस नाइपॉल साब भी बहुत अच्छा एक्जामपल है बचिसका तो दोनों में से कोई भी एक्जामपल आप लिख सकते है चले आगे बात करते हमारे जो बड़े बड़े व्यपारी हैं तो बड़े बड़े व्यपारी हो के लिए बैंक है पैसा लेने के लिए बैंक है लेकिन हमारे किसान क्या करेगा ठीक है तो हमारे किसान को पैसा देने के लिए आते हैं भारतिय मनिलेंडर्स या फिर इंडियन बैंकर्स का बड़े बड़े इंडस्ट्री के लिए बड़े बड़े बैंक्स के लिए पैसों के लिए अलगला चीज़ों के लिए तो वैसे उस जमाने में नाटू को टाई चेटियार और शिकार पूरी श्रॉफ थे यह जाने जाते थे किसलिए बच्छे अपनी मनी लेंडिंग के लिए यह लोग क्या करते थे उधार दिए पैसा किसको देदे किसानों को देते थे रैट खास करकर अब देखोंगे अगरी कल्चरल एक्सपोर्ट जो किया जाता था सेंट्रल और साउट इस टेश्या में इस पूरे व्यापार को फाइनांस करने के लिए पैसा कौन देता था यह व तो या तो यह European bank से लोन ले लेते थे या तो इनकी पास खुद का पैसा था उसको invest करके यहां पे लोग क्या करते थे लोग को sponsor करते थे चलिए फिर अगर मैं बात करूं बच्छो तो इनका एक बड़ा तकलाई सिस्टम था अपना खुद का ट्रांसफर करने का पैसा तो बड वहां पर पैसे invest करना वहां पर पैसे लगाना ठीक है चलिए आगे बात करेंगे इंडियन ट्रेडर्स ने खासकर आप देखोगे जो यूरोपीन कॉलनाइजर थे तो बहुत सारे इसे इंडियन वैपारी हैं बच्छे जिन्नोंने यूरोप के अंदर पर आप देखोगे आ बहुत सारे इंडियन स्थ Simply जो है अपने बिजनन ठेट किया हुआ चलिए फिर अगлись लिए बात करें सिंधी लिए ठ्नी जो है कही न बचाने जाते हैं अपने ने सेंस के लिए तो है रशेंजर वेशल्स ठीक देडियन ट्रेडर्स वर एबल टूस्टाब्लिश शॉप्स नेशन वाइड वर्लवाइड रएड अब क्या हुआ जब पानी के जहाज बने जिसमें लोगों को ट्रांसपोर्ट किया जाने लगा लोग पानी के जाज बैट की इधर से उदर जाने ल बढ़ता है वहाँ यापना व्यापार अपना धन्दा सेटब करने का तो यह लूग क्या करते दे कई बार बच्चे जो लोकल समाने उसको बीचा करते थे या फिर बाहर से समाने इंपोर्ट क्या करते थे तो यह से बहुत सारे ट्रेट प्राक्टरिश इसमें हमारे इंडि नाशनल मार्केट के अंदर बहुत ज्यादा वाल्यू था और जैसे बच्छा आपका टेकनोलोजी बढ़ता गया टेकनोलोजी इंप्रूव होता गया तो ब्रिटेन ने भी कही ना कहीं कपड़ा मनुफक्चर करना स्टार्ट कर दिया ठीक ब्रिटेन के पास ब्रिटेन क्या क भारत का कपड़ा आंको नहीं चाहिए अब दिक्कत यह है कि इंडिया का जो क्वालिटी का कपड़ा है इंडिया का जो कॉटन फैब्रिक है वह एक नंबर फैब्रिक है और यूरोपयान तो चोल ठैरे मारे चोर है अब वहाँ पे समस्या आगे अब इनका बड़ा सिंपा यह चोड़े बच्चे किद्रें रहे चोड़े बच्चे क्या करते जब उनके बैटिंग वह आउट हो जाते हैं क्लिट खेल आख एसे गड़ोगे लोग से यह न चया भी अलाको लोग यह ने chỉ्ष्य नालायक लोग थे आब इनको इतना बिशन मिला भारत से तो इन्हों ने क्रणां करो भारत का प्रत कन और बेचंगे बावरत मां बेचंगे रहा क्या भारत का क्पड़ा मांगा क्या हमारी दुकाने बंद कर नहीं वोट नहीं दूंगा अगली बात सब्सक्राइब नहीं दूंगा बता रहा हो तुमको ना पहिंट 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 पहुंगे ठीक है तो सिंपल जी बात है तो उन्हों नहीं कहा कि सरकारों पर दभाव बनाए सब्सक्राइब अगर आप देखोगे 19 सेंचरी यानि 19 शदाबदी के स्टार्टिंग में आप देखोगे तो ब्रिटिश ट्रेडर्स थे उन्होंने इंडियन मार्केट्स में और अलग-अलग देशों के अंदर जो है अपना समान बेचना स्टार्ट कर दिया ठीक है जब इनक अगर हम बात करेंगे तो ब्रिटिशर्ट प्रेड्यूसर्स के लिए यहां पर कोई टाक्स नहीं थे अपने देश में अलग-अलग देशों जाके बेच रहा है और ब्रिटेन को पहले कॉम्पटिशन आ रहा था इंडिया से अभी वह भी बंद हो गया क्योंकि ब्रिटेन क बहुत जादा था क्योंकि और कोई ऐसा कॉम्पटिशन था ही ने लेकिन जब से ब्रिटेन आया ब्रिटेन ने क्या क्या इंडियन टेक्स्टाइल के इंपोर्ट को बंद करवा दिया उनको बोला कि हमको नहीं खरीदना और हमारा समान बेचो और साथी साथ उन एरियास में उन देशों में ब्रिटेन ने कब्दा जमा रखा था वहां की मार्केट में जबरदस्ती अपना बनाया वह समान बेचना स्टार्ट कर दिया तो इंडियन टेक्स्टाइल का शेर मार्केट में पहले बहुत ज्यादा था अभी वही शेर बच्चे कम हो गया चलि आगे बात क जाता था उसमें 30 प्रतीशत कॉर्टन भारत से था लेकिन अठारा सो फंद्रा आते आते कितना रहें पंद्रा पर्सेंट अठारा सो सत्तर तक यह तीन परसेंट से भी कम हो गया राइट बच्चों चलिए आगे बात करते हैं ना जब इंडिया में एक्सपोर्ट में डिक् कपड़ा तो चाहिए नहीं बट भारत में मिलता एकड़म टॉप नॉच क्वालिटी का कॉटन भारत में मिलता ओपी लेवल का कॉटन तो यह ओपी लेवल का जो कॉटन है ठीक है यह कॉटन किसको चाहिए भी ब्रिटेन को चाहिए तो ब्रिटेन ने क्या किया भारत से कप से परसेंट पहुंच गया यानि कितने चलाक लोगे भारत से बना बनाया कपड़ा नहीं गरीद रहें भालत को बोड रहें जो कच्छा कॉटन है वह हमको बेचो और कच्छे कॉटन का एक्सपोर्ट आप देख सकते हो पांच परसेंट बढ़के कितना हो गया भाई 35 में पढ़ा भी अभी सर ने आपको चंपारत मुमेंट पढ़ाया ना जहां पर इंडिको क्रॉप होगा जाता था इंडिको क्या है बच्छे एक ऐसा पेले जिसे नीले कलर की डाई बनती है और उस डाई से क्या किया जाता है बच्छे कपड़े को रंग आ जाता है ठीक है फिर अगर मैं बच्छों आपसे बात करूं जो ओपियम ओपियम क्या होता है अफीम एक ड्रग चलिए तो अभी ब्रिटेइन इतना नलाइक है ब्रिटेइन क्या करता था ब्रिटेइन नंबर वन पहली बात तो ओपियम का स्मगलिंग करना स्वाट किया चाइना के अंदर फिर अफीम होता है ना बच्चे एक्दम खतरनाक ड्रग होता है अगर एक बार अफीम लेना आत्मी शुरू हो जाए तो पागल हो जाएगा उसको ऐसा दूनिया एक्दम एक्दम अजीव सी लगने लगी कि एना हसेगा बाउम लात घूमेगा वह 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 दिकुच्चांद और जादू आ गया क्या बात है मार्स में हूं मैं अच्छा-च्छा हाइसन सूरज भाई कैसे हो तो ऑपियम लेने के साइड़ एफेक्ट जाता है ठीक है फिर अगर मैं बात करूं बच्चों आप से फिर अगर मैं बात करूं तो ब्रिटेन बहुत चाला के ब्रिटेन ने क और नihनों वह पिर जा धा रहे त्व हेँ ब्रिटेन ने क्या किया और चार्ट के मस बन्हें को ब्रीटे नरे ने ब्रीटेजन ने भांग को ब्रीटेन का इंडिया हो जा है किस्ट कर रहे हैं अपने देश का कुछ नहीं कर रहे हैं अपने देश से कोई लेना तो बाकी पर तो कितने नालाइक सब्सक्राइब के लोगे अफीम भारत में होगा रहे उस अफीम को भारत में होगा करके चाइना को बैच रहे है जो भी पैसा आ रहा है उसे चाइना से चाय खरीद रहे है और साथी साथ बाकी प्रोडक्स खरीद रहे है तो आप क्या सकते हो कि ब्रिटेन का इंडिया के साथ प्रिटेन का इंडिया के साथ एक सब्सक्राइब भारत के साथ एक सर फ्रह closure प्रिएन शाओ अब यह इड्क सोटा है ऑँ सिंपल सी बासे तो कुषिण हाथ है कि मल्टी लेट्रल से टिल्मेट क्या होता है कि मल्टी लेटरल से इलमेंट क्या होता है तो मल्टी लेटरल सेटल्मेंट की बात करें गे वाल या तीन देश आप एमेर पास जैश नमर ए तेश नमबर भी है और देश नमबर एटेट अब विक्त यह है कि एक आज तो है यह सी के साथ करजा है एक सी ऑट और तो यह करेगा बच्छे डैप्ट और जादा अगर बात करें तो एक करेगा एगा ऐस पोर्ट जादा करेगा और i Лesds करेगा ए खरेंस ब्हूंत मान के चलिये एने क्या क्या कि यु कहना तैन त्युका थनका किया और बाउय कितने का किए खरीदा कितने क्रेदा सिर्फ सो और रुपए का ठीट इस तोगी तिना पैसा एक्से जितना रुपे तो कितना लुपे इसके पास बच गया बच्चें लो अज़ार रुपए एकस्ट लू лесu से स्क्हला बृटेवार हाइन इंडिया की केस में कुछ यहाला थे कि माल लीज़ बिटेन इंडिया को रोड़ा को 10,000 रुपे का समान बेचा और सिर्व खरीदा ब्रिटेन के पास कितने पैसे एक्स्ट्रा बचे नौह जार रुप्ए अभी 9000 रुपए यूज करके ब्रिटेन क्या करेगा यह जो कंट्री से इसना उधार ले रखा है जो भी कर्जा है इसका वो सारे के सारे कर्जे को चुकाएगा इसी को हम कहते हैं मल्टी लेटरल सेटे यह कहलाता है आपका मल्टी लेटरल सेटेलमेंट ठीक है चले इसके लवागर बात करीए बच्चे जितने भी आपके home charges थे home charges में क्या आजाता है भई home charges में आ जाता है जितने भी pension pension नमस्ते हो मलब जब retirement के बाद किसी सरकारी करमचारी को पैसे दिये जाते हैं वह pension ठीक है जितना भी British official की salary हो गई British की जो salary वगए वह भी इसी में आ जाता था इसके बाद जितने भी debts हो गए है जितने भी आपके कर्जे हो गए यह सारा का सारा home charges में आ जाता था तो जितने भी ऐसे charges थे जो ब्रिटेन यहां पर खर्च कर रहा था जिसमें पैसा दे रहा था चाहे वह pension देना हो गया सरकारी करमचारी को retirement के बाद पैसे देना हो गया या फिर ब्रिटिश की salary maintain करना उनका घर की इकबाल करना उनका maintenance देखना या फिर जितने भी कर्जें भारत के नाम पर जिसने भी इसके साथ जिसके साथ इसने व्यपार किया है जो भी इंडिया के बेचता जाधा amount का था खरीदता कम amount का था आज रिजर्ट ब्रिटेन हमेशा profit में रहता था और इसी profit का यूज करके ब्रिटेन अपने सारे खर्चों को अपने सारे कर्जों को यहां पर बच्चे manage करता था और इसी को हम कहते हैं का multilateral settlement क्या बोलते हैं बच्चे को हम लोग multilateral settlement चले आगे बात करते हैं हाई निशा क्या हाल चाल बच्चे AI हिस्ट्री में लगा दूगा अगर मैं तो भाईया हमारा खतरना की मामला हो जागे ना यार याए को history में लागाने में मजा नहीं आएगा है निशा जी कैसे हो तुम जब कैसे बच्चे क्या खाना खाए रहो का ना खार गूरी पानी पी रहो यह पानी पीते रहा करो यह मौसम का जो महल है ना इसा इस टाइम को मौसम मैं भाई लगा दू मजा निलाइफ आजाएगा है कि नहीं चलिए तो हमारे जितने में बच्चे भईया जब पढ़ने बैठा करो करो तो एकड़म है वी मत खाया करो नंबर बढ़ने बैठा करो तो है वी मत खाया करो याद सबसे पहली बात है ठीक है जब पढ़ने बैठेंगे आप तो हमेशा लाइट खाया करिए और लिक्विट्स लिया करिये तेंगे जूस लेता रहा करो चाए कॉफी लेता करो मखाने मघने खाते रहा करो लाइट खाया करो जिसे नहीं आपको है भी फील नहीं का चलिए बचिन मेर्टि लेडरेल जैच सिस्टम की डिवेशन बहुत एजी है दिके मैं बता देता हूं जिन बचो दिक्कत आ रिम अल्टी लेटरल की डिवेशन कैस तो मैं लिक देता हूं भई पर आउट चाब लिक लोगा दाउट से मुल्टी लेटरल सुस्टम ठीक है चले अ शस् which one country's surplus with other is used to settle its debt with another is used to settle its debt with other countries figure what's up can CRT maybe definition the hour of ability asset to study case of multi-literal system would define that security again again CRT video about this comment for us a break early like the of killing study what's a break up even though I said I'm running by them coffee I got to get chapter again that he had almost chapter number sort of topic number three pay the maximum medical attack are maximum maximum not legal at night a 15-15 minute on the summer thing that is a term I know that for sure he gets on it I'm back at the picture of a interval economy I grab the code which is first world war in the first world war to leave you a key chance all of the only so children's illegal news or Tara that ticket or a lady gave you wrote के अंदर यूरोप के साथ साथ बाकी कॉंटिनेंट में भी इसलिए इसको फर्स वर्ड वर कहते हैं ठीक है अब इसने क्या कि बच्छे एकॉनमिक और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी में पूरे दुनिया के अंदर खास कर ऐसे देशों में जो की कलोनियल पावर्स का पार्ट थ है धी दो ग्रॉप से कौन कौन से ग्रॉप से बच्छे नमबर वन गुरूप आपका लाईड पावर दूसरा पावे आपका सेंट्रल पावर ठीक है अफ्ड़ का आ जाता है बाबू बाबू फ्रांस वाले ठीक है बाबू फ्रांस रमेश तो बियससे बात है है ब्रिटेन पावर्स यानि जर्मनी हो गया ऑस्ट्रिया हंगिरी हो गया और आपका ऑटोमन एंपायर हो गया रहे तो यह दो मेजर पावर्स थे आपके कौन-कौन से था भीया बाबू फ्रांस रश्या वाले यह ब्रिटेन फ्रांस और रश्या यह आपके होगे बच्चे हमारे जितने लाइट पावर्स है और सेंट्रल पावर्स मांफास आजेंगे जर्मनी ऑस्ट्रिया हंगिरी और टर्की तो इन दोनों के बीच में हुआ ता प्रतम विश्वयूद इसका फर्स वर्ल्ड वार भी कहते हैं यह फर्स वर्ड वार कॉप कई बर मॉडर्न इंडस्रियल वार के नाम से भी जानते हैं इसका रीजन यह है कि इसमें यूज किये गए जितने भी एक्यूपमेंट्स थे वह सारे के सारे कहां बनाये गए थे वह बनाये गए थे आपके इंडस्ट्री के अंदर राइट चली जैसे फर इक्जांपल मशीन का लोगया टैंक हो गया एरक्राफ् हुए थे 20 मिलियन मतलब लफ्री दो करूंट ठीक है तो अगर हम बोलेंगे तो 90 लाकनों कि यहां पर जाने गई तो करूंट लोग के आसपास यहां पर इंजर्ट हो गया थे खायल हो गया थे राइट तो दोस वर किल्ड और इंजर्ड वर जनली मैंनों वर्किंग अगर आ उसका तो काम तमाम हो गया था वर्ड वार में है ना वो तो विचारी रेस्ट इन पीस हो गई थी अब यहां पर उनली फ्यू मेंबर्स लेफ्ट इन फामली हाउज़ोड इंकम्स इक्लाइं डेफिनिट सी बात है अब मान की चलो घर के पांच लोग है पांच से अब सोच हो呢 अपने घर की करई कर रहा हूं और यरणी वाले मं अ वर्ला बर्टाने में लटते चल लोगों की फामिली में मेंबर्स कम हो गए तो उनकी फामिली इंकम भी कम हो गई कमाने वाले नहीं बचे अब वार की चलते क्या हुआ भया जो इंडस्ट्रीस थी वह दुबाला से लडने के लिए बहुत सारे सामान चाहिए आपको मशीनरी चाहिए आपको बॉन चाहिए आपको गन चाहिए तो बनाना पड़े नाव है कि आप बात है चली तो गर आप देखो भी बच्चे की इनफेक्ट शॉसाइटी में बहुत सारी चींज़ आ रहे जो मैंने आपके पुरूश है वह यूद लड़ने जा रहे हो जो हमारी माहिलाएं जो विमन है वह घर पर रुक के काम करने के अलावा फैक्टरी अंदर भी काम कर रह अगरें बात करेंगे बच्चे बॉर्ट ने क्या किया सब का खचा बढ़ा दिया खासका ब्रीटेन का ब्रीटेन उधारी पर लड़ाई लड़ा होगा अपने आप में कितना फनी बात है कि भाईया पापा मुझे 200 पैचे क्यों भाईया लड़ाई हो गई है तो पापा इसके साथ ब्रीटेज के साथ ब्रीटेन का सब्लाइव सें उडही रखें है रुटेमे उपाइस पाइस एक निस दोसे के पोई तो दार को ब्याज के साथ वापस भी इंट्रेस के साथ वापस लोगे तो यूएस के साथ सेंथ अभी यूएस पहले करदार था यूएस के बाद बहुत करजा ता लेकिन यूएस अभी क्या हो गया के करजा देने वाला बन गया राइट चलिए आगे बात करते हैं यह क्वेशन कह सकता है कि वाट टूर्ण यूएस इंटू क्रेटर फॉंट तो आप यह पॉइंट से आप लिख सकते हैं पॉइंट नमबर वन पॉइंट नमबर टू पॉइंट नमबर ठीक है तो इन तीन और में बॉइजी था तो बॉखा मिल गया भारत और जापान को नई नई इंडस्ट्री बनाने का तो इंडिया जापान ने आप मौके पे चौका लगाया उस मौके का फायदा उटाते हुए कद्बों का बहतरीन इस्तमाल के साथ ना बच्चे इन्होंने क्या-क्या-क्या- सब्सक्राइब तो मुश्क्न हो गया इंडियान मार्केट में अपनी position को establish करना और जापान ने International मार्केट में निंडियन की पैन्ट के वह भी खो गई और international मार्केट में जापान के साथ कॉम्पीड करना बहुत मुश्क्म गया ठीक है बात करें इन इतना ज्लादा यहां पर लोन ले रखा था यूएस से इस्टम हाई रेट आफ इंट्रेस्ट के उपर जिसके चलते ब्रिटेन का जो कर्जा था वह बहुत जादा बढ़ गया ब्रिटेन की कॉनमी गंब बेकार होगे खराब होगे ना बर्माद होगे ठीक है अगर वार के टाइम बात करेंग हो रहा है आप देखोगे कि जो इंटा बढ़ गया बहुत साइचीज होगा ठीक है लेकिन जैसे ही वह आपका खतम हुआ डिमांड भी खतम हो गया प्रोडक्शन करने के लिए जब जादा लोगों को हायर कर लिया था लेकिन अभी क्या हुआ जब यूद्ध खतम हो गया ज रिजल सारे वरकर्स भगा दिये गए तो यहां पर क्या होता भी यह अनप्लॉइमेंट बढ़ आता है ठीक है नो देर वस अनप्लॉइमेंट और गॉर्मेंट को कहीं ना कहीं अपना एक्समेंडीचर रेडियूस करना था ठीक है सारी के सारी सरकारों के अगरा बात करोगे कर ने के फाथ शारी से लदिए नहीं कर सकती तो सरकार को अपना अफिजितना घाटा हुआ है जितना नुकसान हुआ उसको पूरा करना तो सरकार भी पैसा इंवेस्ट कर रही तो यहां पर है खराब है रही इंफाट अगर बात करोगे 1921 की तो हर पांच ब्रिटिश वैक् से एक गाल ऐसा था जो कि एंप्लॉइट था बेरुजगार था ठीक है तो बहुत कॉमन दो आप सोच सकते हो यार कि कितनी जादा इंप्लॉइमेंट फैल गई थी आप तर फस्वर्ड वार चले फिर रहें बात करें बचे अग्रिकल्चर एक अग्रिकल्चर एक ऐसा सिस्टम संता एक ऐसा सेक्टर था जो बहुत ज्यादा इंपक्ट हुआ था इससे राइट फिर हम दिखेंगे बच्चे इस्टन यूरोप पहले जमाने में वीट का यानि गेहूं का मेजर सप्लायर हुआ करता था वर्ड के अंदर लेकिन वार के टाइम पे सप्लाइब बंद हो लगी वहां के फार्मर्स कैसे लगे कि देखते हैं ठीक है नमबर वन की इसन यूरोप की दुकान बंद हो गई क्योंकि वहां पे ठीक है अब बहुत की चलते वहां से अनाज आगवा नहीं पार है वहां होई नहीं रहे लिगिन अगर हम बात करें कैनेडा अमेरिका ऑस्ट वही बात हो गहीन सव वसेपुर की बाले में अतना बंब मारीं इतना मार एक तो इन्होंने खिए फ्रेड़ की ना चुखाए है इतना जबंद हो कहीं नहीं अब यहीं हो रहा है वाई तो लगार होगो गही तो डेफिनिट सी बात है जिपने और ज्यादा सप्लाई है वीट का अलग पार्ट से लेट उन्हें फॉल उप्राइज ठीक है अब नॉर्मल सी बात है कि डिमांड से ज्यादा सप्लाई है इस्टन यूरोप के बंद होने के वज़े से सबने इतना ज्यादा गहूं हो गा दिया कि मार्केट में जब वार खतम ह कोई तो जरूरत से ज़्यादा जरूरत से ज़्यादा मार्केट में गहूं है अन्नेसेसरी अमाउंट अब उसको खरीदने वाला कोई नहीं अब किसी चीज़ का डिमांड कम होता है सप्लाई जाधा हो जाता है तो एकॉनमिक्स क्या कहती है उस चीज़ का डाम गिर अब यही हो रहा है के हूं के साथ कि मेरा यहां कोई नहीं है ना चलिए पर बात करें तो पहले तो यह उगया फिर बात कानी आती मास प्रॉदक्शन जीघिक्श prochaine क्या चीज़ मास का मतलब होता है उचुछ कौण्टिटी टीए बड़ी संक्या में आप है किसी चीज को बन यही पूरे सिस्टम को अपना जो डेट्रोइट का कार प्लांट था वहाँ पर जाके अप्लाई कर दिया बहुत अच्छी बात है लेकिन दिक्कत यह आप दिक्कत यह थी कि जो पनशेट है डिलाइन का इससे हो क्या रहा था कि कममाउंट ताइम में बहुत ही कम समय में वरकर्जादा तेजी से काम कर दा जादा नंबर गोड़ोड लॉरह थे रहाइट याई है जादा आप गोल घॉरेC उना आप इताना फास्ट हो गया कि यह सै चार मिनट के अंदर एक कार तयार वन लगी तहई थीगे टीन से चार मिनट के अंदर एक कार तयार ने तब कार समय नहीं तो बहुत बेसिक वाली खारे होती थी लेकिन दिक्क्रथ यहां पर यह कि वरकर्स ने काम करने समना कर दिया वरकर्स ने का पागल है क्या हम लों मशीन समझ के रख्थे हो तुम है यह क्या मजग चला रखा तुम्हें है हैं रिफोर्ड हम ऐसे काम नहीं करें बता रहें तुमको इतना मारेंगे इतना मारेंगे तुम्हारा फोर्ड और प्रोड प् पैसे बढ़ाते हैं तुमको हम पैसे बढ़ा कि दे रहे हैं तुम काम करो है कि नहीं तो यह फोर्ड आदमी बहुत चलाक था बहुत दिंजा आदमी था रोजवन प्राश कहता था इतब बुद्धी इसका तेज चलता था था ना वही वाली बातों के बुद्धी बहुत रिजल्ट कया हुआ बच्छे जाधा से बज़न लगा अजब प्रड़क्शन बड़ी क्वंटीटीष द्सामान का समान का मधर उगा अब लोग का उसुए घरीडेंग cats required tiế Some पहले छोग Dr. प्रणानी से कार खरीच सकते क्यों भई विकार जो प्रडियूस हो रही है उसकी क्वांटिटी इतनी जादा है कि उसका दाम इतना सस्ता हो गया इसके अलावा कि अब वेखो गए कि कार की से जो थी यूएस के अंदर मिलियन से बढ़ के पांच मिलियन पहुंच गई दस सालों के अंदर दो मिलियन थे बढ़ के और कर का दे कुए रही है मार्क इंदर लें ए कर दोन लिखा होता है यह माइई मात्र 999 रुपय आपको लगता है वहा बैघ्या रुपय आद्र सामाल रुपय घरे रएंगे मन्तली जो है को क्या कटेगा सिर्फ 999 रुपे कटेंगे तो ऐसे लूक्रेटिव स्कीम चला रखे थे युस के इंदर बैंक को नहीं तभी लोग क्या कर रेंए 叫миom आई की ऊपर क्या करें अलगलग समानने खरीद रहे हैना वोशिंग मशीन खरीद रहे रेडियो खरीद रहे रेफिर घ्रीडर करीद रहे होम लुण कार लूण सारे तरीक एंहां आ रहिट चाले अब już से क्या हुआ जितना जादा लोगों ने समान खरीदा यूए रिच होने लगा यूए की कंपणी को फाइदा होने लगा है ना यूएस अमीर हो गया हमारा लेकिन मदिक्कत यह है कि भाई यह सारी एकॉनमिक स्टेबिलिटी काफी कम चाहिं के लिए थी चली ऐसा क्यों देखत इसके बहुत सारे रीजन से बहुत सारे फ्रक्टर से ग्रेट अच्छा कोशन है लॉग आप से पूछ सकता है ग्रेट इप्रेशन की टाइम पर आप देखोगे सबसे वर्स्ट हिट कोई सेक्टर है तो आपका एग्री कल्चर के रीजन क्या है बाई नमबर बनागर हम लिया के अंदर जो है अमेरिका के इंदर बहुत ज़्यादा लोगों ने प्रडेक्शन लोगों ने जरूबत से ज्यादा यहाँ पर ना जुगा दिया आज़र्ट जब ज़्यादा मार्केट में समान आइवयलेबल होता है लु speaks on differusion कर दोगे उसका दाम क्या होगा बैक्चे दाम गिर जाएगा रही डान क्या होका लिए फार्मर्स और जाद होगा अई और सुरू कर दिया जब और उगए अन्स अगृ महतरे सोगे तो क्या हूं कि फिर अगर हम बात करें दूसरा रीजन दूसरा रीजन था बच्चे आपका लोन ठीक है अगर हम बात करें बच्चे लोन की उन्ने सो बीस में युए जो है बड़ी आसानी से अलग अलग देशों को लोन दे रहा था जर्मनी के इसका बहुत अच्छा एक्जामपल है क्लास 9 म में जर्मनी को युएस में लोन दिया था है ना तो 1920 में लोन सब को दे रहा था लिके नगरम बात करें जब यूएस के अंदर यह क्राइस आना शुरूआ यूएस को जब नुकसान होना शुरूआ तो यूएस में जो पैसा लगाने वाले लोग थे जो इन्वेस्टर थे व यूएस के करजे औरी की सार粉 यूग से तो लोग लेके मजरे कर हैं लेकिन अभी दिक्कत क्या है जब यूएस को क्वाप्शन बचा नहीं दिशेओ के बास जो यूएस को बचा नहीं हो लोगिन ने पैसा यूँ को treasury थे दि चैबल हो रही थी वह इक्टी या ही नहीं है तो ऐसे किसमें क्या होगा बहिया जितनी भी करेंसी है ब्रिटेन वगेरा की उसका वालू कम होने लगा मार्केट में उसका कॉंफिटेंस कम हो गया ठीक है फिर यूएस ने क्या किया कि अपनी धोती बचाने के लिए इसने इंपोर्ट टैक्स बढ़ा दिये य किसमें भाई आपके ग्रेट डिप्रेशन राइट चले तो अगर बात करेंगे बच्चे की यूएस भी था डाट वरी बाड़ी डिफेक्टेट विट डिप्रेशन यानि ग्रेट डिप्रेशन का प्रभाव यूएस की कॉन्मी बहुत तावर तोड़ हुआ अगर आप होंन यह अगर लोन नहीं दे सक्ते हैं तो गारी वापस करो घर वापस करो आप जिन लोगों ने घर और काड़ी है पैसा है गर है गाड़ी है किंक्र जल्दी लोन दे तो बाकी हूई हमारी है ओके बाई चीक है तो अगर मैं बात करो भाई है घरे पैसा गाड़ी तो इस साले का सारा चीज़ा लोन पर चला था अब जो यूएस के बैंकों ने लोन मांगना वापस किया तो जिनके पास पैसे थे नहीं उनका घार गाली सब कुछ चला गया भाई लोग हो गए गरी रा हो गया नाइटीन धरी तरी तक चार हजार से ज्यादा बैंक यूएस के अंदर बच्चे बंद हो गए थे और करीब एक लाग दस हजार कंपनियां बंदो कि सोच सकते हो भाई चालिस हजार चार हजार बैंकों का बंदोना कितने सारे लोग अनेंप्लाइड होंगे एक अच्छेंग इंडिया इंडिया बत रही चारट है इंडिया इंडिया की ऊपर इसका इंफार मेंजर ठ경ण का सब्क्राइब में समान बनता था इंडिया के मार्केट बेचा जा जाता था अब दिक्कत ही ब्रिटेन के अंदर मार्केट क्रैश हो गई है ना साधी साथ यूएस का जो स्ट्रीट एक्षेंज वाल स्ट्रीट एक्षेंज बच्छे वह भी क्राश हुआ पूरी एकॉर्णमी के हलत खराब है और यूएस से ही लोन ले रखा था ब्रिटेन ने यूएस तो पैसा वापस मांगेगा तो ब्रिटेन को कहीं से पैसा कमाना पड़ेगा अब दिक्कत क्या हुआ बच स्ट्रवाइब ठल्ठ दिक्कत क्या हो रहें कि इंटरनाश्यल मार्केट में सामान का दाम दिन पर दिन घटता झा रहा है कम होता जा रहा है एस रिजल्ट इनको भी नुक्सान हो रहा है चीज़िए तो इतना बैट था कि गवों का दाम पचाहस परसेंट से भी कशला गया यानि गेहों का दाम मान के चलो अगर सौर पे रहा होगा किसी टाइम पे तो घट किसरे पचास रुपे रहे गया 50% का डिक्रीज आए था इसके अलाव अगर आप देखो बच्छे जो एक्री कल्चर प्रोडक्स थे इनका जो दाम था बच्छे बैक टू बैक गिर रहा तो ब लोग डेफिनेट सी बातें परिशान होंगे है ना और हमारे किसान भाई लोग इनकी इंकम गिरेगी और ब्रिटिश गवर्मेंट ने क्या किया कि पहली बात जो टैक्सेज हैं जो रेविन्यू है उसमें कोई कट होती नहीं कि ब्रिटिश को भी अपना पैसा जुकाना है क लोन को जब यूएज वापस मांग रहा तो ब्रिटे सा Ora देख को भी ब्रिटेंट ने भारत के किसान सी इनकम है वह बैक टू बैक गिरती चारी यह बहुत ही पुछ खिल समस्थ्य आओं इंडिया के लिए है ना तो टैक्स पे करना भारत में इजी टास नहीं रहा अगर हम बात करें जूट फार्मर की जूट फार्मर का एक्जांपल बड़ा अचात है राइट जूट फार्मर की बात करें तो यह वो लोग हैं जो कच्छा जूट गिर बच्छे कच्छा जूट करते थे अब मार्केट में जब इंटरनाशनल मार्केट के अंदर जूट का डिमांड गिर गया जूट का डिमांड क्या हो बच्छे गिर गया इसका दाम साट परसेंट से जादा नीचे चला गया तो ऐसे किसानों ने जिन्होंने लोन ले रखे थ यहां से बाहर आना बहुत मुश्किल था तो अगर आप देखो कि बच्चे जो हमारे किसान है जो हमारे फार्मर्स है खासका जूट उखाने वाले फार्मर्स जब जूट का प्राइज इंटरनाशनल मार्केट में गिरना स्टार्ट हुआ तो ऐसे लोग जिन्हों ने लोन ले भारत में जितने भी हमारे किसान है या तो उनको अपनी जमीने गिर्वी रखनी पड़ी या फिर जो भी इनके पास सेविंग्स थी जो पैसा बचा था उससे ही अपनी जिंदगी चला रहे थे ठीक है कई लोग ऐसे बीत है जिन्हों ने क्या कि अपने हीरे जेवराद प्रेशन मेटल्स का तो प्रेशन मेटल्स जैसे गोल्ड है ना सोना चांदी तो यह अभी भारत से जो थे बाहर एक्सपोर्ट होने लगे चल तो यह तो इंपाक्ट था भई हमारा ग्रेट डिप्रेशन का इंडिया के ऊपर अगर हम जॉन मिनाड की की बात करें बड़े फ प्रेशन कशन कि प्रेशन को कम किया जए रविनियों को कं किया जाए हना तो भ्याहि मातमा गांदी के कशान भाइव के लिए में एक पॉइंट यह भी इंक्लूड कर लिया कि बिड़े सरकार को अभी इन सारी चीज़ों पर टाक्स घटाना चाहिए कम करना चाहिए चलिए आगे बात करते हैं अब बात करें बच्चे जो अर्बन इंडियल से शहर में रहने वाले लोग जमीन दार हो गए इनको कहीं न कहीं बच्चे ही जो था हमारा पूरा का पूरा जो डिप्रेशन है उसका इंप्रेशन बहुत कम पड़ा क्यों पर इनके लिए तो मार्केट में सामान सस्ता हो गया बाई इनके लिए मार्केट में समान सस्ता हो गया तो मार्केट में जब सामान सस्ता हो जाएगा तो इनको बड़ी आसानी होगी खरीदने में यह तो बिचारा उसको इंप्रेशन पिखता है उसके लिए नुक्सान इना घर मार्के में समांसेस्ता हो रहा है उसको तो अपनी मेहनत का दाम नहीं मिला हमारे लिए क्या हम समानसेस्ता मिलšगा तो में बड़ियां है हमाले डिप्रेशन में कोई दिकत नहीं है हमें समानसेस्ता मिल published करने के लिए तो उसके चलते भी सरकार ने बहुत सारे टैक्स को कम किया जिसके चलते आप देखते हो कि इंडियन इंडस्ट्री यहां पर आना स्टार्ट अब यहां पर बच्चे बात आती है वर्ल्ड वार्ड टू की ठीक है री बिल्डिंग आप और एकॉनमी ऑल्मोस हम च है आपके बाद होती है 1939-1945 करिब 6 साल अपकी वार्ट चलिए दो पावर ब्लॉक से आक्सेस पावर लाइट पावर एक्सेस की बात करेंगे नाजी जर्मिनी ओ गया जपान हो गया इतली हो गया अव्ट पावर्स की बात करेंगे ब्रिटें हो गया फ्रांस हो गया उस्सर ह हो गया आपका यूएस हो गया तो यह दो मेजर पावर ब्लॉक्स थे जिनके बीच में आपका दृत्वे विश्विद यानि सेकेंड वर्ड वाल लड़ा गया था ठीक है सेकेंड वर्ड वार के बाद अगर आप देखोगे तो करीफ साथ मिलियन लोग ऐसे थे यह तीन परसं की जनता खताम हो गई थी सवाचट हो गई थी राइट टाटा बाइबाए खताम गुडबाए गया यह रिजल्ट आपने आप में कितना डिवस्टेटिंग आप सोच सकते हो भाई ठीक है वर्ड वर्ड वाल टू की बात करोगे दो ऐसे ब्लॉक्स है जो कि सामने बच्चे घुवर गया था धाव्कार यूस और दूसरा धावका यूस्स्र अगाए उन इस्स यूश्त रिपब्लीक सो लिगत शोव्य रिद्स रिपबब्लीक सक fase व्युनियन के नाम से भी जानते हैं जेंसगा प्रूब बात करें वर्ड वर्ट हूर के बाद दो ऐसे बड़े आपको आराम नहीं मिलेगा तिकत नहीं मिलेगी प्रशानी सौल्व नहीं होगी तब उन्होंने क्या किया दो चीज़े समझ लिए इन दोनों वर्ल्ड वॉर्ड के बाद इनको दो चीज़े समझ में आ गए क्या समझ में आ गए नंबर वन पहला समझ में आ गए कि भई यह एक मास कंजम्संव जरूरी है मास प्रडक्शन के लिए याईम पैसा नहीं कर सकते अगर मैंगी के आठ पैकट बना दू तो न चाहिए मैगी बनाने से कुछ नहीं होगा मैगी खाने वाला भी चाहिए इसलिए जरूरी है कि बिटा मास प्रोडक्शन के साथ साथ मास कंजम्शन भी इंपॉर्टेंट है यानि आप बना तो जोगे प्रोडक्स बना दोगे बड़ी कॉंटिटी में लेकिन अगर कोई यूजी नहीं करेंगा तो प्रॉफिट क्या बेकार है पहला रीजन ठीक है बदिक्कत यह थी कि मास क कंजम्शन के लिए लोगों के पास क्या होना चाहिए स्टेबल निकाम होनी चाहिए स्टेबल एंप्लायमेंट होनी सब्सक्राइब मास कंजम्शन कब होगा आप समान कब खरीद होगा जब पैसा ही नहीं होगा जीवन में तो कहां से लाओगे फ्रिज और जब पैसा ही नहीं होगा भाईया लाइफ में तो कहां से खाओगे रिज हैना कहने का मतलब बहुत सिंपल है कि जीवन में पैसा चाहिए और पैसा कब आएगा जब आपके पास स्टेबल जॉब होगी और यह स्टेबल जॉब दिलाने की जिम्मेदारी किसकी है सरकारों की है यानि सरकार को यहां पे एक ऐसा सिस्टम बनाना पड़ेगा जिससे आपको स्टेबल इंकम आपको जॉब मिले और पैसा कम आप तभी वह कुछ काम मनेगा और दूसरा था कंट्री के एक लिंग्स दूसरे कंट्री के साथ ठीक है एक देश के क्या एक लिंग्स होने चाहिए किस प्रकार की रिलेशन्शिप होने चाहिए दूसरे देशों के साथ यह भी बहुत ज़र कंट्रोरी है चाहिए वो लेबर की बात की जाए चाहिए वो क्यापिटल की बात की जाए फिर वो समान की बात की जाए अगर सरकारों के पास कंट्रोल नहीं होगा तो कभी भी कोई कंट्री प्रोग्रेस नहीं कर सकती ऐसा क्यों है सरकार की पास कंट्रोल होगा सरकार एक य सीके अब आती ही बात बच्चे आप ब्रेटर्न वोट्स के ठीके जो मेज़े रिजंडा था आपके पोस्ट वार इंटर्नाशन इकॉनमिक और का यह सिस्टम का वह बहुत सिंपल था कि ऐसे देश जो की वर्ल्ड वार्ट टू और वर्ल्ड वार वन में वाल्ड है खासकर वर रखिया गया था ब्रेटर्ण बोट्स के अंदर जो की पड़ता है आपका यूएसे में ठीके तो इक कॉनफरेंस रखी गई उनाइटेट नेशन से कॉनफरेंस रखी उनाइटेट नेशन्स मॉनिटरी और फिनेंशल कॉनफरेंस जो की हुई थी आपके जुलाई 1944 में ब्र इंस्ट्रेटिउशन निकल के सामने आते हैं का आपका आएम फोगे और दूसरा आपका वर्ल्ड बैंक होगा ठीक है तो आई एम एफ और वर्ल्ड बैंक की दो मेजर मेजर इंस्ट्रेटिउशन से चले देखते क्या है तो दिकिए साब्लिश्मेंट आप इंटरनाशनल या फिर आई बी आड़ी आई बी आड़ी को पॉपुलर्ली क्या कहते हैं बिटा पॉपुलर्ली इसको वर्ल्ड बैंक के नाम से भी जानते हैं तो इन दोनों इस्ट्रेटिउशन का एक जंडा था लेके मान की चलिए आपकी पिटाई हो गई घर में है ना मान की बाहर से बहुत ताबर तोड़ पिटाई हुई और बाहर से पिटाई खाने के बाद आप घर वापस आने के बाद किसकी रिस्पॉंसिबिल्टी आपकी देखबाल करने की आपके बड़े भाई बैनों की वही तो आपको भाई पट्टी-वट्टी करेंगे आपको दवाई बाई और वर्ल्ड बैंक या फिर इंटरनाशनल बैंक फॉरी कंस्ट्रक्शन डेवलप्पेंट आई भी रडी चले गर हम बात के नहीं बच्छे आइम फॉर्ड बैंक में फिनांशल ऑपरेशन स्टार्ट किया था 1947 से ठीक है खाला कि अगर यहां पर बात करो कि जो मेजर इंफ्लोएंस है यहां पर वो किसका है यूएस का है वेस्टन यूरोपें पावर्स का यूएस के पास वीटो करने का अधिकार था वीटो का मतलब क्या होता है मान के चलिया आपके पास ऐसी पावर आ गई कि कोई डिस चीज पास नहीं हो सकती तो आई में को वीटो करने का अधिकार किसके पास आ गया यूएस के पास और आज भी बच्छे यूएस काफी इंफ्लोएंशल इनके डिसीजिएंस में फिर बात करें बच्छे जो इंटरनाशनल मॉनिटरी सिस्टम था आपका डाट वोस अ सिस्ट इंडियन रुपे के बराबर होगा अब फिक्स एक्षेंज रेट में मार्केट इधर की उधर हो जाए कोई भी फैक्टर काम करें लेकिन यह रेट चेंज नहीं हो सकता यह एक यूएस डॉलर इकॉल टू साट इंडियन रुपे अगर आपने फिक्स कर दिया तो कुछ भी ह यह जाए डेश दुनिया के अंदर यह रेट चेंज होने वाला नहीं है इसको कहते हैं इस एकृशनही तो आपस और पकर दिया खाटि कर नो को फिक्स to work दिया घ्यानी अगर आप को panels have gold खरीदना है था तो तॉ भू हांपर दॉललार को यहां पर किया था नि सब्सक्राइब कितने बराबर है थीक Again तो यह क्या तरीक राफ समय आप अगर किसी दूसर देश्म में जाते हो तो वहां पर आप कैसे बता करों के कि आपको वहां की करेंसी में कितने पैसे मिलेंगे या इंडियन करेंसी वहां के कितने बनते हैं भारत के 50 रुपे वहां के कितने बनेंगे जिसे फॉर एक्जांपल डॉलर अभी भारत में 80 रुपे बराबर है या अगर मैं किसी को 2 डॉलर देता हूं और उसे कहता हूं कि भ नहीं होता तो जो बंच बिस्टेंग तो किसे बेस था बिटा बिटर बोट सिस्टम बेस था आपका Feder चेरह से चेल के ऊपर चलनए बात बात करें बटर बैंटर बीचर्म सिस्टम की कि परसेंट और आवरेज जो है सालाना जो है लोगों की इंकम बढ़ी है फिर अगरम बात करें बच्छे यहां पे ग्रोथ पिर काफी स्टेबल थी आप देखो के तो पांच परसेंट से कम है तो ऐसे जितने भी देश जिनको ब्रेटेन मूट सिस्टम सपोर्ट कर रहा है यहां और और वर्डम बेंक कर रहा है तो यहां पे एंकम भी बढ़ रही और सती साथ लोगों की इंकम बढ़ रहे हैं देवलपिंग कंट्री वैश्क बहुट सारे कंट्रीस तयार जो अभी प्राग्रेटी करना चाहते थे ल基本 भी का नना छाना चाहते ठेंके जिनको दी शीस laquellechen एक निए टक्नोलझी लेके आएंगे तो इन्हों नहीं क्या किया बहुत ज़्यादा इंवेस्ट्मिंट कडाला तो इनकी सबसे बड़ी गलती सब्से लगती क्यों में फाल्टू की कॉंपटिशन में सथ इतना ज्यादा इंवेस्टमेंट कर दिया मशिनरी के उपर टेकनोलोजी के उपर कि यह इतनी ज्यादा गरीबी में चले गए इससे अभी बाहरी नहीं आ पाए ठीक है क्योंकि यह सारी चीज़ लोन लेकर के सारी चीज़ रहे थे तो जरूर से दाधा इंवेस्टमेंट करने का यही नतीजा होता है ठीक है तिर अब देखो गें सेकंड वर्ड वर के बाद जब सेकंड वर्ड वर खतम हो गया इंदर खतं होने के बाद भी बहुत सारे अशे देश थे जिन पर अभी यूरोपेंट देशों ने कबजा जमाया हुआ था यह धीरे-धीरे करके इंडिपेंडेंट हो रह और ऐसा क्यों था क्योंकि इनके उपर इतने सालों तक यूरोपेंट देशों ने राच्च किया है और सारे रिसोर्स तो वह चीन के लेगा इनके पास क्या बचा बाबाजी का घंटाल है ना इनके पास कुछ नहीं बचा बाई यह होगा गरीब लेवल का अल्टिमेट गरी नहीं दागीन गरीब कंट्रीज की लॉजिक प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए विया क्योंकि उनका उब्जेक्टिव सिंपल था उनका उब्जेक्टिव था कि भाई जो मेजर यूरोपेन पावर है जिनका नुकसान हुआ हमें तो उनको सेडल करना है चले अगर हम बात करे चीट करना स्टार्ट कर दिया फिर अब देखो कि उनने 150 तक ब्रेटन वर्ट इंस्ट्रोडिशन थे इन्होंने अपना फोकस किसकी तरफ कर दिया बच्छों हमारे डेवलपें कंट्रीज के तरफ देखो अगर हम बात करें बच्चे डेफिनिट सी बात है कि भले ही इन दे दीट से लेकिन फिर भी वर्ल्ट बैंक और acting नलाइक है कि जब यह किसी को लोन देते हैं तो क्या कहते हैं कि अपनी पॉ क्वादी पॉलिशी में क्या करो है ना वह दिश से क्या कहते हैं जिसको लोन दे रहें कि अपनी कॉलिक और में चेंज करो और ऐसा चेंज करवाते हैं जिससे फाइदा किसको होगा यूएस को और यूरोपियन देशों को तो कुल मिला के भेडिया की खाल में मिलब शेर की खाल में भेडिया बनके बैठी यूरोपियन कंट्रीज किसका खूंचूस रही है है developing countries का मदद के नाम पर क्या कर रही है उनकी resources को exploit कर रही है जो कि यहां पर बहुत कॉमनली देखा जाता है ठीक है चलिए फिर अगर हम बात करें बच्छो अब आती भाई जी 77 की घानी तो जितने भी developing countries थे उनको लगा यार कि हमारे साथ बहुत ना इंसाफी हो रही है उन्ह उन्होंने का हम अपना ही गुरूप बना लेते हैं जिसका नाम रखेंगे जी 77 और इन्होंने का हमको चाहिए फुलिजर हमको चाहिए नियू इंटरनाशनल एकॉनमिक और जिसको आप कहते एन आई यो अभी नाई यो क्या है तो जितने भी developing countries है उन्होंने मिलके जाए उन पर अधिकार दया जाएं developing countries को साथी साथ जो यह सामान बना रहे हैं या मैश का बहतर दाम मिलना चाहिए इनको बेफ़कू नहीं मनाना चाहिए थी चाहिए जितना सामान यह बना रहे हैं वह यूरोपियान मार्केट्स में बेचा जाए इनको फेर 살아ागे चाहिए यूद लड़ा है जबरदस्ती के इंवेस्टमेंट्स कर रहा है तो इसके चलते क्या हो रहा है जो यूएस एकॉनमी वीक हो रही है यूएस करेंसी का जो पहले दब दबा जो था वो खतम होता जा रहा है तो यूएस डॉलर का वाली उता वह बिल्कुल बेकार हो गया काफी गिरता चला गया विदरेस्टेथ तो गोल्ट ठीक है अब ऐसे में क्या हुआ जो आपका फिक्सेंज रेट का सिस्टन था यह भी खतम हो गया यह बेकार हो गया और और इस देश का कितना मजबूत है यह का पोजीशन कितना मजबूत है यह करता है उस देश की करैंशी का व अफ्ते हफ्ते में चेंज होगा डिपेंडिंग अपॉन दा मार्केट फैक्टर्स ठीक है तो अभी एक्षेंज रेट खतम हो गया और आपका फ्लोटेंग एक्षेंज रेट यहां पे स्टार्ट हो गया चलिए फिर अगर मैं बात करूं बच्छे हो जो इंटेनाशनल हाल्सी है यह कमर्शल भाहन क्या करें हाई रेट ऑफ इंट्रेस्कों चार्ड करें अब हाई रेट ऑफ इंटारी से क्या हो रहे है कि हाख इच जतने भी हो वहापस करी नहीं Ale तो आज रिजल्ट इनकी गरीबी भड़ती जारी भड़ती जारी भड़ती जारी ठीक है फिर अगरम बात करेंगे 1917 से 1990 के बीच में इंडस्ट्रियल वॉल्ट के पास काफी ज्याधा प्रॉब्लम थी क्या प्रॉब्लम थी नमबर वन पहली बात तो यह था कि जो MNC थी इन् सब्सक्राइब का खर्चा था ठीक है और कम खर्च की वज़े से एक कंपनी को क्या चाहिए कंप्श प्रेट्स तो जितना कॉस्ट प्रॉडक्शन उसका कम होगा उतना ही फायदा को कमा पाएगी उतना ही प्रॉफित हों कमा पाएगी हैं यह नहीं भाइप लोग चलिए त स्टार्ट करता है फिर बात आती ही बच्चे 1990 की 1990 अगर आप देखोगे तो जो यूएससर है ठीके 1990 में आप देखोगे तो यूएससर बिटा यह आपका ब्रेक होना स्टार्ट होता है तो जब यूएससर टूटा तो बहुत सारे कंट्रीज निकले रश्या हो गया यूक्रेन हो गया बेलरूस हो गया तो बहुत सारे से देश थे जो यूएससर के तूटने पर आज़ाद हुए तो पहले क्या था यूएससर ने सबको अपनी कबजे में रखा था जो यूएससर बोलता था वैसी एकॉनमिक पॉलसी चल्दी थी लेकिन जब यूएससर टूटा तो लो पहली बात कि चाइना में लेबर सस्ता है चाइना में जो प्रोडेक्शन सामान बनाने का जो कॉस्ट है वह काफी कब है अब जब सस्ता दाम में सामान बन जाएगा तो मैं महेंगा दाम क्यों लूँगा है की निभाई तो वही हुआ लोगो ने क्या कि चाइना की तरफ करन तो आज रिजल्ट आप देखोगे पिछले दो डेकेट के अंदर इंडिया चाइना ब्राजील जैसे जो देश है इनमें तगली तरीके से इंडिस्टलाइजेशन हुआ है तगली तरीके से डिवलप्मेंट आया उसका सबसे बड़ा रीजन यही है जब यूरोपियन देशों से जो ट्रेडिंग का व्यापार का सेंटर है वह एशिया की तरफ शिप्ट होना स्टार्ट हुआ एशिया में सस्ता लेबर है कॉस्ट प्रडक्शन सस्ता है सावान कम दाम पर प्रड्यूस कर सकते हो तो दीरे दीरे करके जो मोनोपॉली है है ना यानि एक छतर राज जो य करते हैं को एक मिन रिवाइस करते हैं उसके बाद खटम करते हैं हमारे अगले चाप्टर को भी चाप्षंट आप थोड़ा सा जल्दी खिच गया लंबा कि चाप्ष लंबा भी है तो हमने क्या बड़ा बच्चे हमने पहले बात की प्री मॉडर्ण वरिकी जापन में सिल्क बड़ी है ना जब टेक्नोलजी बड़ी बच्छे फिर उसके बाद हमें पता चला कि रिफ्रिजरेटर चिप्स आए जिसके तुब बड़ी आसानी से आप खाने को सामान को ले जा सकते हो इसके अलाव हमने तीन टाइप फ्लोस के बारे हम पड़ा फ्लोस के बारे में पड़ वार था उसमें बहुत साइल लोगों की जाने गई है ना उसमें लोगों को फायदा भी हुआ इंडस्ट्रीज को फायदा हुआ जब वार चल ली ते लेकिन जब वार खतम हो गया फिर ने बात की सेकंड वर्ल्ड वार में साट मिलियन से जादा लोग मर गए इसके बाद हम की मांग की जांप उनको फेर प्राइस मिल सेके अपने दामों के और धीरे धीरे करके बच्चे जब अलग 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 देश आजाद होते गए हैं ना उन्हों अपने डिबांस रखके तो आपने ये भी देखा बच्छों की जो चीजें हैं वो काफी ग्लोबली मूव करने लगी और यूरोपियन कंट्रीज की मोनोपॉली थी वो दीरे दीरे यहां पर ब्रेक डाउन लगी राइट इस समप से चाप्टर दाट इस दा मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ट तो यह दबाया आपका पूरा चाप्टर दा मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ट चले अब मैं आपको खतम ठीक है स्वाटेड है ब्रेक चाहिए तो पांच मिट का ब्रेक में आपको देदूंगा नहीं चाहिए तो कंटीनू करते हैं चलिए कि बोलो हर्षित क्या लाउटा बिटा बताओ बताओ पंदरा मिनट बच्चे पंदरा मिनट बहुत ज्यादा हो जाएगा और पांच मिनट ले सकते हैं ठीक है पांच मिनट का ब्रेक लेते हैं मैक्समाम पांच मिन लेते हैं पंदरा मिन बहुत ज्यादा हो जाएगा अपन भाच्च पान्च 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 मेंच मांक्स में दो मταस्टा knew ह mesma के खेए तो ढूरे के कशोड़े। पिर सर को पुला लूँगा फिर सार आ जाएंगे ना बच्छे तो कोई ब्रेक देखते हैं तब तक बैटरी शार्टरी चेंज करता हूं और कोई ब्रेक के बाद मिलते हैं वड़ा बच्छे चार्टर ऑफ एज ऑफ इंडस्टलाइजेशन में ठीक है स्वाड़ेट है चलिए जी 77 सब्ढ़ेए चलो मैं जी 77 बताते हैं जी 77 को आप डिफाइन कर सकते हैं ग्रूप 77 जितने भी डिवलपिंग कंट्री इस्टे बिटा जितने भी डिवलपिंग कौन होता है जो अब प्रगति कर रहे हैं और पूर्ज़ा डेवलप हुए ने ठीक है इनके साथ क्या और पूर्ण को कहते हैं जी 77 और इन्हों ने का किया एक नया इंटरनाशनल एकॉनिक ओरर क कहा क्या हमको दिया जाए इसकी मांग की हिए और रिन कहा कि जब रहे हम को को ब दाम कर रहे हैं किसी को साथ हम को फिर दाम दिए जाए ठीक है तो सब्सक्राइस कर थाए हम। है raw materials के लिए हमको सहीर दाम दिया जाए international market में तो यह इनकी कुछ demands थी ठीक हर्शिद माइडियर बच्चे तो यह आपका G77 चले बटा आई एम एफ वर्ल्ड बैंक दो अलग अलग इंस्टिटूशन से इंटरनाशनल मॉनिटरी फंड और वर्ल्ड बैंक है आपका बच्चे आप कह सकते हो ग्लोबल बैंक क्योंकि बहुत सारे ला लगे ठीक है चली है हां बच्चे ग्रूप आउट समय्टी समय अ पिटा ब्रेटन बूट्स ब्रेटन वूट्स में ओलेटी एक्स्प्लें कर चूप कुछ नहीं समझें देख क्या है देखो हुआ क्या कि जब वर्ल्ड वर्ल्ड टुक घतम हुआ जैना जब वर्ड वर लिए एक कॉन्फररेंट रखी गए एक मीटिंग रखी गई यह मीटिंग रखी गई थी ब्रेटन वूट्स जो कि जगा है रियुख यह भूश्यक्ट लिए कंदर थिक और कॉन्फरेंट का नाम उनके नोन नेशन मोनिटरी कंस टीक युनाटिड नेशन सालों ने कर पाएंगे तो इसको स्टेबल करने के लिए दो संगठन मनाए गए इंटरनाशनल मॉनिटरी फंड और इंटरनाशनल बैंक फॉरी कंस्ट्रक्शन डेवलप्पेंट जिसको वर्ड बैंक के नाम से भी जानते हो तो इन संगठनों को काम यही था कि यह जो मेजल देश हैं ज स्टुन्स भी कहते हैं ठीक है बच्चे सॉटेड है अब इसको ब्रेटन वोट्स में डाउट था एक छोटा सा क्रक्स है ब्रेटन वोट्स का चलिए हां प्रद्यूमन बच्छे ग्रूप ऑफ 77 चलिए नहीं बच्चे प्रिंट मीडिया भी होगा सर आएंगे आसम सर आएं ठीक है चलिए ब्रेक स्टार्ट्स नाँ दा क्विक ब्रेक चलिए फटावट से आओ झालिया झाल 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 सरी में झाल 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 चलो भाई वापस आजो यार जली से चलो बच्चा बाड़ी फड़ा बट से वलकम बाख ओके तो जब तक हमारे प्यारे बेरे बच्चे वापस आ रहें ब्रेक पे जाने स्पहले बच्चे का मासूम से डाउट था कि सर ग्रेट इप्रेशन और मास कंजमिशन बास प्रडेक् अगर थोड़ा बहुत मिस्टेक हो आपको उसमें मैं थोड़ा बहुत डाउट हो इसके अलाव बच्चे का बढ़ा प्याला सा मासूम सा सवाल दाई सर ग्रेट इप्रेशन ग्रेट इप्रेशन और लेटी मैंने डीटेल पढ़ाया आपको ठीके आप वीडियो में भी सब्सक्राइब करेंगे और एज ओफ इंडस्लाइजिशन को सार्ट करेंगे ठीक है सब्सक्राइब चलिए लेट सब्सक्राइब प्रकर कह रहा है कि कैना डू दिस चाप्ता है विदाउट दूइंद प्रिवेश अपने यस मैं डियर बच्चे बिलकुल बिटे दोनों चा सब्सक्राइब नहीं है तो आपको यह चीज याद रखनी है नंबर वन ठीक है चलो फिर अगर मैं आप से बात करूं बच्छे चलिए हम लोग पहले बात करते हैं ग्रेट इप्रेशन की फड़ा बच्छे दिगे डिप्रेशन क्या होता है डिप्रेशन होता है किसी भी तर सब्सक्राइब अब माल लीजाए कि आपको पापा जो है 100 रुपे देते हैं किसके लिए पॉकेट खर्ची के लेकिन पापा 100 रुपे की जगे आपको 10 रुपे देने लगे तो आपकी एकॉनमिक हालत क्या हो जाएगी खराब हो जाएगी नॉर्मल सी बात है जहां 100 रुप जितने भी कंट्रीज थे सब की एकॉनमिक हालत की बैंड बजी थी बिकाउस अब इसका क्या रीजन था इसके दो मेजर रीजन देंगे पहला रीजन आप देंगे एगरी कल्चरल ओवर प्रड़क्शन और दूसरा रीजन देंगे आप यहां पर दाट इस यूएस का लोंस देना ठीक है तो आप दो रीजन पर आप बात कर ली जगा देखिए मैं आपको यह बताया था कि जब वर्ड वार चल ले थी तो वर्ड वार से पहले जो इस्टन यूरोप था वो गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक था सबसे बड़ा प्रडियूसर था थी वर्ड में इस रिर यूरोप ने दोबारा सप्लाई करना स्टार्ट हूआ तो मार्केट में इतना जादा अनाज हो गया जितने खरीदने वाले में से जब किसी चीज़ कर दिया जाए लेकिन यह बात बिलकुल गलत थी तो जब और आप उगा के सप्लाई करोगे तो दाम क्या होगा और गिरेगा तो as a result जो किसान थे जो किस पूरी ट्रेडिंग में इन्वाल थे उनकी इंकम खराब होने लगी उनकी इंकम गिरने लगी है ना दूसरी बात यूएस ने क्या था बहुत सारे देशों को लोन दे र यूएस का उसकी हालत खराब होना स्टार्ट हो रही है तो धीरे धीरे करके जितनी भी चीज़ें थी उतनी ज्यादा बढ़ गई एक डम से धड़ाम से था वहां का स्टॉक मार्केट क्रेश हो गया जब नुकसान होने लगा है ना वहां की कंपनियों को नुकसान होने लग रही भाई भाई यहां पर तो बिल्कुल सब गरबल घोटा ला चल ला है तो यह ऐसे भई यूएस के इंदर भी हो रहा है तो अल अब सटेंग क्या हुआ कि जुआ के बैंक थे वो बैंकरफ्ट हो गया उनके पास पैसा नहीं बचा लोगों के पास जॉब्स नहीं बचे ए का एक़ौनमिक डिप्रेशन ठीके बच्चे तो यह बच्चे एकॉनमिक डिप्रेशन है दॉइन को बनाना प्रोड़क्शन मतलब वहता है बिटा कि समान को बनाना ठीक है फिर अगर मास्ट प्रोड़िक्शन की बात करते हैं हेंडरी फोर्ड नाम का आदमी था जो की गाड़ी बनाता था उसने मास प्रोडक्शन की शुरुआत कि आप कह सकते हैं पाइनियर था सबसे ज्यादा वही करता था तो उसने क्या किया कि एकदम कर्वेयर बेल्ट वाला सिस्टम लगाया जिसमें बेल्ट के उपर सामान आ रह स्फरीज हो गई यह और भी बहुत सरे प्रोडक्ट फे न रहते इस पूरे प्रोसेस को कहते हैं मास प्रोडक्शन जिसके चलते यूस की इकॉनमी थी बहुत ज़्जादा अमीर हो गई थी बहुत ज़्यादा रिच हो गए ठीक है तो यह दो कॉनसेप्ट आण बच्चों क और एज ओफ इंडस्ट्राइजेशन चाटर की शुरुवात करना चाहता हूं मैं आपके एक पिक्चर बेस्ट कुश्चन से चलिए अब इस पिक्चर बेस्ट का आपको कहा देना है आपको आंसर देना है बिटा आपके चाट बॉक्स के अंदर हालागी सवाल मैंने पहले भी सवाल है तीन दमदार सवाल है ठीक है तो दोनों क्वेस्ट्रियु लेवर में और लेटी पढ़ा चुका हो ठीक है इंडेशल लेवर भी में पढ़ा चुका हूं तो हमबल रिक्वेस्ट है वीडियो में थोड़ा सा पीच्छे जाईए बच्चे वह जाकि उसको देखिए पूरा डीटियल पढ़ाद सोका है जो किसी दूसरे देश में जाकर काम करता है चार-पांत साल के लिए और उसके बाद जो है कर काम खता हो जाता है तो अपने देश वापस आ जाएगा या फिर किसी ऑल देश चला जाएगा तो इसको बिल्कुल डीटेल में पढ़ाया एक द तो और दो कुर्षिंट तो कहिंस से नमबर वन थीं केशां सब्सक्राइब था टूसरा कहता है वाट डियू में बैओ ओर इंड का मतलब होता है एश वाला जितना भी section था अन वह धी नबी सेक्शन था फिक है एक्षेण मेरा धी रहेंस टूचर टूथ थीजिए टिए तो कि यहां पर ओर्ञेंट लिखा हुआ है तो ऊरेंट का मतलब होता है एशरित जो एश्या के जितने भी देश थे उनको यूरोपेन देश औरिएंट कहते थे और हेंट का मतलब एक ऐसा रीजन जहां कि लोगों के बारे में आपको जानकारी ना हो जो बहुत ही पुराने तौर तरीके से चल रहे हो है ना जिनका जिन्दगी जीने का तरीका बहुत पुराना हो जो जादू अगरा करते हो तो इस प्रकार की बच्चे जितने भी कंट्रीज हैं वो कहलाते हैं आपके और खासकर एशन कंट्रीज के रिस्पेक्ट में यूरोप करने इंजी नियर अलादीन अपने जीनिक जादू कर यूजकर के प्रल lega रहा है और हमारे मॉडल इंजीनियर ने साइंस के जादwoo को यूज करके इदनी सारे चीजे बना दी बड़ी बड़ी बिल्डिंग बना दी है बडBgen बड़ए ब्रिज revolution पहले क्या था फिर के इंडस्ट्रिल रेवलोशन से पहले का टाइम है वह और आ ऐस्स Johnny means chains Bottle के बनने से पहले भी फॉर पानी सटोर किया जाता होगा इस bottle के बनने से पहले भी पानी को स्टोर किया जाता होगा इसी ना किसी चीज में प्रोटोटाइब और इस बॉटल से पहले का युदध का फॉर्माटा है वो क्या कहलाता था बच्छे आपका प्रोटोटाइब चली तो जितना भी आपका पीरिन एभी फोला कमिंग ओफ इनक्रीज है बड़ी बड़ी फ्राट्री के आने से पहले वो क्या कहिए आप का वो कह लाता है प्रोटो इंडे Lane stores एक आ यह तो बड़ी बड़ी फाक्टरी के बनने से पहले का जो समय वो क्या कहलातार वो कहलाता है प्रोटो इंडेस्ट लाइजेशन तो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों के आने से पहले जितना भी प्रोडक्शन था वह कहां किया जाता था वह किया जाता था गाहों के अंदर कहां किया जाता था भाई गाहों के अंदर कंट्री साइड में विलेज में ऐसा क्य हें हैं ह anar rag Александра इंडस्ट्री जाना स्टार्ट अगाये थे अगर मैं बात करो इंगलेंड के अंडर इंडस्टिरिस है वापके आना स्टार्ट हो चुके थे भई दिक्ति यूझा रहे यह चलो यलो कला ले थे थे थोड़ा जाधा विजबा हो गई ते चली तोगर बात कर iemand बचे इंग्लेंड के अंदर 1730 से इंडस्ट्री जाना स्टार्ट हो गए ते लेकिन इनकी संख्या बढ़ी कम इनकी संख्या बढ़ी आपकी 1770 से 1780 के बीच में ठीक है चले आगे बात करते हैं आप कोश्चन कहता है कि भाईया शहरों के अंदर शहरों के अंदर प्रोडक्श तो मेरे लिए कपड़ा बनाओगी क्या मस्त वाला फैबरिक बनाकर दोगे क्या उसके बदले में पाईसा देगा हम तुमको पैसा ठीक है तो यह लुग क्या करते थे वीवर के पास जाते थे उसको पैसा देते थे उससे कपड़ा बनवाते थे इंटरनाशनल मार्केट में जाके कहां बेचते दभाई इंटरनाशनल मार्केट के अंदर ठीक है तो दिक्कत यह है आपके साथ ने क्वेश्चन आता है कि वाई नॉट इंट टाउंस टाउंस के अंदर यह लोग व्यापार क्यों नहीं करते थे उसका नंबर वन पहला रीजन है यह क्वेश्चन है यह क यह शहर के अंदर यह पांच लोग है एबी सीडी अब इन पांच लोगों ने मिल के क्या किया कि अपने संगठन मना लिया अपना और वहां कर जो लोकल सरकार उसे परमिशन लेके आ गए कि यहां पर सिर्फ हमी सामान बेचेंगे और कोई बाहरवाला के नहीं बेच सकता ठ कि मैं भी prenपारी हो मैं क्या हूं बच्छा मेरा नाम है कनाल कप्डा वाला अब दिक्कत मेरे साथ ये है कि मैं शेहर के अंदर कप्ला नहीं बना सकता क्योंकि यहां पे जो गिल्ड है वह बहुत ज्यादा एक्टिव है किसकी गिल्ड क्लॉथ मर्चेंट की तो गिल्ड क्या होता है बच्छे और इन्हों ने क्या किया है है लोकल रूलर से जाके पर्मिशन लिये कि भाईया यहां पर सिर्फ हम हमी कप्र बेज़ सकते हैं कुनाल कप्रा वाला कपड़ां यहां पर नहीं बेच बएक है तरी के उपर इन्हों ने अपना कम्प्लीट कब्जा कर लिया है क्या कर लिया भाई कम्प्लीट कब्जा मुनोपलाइस कर दिया इसको ठीक है तो व्यपार के इंदर क्या किया है बच्छों कम्प्लीट कब्जा कर लिया आज रिजल्ट मुझे कहां जाना पड़ता है मुझे जाना पड़ता है गाउं में अब कर सकते हैं to stay in the countryside plus cultivate यानि खेती बाड़ी भी कर लेंगे और यह जो एक्स्ट्रा काम आएगा इसको करके भी पैसे कमा लेंगे ठीक है तो इनके पास दो फाइदे क्या फाइदे नमबर वन नमबर वन पहला फाइदा क्या फाइदा भाइदा भाइद तू स्टे तू स्टे इन there to stay in their countryside हना पहला फाइदा है और प्लस क्या करेंगे कल्टिवेट कर सकते हैं कल्टिवेट मतलब खेती बाड़ी भी कर सकते हैं हना सिंपल है तो पहला फाइदा क्या है कि भाई यह लोग क्या कर सकते हैं नमबर वन कंट्री साइड या अपने गाउं में रहकर के खेती असाइए संब्दैब कर सकते और दूसरा इंके पास एक्स्ट्रा इनकाम आई तो इसी वजह से लोग व्यापारियों का मर्चेंट का जो ऑफर है उसको बड़ी असानी से माल लिया करते थे अगले बात प्यांते अगला कोश्टन अब कोश्टन यह कहता है इंग अच्छा क आपो questions भी बताते जा रहो हो साथ ही सार ठीक है question कहता है कि अगर आपको इसको board के exam में लिखना हूं माल लीजे यह तो मैंने दो pointers बता दिया आपको अगर आपको board के exam में लिखना हूं same सवाल को आप कैसे लिखेंगे पहला point आप लिखेंगे peasants agreed as they could stay in the countryside and continue cultivating the small clouds of land और दूसरा point लिखेंगे they could earn additional income by providing for the merchants by producing for the merchants without leaving the countryside तो अगर board exam के अंदर एक question आता है तो आप इस तरीके दो पॉइंट यहां पर लिखके आ सकते हैं ठीक है तो दो पॉइंट आपके boards के answer में बच्चे जब बोड एक्जाम में answer आएगा तो ध्यान रखेगा आपको यहां पर दो पॉइंट में ही answer लिखना है दो नंबर का question बोले तो दो पॉइंट ठीक है उससे जाधा मत लिखना या टाइम वेस्ट करना ठीक है रंग रूप दिया जाए अब मालोई टीशर्ट की बात कर लो भाई फिजिक्स वाला की टीशर्ट पहनी हुए मैंने आप इस टीशर्ट को बनाने के लिए बहुत सारे फिनिशिंग करना फाइनली प्रोड़क्ट को जोसका रंग रूप होता है उसका अप्यरेंस होता है जोसकी boxing वगेरा होती है यह सारा का सारा काम आता है आपके अगर हम देखींगे कपड़े का एक्जाम्पल ले करके तो लेंड़न शिय जगे बन गई जहांते प्रेशिंग किए जाता था क्या के फिनिशिंग किया जाता था तो कपड़े को फिनिशाँ हमारी बेड भेणोंandır न जो नगहाता है ऊपर से निकलता है ऑई भेण योटी नशीप है नहीं बिढ़न कैसे बोलती है तो फिरों का जो बाल होता किया कहते हैं वुल कहते है नहीं क्या करेगा पहले कप्ड़ा वयपारी जाएगा स्टेप्लर से जाके फूल खरीदेगा स्टेप्लर का काम क्या है द्याजा जो मोता है आपका बंढ भेड़ का थी लिए बोल प्यजु को जो काम क्या है कि अद्ड़ल accomplishments mum करें चांग का रंप दो इसको तो स्टेप्लर करेंगा है कि भूज स्प्लाइ करें चु manifest ने करेंगा इसको लिकां इसका फेल इसका और को फैबरी को लेको दियर के पास कमगा कम क的是 को कика और कamas को कलर करना कि लगा चलऱ रचपाई करना ठीक कि तो आयर्यक सको बढ़िया जो एक सल सावक कर युद निच फै़िको कड चलर करके नहीं है उसके लिए कहा ले जाए जाएगा इसको लंडन कहा ले जाएगा इसको लंडन तो इस तरीके से लंडन बन जाता है आपका finishing center क्या बन जाता है बच्चे finishing center जहां पे किसी भी प्रोड़क को खास कर कपड़े को एक final रंग रूप दिया जाता एक final आप कह सकते हैं उसकी packaging करना उसमें लेबल लगाना उसकी branding करना यह सारे जितने काम है किसमें आते हैं बचे finishing में जैसे आप paper जब finish करते हो है ना जब आपने answer sheet लिखते हो तो answer sheet लिखने के बाद check करते हो क्या मैंने margin बनाया है क्या मैंने important word को underline किया है क्या मैंने point finishing center तो यहां पर क्या हुआ उसको ऊल्ड ड के लिए उन न दिया उस उन को लेकत गया वह द्धागा बनाने वाले यह यह ने अवर के पास उसने ठागा बनाया वीवर के पास तो एक प्लिफ कंद डायर के पास इस था पर क्पड़े को लेकर पर किया और का बात करें घर कसिके ऑस को बले लिए इसको फिल कर ओन रोठीख है यहां पे चलिए बाएगा इसको क्या प्लाइंग्स इसे टेबल तो इस तरीगे से केस्टिश्ण बिच्चे आपके पूछे जा सकते हैं तो तयार ही ये अगला कोश्इन है आता है आपके बाद मार्कर से यानि की स्टेप्लर कौन है के बाद क्या होता है तो पताया बोई आत्मी है जो उन को कालिटी के ह्साब से अलग अलग करना आप लुख लिखार। तो उसका छिलका आते तो ना भाई शिलका अलग कर देते हो मुफली के नट्स अलग कर देते हो तो जो स्टेपलर बंदा है उसका काम यही है वह क्या कर रहा है क्वालिटी के हिसाब से उन को छाट छाट के अलग कर रहा है ठीक है फुलर का काम क्या है फुलर क्या करेगा बच्छे को प्रापर फोल्ड करती उसको प्लेट करती लगाती आपने दिखा हो कि एकदम सिम्मिंट्रिकल bod कि जाएगा उसको फोल्ड करना गिंगास कटरके बाद करें ग बच्छे काड़िंगे कैसा प्रोसेस है जाहंब जो फाइबर जैसे पॉर्टन और वूल उसको प्रिपेर के जाथा पास पिनिंग से पहले ठीक है यानि धागा बनाने से पहले जरूरी है कि जो भी आपका ओल है या कॉर्टन है उसको साफ किया जाए इस लायक बनाया जाए तो यह जितना भी ब्रॉसेस अना बच्छे धागा बनने से पहले यह काउंट होता है आपके काणिंग ब्रॉसेस में किस अगहे बात करते हैं है लेसरों वह चलो तो यह क्या बाइक काडिंग चीजों का अलग अलग करना ठीक है तो प्रिपेर करते हैं तो प्रिपेर करते हैं तो बच्ची क्या कहलता है आपका यह कहलता है काडिक ब्रेक नहीं यह ठीक है यह प्रिपेर करते हैं यह ठीक है तो एक विश्चन आता है आप पर क्वेशन क्या है कि प्रोटो इंडेस्ट्राइशन सिस्टम वह नेट वर्क और कमर्शल एक्षेंज इस दो नंबर का कोशन या तीन नंबर का वुशन आपसे आ सकता है दो या तीन पॉइंट अपने को लिखन लिखने है तो प्रोटो इंडेस्ट्राइशन इस्टम यानि कैसा सिस्टम जब इंडस्ट्री इज नहीं थी बड़े-बड़े ओस्प्टरी नहीं ते उससे पहले भी व्यापार होता था तो ऐसे टाइम का जो सिस्टम है वह कैसा निटवर्क साजिसमें बहुत सारा आदान प्रदान था एक्सचेंज होता था तो एक्सचेंज क्या था नमबर वन पहली बाद आप यही स्टेटमेंट को एक्जट इस लिखो गी क्या लिको के भाई जो स्टेटमेंट दिया हुआ है उसको उठा के आज़ आप लिख दोगे ठीके नमबर वन पॉइंट पहला दिखो गेकर कैन रचेंट और स registration लेका बनाया जा कई तीसर आप लिखोगे कि मानने चलिए कि 20 से 25 वरकर जो है एक व्यापारी एक मर्चंट के लिए काम करते थे ठीक हर एक स्टेज पे तो रफली रफली अगर आप बोलोगे तो एक कपड़ा प्रेड्यूस करने के लिए ठीक है करीब 100 वरकर लगते थे फॉर वन व्यापारी यह आप सोच सकते हो कि एक मर्चंट का का करने के लिए एक टाइमपे 100 वरकर लगते थे भाई 100 वरकर तो कारीकर तब जाकर के कहिंग कपड़ा बना पाते थे हैना तो सो कारीगर मिलकर के एक मर्चंट का काम करने तो इससे एक फायदा यह भी आर कि एंप्लॉइमेंट काफिजा जनरेट और लोगो काफिजा जॉब मिल रहे हैं चलिए अब कहानी आती बच्चे यहां पर फैक्टरीज की किसकी कहानी आती भाई फैक्टरीज की देगे चलिए फैक्टरीज यह बात करेंगे बच्चे तो इंग्लेंड के अंदर 1730 में फैक्टरी आना स्टार्ट हो गई ती लेकिन सत्रवी अठार्वी शताब्दी तक ही जाके इनका नंबर बढ़ा है खासकर आप देखोगे 1780 के आसपास जो इनका नंबर इंक्रीज होना स्टार्ट हुआ फिर अगर मैं बात करूं कॉर्टन की तो कॉर्टन को हम सिंबल ऑफ न्यू एरा कहते हैं कॉर्टन को हम सिंबल ऑफ सब्सक्राइब की बात करो 1787 में तो बढ़के कितना हो गया बाइस मिलियन पाउंड कितना हो गया बच्चों बाइस मिलियन पाउंड आप सोच सकते हो 17 साल के अंदर यह जो टोटल इंपोर्टन का वो कितना ज्यादा बढ़ गया है ना इसी वाज़े सेंब को सिंबल ऑफ ज्युएरा भी कहते हैं कियोंकि कॉटन ने इंडस्यालाइज़ेशन का जो पहला फेज है मान के चलिजो पहला अपका 1814 तक तक फेज है वहां पर कॉटन की जो फेक्टरियां थी उन्होंने सबसें ज्यादा पैसे कमाया उन्होंने सबसें ज्यादा आग लगाी सबसें बचाया है और 1840 के बाद जो है यह कमान समाल लिया आपके किसने रेलवेज ने और रेलवेज की चलते आइरें एंस्टील ने ठीक है तो आइरें एंस्टील और कॉटन यह दो ऐसी बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रिया जो इंडस्ट्राइशन के अंदर बच्चे जो ने कमाया है तो इनी दो इंडस्ट्री ने कमाया है ठीक है अब सवाल उठाई कि कॉट इंडस्ट्री को किस ची कौन से सी चीज़े थी जिसने इंपोर्टन बूस्ट प्रवाइट किया नंबर वन पहली बाल अगर आप देखोंगे तो कई सारे नए इन्वेंशन हुए अब की नहीं तो इसे बहुत सो भले ताकिन नए नय इन्वेंशन के थूख फिर अगर आप देखोंगे बच्चे जो पर वर्कर का ऊटपूट है पहले वरकर बहुत आलसी जाए कह राम-खिलावन एक राम-खिलावन करेंगे ठीक तो पर कर का पहले इसे चल्लेर राम-खिलाव कहते ना की प्रोडटटिविटी वरकार का ऑउटपुट की कुछ एक सधं टाइम प्रेट्ट में हो बना रहा है कितना काम कर अधी आउट対 रही उसका और आप देखो हो रहा है भी है पर क्या हो रहा है काफी मजबूट ढगा है यांपर प्रेड़्ूस किया जा रहा है चली फिर फिर कोशन हाता है कि विच आप फॉलिंगा करेक्ट गॉटन वॉसक्ष नियुक्य। अन्वेंशन ग्रीस देशिंसी एफ प्रडॉक्शन प्रॉट्शन प्रॉसस factory के अंदर सारह सारह process एक जगे पर किया जा रहा है जितनी भी machinery आपकीठीक तो जितनी भी आपकी machine आपका machinery है जितना भी management है ना production प्रोसेस है लेबर haya यह सारी इसारी छीज़ें एक जढ़ के अंदर अगई है जगे आ गई है तो ऐसे यह को कहते हैं cotton दैंरन मिल जहां पर प्र्रोडक्षिं भी हो रहा है कच्छा सामान भी वही प्रोसस किया जा रहा हैρα है लेवर भी लिए काम कर रहा है है और साथी साथ उनको मैनेच करने वाला और वह भी बैठा है तो इससे क्या होगा बिछे कि से पहली बात प्रोडेक्शन प्रोसस्स यानि जितना सामान बनाया जा रहा है उसके उपर आप निग्रानी रख पाओगे उसको पूरा टाइम देख पाओगे पहले क्या होता था कि मर्चेंट जो है ना अलग अलग लोगों के पास आके काम करवाता था उसमें एक तो टाइम भ और सारा काम किया रहा ह 되면 तो पहली बात रru टाइम कम लगेगा और टाइम के साथ सा जो है आपका कॉलिटी बढ़ेगी और कॉलिटी के तो रिचर्ड आप्राइट की कॉटन मिल ने क्या किया इन तीन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर गया ठीक है तो अगर आप से क्वेशन पूछता है कि दीरे-दीरे आप देखो कि बदलाओ आना शुरू होते हैं ठीक है और इन बदलाओ के पीछे जो है ना बच्चे बहुत सारे रीजन से बहुत सारे कारण है जो इन बदलाओ कोई करते हैं चेंजस को इंबाट करते हैं हम एक एक करके सारे पढ़ेंगे चलिए नमबर वन पहला है डॉमीनेंस और मेटल इंडस्ट्री अगर आप बात करेंगे पहले और सेकेंड फेस की किसके इंडस्ट्राइशन की तो कॉटन और इंडस्ट्री दो ऐसी इंडस्ट्री है जिन्होंने सबसे ज्यादा डॉमिनेट किया है कॉटन ने पहले फेज में आयरें इन सील ने दूसरे फेज में ठीक है फिर अगर मैं बात करूंगा दूसरा सीजनल डिमांड ऑफ लेबर इस बहुत सारी ऐसे इंडस्ट्री इस ती जह इश्क तुम अपने सब्जेक्ट इसे ना कर पाए तो किसी की दिल से क्या करोगे ठीक है तो लड़कियां देखती है सेंस ऑफ रिस्पॉंसिबिल्टी अगर तुमने यहीं दिखा दिया कि तुम पेपर से जादा आई लव यू बोलने में इंट्रस्टेड हो तो तुमारे हो गयार जो सब्जेक्ट से इश्क ना कर पाया जिसका पेपर कल है वह इंसान से क्या करेगा है की नहीं चलिए छोटे-छोटे इन्वेशन फिर अगर मैं बात करूं हेजिटेशन इंग उसिंग दा मॉडन मशीनरी तो भाया ऐसे लोगों पर देखिए लड़कियों खास कर बतारों बिटा ऐसे लोगों भरोसा मत करना सेंस ऑफ रिस्पॉंसिबिल्टी जिसका निगेटिव है बिटा उलाइफ में कभी रिस्पॉंसिबिल्टी नहीं उठा सकता ठीक है और लड़कियां ढूंटी रिस्पॉंसिबल लड़कियां स्मार्ट होती तुम्हाइं जादा हेज़िटेशन अच्छा इस पारग्राफ को मत देखेगा जो भी लिखा हुआ बोर्ट पे उसको देखें ठीक है बिल्कुल सिंप्लिफाइट परग्राफ मैं आपको इंसी आर्टी के लिए इसलिए रखा था ताक को रिफेरेंस मिलता रहे ठीक है चलिक तो इस पर इंडस्ट्री ठेक है बात करें कॉटन की तो कॉटन 1840 तक लीडिंग चेक्टर रहे और अप्षालो चालिस के बाद आप देखोंगे एक स्वाशन होता है ठीक है खासकर 1860 से जितनी भी कॉलनी इस थी भारत के अगर हम बात करेंगे तो भारत में 1853 1823 प्हली ट्रेंट में थी कहां कि बीच में की भी में कि ऀमब्बइत थाने हम जा रहे खाने मखाने तो मंबई से ने की वीच कहला लोह जाई चलती चलती गहिए थैसे ट्रेन चलती गई अब क्या हुआ कि जतना ज़्यादा ट्रेंग का डिमांड बड़ा रेलवे का डिमांड बड़ा उसको चलाने के लिए लिए लोगा आईरन और स्टील चाहिए से नहीं पुरानी इंडस्ट्रीज को रीप्लेस पुरी तरीक नहीं कर पा रही हैं ऐसा नहीं कि अब यहां यह नहीं इंडस्ट्रीज आ गही तो पुरानी वली खतम हो गए ऐसा बिल्कल नहीं उसका रीजन इसका रीजन अगर आप देखोगे तो बीस प्रतीशत से भी कम से नहीं कर पारी है ऐसा नहीं कि भीया नहीं इंडस्ट्री जा गए तो पुरानी वाली खतम हो गए ऐसा बिलकुल नहीं उसका रीजन उसका रिजन अगर आप देखो गे तो 20 प्रतीशत से सब्सक्राइब कर पार्तलय से nyaघंटरें सेक्टर में 20 प्रतीशन से कम जन्ता यह आप सब्सक्राइब वाद अच्छा Gesetzest maximum लो लोą लोग काम करें थे मैक्समम लोग काम करने छोटे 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 डुमेस्टिक यूनित्स में याणि कैपने घरों के अंदर from मैक्सम्म लोग का कर रहे थे मैक्सम्म लोग काम कर रहे थे के चो जोटे-चोटे smartphones domestic units दो में कवस्के एंडर स्क्रिप्षण के अंदर तो उसको डाउनलोड कर लिजाए जरूर सजा कम ऐसे लोग थे जो की पुरानी इंडेस्ट्री में काम करें रहे थे बाकि सारे के सारे हमारे काम करें थे हमारी छोटे-छोटे कोटेज इंडेस्ट्री में बात करूं बच्छे तो क्वेशन यहां पर आता है कि लेस देंट डाश परसेंट वर्कपोर्स लोग्डें टेक्निलोज के लिए एडवान सेक्टर क्या होना चाहिए इस का अंसर बच्छे करेक्ट आंसर ऑप्शन नमबर सी दाटेस्ट टेस्ट आगे कोशन आता है फिर अगला पॉइंट आता है अगला इंपॉइंट पॉइंट चली छोटे छोटे इनोवेशन जानी छोटी छोटी चीजें चोटे छोटे छोटे हरकते हैं आप करते रहोगे इनोवेशन करते रहोगे तो जिन्दिगी की गाली चलती रहेगी वह कहते ह हो जाए सब्जेक्ट अपना तो लिगा लो कोई दिमाग दूसरा है ना तो कहते ना कि जब कभी भी आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते कहते ना कभी भी जब आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते तो हमेशा मनजिले पकी रखो हमेशा तरीके बदल मिल रहे हो आपको सफलता मिली नहीं रही है तो हमेशा तरीके बदलो तो आपको डेफिनिट सी सब्सक्राइव कर देखोगे इन्वेशन हुद हो रें अगर बड़ी-बडऄ फैक्ट्रियों पास जेम सवाट का स्टीमंजर एम है तो हमारी छोटी फैक्ट्रियों गे पास फी छोटे-छोटे इनयोवेशन है तो इन्हों ने क्या है तरीके लेकिन इरादे नहीं बदले आज़ रिजल्ट आप देख सकते हो कि जो छोटी भैक्ट्रियां हे EBampf बड़ी वैक्ट्रींस आगे थी थी तरी apprendre बढ़ है बस्कैनल करते हैं चलिए बात आती है कि लेंड बहुत सीजनल था आप सीजनल समझे 1 यहां पे तीन बात करूँ जाप से कि See ले टनी के समय है के समय हमारे अंकल लोग चाहिए उता है थोड़ा लिटिल लिठी ले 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 यह लोग लेने के किन्हीं बहुत है रहे नीर लेके आते हैं बनाई ये जरा बनाई ये थोड़ा-थोड़ा दो गूंट हो जाए एक बार दो दो हो जाए अरे हो जाए ठीक है तो भाईया यहां पर यही दिक्कत है और साथी साथ अगर आप देखो के पहले जमाने में हीटर तो होते नहीं थे तो ग्यास वाले ना ग् इंडस्टरी क्या करती थी जादा लेवर कर लेती अब जादा लेवर हो गया इणका बढ़ गया तो भया सभी है जवर सीजन का टाइम है तो दो दाले वालियों में तो आप देखोगे तो दिवालि के अंदर मिठाई बनना चालो हो जाती है दिवाली में उलेक्ट्रोनिक समान बहुत खरीते दंतेरस पर तो ऐसे में आप देखीगा तो दुकानों के अंदर बच्चे जो समान दिखाने वाले लड़के हैं ना उनका कॉंटिटी बढ़ जाता है आप कभी जाना लेक्ट्रोनिक की दुकान में समान खर और ले बाइला जब सीजन खतम हो गया लेबर को भगा दिया ऐसे क्या हो रहाए कंपनी अपनी को को मिनटेन कर रहे है कंपनी का खर्चा में तो यही यहाँ पर किया जाने क्रिसमस कर टाइम पे बूग बाइंड इंग जाप किया जाता है कि इन लोगों को चाहिए जाधा लेबर क्रिस्मस के टाइम पर लोग गिफ्ट दे रहे प्रेजेंट दे रहे था अभी ज्यादा लेबर चाहिए तो चीजन लोगो लेफाइल के लिए जर सीजन कदर हो गया भगाधी फिर विंटर के टाईम पर आप देखो गे तो यहां पर जो आपके नदी वगए रहा हो ज के लिए लोग सीजनली लेबर हायर कर लेता था और जब चलता हूं दूआउं में या दृकाना चलिए बच्चे ब्रियूरी का मतलब होता है पर लिकर बनती लिकर समस्थतों हिंदी में तो मदीरा है ना जिसको आप लिकर एलकोहल समझ लिए ठीक है तो ब्रियूरी वह जगे होती ही जहाँ पर एलकोहल बनाया जाता है तो गर्मियों अजब ठंडियों के टाइम आपने देखा होगा आपने अंकल्स वगरा को रिलेटे वगरा को लोग थोड़ा पीते हैं थंडियों हाँ बिलकुल सभी वजए प्योड़ इतनाल नहीं पी सकते वर्शा फ्योर इतनाल पेंगे अदम स्वर्क्स इस समझाट रहो प्योर इतनाल पीने के बात इवराज के दर्शन होंगे यम्राज केंगे और बढ़ी फीली एक प्रभू प्योप्य और पीलीए थे इस लिए अ तो नहीं पी सकते ठीक है तो मैं उसमें डाइलूशन किया जाता है विल्कुल सही बच्चों नहीं आप एक दम और हम भी पिएंगे थोड़ी यह देखो अपई यह यह नहीं किया रहो है तुमसे हम भाई में और लगी मज़े में चल ले हुआ अलगी मज़े में मैं इधर पढा रहा हूं बच्चों एक्जामपल दे रहा हुँ बच्चे कह रहा हैं रही कि अड़ी खेंगे थोड़ी बड बहुत है मिश्राजी है ऐसा है वह ऐसा मत करना भाई नुक्सान दैको है नहीं घंदी चीज़ है तरी बाट बीड़ा सुनील से आए थे आपके साइंस के सेशन में आपके बाते बच्चे आप देख सकते हो सरकाव वीडियो बहुत सारा पड़ा हुआ है ठीक है चले आगे ब बहुत महेंगी है दूसरी बात कह रहे है कि इसका मेंटिनेंस कॉस्ट बहुत जादा है रहे बहुत मेंटिनेंस को यह मतलब नई टेक्नोलोजी समझ जो एक ऐसी गल्फ्रेंड की जैसी है जिसको मेंटें करना बहुत मुश्किल है ठीक है खासकर एक्शुली फैक्ट यार यह कभी होते हैं कई बार ऐसी इंको बहुत सारी फ्रेंट्स मिल जाती है जो बहुत इदम हाइप रॉफाइल लिदम ख़तरनाकी रहती है यह गुची पर ड़ाड़ इन गुची आरमानी किते हैं वही वाली दमस्त यूनों माई माई साशल साफम प्राड़ा माई सांडल सा लड़का जो है इतने खर्चें कर नहीं सकता तो नई मशीनरी ना बिल्कुल ऐसा ही है कि बहुत दिक्कत ही बात अगर ऐसी आपकी गल्फ्रेंट थोड़ी सी नाराज हो जाए मान के चलिए नाराज हो जाए तो भया उसको मनाने के लिए तुम्हें गुची का समान खरीदन तो भी तुम्हें वैल्यू नहीं मिलेगा तुम खुद की बोली लगा रहे है उसको भी बेस दोगे तो भी वैल्यू नहीं मिलेगा इतना महंगा सामान आता है ठीक है तो अपना इंडियन ही देख लेते हैं इंडियन इंडियन ठीक है थोड़ा अदम नॉर्मल लड़की ज यह न्यू टेकनोलजी बिल्कुल वैसे ही है ठीक अब यहां पे जो इतने भी लोग है उन्होंने कहा कि भाईया ऐसा है कि इसका जो एक्सपेंसिव है इसका जो कॉस्ट है वह बहुत ज्यादा है और जो आउट्पुट है प्रोड़क्टिविटी बहुत लोग है अब सोचो तुम अगर प्राड़ा की चपल खरीद के ला रहे हो 70-80,000 की और जाके इसको गिफ्ट कर दिया तुमने उसके बाद वो बोले सुनों ऐसा है ना सुनों I just cannot go you know my parents won't let me go for your birthday party और सोचो 80,000 की चपल खरीद के तुम लाके दे दिये इस वजह से इस ड्रीम से कि तुमने सोचा दाल मखनी बागा के बैठे हो और वह आहीं नहीं बैठे है ना फॉर एक्जामपल तो कह सकते हैं कि आउटपुट जो है बिलकुल लो है तो ऐसी रिलेशनशिप का आउटपुट तुम्हारा बिलकुल लो है मलत तुम्हारा 80,000 का जो जूता है वह बिलकुल चला गया बेक जल्दी पड़ा रहे हैं खतम करेंगे इसको फड़ावट से ठीक हम लोग फड़ावट से करेंगे आगे बात करते लेक्स मूव फड़ा अचा बात है बहुत खतरनाक टाइब आतमी जेम्स वाट बहुत चलाक आतमी यह वह आतमी है जो तुम्हारा अंसर चांप के बोलता ह लिए ना कभी हम कहते हैं बहुत ने बनाया था तो 1781 के अंदर इस ने क्या किया अपने नाम से स्टीम इंजन को पिटरिंट कर वा लिए इसके बात कहते हैं बहुत जाए इस बात से नाइटीन सेंचरी के अंदर से पूरे लेंड के इंदर स्टीम इंजन थे उसमें से असी हम कॉटन इंडस्टी में यूज कर रहे थे नौ जो है भूलर इंडस्टी में और बाकी माइनिंग कनाल और आयरेन वर्क्स के अंदर तो जो स्टीम इंजन थे बच्चे आपके इसको कॉंटिटी पहली बात तो बहुत कम था और उनका यू स्टीम इने आप नोट्स में डाल रखें तो आराम से जब नोट्स डाउनलोड करेंगा तो स्टीम जरूर से पड़ेगा या पंसे अटी से भी पड़ सुके हैं सोर्से है जापर लाइफ वरकर्स के बारे में बात की गई कि अगर आपका कोई जुगार नहीं है तो वही आपको पढ़ना है चलिए आगे बात करते हैं अब बात करते हैं हां डिवर की बात करेंगे तो ब्रिटेन की जो पॉपलेशन बहुत जादा थी जंसक्या बहुत ज्यादा थी फैमिली प्लैनिंग का सिस्टम चल नहीं रहा है तो यह लेवर का तो देखो कोई शॉटेज न तो यहां पर काफी सस्ती आसान से लेबर अवेलेबल है जो की ब्रिटेन के बहुत सारी फैक्ट्रियों में काम करने को तयार है ठीक है तो अगर हम बात करेंगे बच्चे कि यहां पर काम बहुत कम है लेकिन दिक्कत यह है कि पॉपलेशन जादा है तो लेबर भी जादा है लेकिन दिक्क्त यह कि बिए काम कम हैं अब जो काम कम होगा लोग ज़्यादा हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा और वहीं हो रहा है प्रिटेन के अंदर ठीक है कोश्चन देखेंगे कोश्चन यह भी आ सकता है कि हाउ सीजनल डिमांड ऑफ लेबर एफेक्टेट जा यूज तो आप दो नंबर में कुश्चन समझा दीजेगा जो भी हमने थोड़े दिर पहले कि आगे बात करते हैं चले तो अगर आप देखो गिए कि वहाँ पर मैनूल लेबर का जो डिमांड ठानों कम नहीं हो रहा था उसका रीजन है उसका रीजन यह भी आपके अमीर क्लास के लोग है अमीर लोगों क्या चाहिए होता है ऐसा समान जो सरफ उनके पास बागी किसी के पास नहीं तो यह लोग हैंड मेट गूट्स को जादा प्रिफर करते थे ठीक है इनको मतलब था कि वगर हैंड मूट्स आप खरीदेंगे तो इसका मतलब है कि आपकी क्लास दिखा र इंका मानना था ठीक है तो ब्रिटेन के अंदर पांसो तरीके के हतोले बनते थे तो इस सब चीजों को मशीन में बना सकते इसके लिए चाहिए आपको मैनुल लेबर इसके लिए चाहिए आपको बच्चे मैनुल लेबर तो आप जो डिमांड देख रहे हो मार्केट की वो इतनी ज्यादा अभिया कि सब चीजाएं आप मशीन में बनाई नहीं जाती अगर हम देखिए तो इनकी हिसाब से मशीन का सामान कहां बेचा जाना चाहिए इनको लगता जा कि ऐसे इलाके जिन पर यूरोप में कबजा कर रखा है यूरोप इन देशों ने कबजा कर रखा ह है वह इलाकों में जो है बेकार टाइप के लोग रहते हैं तो मशीन से बना हुआ समान एह सही बेकार टाइप के लोगों के लिए है ठीक है चलिए फिर अगरें बात करें मिच्छी तो एक क्विश्चन आप से पूच सकता है यहां पर दो नंबर का कि स्पेसिक डिमांड्स सब्सक्राइब करता है अगली बात अब बात आती हैं पर बच्चे तब माजिक और सोशल कनेक्शन की लाइफ ओड़ वर्कर्स की जिंदगी कैसी ते नंबर वन आपको जॉब चाहिए तो भईया जॉब आपका डिपेंड करता है सोशल कनेक्शन पे यानि आपका भाई बं करता है तो भईया आपका हू लाला हो जाएगा यानि कहने का मतलब है आपको जॉब मिल जाएगी लेकिन अगर आपका भाई बंदू चाचा या ताओ किसी वैक्टरी में काम नहीं करता तो जॉब मिलना बहुत मुश्किल है बहुत मुश्किल है ठीक है तो दोस हैड़ और बहुत मिलना बात यह है कि जो बेरोजगार लोग थे वह या तो ब्रीजेस के नीचे सोते थे ब्रीजेस मतलब पुल के नीचे सोते थे या फिर नाइट शेल्टर ज्यानी कुछ ऐसे छोटे छोटे कमरे टाइक के बनाए थे सरकारों ने जहां पर जितने भी ऐसे क्या होते हैं सरकार द्वारा बनाए गए एकदम कुछ बड़े बड़े एरिया तो बहुत जो नाइट शेल्टर है या जो कम्यूनिटी वाइड है यह ऐसे पब्लिक एरिया जहां पर जितने भी बेरोजगार लोग है जितने जितने लोग ऐसे जिनके पास घर नहीं है रहन लोगता था कि रोजॉब मिलने वाला जौब मिलने वाला लेकिन जॉब मिलना इतना असान नहीं था क्युंकि जूंकि एकना आक उन्धार बड़ा पर अगर मैं बात करूं बच्चे इंक्रीज है अब क्वेशन कहता है कि क्या जब वरकर्स की सालरी बढ़ी जब इनकी दिहारी बढ़ी तो क्या इससे बेनिफिट हुआ तो देखेंगे अल्ली 19th सेंचुरी के अंदर जो वरकर्स हैं उनकी दिहारी बढ़ जाती है लेकिन इस मेटि तो कोई बी ऐसा समान है जो हूँ मन बना रहा है को खोया को अनवेट और मशीनम्र बटाती है हैनमेट की मतलब होता है जो सबनाए हो मशीनमेट का मतला पकी टाहरी चलिए पार है ह चलिए ठीक है ठीक है फालो बच्चे फालो बच्चे आच्छा बढ़िया बढ़िया ए विदाथ यह तुम्हारा नाइस वेदर वाला में सुनने ही रहा हूं ठीक है चलिए आगे बात करते हैं ओगी आएगा भाई अरे तुमने जोगिंदसर के नाम होगी रखा हुआ है सर बता रहे है तुम लोग सब आगे बात करते हैं तो मैं आपसे यही बताया कि भीया जो मार्केट में जब वरकर का वेज़स बढ़ा जब दिहारी बढ़ी लेकिन सो कुछ बहुत कुछ खास फाइदा हुआ जैसे नेपॉलनिक बोर्स के टाइम पर हम बात करें मैं आपसे यही बताया सामान का जो प्राइज यह कर्चा मिला के मेरा आता है मान लीजहमान लीज़ें 15घ रुपे सब्सक्राइब मेरी इंकम बढ़के हो गई 15 sait रुपे ठीक है मेरी मेरी मेरे पास ब्रब शालरुपे भई at और दिए पहले सामान का दाम चेutt 50 तो मेरी कंखोगे जब नपॉलियन लगbers bells अगरो पर ऊक्प देखोगे जब नपोलियन युद लड़ना था लग जो आ लिए ल coffee- though वार के टाइम पर नॉर्मल है क्योंकि वार के टाइम पर सामान सप्लाई नहीं होता सामान की कॉंटिटी कम होती तो सामान के दाम यहां पर बढ़ जाते हैं ठीक है बच्छे जी 77 में पढ़वा चुका हूं मैंने और रिवाइस भी करवाया था लास्ट क्लास में ब्रेक आने पुल्फिल कर पाएं या फिर पूरा कर पाएं ठीक है चलिए आगे बात करते हैं अब क्वेशन कहता है कि अब डेली बेसिस इंकम ठीक है चलो दिहारी वाला हमने अल्ली कवर कर लिया फिर अगर आप देखो कि बच्चे जो इनकी इंकम थी वह इनके वरकिंग आर्स पर ड दूँगा तो माल लीजे एकर मैंने पांच घंटे काम किया तो मेरी इंकम कितनी होई 500 रुपे अगर मैं 10 घंटे काम करूं गातो मेरी इंकम हजार रुपे तो कोई फिक्स इंकम नहीं है ठीक है तो जितना भी इंकम मेरा बन रहा है मेरे नंबर और वरकिंग आर्स के होसे मिलेंगे लेकिन सामान का दाम तो बड़ता ही जारा बड़ता ही जारा घक eh तो विछे वीज़ Cook कि किसको किटना वैसे टेना है कि डिसटी होता था था बचे आपके आवर्मी वरकिंगि का कि एक वरकर का on an average कितना घंटे का duration का काम आ रहा है उसी विसास पर उसकी बच्चे धिहाडी को decide किया जाता था ठीक है उसी हिसाब पर उसकी धिहाडी को decide क्या जाता कि on an average एक वरकर कितने घंटे काम कर रहा है उसी के साफ से decide होगा कि उसको कितनी धिहाडी दी जाएगी चले तो यह तो गया अपने वेजस का खेल आगे बात करते हैं ठीक है तिर आप देखो गे मिद 19 सेंचुरी में करीब 10 प्रतीशत अरबन पॉपुलेशन जो थी वह बहुत जादा गरीब थी यानि 10% अरबन पॉपुलेशन बच्चे यहां पर बहुत जादा गरीब थी ठीक है तो आप सोच सकते हो एकॉनमिक डिप्रेशन जे पहले जो अनेम्प्लाइमेंट बिरोजगारी 25% पर थी वह एकॉनमिक डिप्रेशन के टाइम पे 75% तक पहुंच गया यानि मान के चलिए अगर सौ लोग है शहर में तो सौ में से 75 ऐसे जिनके पास कामी नहीं है एक हाई रेट अटाक करना शुरू के जैसे फार एक्जांपल स्पिनिंग जैनी में अगर आप देखो गे तो इसी मशीन है जिसमें एक समय में आप बहुत सारे धागे एक साथ बना सकते हो ठीक है अब एक समय में बहुत सारे धागा एक साथ प्रेडियूस कर सकते हो लेकिन जब यह बहुत सारी महिलाओं का जॉब चला गया जिसके चलती इंसेक्योर हो गई और इन्हों नहीं स्पिनिंग जैनी को तोड़ना जो है बच्चे यहाँ पर स्टार्ट कर दिया ठीक है इसको बनाया किसना था इसको बनाया था जेम साग्रीर्स ने 1764 के अंदर चलिए आगे बात करते हैं लेट्स मूव फदर अगला टॉपिक ऑगे तो आपका काहम है कि आप इन सोर्स को थर्यली रीट करेंगे पर इ सबस्क्राइब तो चलिए अगला खें अगर रटारा सचालिस प्रिश्टर काफी ज्यादा बूस्ट होता है इंफ्राश्ट्रॉक्ट्ट्र्थी सब्सक्राइब और इससान बढ़र है मांइनिंग बढ़र रही है मांइनिंग समस्ते हो चों के निकालते हैं अंदर स जो जॉब्स हैं वो भी जाधा Sãoी होगी लिगो डापको लेबर चाहिए रेल्वे में काम करने के लिए क्ल पैसे इंकम सिच्टवेशन ठोड़ी बेहतर होगे अब आगे मैं अगर बात करो इंडस्टलाइजेशन इन अगर भारत की बात करोगे तो थोड़ी दिर पहले अभी सिल्क रूट के बारे में पढ़ा है अगर भारत की बात करेंगे तो भारत से जो सिल्क है और कॉटन टेक्स्टाइल है बहुत सालों से सिल्क रूट के रास्ते जो इरोप में जाता था, खासकर भारत का जो north western एलाका have, बन्जाब की बात करें, तो पंजाब से अगर आप देखोगे, तो आर्मेनियों और पर पर्षया के जो मिर्चेंट सहें, जो वयापारी हैं, पंजाब से अर्मेनिया और पर्षया के जो वयापारी हैं, वो बहुत सारा समान लेकर के यूरोप में अफगानिस्तान में और भी ऐसे कंट्रीज जहां पर लेकर जाया करते थे तो इंडिया का इसके अलावा अगर मॉसली पत्नम की बात की जाए अगर हम बात करें बच्चे यहां पर मॉसली पत्नम की ठीक है बला ही लेते हैं तो इस सब्सक्राइब जाता है तो पहले तो सिल्क रोट हो गया हूए कोष्टल ट्रेड हो गया naw cette इंस यह अलग अलग एरिया बट ने घाता था ल कहाए जाता था वर्ल्ड के बहूत सारी कंट्रीज में तो पहले तो सिल्क रूट्स हो गया सिल्क रूट्स के अलावा मारा कोस्टल ट्रेड हो गया मुस्ली पत्नम से यह पच्छ वाले रिजन से ठीक नॉर्थ वेस्टन नॉर्थ वेस्टन पाट भारत का पंजाब वाला रीजन पंजाब वाले रीजन से कैमल पर लाथ करके जो है बड़े- वहां से ले जाते थे पर्षा सेंट्रल एश्या फिर मैं आपको पताई कि कैमल की पीट पे लाद करके कपड़े के बड़े-बड़े थान यहां पर ट्रांस्पोर्ट किया जाते थे हैं ना साथी साथ सी रूट की बात करें सूरत और गुजरात की तो वहां से भी व्यापार क किया करता था अलग-अलग देशों से ठीक है अब यहां कहानी आती ही बच्चे हमारे इस नेटवर्क और सप्लाई मर्चंट्स की बहुत ही इंप्टेंट है बहुत ही इंप्टेंट और बहुत ही अमेजिंग है तो इस पूरे फ्लो चार्ट के तुरू आप पूरा है चाट सप्लाई मर्चंट वो आत्मी है जिसका काम है गाओं में जाना यह गाओं के लोगों को जानता था उनसे अच्छी बाची थी इसकी तो गाओं में जो वीवर्स होते हैं वीवर मतलब हिंदी में कहिए तो जुलाहे यह वो लोग हैं जो कप्ड़ा बनाते हैं तो यह क्या कर तो ऐसे शहरों में जाता था ठीक है तो इसने क्या किया पहले यह वीवर के पास गया वीवर के पास जा करके इसने कपड़े का ओडर दिया कपड़े का ओडर दे करके इसने कपड़ा बनवाया और बनवा करके कहां चला गया पोर्ट सिटीज अब वहां पे इस पोर्ट ब्रोकर समझते हो बच्चे तो जो दलाल होते उनको क्या कहते हैं ब्रोकर कहते तो उन्होंने क्या किया था अपने दलाल पाल लखे थे और यह दलाल क्या करते थे इन सप्लाई मर्चंट के साथ नेगोशेशन करते थे इनसे अपना सौधा जो है दम सेटल करते थे और इनसे खरीद करके यह फाइनली एक्सपोर्ट मर्चंट को दे देते थे तो यह पूरा नेटवर्क था ऑफ दा इंडियन ट्रेंग तो इस नेटवर्क में कौन है बच्छे वीवर है सप्लाई मर्चंट ब्रोकर है और आपका एक्सपोर्ट मर्चंट है ठीक है तो सप्लाई मर्चंट क्या करेगा वीवर के पास जाएगा उसको और देगा पैसा देगा उससे कप्ड़ा बनवाकर लेकर आएगा पोट सेटीज में इनको दलाल मिलेंगे दलाल को बेचेगा यह दलाल फाइनली को और यहां से बाहर बेज दिया जाएगा ठीक है चले तो भाई इसमें ना एक फादा फाइदा क्या है वीवर को फाइदा यह है वीवर के पास की नंबर वन उनके बस फ्रीडम है अपने कपड़े को बेचने की विकोस कपड़े का जो डिमांड है उसको खरीदने वाले ब पूरी फ्रीडम है कि वो किस दाम पर अपने कपड़े को बेचना चाहता है राइट चलिए अब यहां पर क्वेश्चन आता है बड़ा बढ़ा पांच नंबर का क्वेश्चन मैंने इसको बिल्कुल बोर्ड के आंसर के फॉर्माट में लिखा हुआ है क्वेश्चन कहता है बच्चे जो य։रोपियन कंपनी सथी ठीक हुँ इस जैसे युरोपियन कंपनी सबस्ष्चन का पावर आने लगी उनके अधिकार आने लगे इन्होंने क्या क्या पूरे वयपार के उप्पर अपना एक 31 राज जमालिया पूरे विपार पना कबजा़ एक जब्सून करे इंडिया में जो भारतिये वैपारी थे जो मेजर वैपार कहां से करते थे सूरत और हुगली से लेकिन जब यूरोपियन पावर्स ने आके कबजा कर लिया ऐसा चील के तरह बढ़ गया के घपता बार के हमारा लग ठीक है और बहुत चालाग लोग थे इन्हों ने क्या किया तो लोकल राजा थे उनको लाहत दे करके उनको पैसे वैसे करके उनके साथ बातशीत करके जो थे अधिकार अपने पास ले लिए ठीक है और जब यहादिकार आए तो सूरत और हुगली कि पोर्ट छे पहले अर्लियर पोटि वो धीरे यह देश के अंदर यह यह उरोपेन पावर कबजा जमा रही है अभी भी समय है समल जाओ लेकिन हम समले नहीं हम लोग बेखावर टाइप के लोगे ठीए अब दीरे दीरे क्या हुआ जो एक्सपोर्ट साव डिक्लाइन उनने साट हुआ आप कहे सकते हो लोकल बैंकर्स के हाल लेकिन वो गिर करके सिर्फ तीन मिलियन ही रह गया ठीक है फिर अगर मैं आगे बात करूं चौथा पॉइंट क्या लिखोगे इसमां चौथा पॉइंट लिखोगे कि सूरत अंका उगली जैसे जो पुराने पॉर्ट से वो डिक्लाइन करने लगे लेकिन बंबई और कलकत् का भी सबूत है कि देश के अंदर कलोनियल पावर यहां पर बढ़ रही है फिर अगर मैं बात करूं जितनी भी ट्रेट एक्टिविटीज थी अभी इसको कौन कंट्रूल कर रहा था युरोपेन पावर्स तो धीरे धीरे करके जो इंडियन ट्रेडर्स थे जिनको भी सरवा चाहता है और यह बहुत अच्छा कोशन है बच्चे जो कभी भी आपसे कोशन पूछ सकता है एक्जाम में एक्जाक्ली पांच पॉइंट्स लिखेगा इसलिए बच्चा आपको आंसर भी दिया हुआ है अगला सवाल सत्तरा सुबचास की करें बात करते हुए आप देखें चाहते हैं सामान खरीजना चाहते हैं भारत से लेकिन दिक्कत यह की इस इंडिया कंपनी को रेगुलर सप्लाई मिल ही नहीं पा रही है ठीक है रीजन क्या है कि हाई कॉंपेटिशन लोकल राजाओं को भी चाहिए इंडियन वैपारियों को भी चाहिए और पोर्तगाली को दो बहां नवाबों को राया तो बर इंडियां के पास विधर वाले चितने भी ट्रेडिंग के अधिकार सब्सक्राइब थी ठीक है बचे उसने क्या किया जब उसका पावर बढ़ता गया जतना ज्बंगाल और कर्नाटिक के छेत्र में जब इस इंडिया कंपनी के पास पार नहीं थी जब यह नौर्मल वैपारी को कितार ही इस इंडिया कंपनी भी थी तो इसके लिए बढ़ा मुश्किल था सामान की रेगुलर सप्लाइ को मिंटीन करना धिक है समान की रेगुलर सप्लाइब को मिंटीन करना लेकिन जब पॉलिटिकल पावर यहां पर 70 इंडिया कंपनी के हाथ में आ जाती जाती है इसलिए मैंने 2 इंपॉर्टेन बढिक सर्व बिटलों प्लांसी भाईया जब पे यूरोपियंस के हाथ में पावर आ जाती है खास कर बिटिश इस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में पॉलिटिकल पावर आ जाती है बंगाल बिहार ओडिसा वाले छेत्रों में तो पिटा यह अपना पूरा कब्जा जमालेती वेपार के ऊपर अब इन्होंने एक दिमाग जीजे और रेगुलर सप्लाई को इंश्वर करिए कॉटन और सिल्क रेगुलर सप्लाई आना चाहिए तभी यह जाकर के बाहर कहीं जो बेच पाएंगे तो पहला काम है कॉम्पटीशन खतम कर दो कॉम्पटीशन कौन है लोकल ट्रेडर्स ठीक है लोकल व्यापारी लोकल राजा पूर्त गाली कॉम्पटीशन खतम करना पड़ेगा इनको हटाना पड़ेगा मार्केट से कॉस्ट कंट्रोल करनी पड़ेगी जतना कॉस्ट प्रोडक्शन लगरा उसको कम करिए तभी प्रॉफिट बढ़ेगा और तीसरा रेगुलर कॉर्टन और सिल्क का सप्लाई लैंना यहां पर तो कंपरेशन खतम करने के लिए आपको जढgga पड़े गया र्मिंवर ठीकें तो अगर आपने वीवर्स को अपने कपजे में ले लिया तो उसके बात कंपरेशन खतम होतं को आपने कब्स में लेड़ो अग्jak मै Ai Daoga उसके बाद को सबच्छन धोने लियसे ृ यह विऴर्ज के पास जाएगा उनको नेद्वान्स सप्लाइदा एद्वान्स थीक यह क्या करेगा इंगो एडवांस पि मेन्ट पीमिनकर चॉल के और करेगा कछा सामान देगा कच्छा रो मेटीरल देगा जाओ ऍसे जाकर के रोओ्हाइब अब यदिधे के बाद क्या करेगा और लिदीक ने के घाल चाहिए करेंग वर बनाके यह इन्रियोग नीदे इसका काम है कपड़े की कॉलिटी को चेक करना कपड़े की कॉलिटी जो उसको बताई गई उसी कॉलिटी पे कपड़ा बनाया है कि नहीं बनाया यह देखना और साथी साथ टाइमिली टाइम से बिल्कुल प्रॉपर टाइम से कपड़े की डिलिवरी ले लेना ठीक है तो यह क पर्मिशन दी उनको strict regulation था कि वो किसी और के साथ व्यापार नहीं कर सकते मालों मैं एक वीवर हूं कपड़ा बनाने वाला आदमी हूं और मैंने इस इंडिया कंपनी से पैसा उधार ले लिया है मैंने का एक गोरे भाई पैसा दे रहे हैं एक गोरे भाई पैसा देने का तुम मैंने फॉर इक्जामपल क्या किया पैसे उधार ले लिए बरिटीशर क्या कहीँ है कि बिठा जितना भी कपड़ा वनाओगे न तुम सिर्व मुझे ही बेचोगे और किसी बेच नहीं सकते ठीक है तो यह प्रॉपर क्लॉज है इसी क्लॉज पर पैसा मिलेगा तो ऐसे जितने भी वीवर्स थे बिचारे उनकी पूरे खांदान को भी प्रोडक्शन करने के लिए लगना पड़ रहा है ठीक है इनके पास एक्रिकल्चर के लिए क खेती बाड़े के लिए टाइम निकाल लेते थे और साथी साथ कपड़े भी बिन लेते थे लेकिन अभी जब से इन्होंने पैसे लेने साट किया इस्टिट है कंप्री से इनका पर्सनल टाइम खतम हो गया तो इतना जाधा प्रेशर है जादा से जाधा सामान बनाने का कि बिचारे कुछ करी नहीं सकते और इनको पैसे भी नहीं मिल रहे ठीक है चले तो यह तो गुमास के बारी हम हो गया अब दिक्कत यह क्लाशे देदा अब गुमास की है बच्छे गुमास और साइडर है जो सप्लाई मर्चेंट है वो जनली सेम गाउं से बिलॉंग करते थे गाउं की प्रॉब्लम को समझते थे लेकिन गुमास को ने गुमास आउटसाइडर है इनको कंपनी ने काम दे दिया कि आपका काम है आप जाईए वहां से कपड़ा वापस लेकर क्या आ जाईए ठीक है तो यह सिंपल सी बात है कि यह क्या करते हैं कि गलती से भी और में डी क्या आंगे ठीक है चल 18 यह कि क्या कोशन से बता दोड़ा बच्से है ये ही ऑना है पाक पाक क्या आ चाल बचे अब अ क्या कोश्च कौश्य कि क्या ने इंदीर वाले पे चल रहे इच के बात कमी बचागा है आ सलसकत वे hearing मुझे कि इंडिया वाले पर मालड़ी चल लें अर्ली एंटर्प्रेनियों सा जाए उसके बाद बहुत ही कम बचेगा चल लिए पर दिफ्रेंस बिन गोमाज से इन सप्लाई मर्चन देखिए गोमाज को पॉइंड किया है इस्ट इंडिया कंपनी ने काम इनका अल्मोस्ट सेम सेम साहे लेकिन दोनों में फर्क है फर्क है जो सप्लाई मर्चन्स थे वह भारती थे इंडियन से ठीक है और इंडियन ट्रेड में help करते थे गुमास्त को पॉइंट करने वाली आपकी इस इंडिया कंपनी है वह इस इंडिया कंपनी के लिए काम करने काम कर में सपलाइबंधान इस ट्रेट नेटवर्क बैस उसका काम यह है कि वही सामाल ले थीक है पांच नमबर के कोश्चन में पांच पॉइंट लिखने हैं पांच से चे पॉइंट जादा मतलिकना दस पॉइंट मतलिकना कोई जरूर आगे बात करते हैं तो जब कभी भी और डिले अगरा होता था ना तो गुमास क्या करते थे यह लोग लाई कर लेते थे यह करें ने तरीकहा है कहने का सिपोई घिल्ड बच्शे में स्टेम मता चुका हूं और अर्ग्रेज़ंट की व्यपारियों की उसके और डिल्ड के चले तो इंकॉम को कहते हैं बच्चे गोमास का काम बता जिया गुब माहां सिंपल य वीवर के पास जाएगा उसको पैसे दे यह आपका गोमास का फंक्षन है चलिए अब कुछ ने कैसे रिस्पॉंड किया देखे बहुत सारी वीवर्स होते हो गाउन चोड़के चले अपने रिलेटिफ के गाउन चले गए ठीके बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्हों रिवॉल्ट किया तो वीवर्स यहां पर अलग अल बता चुका हूं थीन से चार बात बता चुका हूं तो हम्बल हम्बल रिक्वेश्ट बचे थोड़ा से पीछी दाकर वीडियो कर सकते हो मैंने अब डिटेल बताया गोमास आपको ठीक है एक पेट सर्वेंट है इस इंडिया कंपनी जिसको हायर किया है उसका काम है वीवर् कपड़ा खरीद लेना ठीक है तो यहीं गोमास थे अब कुश्चिन है कि वीवर से रिस्पॉंस कैसे किया कुछी वीवर्स ऐसे थे जिन्होंने खेती बाड़ी करना शुरू करती इन्होंने कपड़ा बिनने का कामी खतम कर दिया तो यहां पे बच्चे सोर्स सटी इंपॉ अगे बात करेंगे थोड़ा सागे बात करेंगे ठीक है उसके बात करेंगे अगर आप देखो के 19th century की स्टार्टिंग में इंडिया का जो टेक्स्ट्राइल एक उसमें बड़ा ड्रास्टिक रिडक्शन आया ठीक है आतुम करेंगे थारासो ग्यारा से जो बाराकर टाइम क्या भूत तक क्लॉट को थो खतने हो पूरा ठाला इक थां ठीक है detta क्लॉट काभ क क्या सकते हो बंडल समझलो बंडल कैह सकते हो यह बंद भी चर्ट तोर थान डोउने घ्योंगे उसका ऌपभी भी शाग्वाने गऊ आपको देता है ठीक है तो टेलर आपको क्या करता बच्च उसकी शर्ट बना के देता है न कि होते हैं तो आप देखेंगे भारत से पहले ऐसा यह गपर है वह बाहर टबार लगी वह बच्छे कम हो जाता है ठीक है अठारा सो ग्यारा से बारा के बीच में अगर आप देखोगे तो 33% जो भारत की ट्रेट जो थी भारत का एक्सपोर्ट था वो इसी कपड़े के थान का होता था लेकिन अठारा सो पचास में रिडियूस होके सिर्फ तीन पर सेंट रहे गया फिर बात करें बच्छे अर्लि-19 सेंचुरी के अंदर तो बिटेन में कॉन इंडस्टरी ग्रो कर रही थी लिए के खान तरीके से ग्रो कर रही है इसको भारत के टेक्स्टाइल से क्या जो खुट्डा है अंदर इंपोर्ट कर रहे हैं उसको बेचना बंद करो इन फाक्ट हमारा कपड़ा जो हम फाइनली बना रहे हैं यहां पर उसको इंडियन मार्केट में बेचो ठीक है तो यह भाई हमारे बिच्छर्स की डिमांड थी आज रिजल्ट आप देखोगे कि भारत से जितना भी फाबरिक जो कपड़ा है उसका एक्सपोर्ट डिक्लाइन हुआ और जो रोग कॉटन है उसका एक्सपोर्ट बढ़ गया ठीक है तो इन्हों ने कहा कि पहली बात तो यह कि भाई आप भारत स उसको भारतिय मार्केट में जाके बेचो थीक है तो इनका यही डेमांड था तो आप देख सकते हो कि भारत से रोग कॉटन का एक्सपोर्ट बढ़ गया और जो भारत का जो आप कह सकते हो ना पहले हम कपड़ा बेचते थे तो वो कपड़े का एक्सपोर्ट कम हो गया तो अठारसों पचास की बीच अगर बात करें अगर भारत का तो टोटल इंपोर्ट किए जा रहा था यारी भारत में बाहर से जो समान मगाया जा रहा था उसका 31 पर सेंट सिर्फ कोटन का कपड़ा ही था तो पहले जो भारत बेचता था भारत उसी चीज़ को खरीद रहा है बाय कर रहा है क्यों कि ब्रिटिश कर रहे हैं कि भारत का कपड़ा मत बेचो हमारे कपड़ा बेचो ठीक है और 1870 तक बच्चे फिगर जो है 50% जादा हो गया तो पहले भारत एक स्पोर्टर था बहुत करना बहुत मुश्किल है इसने भारती कपड़े को हमारे बेचना बंद करो इन फेक्ट हमारा कपड़ा भारत में बेचो और भारत से जो कच्छा कॉटन है वहां जाके आप से लाउट करिए चले आगे बात करते हैं अब हमारी कॉटन वीवर्स के सामने बड़ी प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्र इनके लिए बड़ी सा मस्या है फिर अब देखो गये 860 के गिरम बात करते हैं फिर टॉक अबाट 1860 तो 1860 में वीवर्स के पास एक और दिखका थी इनको जो सप्लाई रौ कॉटन का सप्लाई था वो भी नहीं मिल पा रहा था यह मैक्समम जो कच्छा कॉटन है वो तो भारत स पहले बरेटें के पास जो कच्छा कॉटन आरात हो अमेरिका से समय जए लेकिन जब अमेरिका में से छली बफर से होर हो ठेगा चली लेक्ष दिया जाएगा तो हमारे किसानों के लिए तो कुछ बचेगा नहीं हमारे वीवर्स के लिए कुछ बचेगा नहीं तो बिचारों को महेंगे दामों पर कॉटन खरीदना पड़ रहा है इसके अलावा कि आप देखो गे नाइंटीन सेंचुरी के इंड पे बाकिये जो खांग३ कि मार्केट के लिए उनको भी कॉप पर बाता के लिए उनको भी और वाट में फैक्टरिःँ नहीं पाक्टरिओं वुक्त करना शाइद चसी नहीं हुइब एठारासो साथ में तो इसी बहुत सारी कॉटन मिल से बच्चे जो आप देखोंगे भारत के अंदर स्टार्ट होती राइट 1862 में चार मिल स्टार्ट की गई थी ठीक है फिर उसके बाद अगर हम बात करें जूट मिल साना स्टार्ट हो गई थी बंगाल में सबसे पहली जोंगे बच्चे तो पहली कॉटन मिल लाइए थी अमधाबाद में तो यह बेसिक-बेसिक डीटा है ठीक है बेसिक डीटा है ठीक है तो इस ड्यटावेस में और कॉस्ट रएक कानपूर का पॉस्ट वाथा इसके मेजर है आपका यहें मिल आ गांपूर थीच है जिसकी तो भारत के अंदर अगर हम बात करें लेट 18 सेंचुरी यानि 1780 के बीच में तो बहुत सारे इसे भारतिय थे जिन्हों जो ओपियम ट्रेड याद करो लास्ट क्लास में ओपियम के बारे पड़ा था आफीन के बारे में कि ब्रिटेन जो था चाइना में ओपियम बेच रहा थ टो इन्होंने स्टॉक कंपनिया खुली थी आपकी 1830 से बीच में कुश्चन आता है कि कौन सा आत्मी जिसने जोइंट स्टॉक कंपनिया खुली थी तो इसका आंसर ना टेग हो ठीक है तो बंगाल के बड़े इंडॉस्ट्रिस्ट हैं बड़े व्यापारी है जिन्हों ने बच्चे भारत की ट्रेड में काफी ज्यादा कॉंट्रिबूट किया है बॉंबे के अंदर बहुत सारे पार्सी लोग वें दीन्शाप पतीत हो गए जमसेट जी नुस्वान जी टाटा हो गए जिन्हों भारत के अंदर बड़े बड़े इंडस्ट्रियल एंपायर्स बिल्ट सेट कुमचन ने तो पूरा सेक्षण आपका अलियों कि लिए ही पढ़ना है कितने के लिए पढ़ना है पच्छा आपको वन माक्स के लिए ठीक है याद रखें कि पूरा अगले कोश्शन बात करते हैं ठीक है आगला कोश्ण कुछ मर्चंट से मदरास से जो की बर्मा यान सब्सक्राइब करना हो गया तो इस तरी कि भी बहुत सारी आक्टिविटीज थी जो हमारे भारतिये करते थे फिर बात करेंगे अर्ली और अंट्रोप्रेंश ठीक है नबर वन अब क्वेश्चन आता है कि भीया इन्हों डिक्लाइन क्यों गया ऐसा क्या हुआ कि उसका रीजनी यूरोपेन कंट्रोल अगर आप देखोगे जब से यूरोपेन कंट्री इसका भार पार कर सकते थे ठीक है और यह कभी भी भारति इंडस्ट्री को मैनिफ्यक्ट्र समान बेचना अला हुई नहीं करती थी ठीक है कुछ मेजर इंडस्ट्री की बात करूं कुछ मेजर मैनेजिंग इजन्सी की बात करूं तो आपका बर्ड हाइलर सें कंपनी हो गया आंडर वो इनको बाइपास करके सामान मार्केट में बेच नहीं सकते तो आज रिजल्ट आप देखोगे कि जितना भी फाइनल प्रोड़क्ट होता था वो यह जन्सियां बेचती थी इंटरनाशनल मार्केट में जितना भी कच्छा समान था वो हमारे इंडस्री बेचते थे 1901 मग वरकर आता कहां से था ठीक है तो दिखी वरकर को लाना अपने आप में टास्क क्यों कि बहुत ज्यादा है और जॉब्स बहुत कम है तो इस काम को करने के लिए जो हमारे इंडियन इंडस्री लिस्ट है भारती इंडस्री से उन्होंने का आदमी का पॉइंट कैस का नाम है जॉबर इंपॉर्टेंट यारा ठीक है जॉबर को ने जॉबर एक पुराना ड्रस्ट वरकर जिसका काम है कि अपने गाहों से लोगों को लेकर करके आएगा उनको शहर में घरवर दिलवाएगा उनको सेटल डाउन करने में हेल्प करेगा और साथी साथ उनको जॉब इसका पॉजिशन था बड़ा इंपॉर्टेंट है जब आप किसी को जॉब दिलवा रहे हो नौकरी दिलवारे उसका घर चलाने मदद कर रहे हो तो भाई आप तो इंपॉर्टेंट आदमी हो गये तो इसने क्या किया लोगों की जॉब लगवाने के आवरेज में कई बार पैसा लेना शुरू कर दिया गिफ्ट लेने शुरू कर दिये ठीक है तो भाई यह जॉबर का रोल है जॉबर से कोश्चन आता जॉबर कौन है एक पुराना ट्रस्टेट वरकर है जिसको काम दिया गया अपने गाउं से आप लोग लेके आई और लोगों की जॉब लगवा सकता है कि वोड़ वाद पेकिलरीटीडीज ओव पांच नमबर का वश्चन बचके बहुत अचा कोश्चन ऐख इसके बाद आजएंगे मार्केट ऑफ गोड्स पर उसके बाद हम खतम करेंगे ठीक है चलिए तो उनको बाकी ब्रोड़क्स से कोई मतलब नहीं था यह वही प किया बहुत सारे टी और कॉफी प्लांटेशन से माइनिंग हो गया इंडिको माइनिंग हो गया जूट प्रडक्शन हो गया ठीक है तो ऐसे बहुत सारे बिजनस जिसको बेच करके मार्केट में मैक्समम पैसा कमाया जा सके वहां पे इन्होंने पैसा अपना इंवेस्ट किया फिर अगर हम बात करें बच्छों जैसे टी और कॉफी प्लांटेशन की बात को तो यह टी और कॉफी क्या होता है इसी लिए उगाई जाती ही ताकि मार्केट में बेची जा सके इसका लॉजिक बहुत सिंपल है मार्केट में सेल करना रही इसी लासे हम इंडिको की बात करे ठीक है अब सवाल है कि यह भी था कि पहले पैकिलारीटी जो इंडियन ग्रोथ को कवर करें उसके बाद इस वर्कर वाले टॉपिक पर आएगे चली तो उसके बाद सवाल है कि यह बीदा बच्छे सवाली कि भी था कि लेट नाइंटीन सेंचुरी में जो भारती बिजनस्म बढ़े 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 फ самой इंडियन बिजनस्समें भी सटप कर रहे थे तो यान यानी जो धागा इंडियन कर देते थे चाइना बबॉयsc के इंदर ही बहुत सारी lado हें जो पैटनओ बिन इसको प्टारी रहा हो पांटन वं यह बहुत सारे changes impacted है खासकर जैसे movements हो गया आपके अना स्वादेशी मुमेंट के टाइम पर आप देखोगे स्वादेशी मुमेंट के टाइम पर जितने भी हमारे इंडिजिनस इंडस्ट्री से लोकल इंडस्ट्री से इनका प्रोडक्शन बहुत जाधा बढ़ गया क्यों भारती यान है यहनि इंडिया का जो थ्रेट पहले में चायना बेच रहे थे अभी उसका शुरम प्सक्राइब काफी इक्सपोर्ट हो गया यह गोगा कỏi जापान ओर चॉछोओ चैना था और पर यहां कपड़ा बनारी अभिशापनिज ऑर चाइनीज मार्के इंद चाइनी बारत के अंदर काफी ज्यादा था ठीक है चली तो आपको ध्यान रखना कि फर्स वर्ल्ड वार के बाद जो था इंडेस्ट्री ज्यादा बढ़ गया क्यों कि बढ़ गया जितनी भी इंडस्ट्री सी ती अल्रेडी बीजी थी लेकिन इंडीन ने पूरा नहीं हो रहा था तो ऐसी बहुत सारी चीज़े बच्चे यहां पर बनाना और लेडी स्टार्ट कर दिया तो अब जब पेक्यूलारिटी इस ऑफ इंडेन गोट आएगा तो बच्चे सारे सारे पॉइंट्स आप लिखेंगे ठीक है तो इंडेस्ट्र प्रोडक्शन धेरे बढ़ने लगा लेकिन वार के बाद आप कह सकते हैं जो मैंचेस्टर था उसने अपना पॉजिशन पूरी तरीके से खो दिया था है यानि उसके बाद कुछ बच्चा ही नहीं था ठीक है वार से पहले भारत के अंदर मैंचेस्टर और ब्रिटेन दोनों बहुत स्ट्रॉंग थे लेकिन फर्स वर् अब के इंडस्रियल ग्रोथ पेकिलारिटी पेकिलारीटी मतलब हाइलाइट थे इंपॉर्टें पॉइंट्स ठीक है तिम्पॉर्ण पॉइंट्स मापको क्या क्या बताना है बच्चे थीक है तो वीलू टॉक बटैस अच्छा एक चीजज और कि मैंने आप से कुशन कहा थ लिखना है वहां को इक्जामपल देना है कि चाइना में लोग भेजते थे बढ़ वह काफी डिकलाइन हो गया जो है दुबारा से प्रोफाइल वापस नहीं ले पाया ठीक है चली तो बिटाई कुछ कुछ चीज़ें हैं जो मैंने आपको दुबारा से जिस्ट याद कराई हैं ठीक है दुबारा से बता हूं अभी भी नहीं समझ में आया हो तो अब मुझे बता दो यार मैं दुबारा से आपको करवा दूँगा ठीक है मैं के रिकॉल दे ही देता हूं को एक रिवाइज दे देता हूं ठीक है तो पेक्यूलारिटी का मतलब होता है कि फीचर्स क्या है तो यहां भी पूछ रहा है कि इंडस्ट्रियल ग्रोथ कि भारत में हम या तो भारती फैक्टरियों में बेच रहे ते या फिर चाला में बीच रहेते हैं दो फीचर हो गए फीचर नमबर 3 फीचर क्या को बढ़ जाएगा और बिटिश समान का प्रॉडक्शन घट जाएगा यह पॉइंड नमबर तीन फीचर नमबर जापान और चाइना में जो मिले थी वह काफी अच्छी चल रही थी और उन्हों ने चाइनीज मार्केट में अपना सामान भर दिया ठीक है फिर नंबर पांच देखा कि पहली वर्ड वॉर्ड तक भारत में इंडस्ट्रियल ग्रोथ काफी स्लो था फिर हम देखा फीचा नंबर साथ में कि जब ब्रिटेन के अंदर इंडस्ट्री बिजी हो गई वार का समान बनाने में ऐसे समय में जो इंडेन इंडस्ट्री थी उन्हों ने ब्रिटेन की डिमांड को पूरा किया भारत में बहुत सारी चूज़े बनाएगे जूट के बैक्स बनाए गया बहुत से पहले जो मैंचेस्टर जगह है जहां से कपड़ा आ रहा था इंडिया में उसका बहुत स्टॉंग होल्ट था इंडियन मार्केट में लेकिन वार के बाद उसका स्टॉंग होल्ट बिल्कुल यहां पर खताम हो गया ठीक है तो यह आठ लगलत फीचर्स है जो हमने पहले प्रेड्यूस किया था न्यू कॉमन ने उस बनाए उस स्टीम इंजन को इंप्रूफ किया था जेम्स वाट ने और अपने नाम से पेटेंट करा लिया था 1781 में ठीक है तो जिस बच्चे का भी डाउट था उसके लिए बता रहा हो कि स्टीम इंजन को बना सबसे पहल देखेंगे अगर आप देखेंगे 1941 तक करीब 35% परसेंट आपकी इंडस्ट्री ऐसी थी खासकर मदरास वगरा के रीजन में जो अलड़ी इस मशीन को यूज कर रही थी ठीक है माइसोर कोचीन मंगाल के अंदर आप देखोगे या आप बात करेंगे त्रवंकोन मदरास की रीजन्स में त दागे को खीचोगे तो ऐसा कपड़ा जो इससे प्रकपड़ा तयार होगा धागे से यहां पर कपड़ा बनेगा ठीक है चली यह वह आपका फ्लाइश अगरी बात हम करते हैं बच्छे प्लाइं शेडल से क्या होगा जो आपका प्रोडक्शन रेक्टा बढ़ गया ठीक है पहली बात ही होगी यह technical changes स्थाइब बात करें skills of the workers बहुत सहरी की बात करो मद्राशी लूगी की बात करो मद्रास में बहुत सुन्दर कि बसका लूगी कीma कप बनारस की साड़ी बात करी, बनारसी सिल्क साड़ी, तो बनारसी सिल्क साड़ी का जो किनारा होता है, बॉर्डर होता है, उसमें सिल्क से काम किया जाता है, ठीक है, तो ये सारी चीजों को चाहिए हैंडमेट स्किल्स, ठीक है, और ये हैंडमेट स्किल्स कभी मशीन के द्वा वाला था फिर अगर मैं बात करूं बच्छों सबके साथ ऐसा फाइली नहीं था ठीक है अब अगर यह सोचें कि भाइट सबकी जिंदिगे अच्छी ती बिल्कुल नहीं थी उसका रिजन है ठीक है अगर हम बात करें ऐसे वीवर्स फाइन फाइबरीक बनाते थे फाइन फाइब रही नहीं कोई फाइन फाइन फाइबरीक बनाने वाले लोग ते उनका पोजिशन ठीक ठीक था लेकिन अगर हम बात करें ऐसे वीवर्स क्टी काफी मोटा कपला प्रेडियूस करते थे उनके हालाइद का खराब ठीक है इनके जो मेजर खरीदार थे हो कौन थे इन ठीक है तो इन बिचारों की सेल्स हो जाती थी जीरो लेकिन फाइन फैबरिक जितना भी फाइन कॉलिटी का स्मूथ कॉलिटी का जो इतनों कपड़ा बनाते थे ठीक है ऐसे लोगो कोई फर्क नहीं पड़ता था क्यों इनका सामान खरीडने वाले लोग काफी जादा अमीर थ होता है तो उसका आडवर्टीजमेंट किया जाता है ताकि लोगों के दिमाग में वह समान बैठ जाओ और नेक्स समान लेने जाओ तो आपको पता हो कि भाहिया यही वाला समान लेना है जैसे आप कभी कोल्डरिंग खरीने जाओ तो छूटते आपके मूह से इंकलता भाहि है जैसे आपे लेबल लगा देते ते मेड इन मैंचिस्टर तो जब मेड़न मैंचिस्टर बड़ा बड़ा लिखा होता था तो एक कस्टमर के दिमाग में एक सेंस ऑ और अथेंटिसिटी आता था था बढ़िया अच्छे क्वालिटी का समान खरीद रहे है बढ़िया क्वा समान नहीं बिक्राये यहां पर कई राजां की इमेज़् बनते थे राजाओं की मेंच बनाने से लोह को लगता था कि जब राजा क्योंकि भैया उसकी दिवार सुन्दर बन जाएगी उससे कैलेंडर सस्ता भी है और उसके लिए लोग क्या करते थे अपने प्रोड़क का अड़र्टीजमेंट करते थे हैं ना वो लोग लिख देते हैं भैया कैलेंडर में यह वाला प्रोड़क्ट है और खासकर कई बार तो ल्वार कितना ही अच्छा होगा तो कहींना कहीं हम अपने भगवानों की बहुत करते हैं तो यंस खिस अधीब करते यह भरत करेंगे paradox करें बहुत शारे न इंडियनन इंडिस priorities थे थी tutto את नहीं को वो कहते थे कि अगर आप देश के अच्छा आते हो अगर आप देश से प्यार करते हो तो आप उस प्रोडक्ट से फियार करोगे तो इस तरीकिन के फिशाब इस स्प्र behö भूजन पर nerd एच वार को इसके चले या कि Vide को आप लास सबींस पर और ने जिद लिख सकते हैं तो अब यहीं बताएगा मार्केट में जब कुछ नया आता है तो उसका अध्वर्टीजमेंट करते हैं मैंचेस्टर मेड इन मैंचेस्टर वाला एक्जामपल दे दिना फिर एक्जामपल यह दे दिना कि लोग राजाओं वगेरा की पब्लिश करते थे एक्वर्ड एक्जामपल्स लेखर कि बच्छे आप यहां प हे मार्केट फ्रॉर गुट्सकों इक सब्सक्रें कर सकते हैं यहां से आसंट सॉनहें बच्चय सब्सक्राइब तो मंहें तब था रांस्ट पिक डाटे करेंगे आपका लास्ट्रोपिक डाट इस फ्रिंट कल्च रेंगे आई दस मीट का प्रीक है अऩ से आंज चलो चलो शूब का एक क्वेश्चन है शूब का एक क्वेश्चन आपके कुछ डाउट जील कर लेते हैं इसको कहता है कि सर इंडियन वीवर्स को अच्छा सप्लाई क्यों नियुक्त नमबर वन अगर आप देखोगे कि जब अमेरिका में सिविल वार हुआ ठीक है पहले ब्रिटेन के अब इसके पास कोई option नहीं बचा option क्या है कि इंडिया से पहले क्या था बना बनाया कपड़ा बहार एक्सपोर्ट होता था लेकिन जब ब्रिटेन के अंदर कोटन इंडस्ट्री गों बूम होने लगी तो उन्होंने कहा कि हमको इंडिया का कपड़ा नहीं चाहिए क्योंकि तो as a result हमारे वीवर्स के पास market में cotton available है अच्छे quality का cotton दो ब्रिटेन चला जा रहा है तो मारे वीवर्स कहां खरीदेंगे तो as a result उनको बहुत महंगे दामों पर cotton खरीदना पड़ रहा है टारिफ का मतला वो था है taxes ठीक है चल बच्छे concept को समझे स्रिफ concept को समझते बचे जौबर में आपको बता दिया कि जौबर एक पुराना trusted worker है विश्वास भरोसे मंद आदमी है जो किसी factory में काम करता है Indian factories में जनली उसको मालिक ने बोला है कि आप जाईए अपने गाव और जा करके वहां से कुछ लोग ले करके आईए जो factory में काम करेंगे ठीक है औ लोगों की जौब लगवाता था तो इसने क्या किया लोगों से रिश्वात मांगना शुरू कर दिया ठीक है तो यह रिश्वात दो गे तभी जौब लगवाओंगा समझे बच्चे चले अल्रीडी ओवर बच्चे अल्रीड़ी ओवला नीथा मैंचेस्टर एप लेज़ माइडिय जौबर अलगे गोमास का काम पिलकुल अलगा जौबर का काम llोग की job लगवाना घुमास का कम कपड़े का ओर्डर देकर आना ठीक है घुमास एक गौमपनी गा प्रेड प्रेट क क्यों कर रही थी वहहीं सिंपल सी बात है क्योंकि women का job चला गया था spinning जनरी के वैसे spinning journey ने क्या किया बहुत सालों का job खा लिया आस रिजल्ट नहीं टेकनोलोजी की तरफ वो लोग बहुत उन्षोपे और हो गया उनको लगा किसके से मैं jobs जा रहे हैं अटाकिंग ऑन सब्सक्राइब से एंगे है छिए गैए नाइटीन शेटी नाइटीन शेटी माइने में इस कुनाल इल्गल मिन उन्हें लिए सोच बच्छे प्री डॉमिरेट मैंने आपको बता दिए कि पहली बात तो यह मैंना लेटी चाप प्रॉपिक करवा दिया है स्मॉल इंडेस्ट्र बढ़ जाएगा इसके अलावा जो छोटे-छोटे चीज़ें इसे बनार्सी साडी हो गया मद्राशी लूंगी हो गया रूमाल हो इनको बनानी के लिए बहुत बारी की चाहिए तो यह machine में नहीं आपको मिल जाएगा ठीक है चले कि पहले पहले फेज में कॉटन डॉमिनेटिंग था दूसे फेज में आपका इरेन स्टील हो गया सीजनल डिमांड ओफ लेबर लिखना है तो यह तीन-चार पॉइंट रसे ठीक है चले तो हमने अलड़ी बचे सारी चीज़े की कवर किया तो यह वाला प्रोटो इंडसलिजेशन फेज वाला बताना है अपने को फिर इंडियन टेक्स्टाइल के बारे में बताना है कि इंडियन टेक्स्टाइल जो है बहुत अच्छे कॉलिटी के थे इन फिर आपको बताना है कि भारत से पहले कॉटन के कपड़े एक्सपोर्ट ह कम हो गए ठीक है और last market of the goods तो बच्छे यही आपका पूरा टॉपिक है यही पूरा चाप्टर है आपको इसको नोट्स अभी सर करवाएंगे आपको प्रिंट कल सर मैं चलता हूं आप से विदा लेता हूं बच्छे all the best for your examinations और बहुत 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 बच्छे अच्छे से करना बढ़ियां से करना हाला कि आपके लिए सर्प्राइज आने वाला है क्या सर्प्राइज है आपको पता चल जाएगा जोग्रफी की मारतिन भी हम लेकर क्या रहे हैं बहुत जल्दी लेकर क्या रहें कल चाहद आपका economy हो करने वाला economy की बात हम करेंगा हमारा जोग्रफी ठीक है चल अब तक लिए बावाए बच्छों ठीक कियर अच्छे रहिए मस रहिए हस रहिए खुश्टे रहिए और कल जिसका आईटी का पेपर है all the best बच्चों मैं बुलाता हूं सर को फटावल से ठीक है बच्छे लोंग अंसर पॉइंटर्स में just in the pointers ठीक है बच्छे in the pointers pointers में लिखे लोंग अंसर सारे कि बच्छे करता हुआ EM झाल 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 प्राख झाल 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 अजय करने के अजय करता है हुआ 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 है हाव वाज आ रही है मेरी एक बार और आखरी बार हम लोग मिल रहे है हिस्ट्री का अब लास्ट चाप्टर होने जा रहा है और वो है प्रिंट कल्चर एंदी मॉडेन वर्ड काफी टाइम से आपकी डिमांड थी कि इस चाप्टर को आप पढ़ा दीजे तो यारी बहुती आसान चाप्टर है और बहुती कॉमेडी का चाप्टर है बहुती कॉमेडी आपको इस चाप्टर में देखने को मिलेगी कुछ ऐसी आपको यही आपको यही आपको यह आपको यहाज आएगा और बहुती उपर से कॉमेड प्लस सिंपल दूसरी वाद है सिंपल मैं इसलिए कह रहा हूं क्यूंकि अभी जो तुम लेके बैठे हो ना किताब एंसी आपनी प्रिंटिंग है प्रिंट हुई है सोचो जब यह एंसी आटी नहीं थी तब पढ़ाई कैसे होती थी थोड़ी बगवास करें अगर हम लोग मिलकर अभी बच्चे आ रहे हैं तक तक मैं आपसे थोड़ा बगवास कर लेता हूं कि तुम लोग सोचो जब अभी तुम लोग पढ़ाई कर रहे हो ठीक है ना तुम लोग का सेंसी आटी किताब है जब एंसी आटी नहीं थी कितना अच्छा था अले सर बहुत अच्छी वात थी बहुत सारे बच्चे यहां चाहेंगे कि सरेंसी आटी नहीं होती तो यह भाई सब कसम से बता रहा हूं मैं इस दुनिया का सबसे बढ़िया है मतलब सबसे चंता मुक्त इंसान होता लेकिन इस एंजी आटी ने एक दम नाक में दम कर रखा है सब अना सोचो यह यह जो आप प्रिंट देख रहे हो हर चीज़ का प्रिंट देखने को मिलता है शर्टों पर प्रिंट देख रहे हो आज का दवाना इतना मॉडन यह वर् प्रिंटिंग कहा कहा हो रही है अब तो इंसान भी अपने यहाँ पर घूदा लगवा देता है त्रिया आइल एक है लगा देगा इतना अपना जो फिकर दता रहें दूसरे दूसरे लड़कियों में इसम पत किया करो समझ रहें कि नहीं एक करा अन्जना कहां से होतं अंजना बता दो उनको यह आएंगे तुम्हाने नौकर बनने के लिए घर बरतन होने तो देदों को धो देंगे तुम्हारे आई यह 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 लोगी चलोगई चलिए तो इससे बाते हैं और तुम लोग क्रिंटिंग देखते हो प्रिंटिंग हाये का अब होती है प्रिंटेंग होती है तो हो र४ करते आज करके तराज है और निक्सर रिखोगी कमें énormémentिक नंख में यह लिखेंगे बड़ी गंदी चीज़े दूनिया में गटिया चीजह किसा पेपर है सर्ट लेकिन क्या करें पेपर में तो ही हमने क्या किया था हमने चित्चि complaining से थी हमने लगार लिखा ता लडवलेटर लिखा था हमने उनंको और कबूतर जरीए re he育ा था का भूतर जा जा-जा कबूतर बड़ा ही कमी नेकला और वह अपनी कबूतरी को देने पहुच गया तो उस तुम्हारा तुम्हारी मेडम कातो कुछ। मं तो यहां पर अभी अपन को क्या समझना है कि किस प्रकार से इस हम देखेंगे इतिहास में किस प्रकार से यहां पर स्टार्ट होती है सबसे मचदार चीज होगी प्रिंटिंग किस प्रकार दो होती है अंग्रेश तो ऐसे हैं अगर मैं English people की बात करूब बिटिश की अंग्लिश तो ऐसे लोग होते हैं जो अगबारों का स्थमाल पता नहीं कहां का टॉइलेट तक में करते हैं तॉइलेट में अब भाइया तॉइलेट गए अब टॉइलेट के बाद लिए था भाई साब स्टार्ट हुई हैं हम लोग इस चैप्टर में आज यहां समझने वाले हैं बास समझ में आ रहे हैं कि नहीं क्लियर है बता लो ठीक है तो भाई अपन लोग यही चीज की शुरुबात करेंगे और बहुत सारी चीजे जो आप आज जान रहे हैं अब तो सोशल मीडिया का जमा बीडिया की बात कर नहीं बात देखेंगे से पेंटिंग में बनने लगी सब चीजें दीवेदी में आएगा चली शुरू करते हैं हम लोग शुरू करते हैं और यहां पर यही समझते हैं कि प्रकार से चीजें जो हैं वह डवलप होना स्टार्ट हुई अब देखो यहां मै यह समया मैं बाओट न्यूस ऑफ देखो किसी दिन की खाबर कैसा जानते हो रस्तर बैल्ट होता है हाव यूट कोब वाट अधिवर्टीजमेंट के बारे में कैसा पता चलता है तुम होल्डिंग देखोगे बैनल लगे होते हैं पी डव्लू के बैनल लगे है थाना कॉन-क तुम कैसे टॉपिक पढ़ रहे हो पता नी जार हम तो वस्कुर्गुरे खा रहे हैं सर और चॉकलेट खा रहे हैं हात में फोन हैं अगर सामने लापटॉप लगा है और मैडम को मेसेज कर रहा हैं बाकी चिप्स खा रहे हैं और अब आम्मी पापा को लग रहा है कि हमारा प् фак्षनी की जरूवत हैं इस से तुमको समझ में आएगा कि अगर हम तुम लिख रहे हो। तो क्यों लिख रहे हो क्यों लिख रहे हो तुमकि तुमको बाद में कभी रिवाई सब्सक्रावार्द इसलिए जहापर जो ऑपser जों तो अब इस pointer समझ पा रहे होगे print का importance कितना है आप क्यों इसके नोट बना रहे हो आप नोट बना रहे हो अकबार पर क्या कर रहे हो इस चैप्टर के अंदर दोस्तों हम लोग तीन चीजों से पढ़ेंगे इस चैप्टर को लोग तीन कॉंसेप्ट में पढ़ने वाले हैं ठीक है क्या what is the history of print पहला जो प्रेक्टर अंदों को डील करने वाले है चाप्टर में वह यह की print की history क्या है कैसा यह इस प्रिंट शुरू हुआ वें दिट शरकुलेट यह प्रींट सरकुलेट कब होना स्टार्ट हुआ and हाव प्रिंट हैस हैं दा help create the modern world और कैसे इस प्रिंट ने हमको modern वर्ड आज क्रियेट करने की हमको मौका दिया है क्लियर है चलिए अब चलिए यहां पर हम लोग पहले समझ लेते हैं कि इस चीज़े शुरू कैसे हो अब थोड़ी थी एक्जाम औरेंटेड बात कर लेते हैं ठीक है और एक्जाम औरेंटेड बात यह है कि सबसे पहले अगर वर्ड चाइना वाल्य सबसे ज़ाधा आगे थे और सबसे पहले कहीं कोई चीज प्रिंट होना शुरू होई अर्लियस्ट डो आज पर नकोरिया और такойा जपान इन पर तो आगे थे चीन वाले होगा और यहां पर दुस्थों हैंड प्रिंटिंग का सिर्टम चलता था ठीटेश थी राइटिंग की वर्ड को बड़ा ध्यान से सुनना यहां पर हैंड प्रिंटिंग की बात हो νकिब हाथ से प्रिंटिंग हो रही है ठीक है तुम अपने हाथ पर रंग लगाए होली पर लगाया और हाथ पर रंग लगाने के बाद जब तुम जाके दिवालों पर इसे लगा देते हो ऐसे कर देते हो तो दिवालों पर छप जाता है ज़र नहीं छपता है समझ रहा हो हैंड प्र printing की बात हो रहे हैं तो सबसे पहले फिर्ट प्रिन्टिट बुखodes जो आई टी वह इस प्रकार से हैंड प्रिंटेट 2 दोस्तों धीदा हैंड प्रिंटिद दोस्तों किटाब theo चाइना में चाइना में यहां पर प्रिंट होना शुरू हुए उसमर्ट तरीका था वो क्या था उस बग तरीका ये था कि पेपर को जो है ना वो क्या करते थे एक लकड़ी की ऊपर ऐसे रगार देते थे लकड़ी पर लगी होती थी क्या इंक लकड़ी पर क्या लगी थी इंक लगी थी और उस इंक पर क्या करते थे ऐसे पेपर लाकर रगार दिया जाता थ कर देते थे उससे क्या होता था जो भी डिजाइन लकडियों पर बना होगा वो क्या होगा वो पेपर पर आ जाएगा वो क्या होगा पेपर पर आ जाएगा दोस्तों इसी को हम लोग क्या कहते हैं इसी को कैलीग्राफी कहते जब इस चीज को डबलिंग या आप लोग काफी स् स्कूर्टमाट Deplicated The Book with accuracy इसी को कैलिग्राफी कहते हैं एक बार प्रिंटेट हो गया आफ कैलिग्राफी बट यहां पर प्रॉब्लम किया थी चाइना में जब यह प्रिंटिंग कर रहे थे ते कौन सी और पीछे से पेंसिल वाज रगाडने लगते होगे है ना आओ तुम्हें एक चीज दिखाए कट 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 करते होगे और देखोगे कि पेपर की उपर वही डिजाइन जो एक की सिक्के बना हुआ है वो बन जाता है वही चीज यहाँ पर होती थी कि लखडी की उपर पेपर यहाँ लिख रहे हो प्रिया आई लव यू अगर ऐसे लिखा तुमने गुट ब्लॉक प्रिंटिंग पर तो पेपर वहां कि पीछे साइड भी छप जाएगा और कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलने लग जाएगा ठीक है आपको लगेगा रहे यह तो ऐसे नहापर ल लिखा पीछे साइड चपके आगया अब पीछे कैसे लिख पाऊगे नहीं लिख पाऊगे तो भाई चाइना में वन साइड़ेट प्रिंटिंग होती थी ठीक है चाइना में जिस प्रकार से किताबों को बनाया जाता था दोस्तों को अकॉर्डियन बुक कहते थे क्या कहते और रगण्रों दोस्तों तो दोस्तों इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा देखो यह यह देखने हो आंपर कि सब्सक्राइब कुछ खूलांवं क्या करने लग है मनें बताये प्राइंब बड़ा ना पुरous था अगर यह दaly Toil इनकी ऐसे लिख जाएगा लिख दिया प्रिया तो प्रिया वैसे लिख जाएगा है ना तो वन साइड़ प्रिंटिंग जो है चाइना में चलती थी और यह था आपका बातें यहां पर आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं वह पता तो पहले चाइना में कैसे चलता समझ में आ गया हां से समझ में आ गया अब क्या हुआ कि चाइना में बहुत एक्सपैंशन होना शुरू हो गया चाइना में प्रिंट बहु को पता हो क्या होता है है ना कि जानते हो ना सुमेल सर्वेस्सेश लिए चाहिस का लिए उसकी लिए examination लागो कर दिया गया कि भाईया हमें अब ब्यूरोक्राइट को अगर सेलेट करना है हमें आई-एस अफसर को सेलेट करना है आई-एस आई-पी-एस आई-ए-स आई-ए-स फिसे इंडियन फॉरस्ट सर्वेश आई-पी-एस हमको इनको सेलेट करना है तो हमको क्या करना लग गए जब सारे लोग तैयारी करने लग गए तो जादा से लिएत्सक्त आपना पड़ गया तो फ्रांब उस्सिं संस्यूरी क्या हुआ फ्याइचिया लोग त्यारी करना चाह रहे थे देइरफूर बॉलिम ौप पृ Democrat लाग तो इंक्रीस तो ज्यादा प्रिंटिंग चाइना में बढ़ने लग गई सेवेंटीन संस्री आते प्रिंट नो लॉंगर यूज्ट जस्ट बाइस कॉलर्स बट और लोग भी प्रिंट को इस्तिमाल करने लग गए बताता हूं कौन कौन अब बताओ यहां तक अभी तक बास समझ में आई की नहीं फिर से एक बार मैं आ चाइना में शुरुआत कीसे होती है अक्रडीयन स्टाइल से हाना वहाँ पर हैंड प्रिंट का सिस्टम चलता है तो चाइना नहीं होता है चाइना में 1595-94 में चाइना में चोरिंट होना शुरू हुई और फिरिंट कैसे ल Shanghai वुट ब्लॉक्स पे हना वुट ब्लॉक्स की मैंने फोटो आपको दिखा दिया किस प्रकार से यहां पर होती थी ठीक है ना अब लेकिन वुट ब्लॉक्स पेक लिमेटेशन थी कि पेपर बड़ा पतला होता था और एक जगह लिख दिया आपने प्रिया तो पीछे चाइना के वाले पेपरों में चाइना वाले पेपर बड़े ऐसे खराब किसम के थे कि अगर आगे लिख दिया तो पीछे सब जाएगा चाइन रखेगा हैंड प्रिंटिंग उसको लोग अकॉर्डियन बुक्स कहते हैं मैंने आपको भी फोटो दिखाया किस प्रकार से अकॉ सब्सक्राइब एक वाणी क्लियर यस और लोट qeve sousैट प्लियर कर शी बिरोक्राइब होता है जो आ आपके बीरोक्राट्स औपिस रिसी सब च्रहें कि लिए यहां तक कि लिए रहे कि नहीं क्लियर है कि तली किया रहा है अच्छा है सबकी लडाई हो जाए कि क्लियर है हुए थीख बहुत बड़िया है तो अब चाइना में प्रिंट का एकस्पाइशन की हुआ एक रिजन दिमांग हो अभी तुम्हें पूछा जाए कि चांड़ेएंग यंदम्स पास्पार्फा पैसिए,, ऐखञ लो या यह जां दो यह सबूसर, अब आईयास का एक्जाम होने लग गया तो भाई क्या होगा उसके लिए टेक्स बुक्स चाहिए किताबे चाहिए तो तो प्रिंट भी और इंक्रीज हो गए अब चाइना में सिर्फ और सिर्फ यहीं लोग नहीं थे जो प्रिंट का इस्तेमाल करेगा नंबर वन का अब इस्तिमाल कर रहे एक McMahon's क rename खरीद रहे थे तो वह इतना माल मने खरीद लिया इतने गचा-इतने का बेच इतना नुकसान इस सब्क Hybrid लिए लिख लिए तो मर्चेंट ने भी क्या किया बुक्स का उन कॉपियों का रजिस्टर का इस्तिमाल करना शुरू किया दूसरा रीडिंग जो है वो एक लेजर अक्टिविटी बन गई अरे भाई साब सर क्या बात कर रहे हैं सोचो जड़ा उस वक्त कोई ऐसा इंस्टाग्राम क चैट करने हाना रात बरात किसी को भेज दिया कोई ऐसा सिस्टम तो था नहीं और पहले क्या होता था भाई लोगों का एंटरेटेंड्मेंट क्या होता था रीडिंग के सर कमाल की बात है हम से 30 पन्ने का एंसी आर्टी का चैप्टर नहीं रीड किया जाता और पहले के बहुत मज़र आता था पढ़ाई को करना किताब पढ़ना उनको बड़ा ही अच्छा लगता था ठीक है ना तो यह किताबों को जो है पढ़ा करते हैं ठीक है इसलिए भी क्या हुआ चाइना में एक्सपैंशन हो गया रीडिंग का प्रिंटिंग का क्योंकि लोगों का पहँ दिए अबहुत पढ़ते आज में आज लाते हैं लोग पढ़ते रहते हैं ट्रेन में चले यह पढ़ना है बस चले यह पर आदांगा चला परने रिक्षा चला पर रीडिंग तो जो जो घु मैं थी वह रीट करने लगी आज के लोग कॉफी पीने जाएंगे सिसीडी तो उधार ऐसे सिसीटी में टेबल होगी एक तरफ तो एक मैडम बैठी होगी एक तरफ रखा वाई दोनों आपस में अलगी गुट्रगु कर रहे हैं इनके पास एक और मैडम बैठी होंगी पूर्सी पैसे लगाए ठीक है वो कुछ नहीं कर रहे हूंगी और एक कॉफी रख ठीक है तो बेसिक लिए क्या हुआ कि चाइना में एक्सपैंशन क्यों हुआ प्रिंट का क्योंकि एक तो यह कि भाया सिवल सर्विस इग्जैमेशन आ गया था उसकी टेक्सबुक्स चाहिए थी कैंडिनेट्स इंक्रीज हो गए और टेक्सबुक्स की दिमांद बढ़ गई और प्रिंटिंग होने लगी तो प्रिंटिंग एक्सपैंशन हो गया इसके अलावा मर्चंट में इस्तेमाल किया ट्रेड इंफॉर्मेशन रखने के लिए इसके अलावा रीडिंग एक लेजर अक्टिविटी हो गई थी लोगों की लोग बढ़ियां एकदम चिलाउट कर प्रिंटिंग लुए और रिच रूमें थी वह क्या करने लगी वह भी सब पढ़ाई कर लगी बासांज सब्सक्राइं अ का consistent है ना हां पहली बु worry छपी ती वो डाइमंड सूत्रा थी ठीकेना डाइमंड शूंतरा कोई नहीं पता हैब लोग कोई और सूत्रा समझ जाओ बात सवज्ए आ रहा की नहीं आ रहे है अब क्या हूआ कि चाइना मेंfernश software एक्सपैंशन हो गया था कि अब डिमांड बहुत बढ़ने लगी थी तो वहां पर टेक्निलोजी आ गए प्रिंट कल्चर अकंपिनिट बाई टेक्निलोजी वेस्टन कंट्रीज में आप देखोगे वहां पर मेकैनिकल प्रिंटिंग चल रही थी मेकैनिकल मशीन से प्रिंटि कल्चर अभी तक यहां प्रिंटिंग कैसी हो रही थी यहां पर अभी तक हैंड प्रिंटिंग हो रही थी हो रही कि नहीं हो रही है हां सर हैंड प्रिंटिंग हो रही है कैसे वुट ब्लॉक के तुरू हो रही थी हाना वुट ब्लॉक लगा कि उसक्यूपर एक बार पेपर प्रिंटिंग चल रही थी हैंड प्रिंटिंग हाँ से प्रिंटिंग कर रहे हैं लोग मशीन से प्रिंटिंग नहीं हो रही थी एक होती है मशीन में आपने पेपर डाला मशीन कंदर गया अगबार छपके आ गया यह मेकैनिकल प्रिंटिंग मशीन प्रिंटिंग हैंड प्रिं नहीं बात समझ में आ गया तो अब ये तो हो गई चाइना की बात हम जपान की बात करेंगे ज़रा सुनिए चाइना समझ में आ गया अवं जपान की बात करेंगे जपान में ज्यादा कुछ है नहीं जपान में क्या हुआ कि भाई जो बुद्धिस मिश्णरी ती बुद्धिस बुद्धिस मिशनरी जो हैं वह एनटोब्स मिशनरी दूसरे कंट्री से फ्लाती तो बुद्धिस करेंगे जापान की ओल्डेस जापनीज बुक के बारे में जो की 1868 में दोस्तों क्या होई थी ठीक है ना 1868 में क्या सी प्रिंट करी गई थी क्या नाम था डायमंड सूत्रा नाम था क्या नाम था डायमंड सूत्रा इसमें 6 यहां पर आपको देखने को मिल रहेंगे बास समझ में आ गया क्लियर है क्लियर है आपर तो इस तरह जापान में यहां पर प्रिंटिंग चली ठीक है इसके अलाबा देखेंगे आप तो पिक्चर्स भी प्रिंट करने लग गए किस पे अब इतनी टेक्नोलोजी एडवांस हो मैं चैनर प्रिंटिंग आ ग तो मैंकानिकल प्रिंटिंग में देखा गया शिभकाइब कर individually कर दे रहुtones के आपते इसको बोलता है लो follow पत्तर बेगम समझ रहों यह सब ही अमेरों तो भाई क्या हुआ कि आपको आजकल यह वाले कार्ट भी देखने को मिलते हैं है कि यह आख इसके लाब अब प्लेइंग कार्ट स्क्राइब हो सब्सक्राइब पर प्रिंटिंग करते हो नहीं करेंसी की आंसरेंटीं के published books were cheap and abundant अब जपान में उस वक्त देखोगे तो मेडिवल टाइम में किताबे बड़ी अब जबन्न हो गई थी और बुक्स बड़ी चीप हो गई थी विकॉज कि अब यहां पर प्रिंटिंग मशीन के थूफ हो जने लग गई थी ठीक ना बासुद में आगया आगे देखिए अब क्या हुआ प्रिंटिंग विजुओल मैटेरियल स्टाटट अब विजूल मैटेर यह जिसá बसे फ्लरिशिंग अर्बन सेंटर में गया तो हम लिए प्रिंटिंग लिश्ज एक क्यों इंदर क्रक्राइब निए विए सबसे पहले क्या है है ठीड है टीक यह बात यह प्रिंटिंग उसके बाद है खाली ये पहले पेपर पेपहो रही थी उसके बाद यहीं टेक्स्टिक कहा ंवने लगए फिर देखा क्या होने लगई फिर और भी आ गी आया खिक्रण सर्थ बच्छर्ण ऑप करोगे तो किर अभर बनाते वह उपनी आर्ट बनाते वो डिखास आप वो राइन नीमते है फैने लोग लोग दिखाते रहली ड्राइंग रहाँ यह देते थो नदर अब पेंटें 훨씬 को दो अर्बन कल्चर जो है पेंटिंग्स कंदर यहां पर दिखाये लगा इसके लाबाँ आर्टिस्ट यहां पर अपने बहुत सारी पेंटिंग दूराया लग गए कोटींस क्या है कोटींस बेसिकली प्रॉस्टिटूट्स की बात हो रही है ठीक है तो वह भी यहां पर इन इन पैंटिंग्स की थुख उन्टे षपारे में भी बताया जाये लग घया ठीक है टी house gatherings अब टी हाउस गयाज की ituची लगी लगी लायज भी लाइबरान बॉक स्टोर्स आंट प्ल इंच में तया बॉक स्टोर्स इतना क्यों पढ़ रहे हैं मत पड़ो भाई फिलियर है यहां पर है बास समझ में आ गई कि अब क्या हुआ कि यही प्रिंट योक वो यूरोप पहुंचा ठीक है प्रिंट जो है वो यूरोप में स्टाट अविद्व चाइना की बात कर रहे थे चाइना कोरिया जैपैन सब की बात कर रहे हैं अब हम बता रहे हैं पार्ट टू स्टार्ट हो गया प्रिंट कम्स टू यूरोप अब यहां पर समझो पहले हुआ क्या एक व्यक्ति का नाम है मार्को पोलो उसका नाम सामने आता है मार्को पोलो इटली को बिलॉंग करता है मार्को पोलो गया कहां पर ओब यह बोड़े चाना लो गया तो वहां से क्या लेकिए है ट्रीव पहुंच गया तो चाइना में वूड-blog टेक्निलोजी चल रही थी बताया मैंने आपको तो मार्को पोलो जब ही गया चाइना तो यह वापस आया चाइना से कब 2095 में ध्यान रखना जब ही रिटर्ण हुआ वह इंपोर्टेंट यह एक कई बार एक्जाम में पूछा गया है मार्को पोलो रिटर्ण फ्रॉम चाइन इन डैश यह फिलिंदा ब्लैंक माया है इन विच यह ऐसा गया है ठीक है 1295 में मार्को पोलो यह गया यह एक ट्रावलर था तो यह चाइना पहुंचा चाइना में उस तेक्निलोजी की बारे में उसने पढ़ा जाना और वो टेक्निलोजी को लेके वापस आया अब ही तक यहां पर क्या हो रहा था मैंूरोक में यानि की अपने हाँस से वें लिखना मैं度 द्रोप में चाइना से क्या पहुंची वुट ब्लॉक टेक्निलोजी तो अब क्या था अब लिखना थोड़ा आसान हो गया भाई एक एक किताब लिखो गया लकड़ी की उपर रख के रहा दिया मसल दिया ऐसे पूरा का पूरा छप जाता का अगबार की उपर पेज की उपर टीक है तो यह चीज यहाँ पाई होने लगी अब लगजरी लोग थे बढ़े लोग्जरी एलीट बड़े अमीर तो टीक है वह अभी लिखना बड़ी मुश्किल की बात हो थी जिया हाथ से कोई चीज लिखना बहुत टाइम टेकिंग प्रोसस है वहनत वाल आ काम है कोई च तो मेहनत लगती दी इसलिए उसके पैसे भी जादा होते थे तो जो लग्जरी एलिट क्लास के लोग थे अमीर तपका जो था वो तो उसी मारा भया नहीं सब प्रिंटेंग मज़ा नहीं आता आज कर लोग कहते न अरे यार यह यह मशीन मशीन के बने कपड़े मज़ा नहीं अच्छा लगता है और बुटीक के वर्क महंगा भी होता है है क्योंकि आदमी हाथ से काम कर रहा है एक बुनाई हाथ से कर रहा है समझ रहे हो तो भाई इसी तरह से हैंड जो बुक्स थी वह एक्सपेंसिव थी वह महंगी थी और वह एनेमल के स्किन पर लिखी जाती थी ठ इंक्रीस नहीं लगी बुक्स एलर्स-अल्वर नियुरोग डिगेक अब देखो क्या हुआ कि एव्योप में क्याव डिमांड ज्मैंक गन्स ईडिकाब कर wen के बॉक्स एमक्र डिमांड इसलिए बिदे कार मों बीदिए उर्स किसे जर्टिग Dangal कर रहों उपक्सण कर बॉक् वाइटर्स जो थे जो बहुत अच्छी स्किल्स रखते लिखने की नॉट ओनली इंप्लॉइड वेल्दी और इंफ्लॉइंशल पैटरॉंस बट इंक्रीजिंगली बाइब बॉक्सेलर्स अल्सो तो जिनकी हैंड्राइटिंग बड़ी उच्छी थी उन वाइटर्स को तो वे अब देखिए लेकिन इसकी लिमिटेशन क्या थी इस वाले टेक्नोलोजी क्या लिमिटेशन थी सप्लाइ स्टिल लेस हाई ले तो आये लेकिन सप्लाइ अभी भी यूरोप के इंदर बहुत जगा कम थी प्रोडक्शन अभी भी इतना नहीं हो रहा था कि सब की नीट को अब भी आपको चीज कॉपी कर भी रहो बड़ाई टाइम लगता है बड़ाई लबोरियस टाइम बड़ाई महनत वाला काम है और टाइम कंजूमिंग भी होता है ठीक है मैनू स्कृप्स वे फ्रजाइल जो मैनू स्कृप्स थी बड़ी फ्रजाइल थी मतलब बड़ी बड़ाई मैनूरी लिखी गई थी हरा मैनूरी रिटेन ऐसा होता था जब कोई चीज तो मैनूरी लिखोगे तो अविसली उसका टाइम कंजूमिंग जदा होगा भले ही मैनू स्कृप्स कौन इस्तिमाल करता था अलीट क्लास के लोग इस्तिमाल करते थे अमीर तपका के ल स्कृप्स लिया और उसे कॉपी करता जा रहा है वह अतना आसान काम नहीं है ताइंग कंसुमिंग प्रोसेस भी कॉपी करना ठीक है मैनूसक्रफ बहुत फ्रजाइल होती है अगबार में है पेपर भी लिखी है पर फट सकता है पेपर मुड़ सकता है पानी बरस गया तो ग आ गया तो डिमांड जो है अब क्या थी कि भाईया हमको कुछ ऐसा चाहिए नीट फॉर क्विकर एंड चीपर प्रोडक्शन टेक्स्ट किस प्रकार से लोगों की डिमांड बढ़ रही थी समझ रहे हो लोग ज्यादा आप किताबों को डिमांड कर रहे थे ज्यादा किताब छब पाएं जादा जादा किताब चब पाएंगी तो जादा से जादा लोगों तक पहुंचंगी यह घूहांड है जवहां इसा उन strawberry और यह त जर्मनी जगाह स्ट्रेट्सबरी यहाँ पर फ़र्स्ट नोन प्रिंटिंग प्रेस 1430 में आकर स्ब्लिश कहानी कुल्म लागे सिंपल सी थी अभी तक की क्या कहानी थी दोस्तों कहानी सर अभी तक की यह थी देखेगा कि भाई कोई चीज चाइना में स्टार्ट हुई चाइन प्लिए हां सर आप क्या हुआ चाइना में चाइना में क्या हुआ डिमान बढ़ गई चाय में जाना में बढ़ी प्रिकॉज डिमांग बढ़ी क्यूम बढ़ी विकाउस और धी आय टेक्स बुक्स प्रिंटिंग भी टेक्स बुक्स प्रिंटिंग भी क्या हो गई वो भी बढ़ गई ठीक है यहां तक समझ में आ गया कि यहां तक समझ में आ गया कि नहीं समझ में आ गया कि चलना था मैनूस्क्रिप्ट चल रहा था मैनूस्क्रिप्ट चीज़ें हाथ से लिखना ठीक है यहां पर डिमान बढ़ गई जब यहां पर दिमान बढ़ी तो आप ऐसी टेक्नोलोजी की जरूबत थी जो हमाई जाधा जल्दी जल्दी चीजों को कर पाए पबलिश कर अब देखो प्रिंटिंग प्रेस आ गई अब प्रेस आ गई यह नहीं कि अब मशीन से प्रिंटिंग होगी अब मशीन से प्रिंटिंग होगी यहाँ पर हाथ से हो रही है यहाँ पर हैंस से हो रही है ठीक है और यहाँ पर अब मशीन से यहां तक बात्सांद में आ गई अभी कि यहां तक क्लियर हो गया कि यहां तक की बात समझ में आ गई सिंपल क्रिस्टल क्लियर और भी थी से हमने देखी चाइना की दो हो गई हमने बीट में जापान भी देखा था हमने जापान भी देखा था मार्को पोलो की बात दाई थी वैने आपको कैसे मार्को पोलो ने किया हमने जपान में देख लिया था यहां तक बात सब्सक्राइब क्लियर है कि इस इस क्लियर नाँ अब बदाइए यह क्रिस्टल यह स्लाइड क्लियर हो गई क्या एक बच्चे ने कुछ डाउट पूछा पढ़न नहीं पाया फिर ते पूछो कि मार्को पोलो वाला ठीक है वो तो बताई दिया तुमको समाथ बीच में उसलने आपको बीच में तो बता रहा हूं क्या पढ़ा ठीक है कि क्लियर है जापार ने बढ़ाया था तुमको बुद्धिस मिशनरीज थी बुद्धिस मिशनरीज ले गई टेक्नलोजी को ठीक है तो गुटनबर की बात करेंगे तो गुटनबर के बारे मैं आपको बताया कि भाई जब डिमांड बहुत बढ़ गई थी कि हमको क्विकली किताबों को प्रोड्यूस करना है तो भाईया टेक्नलोजी आई और टेक्नलोजी का ऐसा कुछ था कि फर्स्ट नोन प्रिंटिंग प्रेस 1430 में स्टाबलेश हो जाती है जोहांस गुटनबर्ग के द्वारा जर्मनी में और फिर किताबों की टेक्स बुक्स की प्रिंटिंग बहुत श्यादा स्पीट से हो जाई लगत ख़ए था इसकी आ ने भी कि आपको लगेगा सर तीन सालों से देख स्वास्टी कॉपी बन पाई इसकी अरे बहुत बड़ी बात थी उस वक्त के लिए क्योंकि उस वक्त इतनी फास्ट मशीन भी नहीं थी ठीक है ना तो जोहांस गुटिनबर्ग ने जर्मनी में क्या था जर्मनी में फर्स्ट चपी दी बाइबल और उसकी वनेटी कॉपी स्थीन सालों बित्माई थी ठीक है अब गुटिनबर्ग जो है यह एक्चुली कोई राइटर या कोई कोई बहुत बड़ा ऐसे राइटर नहीं था यह सं था मर्चेंट का एक व्यापारी का लड़का था अग्रिकल्चर खेती बाड़ी करता था ठीक है अब इसके पास दो प्रकार के खेत थे एक था वाइन खेत और एक था ओलिव खेत वाइन खेत में वाइन का प्रेस फॉर्म किया गया और और ऑलिव प्रेस ऑलिव की जो ऑलिव खेती होती रिये उस ऑलिव खेत से जो ऑलिव निकलता है उसकी इंक बनाई गई तो ऑलिव प्रेस बन गया ठीक है और वाइन की खेती से वाइन जो है वहां से वाइन की प्रेश इंक निकल गई तो वहां से वाइन प्रेस तो इस तरह से उसमें लेंड पॉलिशिंग स्टोंज एंड वाइन बड़िया गोल्स्मिट तो बेसिकली जौहांस गुटनबर्ग कहीं भी ऐसा नहीं था कि वह यह प्रिंटिंग प्रेस बनाना चाहता था उसके बस मैंन में आइडिया आया क्यों नहीं इस ओलिफ से इंक का स्तमाल करूं इंक लू 1550 से लेकर 1550 का वह दौर था जब प्रिंटिंग प्रेस जो है अब यूरोप में बढ़ने लग गई जो आइडिया जौहांस गुटनबर्ग को आया था वह अब जगह जगह उस तरह से प्रिंटिंग प्रेस जवलब होने लगी और अब ज्यादा ज्यादा प्रिंटिंग प पर प्रिंट हुआ तो देखो किस प्रकार से यहां पर जो हैंड प्रिंटिंग अभी तक चाइना में चल रही थी वुट ब्लॉक टेक्निलोजी के थूँ वह अब कनवर्ट होके मेंकनिकल प्रिंटिंग यहां पर भी हो गई थी ठीक ना तो पूरे ये यॉरोप में चला औ भी आने लग गई थी बासर ना गया है है अब क्या हुआ कि अब वाट वाज दप्रिंट में रिवोलुशन कैसे हुआ जैसे आप पर देखो गया अलग सर्ने रिवोलुशन किया एडुकेशन के प्राइस बैचेस के प्राइस इद्दम कम कर दिए फ्री आफ कॉस्ट वैसे ही प्रिंट में क्या रिवोलुशन हुआ भाई पहले लोग किताब नहीं पढ़ पाते थे क्यों किताबे महंगी होती थी क्योंकि हाथ से लिखी जाती थी तो जो एलीट इंसान होता था बड़ा आदमी था वही खाली किताब पढ़ पाता था या पहला बड़ा जो अ अब वह सस्ती हो गई पहले किताबे मैनूस्क्रिप्ट से लिखी गई तो महंगी थी अब वहीं चीज़े मशीन से लिखी जाएंगी तो सस्ती हो जाएंगी जितना कॉपी एक इंसान लिखेगा एक साल में पता चला एक दिन के अंदर उत्तली कॉपी छक्ये निकला आएं मासान हुआ है कि नहीं हारी है् यह रहे है देखेशन नूव बॉलस्टे करने का नया तरीका आ गया संब्सक्रियूपटिंग दूसरा पीपल्र किताबे है तो लोग जाधा इन्फॉर्मेटिव हो लग गई थे लोगों को किताबों के थुरू बहुत नॉलेज होने लग ग new perception to people to look at things मतलब अब किताब की पढ़ने के ऐसे लोगों को जानकारी मिली तो पहले लोग अंजान थे जैसे पर पहले लोगों को पता ही नहीं था पता भी था तो खाली मुझे सुना हुआ था लिखा कहीं नहीं था लेकिन बुक्स आई हो जब लोगों ने उसको पढ़ना शुरू किया तो लोगों का नजरिया बदल गया चीजों को देखने का अच्छा ऐसा होता है अभी आप भी एंसे र्चाक्रपी पढ़ रहा हो तो आपका भी नजरीया बहुत सारी चीजों को देखने बदल गया होगा डिखने का क्या वोलीशन के बहुत सारी नई तरीकिया बुक्स स्के लावा नमबर टू पीपल काफी ज़दा इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजविन होने लग गए और नमबर थी लोगों का जो परसेप्शन था लोगों का जो नजरिया था चीजों को देखने का वह यहां पर बदल गया था ठीक है और साथ में क्या हुआ बार रेवोलुशन में क्या होगा प्रिंटिंग की बुक की कउस्ट कम हो गई जैसा कि यहां पर आपके बैचलर्स की कौस्ट काम हो गई ताइम जो रिक्वाइड था किताब लिखने का वह कम हो गया क्यूंकि अब चीजे मशीन से प्रिंट हो रही थी लेबर जो रिक्वार् सब्सक्राइब आपको फिर से पढ़ाई अब से लेकर जहां मने आपको चैना एंड किया था य। यह उर्प एंड किया था वह यह कि प्रिंट में recommendation ना है में revolution हुआ तो में चीज क्या है कि जो guttenberg press बनी इस Gutenberg pres ने हर सिस में एक दम क्या कर दिया हर चीज को एक दम रापचिक कर दिया और उपि कर दिया एक दम रापचिक हो गई चीजे रापचिक थेके अब राप्चिक कैसे हो गई चीजों का प्रडक्शन जल्दी होने लग गया किताब जल्दी शपने लग गई जो महीं किताब वह दी सस्ती हो गई लोगों की इन्फरमिशन बनने लग लोग नॉलिज गैधरिंग होने लगे लोगों का नजरिया बनने लगया टाइम र लगया यह सअर्नों कर दोंबर चल्दी से प्वाइं क्लियर हो गया अधिक है चलो है आगया अब इसका इंपैट क्या देखने को मिला जब ज्याद किताबे आगें तो इंपैट क्या होगा ज्यादा सी बात है जब जब ज्यादा बुक्स आ जाएंगी मार्केट में तो ज्यादा लोग पढ़ने लगेंगे इमर्जेंस ऑफ रिडिंग कल्चर हो गया यानि लोगों को पढ़ने की आदत होने लगी रीडिंग जो है वह एलीट लोग करते थे और कॉमन फीपल खाली सुनता था और और ली खाली सुनता था रीडिंग जो है वह अमीर इंसान करता था क्यूंकि किताबे जो हैं वह अम कि वह सुनने लगता कैसे सुनेगा बैलेट किसी राजाही कहानी की बात हो रही है जहासी की राणी कहानी कहानी बात हो रही है तो हर बोले हर बोले हर बोले हर बुंदेले हर बोले मुंदेलों की जबान से सुनी हमने कहानी थी खूब लड़ी मर्दानी वह तो जहासी वाली हो गई फोग टेल्स यह सब तीज आ गई तो नॉलेज्ज जो है वो ट्रांसफर होने लगी हाना जो लोग पढ़नी पाते थे वह एट लीस सुन सकते थे वो लोग सुन शकते थे पहले तो लोग सुनीन साथ थे आती है कि देखो लिट्रेसी युरोप में बहुत कम थी एक सबाल होता है कि ले सब्सक्राइब पर में पाते थे तो कैसे सब्सक्राइब यूरोप में डिवलप हो गया बड़ा सवाल यह सबढ़ना यूरोप के अंदर लिटरसी कम थी इतने लोग पढ़े लेखे नहीं थे तो भाईया कैसे वहां पर प्रिंट कल्चर आ गया यह सवाल है पहना पॉइंट लिस्निंग टू रेसिटेशन और बुक्स इवन कुड अब जो लोग कहानी सुना रहे हैं से मैंने सुनाया तुमको भी हर बोले हर बोलो बुंदरों की जवान से सुनी हमने कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जहासी वाली रानी थी यह अभी ज़ोग बोलते थे अब यहीं चीज़े किताबों में छपने लग गई ठीक है अब इसाएसी कहानिया लोग बताने लग गए ठीक है तो बेसिकली देखो किस प्रकार से हैं यहाँ पर जब बता रहें आपको कि भाई यूरोप में जो लिट्रेसी है वह बहुत ज़्यादा कम हो गई थी अब लाग्ष कैसे माँ पर आया लोगों को कहानिया सुना सुना क के लोगों को क्या कि अबताया गया रिसाइट किए चीजे को किता07 के बताया गया तो आउटकम यह था कि अभी तक जो भी यहां पर ओरल कल्चर था अभी तक जो लोग खाली सुनते थे हर बोले वंदेलों की जबान से सुनी हमने कहानी थी लेकिन अब जब रही चीजें किताबों में आ गई तो अब ये प्रिंट कल्चर में कंवर्ट हो गया खिए प्रिंट कल्चर में लिखें लगे मतलब जो अभी तक पॉबलिक और पबलिक थी hearing public थी वह reading public में convert हो रही थी जो नहीं पढ़ पा रही थी वह दूसरे से सुन रही थी चीज़ों को इस तरह से यहां पर चीज़ें चेंज होए लगे तो अब यह की नेक्स आता है अब बहुत इंपोर्टन पॉइंट है देखो आप क्या हुआ जब प्रिंट कल्चर आ गया यानि चीज़े छपने लग गई लोगों को सोचना दरा लॉजिक लगाओ अगर तुम लॉजिक लगाओ उस चीज़ की कि भाया जब नया प्रिंट कल्चर आ जाएगा यानि हर अब इससे क्या हुआ जब लोगों को यह आई यह फ्रीडम मिल गई यह लोगों का फिडम थी प्रिंट कल्चर की वैसे जो आ गई कि भाया हम नए आइडिया आने लग गए नए चीज़े आने लगी और कोई भी आदमी कोई भी शपवा देता था उसके दिमाग में जो आइडिया इसको लिखवाने लग गए अकबारों में किताबों में अब दिक्क्त दिया आ गए से फियर क्यों बोल रहे हैं यह है कि भाईया अब भाई साब पहले क्या होता था पहले प्रिंट कल्चर था नहीं मान लो सरकार कुछ गरत काम कर रही है राजा को ठीक्ठा काम में ऐसा थोड़ी हो पाएगा गाली देरी पाएंगे हम लोग मतलब कि उस वक्त के लोग लेकिन अब जो प्रिंट कल्चर आ गया तो अब जो अगर किसी को किसी राजा से दिक्कत हो रही है तो आदमी राजा खिलाफ इतनम कापी किताब में लिख दिया अगवारों शपव आप में लिखवा दिया पहले जब प्रिंट कल्चर नहीं था तो कुछ नहीं कर सकता आदमी को बड़ा खुस्सा आया उसने आदमी ने बहुत ही मनी मन गालिया नहीं हो चुपो गया इससे लिए कुछ कर भी नहीं निकालता था बढ़ास निकालने गई तरीका तरीका था लेकिन अब क्या हुआ बाद में बाद में क्या हुआ जब यह प्रिंट कल्चर आ गया दिक्कत ही हो गई कि इनसान कुछ भी लिखवा सकता है सरकार के अगेंस बोल सकता है तो सरकार को लगने लगया कि एक दूसरे के धरम के खिलाफ लोग मोने लग जाएंगे चापने लेकिन अब जो है लोग वह चर्शी खिलाब भी यहां पर आवाज उठाएने लग गए सो प्रिंटेट मैसेज इस पीपल गॉट पर सुविड़ी तो अब जब इस तरह की बाते आई तो अब लोग सोचने लग गया कि चर्श ऐसा क्यों कर रहा है थाना मान लोग चर्श य सब्सक्राइब करने वाला कि हम कोई खलत जवाब नहीं कर सकते हैं तो लोगों को सोचने का नजरिया बदला अब लोग सोचने पड़ गए यहां यह बात कैसे राजा ने कह दिया I can do no wrong तो राजा कोन होता है डिसाइट करने वाला कि उसने काम गलत किया है कि नहीं किया है राजा किसे डिसाइट करें गए कि बास अधारी आपको तो भाई क्या हुआ कि फियर और प्रिंट कर आ गया तो प्रिंट कल्चर से दोस्तों फियर यह हो गया कि कहीं ऐसा ना हो कि भाई लोग के जो आईडियास है यह जो लोग अथोरिटी के अगेंस सोच नहें उसको लि कि बास embedded a a green culture not accepted by everyone अब बात यह आती है कि print culture जो है सब लोग ने accept नहीं किया समझ मारा क्यू ओविरसी बात है हर किसी ने print culture को accept नहीं किया if no control on what was to be printed अगर कोई कंट्रोल नहीं किया गया कि क्या प्रेंट होना चाहिए और प्रेंट नहीं होना चाहिए तो लोग कुछ भी एकदम कुछ भी रेबेलियस चीजें लिख सकते हैं और इर्रिजस थाट्स लिख सकते हैं बिना मतलब सरपैर बातें लिख सकते हैं ठीक है प्रिंट रेविलियस हो जाएंगे इर्रिलीजस अगर शपने लग गए तो एक्चुली में जो वैल्यूवल प्रिंट्स हैं वो भी अपनी वैल्यू खो देंगे भई पहले जो किताब शपके आई आदनी पहले बड़ा वहता अगबार किसी ना किसी पार्टी को फिवर करके लिखे आते हैं ठीक है तो अगर कुछ भी प्रिंट कल्चर में छप्ता गया तो एक्चुली में वह प्रिंट जो वैल्यूबल है वह अपनी वैल्यू खो देंगे एक दिक्कत ही हो गई क्रिटिसम ऑफॉरिटीज होने लग जाएगा तो प्रॉबलम यहां पर यही थे कि सब लोग ने कर इस प्रिंट कल्चर को एक्सेप्ट नहीं किया अब एक्जामपल आता है जैसे फिप्टीन सेवेंटीन इंपोर्टन कहानी यह सुन लो एक व्यक्ति था मार्टन लूथर किंग उसने अपनी किताब लिखी 95 थीसे थीए ना उसमें किताब का नाम है यह 95 थीसे सब्सक्राइब कर रहा है यह कौन सी बात है कि तुम ऐसा करोगे तो तुम्हें यूवल गोटु हेल इफ यूवल दू दिस यूवल गोटु हैवन यह कौन सी बात है मार्टन लूथर किंग ने चर्च की प्राक्टिस को किताब में लिखा उसको जब लोगों ने पढ़ा तो लोगों का नजरिया पते ने लगा लोगों लगा यार लूब मार्टन लूथर किंग तो बात सभी कर रहा है यह चर्च ऐसी बाते क्यों कर सकता है चर्च अपने आप किसे डिसाइड करेगा क्या सभी क्या गलत तो मार्टन लूथर किंग की किताब की वज़े से काफी ज़्यादा चेंज़ेस देखने को मिल लहे थे इंपक्त देखोगे 5000 कॉपी जो है वो इसकी सेल हो गई थी और कभी क्या हुआ कि किसी को आग लगा नहीं है अगर तो मार्टन लूथर किंग की एक कॉपी चर्च के ज़ी लटका दिया चर्च वैसे कूट साया बैठा हुआ है मार्टन लूथर किंग से क्योंकि वार्टन लूथर ऐब वाई बादन लूथर चीज कि घ्य खिलाफी घूट रहा था वह रीजनेबिल्टी ज में तो रही है रिजनेवल रॉचनेल और चर्च लिडिज को रिच कर दिए चर्श के खिलाफ लिख दिया जिससे बहुत नाखोष हो गया ठीक है ना और इस वजए से जब कुछ लोगों की बखुट की लोकुछ लोगों को पढ़ा तो लोगों का नजर्यां बदल गया चर्च को लेकर जब लोगों का नजर्यां बदल गया the cause of मार्टिन लूथर किंग क्रिश्चानिटी बिवाइड आ गया और कुछ लोग scenario कि चैलेंज जो समय किया था उसको मानन लग गए कि कि यहां लूथर किंग सही बोल रहा है और कुछ लोग नहीं मानें इस वज़ाए से क्रिश्चंज के अंदर क्या हुँआ एक डिवाइड हो दो गशिए और क्रिश्शन बट गए ये बटवार्व बटवारा प्रिंट कल्टर की सभा सूची आप कितनी बड़ी बात है कि कितनी बड़ी बात है है कि बीकल्ट कल्च री वजए से ये व Commerce ऑंग भार ये है है हो विट् готов यह यह आग आई अब में आपर क्या हुआ एक व्यक्ति और था जिसका नाम था मैनुचियो यह इटली का था और इसने भी चर्च अगेंस काफी कुछ बोल दिया इसने बाइबल पढ़ी तो इसने भी चर्च एक बाइबल के खिलाब बहुत साथ चीज़े बोल दी डिसेंटर्स कौन होते हैं जो अगेंस ने बोलते हैं इसने भगवान गौड और क्रियेशन के अगेंस्ट साफी उल्टा सिथा बोल दिया ठीक है रेमन कैथलिक नोमन कैथलिक चर्च गट आंगरी और इससे रोमन कैथलिक बड़े गुस्से हो गए क्या आदमी है क्या बोल रहा है सब और मैनुश्यों को लेके एक्जिगूट क ऐसी एक इंडेक्स बना दिया जुको बोलते हैं इंडेक्स और प्रोभ अवड़े बॉक सब्सक्रम 1558 1558 से भाई जो भी एसली किताब होगी जो च société की अथारीटीज को चालेंज कर रही है जो चर्ष की बारे में अगेंस्ट बोल रही है तो उस किताब को इस इंडेक्स के अंदर डाल दिया रहा है कि ये किताब प्रहिबिटर किताब है इसे कोई नहीं पढ़ेगा अब सुचो चर्ष को इतना डर बनने लगा चासकर ड़ने लग गया चर्श ने ऐसी किताबों को जो उनके अथोर्टिस को चैलेंज कर रहा था उन किताबों को ऐसे सूची में डाल दिया क्लियर है क्लियर है बास समझ में आ गया कि यहां तक बास समझने आ गई चलिए आगे आजीए नेक्स्ट अब 17 और 18 सेंचरी आते आते देखोगे कि लिट्रेसी रिट काफी बढ़ने लग गया था हना और जगे जगे आपको देखने को मिलेगा कि चर्चिस थे उन्होंने स्कूल्स खोल दिये थे ठीक है डिफरेंट गरीब तक्के के लोग भी अपढ़ने लग गए थे और एक तरह से अब रीडिंग मेनिया रीडिंग मनिया मतलब रीड करने के लो खुमारी है वह बढ़ने लग गई थी तिए अब नए फॉर्म जो पॉपुलेट डिटरेचर आगे अब सारी खाली ऐसा नहीं था कि इतने लग गए जैसे फॉर एक्जांपल देखिए अलमनाक ये एक रिचुवल केलेंडर है ठीक है ना रिचुवल केलेंडर है एंटरेटेन्मेंट बुक्स रीज आउट टू और्डिनरी बुक्स अब लोग जो है एक तो यह हो गया अलमनाक छपने लग गया रिचुवल ठीक है पैँपुस केःते उनको क्या बोलते थे रिचुवल के भी तीर इएंग्लाइंड में यह पैनी बूस बिक करती थी। हे इसको में लोग चाप बूग्स बी कहते हैं इनको चाप मैंन क्यारी करता था क्यों कि यह नीं पेक्वलत घुप यह किताब बहुत ही दा चीप होथी थी कितनी चीप होती है किए एक Pan यहां पर आपको वर्ड ब्लू दिख रहा है अब यह बहुत ही लो प्राइस भुक्स थी लो क्वालिटी की पेपर लगे दिसमें और यह ब्लू कलर के उसका कवर था ठीक है तो बेसिक लिए यहां पर इस प्रकार के डिफरेंट डिफरेंट लिट्रेचर शपने लगने थे सि लावा और भी चलेगी चीजें थी जो छप रही थी जैसे क्या प्रियोडिकल प्रेस यानि टाइम टाइम पे जो अगबार छपते हैं प्रियोडिकल प्रेस चपते हैं वो छप रहे थे एटीन सेंचुरी में जिसमें अब करेंट अफेर्स एंटर्टेन्मेंट यह सब तक पहुंच रहा है थे एंटेजन मेडिवल में साइंटिफेक टेक्स यहां पर कंपाईल करें लगे जो उस वक्त के इंटर्टेंट्रामा डिवरा यहां पर तो पहुंच रही है तो किस प्रकार से यहां पर किताब तैप के लिटरेचर जो है वो छफशन रुचे रही है कितने अलगले टाइप की लिटरेचर जो है वो छपने लग गए अब लिटरेचर छप रहे थे बहुत सारे ऐसे थिंकर से जो काफी ज़्यादा अब यहाँ पर क्या हुआ लेखे और मीड़ एटीन संचुरी एक कॉमन बिलीफ यह आ घ्या लोगों गंदर कि जो प्रिंटिंग है वो एक जरिया है जिसके टुरू हम प्रोग्रेस कर सकते हैं ठीक है ना हम एन्लाइटेग्मेंट कर सकते हैं और हम progress कर सकते हैं हम यह दोनों चीज़ें किताबों के तुरू कर सकते हैं ठीके अब इन किताबों में यह जो बुक्स छप रही थी तो अब बुक्स को लेकर तीन लिव साव है क्या है क्या बिलीफ थे थे ठी सरी पॉस्सिबल के टो दुनिया बदल सकती क्यों कियो आज भी आप दो आज कुंकि पुर रहा हो जाओगे मिलेगेprem आप ज़र्या दोनिया को देखने का पर आप पहले लिखिफिंध होगे मिलाइट करोगे तो गतार बहुत कार्य देना आप क्या कर रहा हो मुझसे ले ने रहे हो आप इतना पढ़ाई को किउंसे थ데 ठाव सकती है लोगों बना भाध्य। की लिटरेट सोसाइटी फ्रम डिवर्ट डिसपोटेजम डिसपोटेजम मतलब क्या हो गया ऐसा राजा जो डिस्पोटिक रूल फॉलोग अंसलब विड़ाओट एनी रीजन विदाओट अन्य कुछ भी काम करता है तो लिबरेट सुसाइटी फॉर्म डिस्पॉर्ट इसम से बचा सकते हैं इसके लावा ब्रिंग टाइम बेन रीजन इंटिलेक्ट वूट रूल ऐसा हम किताबों की सुरू कर सकते हैं कि लोग पहले क्या था पहले एक दम अंधभक्ती होती थी पहले तो ह लोगों ने रीजन करना स्टार्ट किया इंटिलेट कर्णा स्टार्ट किया तब वहाँ पर फिजिक्स की बात आई हना फिदे अपने हाज थोड़ी बन गई लोगों ने चना एक्सपेरिमेंट की है आउटकम बिखा चाहिए आउटकम आया उसको पिलिक लिया अचा है यह तो उस चीज़ को हर देखा रखे देखा कि हर जगे फॉलो हो रहा है पिर वही चीज फिजिक्स के अंदर क्या हुआ थिवरम मन गई अरे अच्छे थोड़ी थोरम मन गई होगी किताबों के वैसे किताबों लो सब्सक्राइब हो रहे हैं आज साइंस्वार ग्रों कर रहे है आज इतनी सारी चीज़ें आज ब्लानेट की है थोचो सब्सक्राइब सोचिए कैसे पॉसे बूल वा जास्ट विकॉस आप दी बूक्स पॉसिबल यहां पर हुआ अब देखिए यहां पर एक विक्ति का नाम और आता है लूइस सबास्टियन मेरियर ठीक है लूइस सबास्टियन मेरियर एटीन संचुरी में थे यह नॉवलिस थे अब इनका क्या म बेखिए इनका मानना यह था कि जो printing प्रेस है वो सबसे पावर्फिल इंजन है किसका प्रोग्रेस का अगर हमको प्रोग्रेस करना है स्प्रिंटिंग से अच्छा कुछ भी नहीं हो सकता के टाबों से अच्छा कुछ नहीं हो सकता और जो अपीनियन नहीं पबलिक ओपीनि उनकी नौबल में उनकी नौबल में ऐसे और किताय पढ़ते हो फिरो कौन होता है जो हिरन को बचाएगा फिरो हो गया उसी किताब में जो आदनी रीडिंग कर रहा है वो हिरो होता था ही रोजा ट्रांस्फॉर्म्ट बाइ एक्स ऑप रीडिंग थर्ड कन्विंस्ट अफ दी ट्रेंबिल यानि कापो किस से टाइरेंट्स ऑफ दी वर्ल्ड से ट्रेंबिल टाइरेंट्स ऑफ दी वर्ल्ड जो टाइरेंट्स है वर्ल्ड के यानि कि वो रूलर्स टाइरेंट टूलर्स जो बिना सोच समझ के डिसीजन लेते हैं लोगों करते हैं दबाते हैं लोगों को रात-डे त्रंबल ताइरेंस आफ यह वर्लो वह दोटाइर ऐस वह राजा मोग करो कपाऊ किसके सामने ट्रंबल पेल जो रिखक किताबहू को उनके सामने डरो उनकी सब्रेंस क्वडिए और लोग पढ़ेंगे उसको पुनके एसी बन जाएंगे और फिर वो लोग भी जिनके विश्चेंज हो जाएंगे वह भी राजा क्या गेंस्ट हो जाएंगे तो वह यहां पर यहां पर बरसियर ने बोली थी लिए अब क्या हुआ प्रिंट कल्चर एंदी फ्रेंज दोस्तों एक सवाल जो है एक्जाम में आता है तीन म के सवाल यह कहाे रहे है बहुत सिंपल कोष्ण तो परबार आता है अ प्रिंट कàoचर गय क्या किया था pamphlet छापा था प्रिंट ही तो है क्या था रूसो किताब छापी थी मॉन्टस्क्यू स्पिरिट आफ रॉज जॉन लॉक की किताब थी था के नहीं था प्रिंट कल्चर और मैंने तुमको उसके पढ़ाया था बताया था नाइन नाइन ग्लास में कि भाई गोवित राइटर होता है तो वह अपने टाइंस से काफी ज़्यादा प्रेरेथ होता है अपने टाइंस में अपना जुन का टाइम था उस वक्त का टाइम था उससे काफी ज़्यादा प्रेरेथ होता है ठीक है तो उस बगभी था तो नहां पर क्वेश्चन यह कि प्रिंट कल्चर क एक साथ लिखा मिल गया तो भाई आख बंद करके यही लिख्या आजाना अगर मानलों किसी और तरीके से पूछ लिया गया तो यह मत सुना कि वहां टोपी खुझाने बेड़े आओ और अरे सर ने पढ़ाया तो है नहीं बखवास करने आते हैं वह वह अपनी और अपनी कहान सुनाते हैं बढ़िया girlfriend boyfriend करेंगे और चले जाएंगे पढ़ा रहा हूं वता रहा हूं कि सवाल को अलग लग तरीके से पूछा जा सकता है किसी भी कॉश्चन में print culture of french revolution एक साथ मिल गया तो यही आंसर निक्याना बताना जा रहा हूं ठीक है ना चलिए देखिए पुरिंट should be judged by reason and intellect and criticism क्या था तरी हां सिंपल सी बात क्या थी देखो प्रिंट कल चन्ने कैसे french revolution अकर हुआ कैसे देखो है प्रिंट से क्या हुआ एक आईडिया आया किसका enlightenment का एक आईडिया आया किसका पॉप्लराइज दिए आइडफ इनलाइटनमेंट थिंकर्स क्या हुआ हुआ है दूसले कि हर वो ट्रैदीशनल चीज हर वो सुपरस्टिश चीज हर डिस्पॉर्टिशम चीजओं को ।ो सुपर्स्टीश सीजओ को क्या किया गया हर चीज को रीजन के त्रूँ इंटलेट की में त्रूँ जच करने को कहा गया इसके अलाबा कोई भी आगर ऐसी अथो कि यह लोग जो कह रहा हूं गलत है कोई बी ऐसे चीज नहीं मतलब अब बाते जो है प्रिंट कल्चर की वैसे सिर्फ रीजन के बेसेस पे होंगी इंटलेट के बेसेस पे होंगी मां समझ में रहा है कि निगा रहा है जब प्रिंट कल्चर आ गया तो भाई नए-एडियास लो प्राउग होगा है ना पीपल स्टार्टेट थेंकिंग इन देर ओन वे लोग रीजन लगाएं लगाने लगे और किसी को पसंद आया किसी को आइडिया पसंद नहीं आया तो लोगों के बीच में डिबेट सोने लग गए डिबेट से क्या होता है बैटर चीज निकल के आती है लुआ है कुछ लोग प्रोज्य कुछ फोरन बोलेंगे और जो बेटर लगेगा वो उसका सेसोलुशन निकल के आता है है कि नहीं लिटरेचर आउट पूरिंग इन्दी अब पूरे मारकेट में लिटरेचर भरा हुआ है बरा हुआ है ऐला हुए हुआ है किताब बरी हुई और मौक्ड रॉयल्टी और रॉयल्टी मतलब जो चर्ष के फॉरटी जर बड़ी बड़ी उनको मॉक किया गया उनकी कार्टूम नए गए फ्रिंट कल्चर में ठीक है और मॉरालिटी हर डिस्पॉर्टिक चीज़ों को क्या किया कि डिसाइज किया चर्च की अथॉरिटीज को चैलेंज कर दिया उसके अलावा हर चीज शुट बी जल्ट वाइर रीजन एंटेलेक्ट ये कहा ठीकर रहा पहला पॉइंट दूसरा न्यू कल्चर आप डायलोग इंडिबेट स्टा सब्सक्राबों में कार्टू बनाए गए है रोयल्टी या चर्च के अथॉरिटी इसको मॉक किया गया और मॉर्यालिटी को डिसाइज किया गया बासमद में आ गई आगे देखिए अब आपको याद यह रखना है इसमें देखिए का इंपॉर्टेंट क्या है अच्छा पह बात यह है कि लोग सिर्फ एक प्रकार का लिट्रेचर रीट नहीं कर रहे थे ऐसा नहीं है कि लोग सिर्फ वाल्टायर को रीट कर रहे हों ऐसा नहीं वोल्टायर सेबास्टियन यह सब लोग चर्च की अथोरिटीज को चालेंज कर रहे थे और किताबे लिख रहे थे तो इसी तरह से चर्च वालों ने किताबे लिख रही थी अपने फेवर में तो इतना आसान नहीं था कि लोग जो है प्रिंट कल्टर से उनकी सोच बदल गई एसा नहीं था त्यान अखना यह कोश्चन भी आता है प्रेंट डिडिड नॉट डिरेक्ली इंफ्लूएंच द पीपल बट इडिड ओपेंधी पॉसिबिल्टी ओव थिंकिंग डिफरेंट ली यह कोश्चन भी आता है एक्स प्लेइन या डिसकस विकोश्चन आएगा इस इस तरह से प्रेंट डिरेक्ली इंफ्लूएंच दीपल बट इडिड ओपन दा पॉसिबिल्टी ओफिंकिंग डिफरेंटली एक्स्प्लेंट इसका मतलब यहीं है कि ऐसा नहीं कि प्रेंट ने डिरेक्ली लोगों के इंफ्लूएंस कर दिया हर आदमी चर्श के अगेंस तो पढ़ रहे थे तो चर्श वाले भी अपनी प्रिंट इंचाप रहे थे उच्छों थोड़ी बैटेंगे वह भी अपनी किताबे चाप रहे थे और वह अपने फिवर्य किताबे चाप रहे थे तो दोनों पक्ष्ण यहां पर थे तो ऐसा नहीं कि लोगों का एकदम व्यू ह यहां पर चेंज हो गया लेकिन हां लोगों की पॉस यह पॉसिबिल्टी बढ़ गई कि लोग डिप्रेंट तरीके से सोच सकते हैं थे कैना बट इडिड नाट ओपन बट डिडिड ओपन्ट अपन्फ प्वेलिटी औफ तिंकिंग टेफरेंटी लोग डिफिरेंट लिए प के अंदर बहुत लिटरेसी होने लग गई और अब नए रीडर्स जो है बहुत सिंपल चीज़ें और अब नए नए टाइप के रीडर्स जो है वो यूरूप में आने लग गए कौन-कौन जैसे कि चिल्डरन बच्चे भी अपक्ता किताब पढ़ने लग गई वुमें भी कित अब पढ़नी है प्रोड़क्शन अब स्कूल टेक्सबुक्स होने लग गया जैसा मैं आपको बताया कि किताब जो है स्कूल की छपने लग चिल्डरन के लिए प्रेस बनाई गई कहां पर फ्रांस में रेटिंग 57 और यह पूरी तरह चिल्टरन को डेडिकेट कर दी गई कि बच्चों किताब है याँ चाहपेंगी ओल्ड फेरी टेल्स प्लस न्यू वर्क इन सब को कमाइन करके इस प्रिंटिंग प्रेस में चीजों को छापा जाता था ठीके ना तो मैं बसिकली क्या बता रहा हूं कि नए नए रीडर्स आड़न हो गए बच्चों की बात करेंगे तो भाई प्राइमरी एज्यूकेशन जो की कमपल्सरी कर दी गई थी इसलिए स्कूल की टेक्सबुक बनना जरूरी हो गया और जब स्कूल की टेक्सबुक बनी तो कहां बनेगी चिल्टरन प्रेस में जो की फ्रास में स्टाबलिश करी गई थी 1857 में ध्यान रखना और यह किताब ऐसा नहीं कि सेम एजट देते होंगे बहुत सारी चीजे चेंज भी करते हैं क्यों मान लों को ऐसे चीज़ें जो बच्चों के लिए सही नहीं है गंदी बाते हैं नौटी-णॉटी थिंग्स है हना तो वह चीज़ें किताबों नहीं च्छाप सकते तो क्या करते थे चिल्टरें के लिए एनिफिंग विच्वाइब फॉर चिल्रेन उन कुसको मां से एडिट कर देते थे ठीके ना और तुद एलीट वाज नाट पबलेश इन दे बुक्स उसको मां पर छापते ही नहीं तो इस प्रेश चीजों चीजें जो है बच्चों के लिए भी यहां पर पूर्ती रही वमें की बात करेंगे वह मैंनी बहुत इंपॉर्टन डीटर्स हो गई पैनी मैग्सीन जो है वोमें के लिए शपन लग गई हना और वुमें कौन कौन यहां पर वुमें राइटर्स थे जैसे कि जेन ऑस्टिन डप्राउंच सिस्टर्स एंड जॉर्ज पिए क्या क्या कि भया इनकी रैटिंग ऐसी थी जो इवचाती है कि पर्सन आफ विल इनकी किताबों नौवल्स में बुक्स में ऐसी मेसेज़ होते जैं कि वमें के पास विल होगा अगर स्ट्रेंट ऑप परसनालीटी उनकी परसनालीटी बढ़ी स्ट्रॉंग होने डिट् करती थी कि वोमें पर्सन आफ विल है उसकी भी कुछ विल होता है स्ट्रेंथ पर्स है उनके पास परसनालीटी में डिट्रमिनेशन है और टुपावर टू थिंग भी उनके पास है बात समझ आ गया क्लियर हैं अब लेंडिंग लाइबरी इस की बात आती है अब देखिए लाइबरी आने लगए प्रिंट कल्चर की बात है न परिंट कल्चर नहीं थी अब उन किताबों को लाइबरी इस में रखने लगए जाहिर सी बात है देखिए यहां पर क्या हुआ लेंडिंग लाइबरी इस एक्जिस्टन्स इन्दी 17th century onwards 17th century लेंडिंग लाइबरी स्टा लाइबरे इस लेंड लेंडिंग लाइबरे और मतलब बढ़या इस सब यकाम करते हैं वरकूहाई उनको पढ़ाओ लिखाओ अप्र पने ङाँगो अना बने क्लास को पढ़ाने के पढ़ाने की काम आती थी यह लेंडिंग लाइब इस यह इंस्ट्रिटूशन ठीक है मिल एटीन संचरी में देखोगे वर्किंग आवर्स जब रिडूस कर दिये गए थे में एटीन संचरी यूरोप में क्या हुआ लोग अगर काम कर रहे हैं लोगों की हुआ वर्किंग आवर रिडूस हो गए तो जो टाइम लोगों के पास बचा उस टाइम में लोगों ने पढ़ाई करना स्टार्ट कर दी मतलब कदावे पढ़ना शुरू कर दी तो मिल एटीन संचरी में जब वर्किंग आवर्स कर दिये गए शॉर्टन कर दिये गए नाव लेंडिंग लाइबरी में वाइट कॉलर वड़कर उसको पढ़ना दिया जाता ना बास आगया क्लियर हो गया आगया अब देखो प्रेस का डेवलप्मेंट यहां पर शुरू होता है फॉर्दर इन्नोवेशन कैसे कैसे इन्नोवेशन हुए अब अलग-अलग प्रकार की प अब बनने लग देखो तरह प्रेस डवलप्मेंट एंड ओफ 18th century अब प्रेस जो है वो मेटल्स की बनने लगए अभी तक प्रेस डिफरेंट डाइब की थी लेकिन 18 सेंचरी आते अब प्रेस जो है वो डिफरेंट तरीके जा बनने लगी कैसे मैंटल्स कि थूप अगर हम करें देखो तीन प्रकार की यहां पर हम प्रेस की बात करना है कि पहला एक प्रकार की प्रेस और बनी थी ओफ सेट प्रेस इसमें six कि उतिमाल को सकते थी प्रिंटिंग में धीके और फिर अपर टैस्टे जी उसकी थी में अपर खरेंटल प्रेस और तियलन्ट्रिय कल प्रेस है यहां तक फ्लीर हो गया आगे आ जाईए इसका the प्रिंटिंग प्रेस आप देख रहे हो ना जो हमने दिखाई आपको सिलेंट्रिकल प्रेस और सेट प्रेस अब यह तीन प्रेस आ गहीं तो उसका आउटकम क्या हुआ पहला जो प्रिंटर्स थे अब उनकी पास नई स्ट्राटिजी थी किस प्रकार से वह अपने प्रोड़क प्रेस होने लगी और उसमें शिलिंग सीरीज की बारें बताएजेंगा ठीक है ना डेस्ट कवर और बुक जाकेट 20th century में और जब ग्रेट इक्नॉमिक डिप्रेशन आया 1930s में बुक सेल काफिजा डिक्लाइन हो गई थी बढ़ जो महेंगी किताबे थी और बुक्स बहुत अब यहां पर दो मेरे खाल से पाट बच्चांग में बचाएक बचा एगली बताओ जल्ली बताओ आदित राजपूर के रहा है आई लव यू जिया भेंट के लिए अपना प्यार जो है आदित दिखा रहा है अजित राजपूर जो है अपने बहन को बहुत प्यार करता है उसकी बहन अजित राजपूर की तरफ दिया अब आज राजपूर वह नहीं पठा कि जिया एक लड़के का नाम है और रिया नहीं है जिया है समझ रहे हो ? X के पहले आता है X की जब बादी आता है Z तो कोई बी चीज अगर X कि आसपास होती है बड़ी खतनाक होती है भलए ही वो Y होया Z हो समझ रहे हो ? अजिट दो पाड बचे हैं न अब चार कहाँ से बचे होंगा जीतकुमार कल जो है तीन मज़े से क्लास है आपकी और वो क्लास आपकी एकनोमिक्स की है इंडीया एंडी वड प्रिंट इंडीया एंडीया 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 आटीन पॉट्स एक पूछ गहाँ आने पराजी तो वाजी तरह वह बस बैठी हुई है तुम तो पड़ नहीं रहा वह पढ़ रही है सब्सक्राइब कि एक आता था पहले एक गेम होता था पहले त पाहिए जिन फिर दा थट टिपी टी टॉप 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 फुट्स अन्हें खिलते थे फिर शसको तरही इसमें टांड लेते थे और पहले चार कलर में ता उसमें रेड ब्लू ग्रीन गर्लो वाट कलर यू वांट प्रयाद में करा शूज करता था फिर उसके बाद दूसरा फिर नंबर लिख देते थे वन टू तू त्री पूर वाट कलर यू वांट फिर पता चलता था अब करना क्या है तो वही तुम लोग हो बस अभी उसी लेवल पर हो तुम लोग टिपीटीप अप्टाव खिलाओ चलिए कर्टिशन का मतलब होता है बिटा प्रॉस्टिटूट्स आइए अब इंडिया एंडी वर्ल आफ प्रिंट की बात कर रहे हैं दो पार्ट से पढ़ना है एक ये इंडिया अब हम प्रिंटिंग प्रिंटिंग की बात इंडिया की कर रहे हैं अब वर्ल्टी खताम हो गई यह जब प्रिंट इंडिया आया उससे पहले इंडिया में हाथ में चलता है दूसरा तो भई क्या-क्या चेंजेस वह पहले मैनुस्क्रिप्ट चला था क्या-क्या चेंजेज हुए और कौन-कौन सी बुक्स जो है वो इंडिया में छपी गई यह हमको इस वाले पार्ट पर देखना है छोटा सा पार्ट है ठीक है ना आपके सब्सक्राव में च्थी जाती है है अब मैन के पहले है जो मैनुस्क्रिप्ट चाहिए पर लिखी लिखी जाती ती या फिर हैंड मेट पेपर लिखी जाती थी कॉपी की जाती थी कॉपी रॉन पाम लीज या फिर हैंड मेट पेपर दूसरा पॉइंट पेज इसको बहुत ब्यूटीफुली इलस्टेट किया रहा था डिजाइन बनाते थे अपनी एंसे अर्टी खोल के देखो यहां पर यहां पर इस बने उसे तरहिट किया जाए था to doing cover और शुटुगेधर टो प्रिशर्फों है मैं। है धेयं अचंगे पुत्ट्वे extra tablet ॉता है तो वह पीछे बीच मैनॉस्क्रप्स है और उनको वूरी वूदिन कवर से लकड़ी ओ पुरानी कितार बूरानी किताब वैप कितावर अगर नक्षा दिखाएगी तो इसमें जंगल जो लिए तो बड़ी-बड़ी ऐसे प्रिज़ाव करने के लिए क्या किया जाता है वुडिन कवर में रखा जाता है ठीक है ना और उनको सिल दिया जाता है फिर उसका फॉर्ट पॉइंट प्रोडक्शन इवन आफ्ट दा इंट्रडक्शन अप अब जब प्रिंट आ गया उसके बाद भी इंडिया में इस तरह से चलता रहा इवन आफ्टर कमिंग आफ दी प्रिंट के आने के बाद भी फिर भी हैं मैनुस्क्रिप्ट है इंडिया भी उसके लबाव यह किताबे थी मैनूस्क्रिप्स जैसे पताया क्योंकि हांस से लिखी जा रही है इसलिए हाइली एक्सपेंसिफ थी और फ्रेजाइल ती नाजुक थी ठीक है ना हाइली एक्सपंटी फ्रजाल थी कुट नॉट भी रेड इजी ली क्योंकि डिफरेंट स्टाइल ऑफ राइटिंग यहां पर होता है असानी नहीं जा रखती है क्यों कि हर राइटर की अपनी अलग-अलग राइटिंग होती है इसलिए इसको प्रिंटिंग प्रेश के हां इंडिया मैं कब मिंट संफ संटुरी में जब प्रिंटिंग पर संट्गिक शपी नंबर वन जी यह फुट परजीट शपी किसमें कोनकणी में स्टीव देखो कि कनारा लांग्वजर लेको प्रच्ट अवं ठीक है तो ध्यान रखेगा कि यह पूइब पूछ सकता है जी सुट पर प्रीस्ट क्या होता है इस थी के बहुत टेक्निकल चीज़ें आपको इसको नहीं जाना है सिंपल समझना है कि बहुत प्रिंट इंडिया आ गया जैनी प्रिंटिंग प्रेश जब इंडिया आ गई तो पहली मिट 16th century में आई और कौन ले सब्सक्राइब कनारा में लैंगोजेज में 50 किताब चापी प्रीस ने फर्स तमिल बुक चापी यहां पर 1579 में कहां पर कोचीन में पहली मल्यारा मुख चप गई कहां पर 1713 में दोस्तों चीज़ें जिसको आपको यहां पर रात करना पड़ेगा ठीक है ऐसी डच प्रोट को जेम्स ऑगस्टस हिकी ने चापा और यह बेंगाल गैजट अकबार का नाम कहा था बेंगाल गैजट यह देखिए आपर लिखा हुआ है यह पहला इंग्लिस लैंग्विज का अकबार था जो कलकटा में यहां पर चापा था फॉस्ट अकबार था ठीक है फ्रॉम सैवें चापना शुरू हुआ यह तरह का वीकली मैगजीन था और इसको क्या बोला जाता था अगस्तर सिक्की क्या बोलते तो अपने अकबार को बेंगाल गैजट को अपने अकबार को बोलते थे कि इस अपर यह पर यह ओपन टू आल सब लोग के लिए ओपन है लेकिन किसी से इं सबना रहा है यह ड्याओं क्लिये है यह तो यहां पर रहा था अब बंकाल गैजट मैं क्या क्या चीजरे सापता था अगस्ट सेकी कैसे का क вам तो इस बारा है और बहुत सारी गॉसम बंगाल गैजिट में होती थी कमपनी के ऊफीशल के बारे में जो इस इंड्या bio मतर्शिंग कर दिया और साथ में ऐसे आक बारों को इंकरेज किय जो सैंक्षन होंगे सरकार के द्שक्रार मतलब आप कोई भी बार इंडिया में नहीं चभतकता तो इंडिया नहीं हुआ था ना इंडिया में हुआ था यह चीज कोई भी बार नीच चाहिए करेगी तो ऑगस्टेस हिक्की जब इस तरह से गॉसिप छाप रहा था कि वह यह पता चला है कंपनी के अंदर आज एक कंपनी के अफिश्चल की बीवी को आज किसी लेके भाग ग गॉसिप छापने लगी आज पता चला है एक कंपनी का ओफिश्चल ने पंदरा करोड़ पंदरा लाग करोड़ा कर दिया इस तरह की गॉसिप जब ऑगस्टेस हिक्की छापने लग गया अपने अकबार बेंगाल गैजट में वीकली मैगजीन में तब उस वक्ति गवर्ण सब्सक्राइब कर दिया हटा उनको और ऐसे एक बार छपेंगे खाली जो सांक्शन हम करेंगे सरकाज करेंगे बास वाज में आ गया क्लियर है भाई मैंने कहा था तीन वे तक कोई बात नहीं क्यूंकि ज्यादा टाइम भी जो लगना है को है चलिए अब आते हैं लोग रिल सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे लिएयर नहीं नहीं होनी छहिए और चैन्ट होएथ इसे प्रेफॉर्म कुछ लोग रिपार म्हाँ चाह रहे थे डिबेट्स इन दी प्रिंट अन पॉब्लिक इन आइडिया वा वाइड पॉब्लिक कुछ पार रहे थे तो ऐसे में क्या हुआ कि बहुत एक ऐसा टाइम आ गया इंडिया में जब टाइम इंटेंस बहुत दाइक और सब्सक्राइब क्यों रहे तो क्या क्या इस थे नंबर वन विडो इमोलेशन विडो को क्यों बली जेनी चाहिए अगर उसका हस्बिन मर जाता है तो इक भगवान में विश्वास क्यों रखें हम लोग ठीके तीसरा ब्रामिकल प्रीस्टुड पुजारी क्य हो गया आई रोल्टरी मूर्ती पूजा यह सब इशूस थे उस वक्त इंटेंस कॉंफ्लिट के इशूस रेज हो गए जब अंग्रेज इंडिया में थे हना कितनी बड़ी इशूस आ गए थे सथी प्रैक्टिस को खतम करना इस अब की इशूस जो है उस वक्त यहां पर आन् बेंगॉल में बेंगॉल इस दी बैटल ग्राउंड क्योंकि वहां पर बहुत इंटलेक्ट्वल पैदा हुए है और बेंगॉल में इंटलेक्ट्स की बीच में लडाई स्टार्ट हो गई राजा राम मुहंद्राय ने संभात कॉमडी निखा हिंदू और यहां पर हिंदू हिंदू को फॉलो करते थे वह बटी वॉंटेट दचेंज ओल्सों ठीक है ना देन समाचार चंद्रिका यह भी छापा गया 1882 में दो पर्शन निश्रिपर शापे गए जाम ए जहां नामा और दूसा शम्चुल अगबर फिर देखिए गुजराती निश्रिपर था बॉंब को रहा है हमारे Ryanted को चैज कर देंगे हमारे रिधियर को एडिट करना चाहते है को लिफाइब करना चाहरे हैं को लीजिंट को लिखना चाह रहे ही हिंदू का लिजन वो है लो है वैसे मुसलिम स्काया यह प्रक्राइब मुष्छ अब ले मास्मा से पर लॉपल हो जाएगा कबड़ा गहें तो क्या हुआ क्या हुआ चाहिए कि यह लोगों उसको पढड़णा हैं कर दो जाएगी फिर आफ सब्सक्राइब करना को सब्सक्राइब करने का सोच रहे ऐसा बूमा इसके ने खिया किया कि यह बहुत चीप लिटोग्राफिक प्रेस पर सस्ती चीप लिटोग्राफिक च्टापे गए उनको डान्सलेशन दखो यह किया बज़िए उन्हों यह एक बनी थी आ उसके लिए चालेस generate कर ने लगे की कि तो यह तो प्रिंट कल्चर का पाट है सब्सक्राइब के जारी खरोगे ठीके लगे तो यह बिञा किसे के बहुत के लगा हिंदू ने यह हिसा चीज़ें आ रहें प्रिंट कल्चर में तो हिंदूस ने भी चीप लित्रोग्राफिक टेक्स में चीजें लिफना शुरू कर दी और अपनी होली स्क्रिप्टर्स के बारें बताएं लग गए स्पेशली इन वर्नाकुल लांगुजिस ठीक है ना एंकरेज किया रीडिंग रिलीजस टेक्स कि भाईया आप भी तो पड़ चीप लित्रोग्राफिक एडिशन्स फ्लडडि नॉर्थ इंडिन मार्केट चीप लोगों पता चले क्या चल रहा है हमारे के बारे में लोग लोग रिलीजन जाने हिंदू हंदू के बारे में हाना फ्रॉम 1880 देखिए यहां पर नवल कि शोर प्रेस लखनों में बनी श्र यहां पर बचा हुआ है एक बचा है कि दो बचा है बताओ कि यस प्लीज है न्यू फॉर्म सब्सक्राइब एक बचा है कि दो बचा है हाँ जी हाँ जस्टिस पर आइटी बस होने वाला है भाई हमको भी हो गए है यह दग बढ़ा रहे हैं स्टाथ हो गया है नौघ व को चुक सब्सक्राइब करें करो सब्सक्राइब और पराते शिया कि और या अ सथा श्री धा क मैंoni कर रहे हुअ करो सब्सक्राइब आखैन। प्रेंग कर दो यार ब्रेक ब्रेक इंक्लूट करके टू हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी ब्रेक तो नहीं चाहिए पांच मिनिट का बताओ नो ब्रेक अरे ब्रेक लेलो यार लेलो ब्रेक लेलो ब्रेक लेलो भाई कैसी बाते कर रहे हो ब्रेक लेलो ब्ला ब्ला के ब्रेक देंगे आओ ब्रेक लो तुम भी ब्रेक लो तुम भी ब्रेक लो अब दारेट खतम कर दो बढ़ते हैं चलिए आगे देखिए न्यू फॉर्म्स पॉब्लिकेशन अब सामने आ गई अब और और नए तरीके के पॉब्लिकेशन सामने आए कैसे कैसे देखो पीपल को रीड जो लोग पढ़ पा रहे थे प्रिंटिंग न्यू काइंड पॉब्लिकेशन अब लोग ज्यादा रीड कर पा रहे तो ज्यादा डिफ्रेंट डिफ्रेंट की पॉब्लिकेशन सामने आते हैं नॉवल डेवलप्ड इन उरोप उसमें बहुत सारे इमोशन और फीलिंग यहां पर आई लव यू ए लव अधियो रहा है नॉवल ऐसी नहीं थी कि यह लड़का था एक लड़की थी दोनों मिलते हैं प्यार होता है महब्बत होती है ऐसी नहीं थी लेकिन अब नए पॉब्लिकेशन ऐसे आने लग गए जहां पर इमोशन फीलिंग्स फीलिंग्स ज सकते थे ना अभी तेंट हमके थे थार्ड विजुल इमेज इस क्यालेंडर पर विजुल इमेज इस क्यलेंडर क्यली चलल या फूल फोटो छुब जाती है पहले किसी भगवान की फूल लगा जाते ले आग्त बचल अब पक्रणिया बढ़िया इतने गिलेंडर होगा इतना बड़ा कैलेंडर आता है और इतने में नीचे डेट होती है संदे मंदर ट्यूजदें वन टू-3-4 बाकी में कट्रिना का चिपक जाती है ने बात करेंगे तो बात करेंगे तो वो में अन्प्रिंट की देखेंगे तो मेन इंडिया की बात कर रहे हैं काफी रीडिंग अक्टिविटी करने लग गई थी वो में जो है मिड्ल ग्रास की काफी रीडिंग यहां पर उनकी बढ़ गई थी और यहां पर इंपॉर्टेंट यह था कि जन्रल जो थी वो मैं की राइटिंग्स थी वुमें जन्न दो लिख रही थी यानि कि वुमें जो है अब वो जन्रल्स में लिखने भी लग गई थी पहले पढ़ती देशिव खाली अब वो लिखने लग गई थी जा राइटिंग स्टोल्ड वाय दा वोमेंट शुट बी एडूकेटेड अब वोमेंट जो है खुद लिखने भी लग गई पहले तो खाली वोमें डीडर हुआ करती नहीं लेकिन वोमें राइटर हो यह लग गई और में खुद लिखने लग गई आर्टिकल्स जेनरल में कि क्यों वोमेंट को पढ़ा लिखा होना चाहिए अना अब देखो क्या हो रहा है वो में कोई लिबरल हस्बेंट है फादर है वह एडूकेशन करवा रहा है वह स्कूल में भेज रहा है सेटीज एंट टाउंस में स्कूल खुले उनमें इ कि आने के बाद यहां पर देखने को मिल रही है अब लेकिन ऐसा नहीं है कि सारी फैमिली इस लिबरल हो कि हर फैमिली में बहु बेटियों को पढ़ने भेज़ दिया जाए हर फैमिली ऐसी थी नहीं कंजर्वेटिव हिंदूस थे जो इस आइडिया को रिबल कर रहे थे वह यह कौन जी वाद है बहु बेटिया है और यह बहु बेटियों को कैसे पढ़ा होगे पांगल हो गया वुमन को पढ़ा हो गया वाईसे एक दम सर नाच नहीं है फिर तो और नाचेंगी पढ़ा नि खुटा पोश कर रहा था वोमिण की एड्यूकेशन को समझ रहे हो ठीक रा और मुस्लिम法 कर रहे थे तो तो ब harassment हिंडू कर रहे थे और यहां पर मुस्लिमीं कर रहे थे मुसलिमों साब किसाव इनगा क्या तो इसारिया वो लिखा करेंगी कभी कभी राद दिवाना था कहीं मीरा दिवानी थी तो उर्दू रिमेंस तो भाईया यह लोग निकल लेगे पढ़ लिख जाएंगी डुमाइंस करेंगी उर्दू में मां समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो रिवल वुमें यहां पर अब इन दोनों के खिलाफ जो कंजर्वेटिव हिंदूस थे जो नहीं चाहते थे वोड़न पढ़ाई जाएं और जो मुस्लिम से जो नहीं चाहते थे और तो को एडूकेशन मिले उनके खिलाफ कुछ यह यहां पर यह आपका किताब चपी और्टोलॉक्स हाउसोल्ड की उपर ऐसे यहां पर देखे एक्जाम्पल में मुस्लिम गर्ल एरबिक और कुरानिक पढ़ेगी नौर्थ इंडिया में कि सब चीजें इसमें पढ़ेगी अरभिक से पढ़ेगे एजूकेशन में पढ़ो ए पढ़ने लिखने नहीं दिया चाहिए हिंदू हो तो ऐसी लेडी जो है वो में वह अपनी लाइफ की बारे में लिखने लग रही जैसे कि देखिए कैलाश बासनी देभी बंगाल की है तारा भाई शिंदे एंड पंडिता रामभाई 1880 में लिख रही है तमिल टेक्स भी ऐ बेंटे लिखायी लगी हिंदी पृंटिंग स्टार्ट हो गई और काफी सीचिसली स्वाइब बतला अभी तकि हिंदी प्रिंट नहीं थी लेकिन हमें वोमें की एड्यूकेशन की बारे में यहां से पता करना शुरू होता है कि विजरू को कैसे पृभाया गया ठीक है पर क्या-क्या इशूस थे वो यहाँ पर डिसकस किये गए हैं ठीक है ना वो यहाँ पर डिसकस कीते तें वो मन एजूकेशन यहीं विडियो घौड वीली मैरंगेज नाशनल गुव्मेंट पर डिसकस हो रहे ते अब फोक लिटरइचर कहां तक पहला फोक लीटरेचर रहा है पंजाब की देखिए कि पंजाब में पंजाब में राम सध्धा पबलिच्ड इस्थ्री धर्म विचार ठीक है तूटीज वुमें हाँ टू वीडियेग अब फोग लेट्रिचर में पंजाब में राम चडदा ने पविश करें क्या इस्तरी धर्म विचार में क्या विचार कैसे to teach men how to be obedient a किताहम लिखाधे लिखें किसे Kèces ऑ्सेटर्वू प्रॉब्लिच्ट पूपलेश्ट चीफ books with पॉप्प्लर बुक्स शापता था चीप एडिशन और रिवीजस बुक्स शापी नहीं स्क्रिप्टर लिट्रेचर्स डाट पर कंसिरेट ऑप्सीन एंड स्कांडलास वह यहां पर क्या हो रहा था वह यहां पर छप रही थी तो पेसिजली कितना कुछ यहां पर देखिए फो इक तरफ तो एक डिस्क्डेशं देखने को मिला मेल फीमेल में चाहे हिंदू और मुसल्मान ऊई स्कांवशने को मिलना पूर पीपल के बीच में पूर पीपल के साथ क्या कास्ठ से डिसक्रेशन बीष्फ हतार चाहा काउस्त कुक्टर इंडीड पूरpower तो स्मॉल-चीस खोली गए लोकेटिट इन टाउन प्रस्टी जहां पर यह स्मॉल चीप बुक्स मिलती थी और यह पूर पीपल उनको परसकते थे लेट 19 संचुरी में ऐसे कास्ट के बहुत सारे सामने आते हैं ठीक का सिस्टम के इंजस्टिस जैसे कि देखिए जोतिवा फूले यहां पर किताब आती बुक आती गुलाम गिरी किताब इन्होंने लिखी थी गुलाम गिरी ठीक है ना 1871 में छापी गई यह किताब कास्ट इंजस्टिस को दिखाती है कैसे कास सामने महराश्ट्र में इवी रामा स्वामी नईकर ने इनको पेरियार कहते थे मदरास में इन लोग ने कास्ट इंडिस्क्रमेशन के खिलाफ यहां पर किताबे लिखी थी और यहां पर प्रिंट छापे गए ठीक है अब जो वर्कर्स थे यह इनके पास एजूकिशन थी न जाने के लिए इनके अंदर मैसेज प्रफोगेट करने के लिए नाशनलिजम का कैसे हम लोग नाशनलिजम अगर हम बढ़ाना चाहते हैं तो किस प्रकार से हमें इन वर्कर्स को भी क्या करना है एजुकेट करना है लेकिन बट क्या हुआ काशी बाबा कानपूर मिल वरकर यहां पर क्या हुआ कि भाईया टू बिंग लेटरेसी टू प्रफोगेट मैसेजिस ऑफ नाशनलिजम देने के लिए यह सब लाक करते हैं लेकिन क्या हुआ यहां पर दिखा जयां कैसे कास्ट और क्लास के बीच में क्जेकों हो रहा है थीके ना मतलाम यहां पर इन किताबों के फ्रू इन इनके फिर्य दिखाया गया और यह वर्कर्स ilditterate कोशे इनको परणा नहीं आता खा यह पुए उप्स टेशी बाबा यह कानपूर मिल में वरकर था ठीक है इन्होंने क्या किया इन्होंने किताब लिखी छोटे और बड़े बड़े का सवाल यह किताब का नाम है और इसमें उन्होंने शो किया है किताब में क्या लिंग्स है कास्ट और क्लास एक्स्पाइटेशन का सिमिलर्ली सिदर्शन चक्र यह कानपूर मिल में वरकर थे ठीक है इन्होंने लिखी क्या सची कविताएं यह किताब लिख रहे हैं देखो यहाँ पर क्या रिखा था कि वरकर्ष और एजुकेशन नहीं थी उनके पास लेक क्रिंट्स शेफ यह जाओ इस सेंशिप लास्ट है कि नहीं बता दूवसिजिट लास्ट ऑर नॉट प्रिन ईंसलन छिप आखरी है यह नहीं अगि मैं तुम लोगों के इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम मत करो के इंस्टाग्राम यह हमारी आए डी है यह करने वेठे हो गया एक जो राजपूतरीं की पीछे पड़ गया है कि पूरा राजपूतरीं को टैग करके अपनी आइडी दे रहा है देख रहा है पक्का वो लड़का निकलेगा है तुमारा पूरा दस घंटा खराब हो जाएगा है लास्ट है कि चालो बहुत बढ़िया है कि अब देखो प्रिटें सेंसर्शिप अब यहां पर क्या हुआ देखो इस्ट इंडिया कंपनी जो है वो इंडिया में आ चुकी थी ठीक है और बिफोर 1798 क्या हुआ कोलोनियल स्टेट अंदर दी इस्ट इंडिया कंपनी वास नॉट टू कंसर् करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए लोगों को रोकना चाहिए को छापने से नहीं चाहिए श्रेंजली इस अर्ली मेजर्स तू कंट्रोल प्रिंटेड मैटर वस इंग्लिश्में इंडिया हुवर क्रिटिकल अप कंपनी मिस्रूल और हेटेट अच्छ पर्टिकल अपनी अगर स्टार्ट करी भी तो इंडियांस के अगेंस नहीं अपने खुद के इंग्लिश्में के अगेंस्ट क्यों सर क्योंकि जो इंग्लिश्में थे इंडिया में वो खुदी कंपनी को कहीं कहीं क्रिटिसाइज कर रहे थे कि कंपनी मिस्रूल कर रही है गलत रूल कर रही है काम नहीं कर रही है इस तरह के बहुत सारे ऐसे अरोप थे जो इटिरी बात कि पहली बात करें इस्टिने अमनी कभी थी नहीं मतलब कोई इसी संसर्शिप नहीं कर रही थी लेकिन पहली बार कभी उन्हें कभी कोई जी संसर्शिप करने की कोशिश करी तो उन्हें अपने ही लोगों को रोकने कोशिश करी क्योंकि उन्हीं के लोग उन्हीं की खिलाफ बिटेर में एकटका सुप्रीम कोट था उतने यहां पर एक रेगुलेशन स्किया प्रेस्ट फिर्डम को कंट्रोल करने के लिए कि प्रेस्ट कितना फृप्री होगा एंड कम्पनी बिदेंग इंकडरीजिंग भी पॉबीकेशन ठीके तो प्रेस्ट को चौन पर क्या क्या गे Richmond सुप्रीम कोर्ट में क्या किया सुप्रीम कोर्ट में एक रेगूलेशन पास किया and the company बिगा बिगन टू इंकरेज मुष्ट फब्लीकिशन उन्मीस ब्च विसफ दैड वर्त्स अब कंपदी ऐसा काम करने लगी कंपदी कहने लगी हम वही e di cheeze agi karış करेंगे हम उसी एक्भार को करेंगे गेंगे जो पिवर्टिश के रूल को सेपné करें बिटश के रूल को और साली बिरेट करें मतलब बिटे भांट अच्छा है बहुत बटी यहां हो बहुत सारा अर्जंट नीड आ गया था ऐसा 1835 में क्योंकि बहुत सारी ऐसी पेटीशन आ गई थी और इंग्लिश और वर्नाकुलर न्यूसेपर्स मतलब एक तुली उस वक्त क्या था 1835 में यह बात बहुत जादा इंडिया में फैली हुई थी कि कैसे एजुकेशन स्प्रेड किया जाए इंग्लिश लांग्विज में या फिर वर्नाकुलर लांग्विज में और इसको लेकर कोर्ट में बहुत सारी यहां पर पेटीशन्स पहुंच गई थी कि भाई में इंडिया में एजुकेशन कैसे दी जाएगी इंग्लिश में या वर्नाकुलर लांग्विज में थॉर्मस में लिबरल कोलोरियल ओफिशल फॉर्मिलेट न्यू रूल्स डाट रिस्टोर दी अर्लियर फ्रिदम्स और उसने ऐसा कहा कि नहीं नहीं ताकि जो अर्लियर फ हो गया attitude to freedom of the press change जो attitude था freedom को प्रेस की freedom को लेकर वह बदल गया अभी तक तो बड़ा इंडिया की प्रेस उसको खतम कर दो एकदम खतम कर दो अन रपने ग्रिया असर वियुट मैश्मिले बात कर रहे हैं तो है तो of course यह Britishers के लिए गलत था या उनकी लिए वड़ी प्रोब्लम थी क्योंकि अगबारों में अगर बिटिशा से खिलाफ लिखा जा रहा है और अगबारों में वर्नाकुलर लैंगोजेज में इंडिया के अजादीगी लिखा जा रहा है तो अंग्रेजों को दिक्कत होगी इससे ठीक है ना इसलिए अंग्रेज जो थे वह स्ट्रिंजन कंट्रोल लग गए इन 1878 एक वर्नाकुलर प्रेस आक्ट पास किया जाता है और उसमें यह लिखा गया था इस प्रवाइड़्मेंट को बहुत एक्सेंसिव राइज दे गए कि वो कोई भी ऐसी रिपोर्ट्स का एडिटोरियल को सेंसर कर सकती है अगर उसको लगता है कि वो उसके हिलाफ है प्रम नाओन गौवर्मेंट अब रेगुलर ट्रैक कर सकती है सारे वर्नाकुलर नुसेपर्स का जो पब्लिश हो रहा है डिफरेंट डिफरेंट प्रोविंस में जब भी कोई रिपोर्ट जच की जाती थी कि सडीश है यानि सरकार की खिलाफ है तो उसके नुस्ट पर को ब पॉइंट है कि भाई बता दिया मैंने आपको यह बता दिया वर्नाकुलर प्रेस आक्ट के बावजूद डिसपाइड इस तिल बहुत सारे ऐसे नाशनल इस तो पर थे जो कंटिन्यू करते रहे ग्रोव होते चले गए ठीक है ना बहुत सारी इस तरह के एक्ट मतलब इस त तो उसके बार कुम सीज कर देंगे फिर भी लोग चाप रहे थे फिर भी लोग यहां पर उसको चापा चाप जा रहे थे ठीक है तो को लोनियल में सूरूल बहुत रिपोर्ट हो रहा है ठीक है रिपोर्ट हो लेगे नैशनलिस यूपर लिश्योपास को करश कर दिया गया नाशनलिस तुसे बास जो उनके अगेंस चाप रहे तो उनको दबा दिया करस्ट कर दिया गया अटेंट किया गया मिलिटेंट प्रोटेस्ट यहां पर हुआ एक्जामपल देखे 1907 में लेकि क्या लिखा हुआ है बलंगा गधन यहां पर लिखा देखिए और स्वरी यहां लिखा हुआ है attempts to throttle nationalist criticism provoked militant protest militant protest यहां पर और जब मिलिटन प्रोटेस्ट हो यह लग गया तो और यहां पर क्या किया उनको throttle कर दिया nationalist को this in turn led to renewed cycle of prosecution and protest when Punjab revolutionaries were deported in 1907 बाल गंगा तिलाग रोट दा केसरी लिखा and this led to jail in 1907 उन्होंने इतने वार्णिंग के बाद भी केसरी लिखा हना और इस वैसे उनको क्या हो गया जेल हो गई 9008 में people protest in return और लोगों इसके बदले में यहां पर बहुत सारा protest किया और protest करते चलेगा ठीक है so this is it यह हमारा चाप्टर जो है वो खतम होता है और हमारा आज का हिस्ट्री का जो एंटायर जो चाप्टर है सब्जेक्स का यहां खतम हो गया कल आपका होगा civics sorry कल होगा आपका economics शिगरत नाम और जोगेंडर सर फिराएंगे और दो सब्जेक्स आपे करवाएंगे परसो 14 को हम और कुनाल सर फिराएंगे और आपकी जोगरफी करवाएंगे और 15 को भी आपकी साथ आपके लिए कुछ होने वाला है हुआ है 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 ठीक है अब बुला लेते हैं सर को है सर यहां पर आएंगे कि सर आगये हैं कि सर आप से कुछ कहना चाहते हैं सुन लीजिए सर का message तो भाई all the best यार और काफी टाइम हो गया हाला कि chapters इतने लंबे थे ठीक है तो इदम detail में आपको पढ़ाना भी जरूरी था था कि आप बहुत अच्छा करके आ सको है ना चालो तो भाई विश्यू all the best यान कल आने वाला है शर इनका शर एकोनोमिक्स का रिविजन कल आने वारे का रिविजन उसके बाद वापस हैं मिलेंगा को जोगरफी में ठीक है तो मस्तरो यार्ज अबर्दस्तरो और बाकि सर खतम करते हैं फिर बाबाए बच्छों आप आप